तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं income from house property हर किसी को voice clear है visual okay है फटा फट से बता दीजिए हम फिर स्टार्ट करें income from house property काफी बच्चे new joining है तो सर जितने बच्चे new joining है मैं उनसे एक ही बात कहूंगा ये chapter आप स्टार्ट कर सकते हो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा लेकिन वो पहले basic concept को clear कर ले बाकि इस chapter में जो बच्चा नया है बिल्कुल समझ में आएगा ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल different रहने वाला है बिल्कुल different रहने वाला है अभी कुछ बच्चों का hand raise का आ रहा है तो hand raise देखो अभी तो मैंने start नहीं किया है जैसे ही रहेगा मैं फिर hand raise का सभी बच्चों का सवाल का जवाब भी लूँगा अभी मैं पहले concept करवाऊंगा concept पे पूरा concentrate कोई किताब नहीं चाहिए कोई noting नहीं चाहिए सर्फ concentrate करना है सर chapter क्या है सर chapter है और chapter का नाम आपका heads of income का एक पार्ट है major chapter सवाल exam के अंदर ये 10 number का exam में question पूछा जाता है अक्सर 10 number का exam में question पूछा जाता है कुछ बच्चों का hand raise का option आ रहा है तो 10 number का अभी किसी के chat का जब आप अभी फिलाल नहीं लूँगा पहले chapter स्टार्ट कर लेते हैं फिर लेंगे चलिए देखिए income from house property साधारन सा देखो बड़ा छोटा सा है section 22 से लेके section 27 तक इसके अंदर हमें पढ़ने है जिसमें से important जो है हमें पढ़ना ये हमारे paper में 10 number का आएगा जो majorly section इसके अंदर हमें cover करना है वो करना है सर section number 23 और सर section number 24 इस दो section पर ही पूरा chapter टिका हुआ है इसके अलावा जो section आपको दिख रहे हैं जैसे की 22 definition का है 23 तो हम करेंगे detail में 24 भी करेंगे 25 nominal सा section है 26 nominal सा 27 आज cover हो जाएगा यानि सर हम आज 2 section cover कर लेंगे और शायद जादा भी कर पाएँ चीक है तो सबसे पहला point है house property सर house property अब नाम पहले देख लेते हैं house का मतलब क्या है पहले तो ये समझे एक तो ये हमारे पास एक जमीन है एक जमीन है और इस जमीन के चारो साइड मैंने क्या करा आपने देखा होगा जमीन के साइड में क्या करते हैं हम normally border डाल देते हैं जिसको बोलते हैं कि हमने border डाल दिया है जब कभी नई जमीन खरीते हैं चारो साइड मैंने बनाना घर ही है हमें लेकिन हमने क्या करा इसके चारो साइड में बॉर्डर जिसे बोलते हैं कि हम बाउंडरी डाल देते हैं क्या बताईए ये हमारा house है या फिर नहीं है सिंपल सी बात बताईए क्या ये house के अंदर cover होगा या नहीं होगा cover तो जवाब है sir ये house में cover नहीं होगा house नहीं है चलिए sir, दूसरा एक खाली जमीन है और boundary भी नहीं डाला मैंने infect तो जब boundary वाला घर cover नहीं हो रहा तो ये कहां से cover हो जाएगा एक हमने क्या करा पूरे wall वगएरा सब चीज़े डाल दिये बस छट डालना अभी डला नहीं है छट नहीं डला भी उपर होता है नहीं छट डालना रूफ अभी नहीं डला तो क्या उसको दर्वाजे वगएरा सब लग गए हैं घर के अंदर तो बताएए अब क्या इसे house बोलेंगे हम अभी भी house नहीं है house का मतलब सर यानि घर और घर तभी होता है जब complete बन जाए तो सर इस chapter में house का सबसे पहले मतलब समझ लिया अब बात करेंगे सर इस chapter के अंदर क्या पढ़ेंगे इस घर को अगर आपने rent पे दिया इस घर को अगर आपने rent पे दे दिया तो उस rental income पे उस rent वाले income पे किस परकार से कैसे tax का implementation होगा किस तरीके से tax लगाया जाएगा ये सारी बाते हम इस chapter के अंदर सीखने वाले है हम घर का meaning भी नहीं इस जो घर से rental income होगा उस rental income को कैसे करेंगे सर रेंट यहां से भी आ सकता है देखिए आपने boundary दिया क्या वहाँ से rent आ सकता है जी हाँ rent आ सकता है आपने किसी को मान लो कुछ time के लिए दे दिया किसी को बोल दिया कि भाई आपके जो भी animals है काई वगरा यहाँ पे आप रख सकते हैं मैंने boundary दे दिया 500 रुपे महीना दे देना तो rent तो ले रहा है लेकिन ये rental income house property का पार्ट नहीं है क्योंकि house ही नहीं है सेम ऐसे आपने boundary दे दिया ये खाली जमीन है वहाँ पे आपने rent वहाँ से receive कर रहे है तो वो भी नहीं rent किस से आना चाहिए घर से आना चाहिए तभी यहाँ पे कामियाब होगा अब कुछ एक example साथ के साथ देखते जाईएगा और समझते जाईएगा एक मैं कुछ example ले रहा हूँ जो की exception cases है मान लीजिए ये घर है ये घर है इस घर से rent लिया और ये घर जो है ना Mr. X का है Sir Mr. X इस घर का कौन है ओनर है और Mr. X ने इस से rent रिसीव किया Mr. Y से तो अब जो Mr. X के पास ये rent आ रहा है पचास हजार रुपए का पर एक्जामपल क्या ये house property का income मानेंगे तो जबाब yes sir ये house property की income है क्योंकि घर से income रिसीव किया जा रहा है किसके hand में चार्जिलिटी में होगा टेक्स कौन देगा Mr. Y देगा या फिर X देगा Mr. X देगा क्योंकि ओनर जिसके पास rent आ रहा है वो second example देखिए ये घर है और इस house की बात करें Mr. X है ये sir इस घर का ओनर है इसने rent पे दे दिया sir किसको इसने rent पे दे दिया rent पे दे दिया Mr. Y को और sir कितने पे दिया 5,000 रुपे महिने के किराये पे अब Y ने क्या करा इस घर को किराये पे दे दिया Mr. Z को Mr. Z को दे दिया अब देखो rental की बात कर रहे है rental income घर से आना देखो जो Z पे कर रहा है इसको rent paid कर रहा है मान लेते हैं 6,000 रुपे और जो Y है वो rent paid कर रहा है X को 5,000 रुपे अब पहले बताना क्या Y rent receive कर रहा है या नहीं कर रहा है क्या इसके income पे house property का tax लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए अब इसने rent receive किया है अब बताइए इसके income पे tax लगेगा या फिर नहीं लगेगा नहीं लगेगा सर क्यों नहीं लगेगा अभी देखते हैं और क्या बताइए ओनर के hand पे taxable होगा तो जवाब होगा तो law कहता है सर rental income नहीं आना आपको उस मकान का मालिक भी होना जरूरी है अगर आप उस मकान के मालिक नहीं हो तो उसके उपर house property के under head में taxable ना लेके हम कहीं और आपके taxable करेंगे सर कुछ बच्चे पूछ रहे होगे कि ऐसा possible है बहुत possible है ऐसा इसको बोलते हैं subletting इस concept को बोला जाता है subletting एक बार let out कर दिया उसके बाद फिर further कर दिया उसे बोला जाता है sublet out मैं खुदी बहुत बताओ मैंने rent पे ले रखा है h block h block वाला rent पे मैंने ले रखा है मैं मकान मालिक को rent पे payment करता हूँ तो वहाँ पे जो honor है वो house property में taxable और further मैंने किसी और को दे दिया है वो rent पे तो वो मुझे rent देता है तो उस case में मैं house property taxable नहीं दूँगा वो other source के अंदर taxable हो जाएगा तो यानि सर चलो दो बाते समझ में आती है इस chapter में के number one number one आपका घर होना चाहिए number two यहाँ पे rent होना चाहिए number three यहाँ पे honor होना चाहिए अगर यह तीनों बाते इस law के अंदर अगर exist करता है तब तो भाई यह आपका house property income माना जाएगा अगर तीनों में से कुछ भी missing है तो house property income नहीं माना जाएगा simple सी बात है चलिए सर हम एक बार इसके definition को देख लेते हैं फिर definition के बाद फिर हम आगे देखेंगे या फिर पहले मैं honor के उपर थोड़ा सा discuss करना चाहूँगा honor sir honor क्या है देखिए जो honor है इसको देना अगर इसके पास घर है अगर इस honor के पास घर है और इस घर से rent आता है इसके पास और rent आता है मान लेते हैं कि एक लाख रुपे महीने का एक लाख रुपे महीने का क्या आता है इसके पास rent आता है और यह job भी करता है sir यह क्या करता है job भी करता है मिरे सवाल का सीधा सीधा जवाब पहले देख लिजे जौब करता है वहां से इसकी सेलरी है 4,50,000 रुपे की इसकी सेलरी कितनी है 4,50,000 रुपे का और income rent से कितना आ रहा है 1,00,000 रुपे का इसका tax liability निकालते हैं चलो हम tax liability निकालते हैं इसका टेक्स निकालते हैं पहले तो निकालते है income from salary, salary से income 4,5,5 लाग का है और sir rent से income जो है रेंट से इंकम यानि हाउस प्रॉपटी से सर इंकम एक लाख रुपए इसका टोटल इंकम जो बन जाता है वो बन जाता है पाँच लाख सर टेक्स लाइबलिटी निकालने के लिए अप टू टू फिफिटी निल नेक्स टू फिफिटी स्लैब रेट कुछ बच्चे नए होंगे उनको पता नहीं चलेगा तो पांच लाख से उपर हमें टेक्स भरना पड़ता है ये मैं बताना चाहता हूँ इस पे पांच परसेंट यानि 12,500 रुपे बैलेंस पे बैलेंस पचास अजार पे 20 परसेंट यानि सर इसे 22,500 जैसे ये 22,500 इसे सालाना देना पड़ता है ना किसी वेक्ति को सरकार को टेक्स तो इस वेक्ति को कहीं ना कहीं टेंशन होगा और ये अपना धिमाग चलाना स्टार्ट कर देगा ये सोचेगा दिमाग क्या चलाएगा यार मेरा रेंटल इंकम है और रेंटल इलकम मेरी इंकम इसलिए माना जा रहा है क्योंकि मैं इस घर का ओनर हूँ क्योंकि तीन कंडिशन होना जरूरी है घर भी होना चाहिए है और रेंट भी इसने कहा कि योँ न इससे बचा जाएं अगर ये अपने इस इनकम को स्प्लिट कर दे इस इनकम को तोड़े अब देखो घर के अंदर है परिभार के इंदर प्रॉपर्टी बगर इसने क्या करा अपनी वाइफ के नाम पे घर को कर दिया अगर ये चलाकी कर जाए इसने क्या करा अपनी वाइफ के नाम पे कर दिया तो जब next हम tax निकालेंगे अगर ये घर इसके वाइफ के नाम पे हो जाए तो सर ये वाली जो income है ये X की नहीं होके किसकी हो जाएगी तो wife जब अपना tax liability सरकार को भरने जाएगी तो इसकी total income क्या हैगी बताओ एक लाख रुपे सिर्फ अगर एक लाख रुपे क्या इसकी wife tax भरने वाली है उस पर और उसके जो husband जो Mr. X है इसका taxable income क्या होगा साड़े चार लाख साड़े चार लाख रुपे तक क्या हो जाता 87A लेके rebate होके zero दोनों बच गए तो क्या ये ऐसा दिमाग लगा सकता है नहीं लगा सकता है लगा सकता है तो जब इस तरीकी की दिक्कते आई ना तो यहाँ पर बोला गया भाईया ओनर का मतलब एक तो real ओनर होगा और एक होगा deemed ओनर deemed ओनर का मतलब जो आपकी चलाकी है ना वो सारी चलाकी बंद कर दे जाएगे मतलब आपने सिर्फ और सिर्फ एपरेंटली दिख रहा है कि यह जो है घर अपनी वाइफ को दिया है सिर्फ टेक्स चोरी है इसका परपस तो ऐसे में ओनर मान किसको लिया जाएगा एक्स को मान लिआ जाएगा मतलब तुम आपनी नहीं हो लेकिन इंकम टेक्स बोला तुम मानो या ना मानो हम मान रहे है तुम honor हो और उसके हिसाब से तुम्हें tax देना होगा तो honor के भी दो category हो गया एक तो real honor जो की paper मेरे नाम पे है एक मैं honor नहीं रहूँगा मैं textory करने के text बचाने के चक्कर में मैं कुछ ऐसी activity करूँगा जिससे मैं honor तो नहीं रहूँगा लेकिन income tax वाले मुझे जबरदस्ती honor बना देंगे that is a deemed honor जो की section 27 में बताया गया है समझे बात आप तो यानि कुछ चीज़ है अब एक बार definition समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत आपको अब definition देख लेते हैं क्या कहता है definition chargeability की बात करते हैं सर chargeability की बात अगर करें देखो आपको हर chapter के अंदर chargeability का एक section जरूर होता है जैसे इसमें section 22 है exam के अंदर पूछा नहीं जाता ये section लेकिन पता होना जरूरी है इसी section पर पूरा chapter depend करेगा कहता है कि the annual value of the property सर सबसे पहले annual value को मैं short form में लिख देता हूँ एन ए बी कहता annual value सर किसके ऊपर आप लोगे तो बोला गया annual value पर लेंगे तो सर annual value कैसे पता चलेगा इसके लिए section 23 पढ़ना पड़ेगा annual value कैसे पता चलेगा आपको section 23 में annual value of property consisting of any building कोई भी building और कोई भी land consisting मतलब जुड़ा हुआ upper tent there to कहने का मतलब है कोई भी building या building से जुड़ा हुआ land upper tent there to इस सब्द का मतलब क्या है upper tent there to कई बार ऐसा होता है सर ये आपका घर है इसके साथ में आपका पूरा garden है और मान लो ये जो आपका घर है इसका rent आपने decide किया है पचास अजार महिने का इसका rent decide किया है आपने पचास अजार रुपए महिने का सर अब पचास अजार रुपए महिने का अगर आपने decide किया है तो पचास अजार रुपए including that land जो की आपका garden का area है है ना तो अब आपका मैं अगर simply बोलू के भाईया इसका किराया 20,000 होनता है या 40,000 बनता है इसका किराया 10,000 बनता है अगर मैं simple एक justify करूँ कि अगर ground नहीं होता तो 10,000 क्योंकि मैं rented पे लेने गया मैंने लिए भाईया किराया कितना है 50,000 मैंने महंगा है बोड़ा भाईसा 50,000 आपको पार्क वार्क मिल रहा है देखो पार्किंग है पार्क है इन सब फैसलेटी के तो फैसे हैं तो उसने 50,000 चार्ज किये तो अब सवाल आता है कि बोला गया घर से आएगा किराया लौ ने clear कर दिया भाईया घर का मतलब वो हिस्सा भी है जो आपके घर से attached है यानि upper tent इसको बोला जाता है तो उस हिस्से को भी मान लिया जाएगा और उसका भी आपका house property में ही taxable किया जाएगा तो सर सवाल यही कर रहा है यहाँ पे कहता है कि consisting building or upper tent there to of which SSC SSC का मतलब क्या होता है सर SSC का मतलब होता है जो हमारा taxpayer होता है जिसको tax देना है आम नागरी कुसे SSC बोलते है अगर SSC honor हुआ तभी वो देगा house property के under tax Chargability का मतलब किस पे tax लगेगा एक तो annual value पे लगेगा net annual value पे लगेगा किस पे लगेगा सर the annual value of property यानि net annual value पे tax लगेगा और साथ के साथ घर होना चाहिए घर से जुड़ा हुआ कोई जमीन है उसके उपर भी हम tax लगा देंगे और आपको honor होना जरूरी है sales subject to income tax under the head of income from house property यानि सर ये condition complete होना जरूरी है honor के बारे में जादा जानने के लिए section 27 पढ़ना पढ़ेगा हमें ठीक है ना honor के बारे में जादा जानने के लिए section 27 पढ़ना पढ़ेगा after the claiming deduction section 24 कहता है tax आप तभी देना हम कुछ आपको benefits देंगे जैसे house property का income आपका एक लाग है government कहता है 24A में आपको 30% का हम deduction दे रहें that is 30,000 तो आपका बचासर 70,000 तो 70,000 पे tax दीजिए तो after deduction 24, 24 के अंदर दो section 24A और 24B आगे कहता है providing such property और any portion of such property not used by SSC for the purpose of any business अगर आप business के लिए use कर रहे हो इस property को तो वो income from house property के under taxable नहीं होगा यानि आपने rental देखो आप नहीं कर सकते business purpose के लिए आपने किसी और को किराये पे दे दिया वो business purpose के लिए कर ले तो होगा house property rental ठीक है ना आप नहीं कर सकते बस for the purpose of any business and profession carried on by him मतलब who SSC the profit which the chargeable under income tax तो सर यह साधारण सी definition है इस definition को अगर हमने पूरा अच्छे से पढ़ लिया देखो 23 भी आ गया इस definition के अंदर section 23 पढ़ लिया section 24 पढ़ लिया section 27 पढ़ लिया हमारा chapter लगबग over हो जाता है कहने को 22 से 27 है लेकिन दो ही section mean है पहले यहां तक आपको clear है तो तो वाट इस टेक्स चार्ज बच्चे पूछ रहें के सर्ट क्या टेक्स चार्ज लगता है रेट क्या है देको रेट वही slab rate लगता है basic इसमें कोई special rate नहीं है चलिए सर अब हम सबसे पहले क्या cover करें सबसे पहले हम cover करते हैं honor honor कौन होता है अभी मैंने थोड़ा definition दिया honor देख लेते हैं तो honor कहां पर गीवन है पहले पढ़ेंगे हम deemed honor sir deemed honor क्या है और honor कौन सा होगा deemed honor section 27 यह बताता है कि कौन हमारा deemed honor का part माना जाएगा point number one पहले मैं case समझाओंगा फिर पढ़ लूँगा ताकि आपको easily समझ में आ जाए पहले मैं पढ़ूँगा नहीं पहले मैं समझा दूँगा फिर देखिए example देखते जाईएगा यह important रहेगा इसी से आपको यह theory याद रहेगा मान लिजिए Mr. X है और Mrs. X है Mr. X और Mrs. X दोनों husband wife husband के नाम पे घर है husband के नाम पे घर है husband ने क्या करा यह घर नाम कर दिया अपने wife के अपने wife के नाम पे कर दिया क्यों कर दिया ताकि text इसके wife के नाम पे shift हो जाए और जिससे text बचाया जा सके और यहाँ पे without consideration है without consideration sir without consideration का मतलब क्या है without consideration का मतलब sir जहाँ पे उससे कोई पैसे नहीं लिये गया without consideration कोई पैसा नहीं लिया गया तो ऐसे situation में हाला की honor की बात करें तो honor यह है इस घर की एना honor कौन है यह लेकिन यहाँ पे government text किससे वसूलेगा इसे मान लिया जाएगा deemed honor पहला point समझ में आया कि अगर कोई व्यक्ति अपनी wife को सिर्फ wife के लिए है यह अगर अपनी wife को कोई घर transfer कर देता है transfer करने के बाद ऐसे situation में अगर वहाँ पे consideration का मतलब अब पैसे का लेन देन ना हो अब पैसे का लेन देन ना हो तो इंसान तो चला के उसने बोला जी 5000 दे दिये थे नहीं educate consideration होना चाहिए यानि अगर 50 लाग market कीमत है तो इसकी wife को इसको 50 लाग देने होंगे सर कुछ बच्चे पूचते हैं हो सकता है सर Mr. X इसको 50 लाग दे देगा और ये इसको 50 लाग दे देगी दिखा देगी transaction 50 लाग का हो गया तब क्या होगा तो सर इसने घर इसको बेच दिया और इसने खरीदा मानलो 1 लाग का है या मानलो 10 लाग का खरीदा है और बेचा कितन पचास लाग का बीच में 40 लाग कमा लिया that is a capital gain 40 लाग पर सीधा 20% इसको टेक्स देना पड़ेगा जो की 8 लाग रुपए होगा तो गवर्मेंट टेक्स से बचने नहीं देना चाहता बोला गया कि भाईया पैसा पूरा होना चाहिए यहां पे लें देन के तुलना में ठीक ह टी टीकंग टुरा सा अब ध्यान दीजिए मैं क्या बता रहा था आपको के X ने अपनी wife के नाम पे क्या करा घर को transfer कर दिया और उसमें consideration नहीं लिया तो घर किसका माना जाएगा उसके husband का ही माना जाएगा अगर consideration ले लिया तो घर माना जाएगा किसका इसकी wife का ही माना जाएगा लेकिन उस case के अं नहीं है मैंने बता दिया ऐसा होगा अब बात करते हैं Mr. X Mr. X है और Mrs. X है और ये दोनों जो है husband wife है वो विस सी बात है और मैंने Mrs. X बोल तो दिया ये दोनों husband wife है लेकिन इन दोनों के बीच में नहीं बन रही बहुत दिनों से लड़ाई जगड़ा चल रहा है तो इसका एक ही result होगा क्या होना चाहिए जब लड़ाई जगड़ा चल रहा है बहुत दिने से इन दोनों के बीच में बनी नहीं जा डाइवोस होगा अब डाइवोस के केस में अब इंडियन लॉग क्या कहता है सर जब कभी भी डाइवोस होगा तो एक्स को भी अपनी प्रोपर्टी में से कुछ हिस्सा इसको देना पड़ सकता है न तो दे दिया तो इसने क्या करा एक घर इसको दे दिया कोई consideration नहीं लिया अब इसके पास जो घर है उस घर से रेंट आ रहा है मान लो के 5 लाक रुपे तो बताओ अब इस केस में रेंटल इंकम किसकी माने जाएगी मिस्स एक्स की या मिस्टर एक्स की ऐसे सिचुएशन में मिस्स एक्स की रेंटल इंकम माने जाएगी यानि जहाँ divorce, leave apart, divorce का case है, वहाँ consideration नहीं, घर दे दिया, उसी का हो गया, वही rental income, और जहाँ divorce नहीं है, वहाँ पे भाईया, तुझे ही deemed owner बना के तुझे ही tax है, क्योंकि इस property के वे पर पूरा अधिकार किसका हो गया, मिस्स X का, लेकिन इस वाले property पर मिस्स X का अधिकार है ही नहीं, मिस्टर X ने स्रिफ और स्रिफ टेक्स बचाने के लिए किया है, third example देखिए, मान लेतें मिस्टर X, और मिस्स तो नहीं कह सकते, मिस X भी नहीं बोल सकते, मिस Y बोल देते, अभी शादी हुई नहीं है तैयारी चल रही है ठीक है न? अभी शादी हुई नहीं और तैयारी चल रही है यहाँ पे और यहाँ पे Mr. X ने क्या करा? एक फ्लैट अभी बस मान लो engagement बोल लो मंगनी बोल लो जो मर्जी बोलो मंगेतर बोलो जो मर्जी अभी शादी नहीं हुई है, इसने क्या करा, खुशी-खुशी में आके एक अपना फ्लैट इसके नाम पे कर दिया, ठीक है, एक फ्लैट इसके नाम पे कर दिया, without educate consideration, अब इस फ्लैट से शादी हो जाएगी एक महने, दो महने, जो भी date रखा गया होगा, अब इसने क्या करा, सर, इससे income, rental income, पाँच लाक रुपए, अब बताओ, ये income, मिस वाई की मानी जाएगी, या मिस्टर एक्स की, यहाँ पे देखो, रिस्क है, लौ कहता है, जहाँ पे रिस्क हो, तो वो इनकम उसकी, यानि कोई भरोसा नहीं है, मिस वाई, फ्लैट लेटे ही बदल गई तो, अब नहीं करना भई शादी, तो यहाँ पे रिस्क है, यहाँ पे नहीं बदला जा सकता, यहाँ पे तो बदली गए है, और यहाँ पे बदलने के संभावना है, तो रिस्क के जादा है, तो ऐसे situation में law कहता है कि भईया, यहाँ तुमारा रिस्क है, तुम से tax क्या लेंगे, हम उसे ही tax जो है, इसके उपर ले लेंगे, तो यहाँ पे है कि घर spouse अपनी पतनी को या पतनी अपने husband को दे देता है, तो उसमें क्या-क्या condition हो सकने, तीन, तो यहाँ deemed donor, एक पर पढ़ लेते हैं, फटा-फट से क्या कहता है, कहता है, transfer of spouse, transfer to spouse, section 27, कहता है, if an individual transfer any house property to his or her spouse otherwise than for the educate consideration, मतलब consideration के अगर अलाबा किया गया, the transfer that case deemed to be honor, आपको मान लिया जाएगा, deemed honor of the property, so transferred, आप देखें, यहाँ पर दो बाते हैं, जो transfer करता है ना, इसको हम बोलते हैं, transferer, और जो transfer receive करता हैं, इससे बोलते हैं, transferee, इस सब्द का इस्तमाल करूँगा, मैं कई बार, तो आपको ध्यान लगना है, ठीक है, this would however not cover, यह section हमारा काम करना बंद कर देगा, in case where properties transfer to spouse in connection with agreement leave apart, यहाँ पर थोड़ा divorce को थोड़ा modern word दे दिया गया, agreement leave apart, अगर divorce का case हुआ, तो भईया, यह section नहीं, दोनों अलग-अलग ही text देंगे, clear है यहाँ तक, तो पहला point हुआ, cover हमारा deem donor का, sir, और क्या case हो सकता है, हमारा deem donor के case में, मान लेते हैं, Mr. X है, Mr. X है, अब wife को transfer करना नहीं है, law ने इसे थोड़ा सा बंद कर दिया, कि भई नहीं कर सकते हो, Mr. X के पास एक घर है, और Mr. X ने इस घर को क्या करा, अपने son के नाम पे transfer कर दिया, son, वो भी minor, वो भी minor son, जिसको कुछ भी चीज नहीं आता है, minor कौन होता है, sir, minor जो 18 से नीचे है, उसको हम बोलते है, minor son, minor son के नाम पे transfer कर दिया, तो minor son अब जानते हैं, यह 18 साल से कम है, तो पूरा control इसके पापा का ही होगा, अब minor son हो सकता है, या minor child मैं बोल दूँ, मैं son गलत word यूज कर रहा हूं, यहां child बोल देता हूं, minor child, sir, child की बात करें, तो दो child हो जाते हैं, कौन-कौन हो जाता है, या तो हो सकता है son, या फिर daughter, दोनों बाते condition हैं, तो minor आपने करा son के नाम पे कर दिया, ट्रांसफर इसने, और ये घर इसके नाम पे ट्रांसफर कर दिया, income tax authority आता है, बोलता है Mr. X, घर के उपर आप टेक्स तो, Mr. X बोलता है, मैं तो honor हुई नहीं, मेरा बच्चा honor है, आप उससे tax ले लो, और house का income जो है, मान लेतने हैं, दो लाक रुपे, तो इसका बच्चा ने क्या करा, ये घर ट्रांसफर करा होता, daughter के नाम पे, तब भी deemed honor यही होता, और इसको tax देना होता है, लेकिन daughter के case में condition लग जाता है, सर, वैसे कहा जाता है, देखो law के अंदर पता है, क्या कहा जाता है, legal, illegal, income tax वाले बोलते हैं, भहिया, tax दो, तुम कुछ भी काम करो, स अब daughter, या तो हो सकती है, minor, married daughter हो सकती है, या unmarried, वैसे तो कहते हैं, जो minor child है, उसका married हो ही नहीं सकता है, लेकिन law में लिखा हुआ है, यहाँ पर या हो सकती है, unmarried, या हो सकती है, married, तो अगर unmarried होगा, तो taxable पता है, किसके hand में जाएगा, sir, taxable जाएगा, mister, जैसे ही married ह तो इस घर के ऊपर अधिकार इसका नहीं रहेगा उसके सस्राल वालों का हो जाएगा उसका अधिकार आ जाएगा ऐसे situation में इसके उपर text किसे देना पड़ेगा इस case में Mrs. या Miss Mrs. हो जाएगी वे तो जो भी है इसकी daughter को text देना पड़ेगा या उसके घर के तरफ जो भी है उसको text देना होगा तो child को देने के नाम पे देखो क्या बोला गया minor मेजर को दोगे तो भी आपके हाँ से निकल गया मेजर तो बेच बूच के निकल लेगा आप कुछ नहीं कर पाऊगे जहातर यही होता है अपने नाम पे दिया फादर ने क्या करा बेटे को दिया भी या बड़ा होगिया पता चला बेटे ने सारा property बेच दिया जूए में हार गया इधर हो गया उधर हो गया सब कुछ कर लेता हो लेकिन minor को तो डरा के रखा जा सकता तो प्रोवीजन में क्या है minor अगर मेजर को दे दिया तो भी यह व पर देना इसी को चाहिए लेकिन कई बार क्या होता है जब कभी कोई माइनर चाइल्ड की इंकम होता है तो उसमें वो टेक्स नहीं दे सकता तो उसके बिहाफ पर उसके गारजियन को देना पड़ता है रूल यह कहता है आप देखते इतने सारे आड है आप बच्चा इतना छो में उसके गारजियन जो है वो टेक्स देंगे है ठीक है ना चलिए सर पढ़ लेते हैं क्या कहता है इस प्रोविजन के रिगार्डिंग मैंने लिख भी दिया और यह आपकी किताब में लिखा हुआ भी है अगेन इसके उपर अलग से सेपरेटली कोश्चन आ जाता है कि सेक इसके एक कंसिडरेशन नहीं लिया तो दा ट्रांसफर आफ इनकेस डीम टू भी ऑनर वह अगर सण उपर ट्रांसफर और वो उसका साधी हो चुका तो वह तो कवर्ड होगा भी है क्योंकि उसका गारजियन उसका फादर ही बनने वाला है दुबारा समझ रहो ना तो माइनर married daughter को specially covered किया गया कि इसको हम नहीं मानेगे यहाँ तक बास समझ में आई आई आपको पहला case क्या था सर घर अगर आपने दे दिया किसको अपनी wife को तो किसके हाथ में taxable होगा दूसरा case था अगर आपने घर दे दिया अपने बच्चे को तो किसमें taxable होगा अगले case पर देखते हैं Mr. X ध्यान से देखिएगा Mr. X है इसके चार बच्चे A, B, C और D चार बच्चे हैं और Mr. X के पास पांच घर है समस्या समस्या है यहाँ पे इसके पास पांच घर है Mr. X की जो एज है 96 एर यानि सूपर सीनियर सिटिजन तो सर इसकी एज है 96 एर सूपर सीनियर सिटिजन और Mr. X को ऐसा लग रहा है कि यार मेरे घर है अगर मैं चला गया पांच घर है तो यह चारों आपस मैं लड़ लड़ के कहीं चार के जगा तीन ना हो जाए तो इससे बहतार है कि हम अभी से ही क्या करें विल बना दे विल मतलब वसीहत अभी से ही तयार कर दे तो जब वसीहत तयार करने गया था तो इन सब के मन में चल रहा है मुझे दो मिलेंगे तो मुझे दो मिलेंगे होता है इसा, अब इसके मन में जो चल रहा था वो ह मैने, इस तु हो ठाथbew मिल गया beतां, बी तुझे मिल गया नंम वन हांस, बी तुझे मिल गया नंम थु हांस, C तुझे मिल गया number 3 house D सोच रहा अब तो दोनों मेरे इसको बोला तुझे मिला number 4 चारों ने मिलके पूछा कि पिता जी पांचवा घर क्या है बोला कि भाईया इतने सारे मैंने काम कियें सुक सांती के लिए इसे temple मना दो यानि इसे मंदिर में convert कर दिया जाए ये मैं charity में दे देता हूँ अब ये हो गया मंदिर सर पहले घर से जो rental income अब आएगा वो ये भरेगा दूसरे घर से जो rental income आएगा वो और तीसरे घर से और चौते घर से D ये अलग-अलग हो गया दिक्कत ये आगया कि ये पाचवा घर तो किसी के नाम पे भी नहीं है अब ये इसके नाम पे भी नहीं रहा और इन में से किसी के नाम पे भी नहीं है तो ये घर बटवारा भी नहीं हो सकता तो ऐसा पार्ट जिसे बटवारा नहीं किया जा सकता उसको बोलते imperative state या imperative assets जिसका बटवारा नहीं हो सकता तो sir इस घर का care taker होगा कोई न कोई बोलेगा भहिया जो ज़्यादा इसमें से मंदिर बना दिया है जिसका ज़्यादा पूजा पार्ट के अंदर स्रधा होगा उसको इसका care taker बना दिया जाएगा normally इसने क्या करा आपने बड़े बेटे को बोला भहिया इस मंदिर का सारा देख रेक किसे करना है तुझे करना है अब इस मंदिर से न ये जो घर है एक तरीके से घर है चत भी है सारी चीज ये क्रडिशन फुल्फिल कर रहा है यहां से रेंट आ सकता है सर मंदिर में कौन रेंट देगा कई बार आपने देखा है मंदिर यूज करते है चाहे कुछ छोटे से function के लिए हो party के लिए तो वहां से rental income आ जाता है आपने देखा होगा मंदिर के साथ में कई बार banquet hall बना दिया जाता है जिसके अंदर marriage बगेरा होता है नॉर्मल है तो अब इस rental income पे कौन tax देगा अब बोलेगा B मैं क्यों दूँ मैं तो मालिक नहीं हूँ A बोलेगा मैं भी क्यों दूँ मैं भी मालिक नहीं हूँ और law के हिसाब से यह सभी मालिक नहीं है तो income tax department देखेगा भाईया इसका देख रेख कौन कर रहा है पाया गया कि income tax में देख रेख कौन कर रहा है ए केर टेकर कौन है ए तो इसके income paid tax किसको देना पड़ेगा ए को देना पड़ेगा इसको हाँ जी नहीं गौर्मेंट का थोड़ी temple है वो वो अपने पास रखेगा temple से सारा ये देख रेक मंदिर के अंदर खर्चा होगा सारा चीज उसे करना है गौर्मेंट के पास कुछ भी नहीं जाता टेमपल जो भी होता है वो और गया जो जितने भी कहानी मोराल क्या है कि आपको कहानी तीसरा केस समझ में आया कि अगर कोई सिच्वेशन हुआ तो किसको देना पड़ेगा honor नहीं है लेकिन उसको deemed honor मान के उसको text देना पड़ेगा चलिए फटा-फट से इसको देख लेते हैं और cover कर लेते हैं क्या कहता है holder of imperatible state कहता है holder of imperatible state जो बट नहीं पाया था जो चौथा पांच पर मकान था नहीं उसकी बात कर रहा है कहता है the holder of imperatible state shall be deemed to be individual honor of all properties या फिर आपका comprise करेगा in the state the imperatible state as would itself suggested is property which not legally divisible मतलब यहां पर सिर्फ बताया गया सर इस definition करेंदर बताया गया imperatible state सर वही होता है जिसको divide नहीं किया जा सकता यहां पर deemed honor उसको मान लिया जाएगा जो suggest होगा जो income tax को लगेगा appropriate है उसको मान लिया जाएगा मैंने simple सा example में बता दिया जो उसका caretaker होगा वही क्या माना जाएगा उसका honor हम जो भी पढ़ रहे हैं 27 section 27 section में बात बनाया गया है कि आप मालिक नहीं हो लेकिन ठहरो हम आपको मालिक मान के आप से टेक्स वसूल लेंगे पहले point क्या था घर दे दिया wife के नाम पे taxable किसके हो गया husband दूसरा घर दे दिया बच्चे के नाम पे टेक्सिबल किसमें हो गया father तीसरा घर दे दिया मंदिर के नाम पे टेक्सिबल किसका हो गया caretaker के उपर समझ में आ रही बात आपको चलिए सर अगले section पर चलते हैं कि एक होता corporate society सर कॉर्परेट सोसाइटी या फिर कुछ और भी होते हैं जो की एक तरीके से मैं छोटा सा example लेता हूँ समझना अपार्टमेंट वगेरा जो बनते हैं या सोसाइटी होता है यह बनता कैसे है इसका देखो थोड़ा सा जो इसका मान लो इस तरीके से करते करते जो number of person है ना इतने सारे हो जाते हैं कि इनके पास थोड़ी से पैसे होते हैं मान लेते हैं कि पचास व्यक्ति हो गए ऐसे करते करते हैं पचास व्यक्ति हो गए और हर किसी व्यक्ति के पास एक एक करोड़ रुपए है और उनके पास एक एक करोड़ के हिसाब से पचास करोड़ रुपए हैं और ये सारे आपस में एक ही जगह काम भी करते हैं और बहुत दिनों से जानते हैं तो जब कभी कोई जान रहा होता है आपस में एक दूसरे को तो वो चाहता है कि हम सब एक ही जगह रहें एसा नहीं कि हमा लगा लग रहे हैं हम क्या करें एक ही जगे रहे हैं तो एक आपका society के तरीके से बनाया जाता है जिसको हम बोलते है society जैसे एक famous serial है तारक महता का उल्टा चस्मा उसके अंदर society का ही हमेशा discussion किया जाता है उनका क्या होता है पूरा हर कोई एक दूसरे को जान जाए और फिरी में नहीं मांग रहे हम जमीन का पैसा देंगे क्योंकि एक साथ इनको अगर पचास बनते हैं तो कम से कम मान लो इसको पांच हजार गज का जमीन चाहिए तो पांच हजार गज का इतनी जल्दी मिलने वाला तो है नहीं लेकिन गौवर्मेंट के पास जमीन करेगा पचास लोगों के लिए है तो ना तो इसके नाम पर लॉट होगा एक नाम पर ना बी एक बात बताओ के जो यह आप काम कर रहे हो जो घर बना रहूं उसका नाम कुछ सोचा है इसने बोला हाँ जैसे कि maior अपाइंपनेन जीवन जोती अपाइंट या पिर जनता पेपर करा न, वो किसके नाम पे किया, जनता आपार्टमेंट के नाम पे उस जमीन का पेपर बना के दिया होगा, या फिर A और B के नाम पे तो होगा नीग वो पेपर, तो जनता, अब इनोंने क्या करा है, इनोंने पैसे लगाए और यहां पे इतने बिल्लिंग बनाएं, जिसके अंदर के 50 मकान हो सके 50 कमरे बन सके 2BHK, 3BHK, whatever अब हर किसी के अंदर एक-एक फ्लोर हर किसी के हिस्से में आ जाएगा और ये निकाला जाता है नॉर्मली लोटरी के थूरू नहीं तो कोई बोलेगा भाई या मैं तो नीचे कलूँगा मैं तो उपर कलूँगा तो जिसके हिस्से में जो है सुक सांती से वो अपने घर में चला जाए अब सर जब इसको घर मिलता है तो घर का इसका प्रॉपर्टी का पेपर नहीं मिलता घर मिलता है तो इसको एक यहां का मेंबर्शिप मिल जाता है membership एक token मिल जाता है kind of अब ऐसे situation में मान लेते हैं Mr. A को ये मिल गया token number one वाला घर तो क्या Mr. A इस घर का मालिक है क्या जवाब नहीं ओनर तो है नहीं है ओनर तो कौन है इस सारी property का जंता society है पूरे property का तो ये तो honor नहीं है अब यहां से जो rent आएगा उस rent पे कौन text देगा अगर government बोलता है कि भाईया ए तू दे तो ए तो मुकर जाएगा बोलेगा मैं honor ही नहीं हो तुमारी तीन condition है वो ही fulfill नहीं होरी इसके अंदर lock है इस आप से तो government section 22 के में बोलता है कि भाईया ये भी हम point डाल रहे हैं अब कि अगर ऐसा कोई corporate society हुआ और उसके अंदर आप उसके honor नहीं हो उसके सिर्फ क्या हो एक member हो तो हम माने लेंगे आप deemed honor हो और उसके उपर भी आपको ही text देना पड़ेगा तो यहाँ पर क्या concept आगे हमारा deemed honor का सर देखे फटा फट से क्या कहता है corporate society के बारे में member of corporate society आपको रफली याद रखना है हाँ exam में जब question लिखें तो जैसे जैसे मैं example लिख रहा हूं आप लिखोगे तो अपने language में example बना सकते हूं Mr. X have five houses या इस तरीके से लिख के आ जाओगे तो better है बाकी किताब के अंदर आपके छोटे छोटे example मिल जाएंगे और 10 year के अंदर भी मैंने कोसिस किया है कि एक एक example उसके अंदर डाल दूमें notes के अंदर चलिए sir कहता है member of corporate society cooperative society section आपका 27 है member of corporate society company other associate person whom building part therefore allotted या leased है under the house building घर बनाया गया उसके अंदर उसको lease कर लिया गया scheme of society company association shall be deemed to be member of the building apart allotted although the corporate society company associated with the honor of the building वो उसका honor नहीं होता फिर भी उसे honor मान लिया जाता अब suppose करो जितने भी डीडिये के flat मिलते हैं कोई उसका honor नहीं होता honor government ही रहता वह lease पर दिया जाता है कितने साल के lease पर दिया जाता है 99s ав iki defence मतलब समझ लेते हैं कि हमारा ही दैते हैं बाद में renew बी कर देते हैं तो वह क्या होता सारा का सारा lease यह अदिएज पर जितने भी डीडिये flats वगरा होतें तो यह था हमारा corporate society क्या很好 पड़ पहला point हमने देखा कि अगर आप अपनी house property की income transfer कर दो अपनी wife में तो कौन देगा दूसरा देखा बच्चे पर कौन देगा तीसरा देखा घर जो की थोड़ा जगड़े वाला imperative बन गया चौथा देखा आप घर के मालिक नहीं हो क्या corporate society तब क्या होगा एक और case देखते हैं हम चलिए सब अब घर ना honor का मतलब क्या है honor होता है एक मकान जो होता है एक होता है freehold और एक होता है power of attorney power of attorney जब घर खरीतन है तो दो तरीके का घर होता है जैसे बोलते हैं कची कलोनी और पक्की कलोनी तो कची कलोनी में सरकार ने आपके नम पे जमीन नहीं किया है वो जब मर्जी चाहे आपके जमीन को चीन सकता है इसलिए आप अक्सर देखोगे कच्छी कलोनी का rate क्या होगा कम होगा ठेक है पक्की कलोनी कौन सा है जो कि घर आपके नाम पे हो चुका है सरकार आपसे वो घर नहीं चीन सकता अगर सरकार ने वो घर चीना भी तो उसको market rate आपको देना पड़ेगा तो एक होता है जिसको पक् जा बोलते हैं उसे बोलता जाता है freehold समझ में क्या बोला जाता है इसमें इस case में जब मकान खरीदते हो तो यहां पर stamp duty देना पड़ता है सर 5% rate है 4% rate है male female का अलग-अलग है मुझे exit rate याद नहीं है तो इस हिसाब से देना पड़ता है उसको तो यह property आपके नाम पे हो जा अपको रहने के लिए दिया गया लेकिन आपको पता है वह बेच दिया जाता है बता है आपको एडीडी आ के flats भी क्या होते है यह बिख जाते है जो सरक आपको मिला था allotment में वह भी आप क्या करते हो नॉर्मली तो आप उस जमीन को तो आपका है नहीं तो जमीन तो बेच तो जैसे ही सारा पावर मैं अभी एक घर के अंदर रह रहा हूं एक पेपर मैं लिख दू के इस घर पे मेरा कोई अधिकार नहीं है और सारा पावर मैं जब तक है मैं अपना सारा पावर किसके नाम पे कर रहा हूं दूसरे परसन के नाम पे अगर यह लिख के चले जाओ तो automatically directly indirectly honor माना जाएगा जिसके नाम पर पावर और अटरनी है ऐसे situation में कई बार आप situation देखोगे तो यह आपने देखा भी होगा सुना भी होगा डेली के अंदर maximum घर बेचना खरीदना अलाउट नहीं होता और बहुत जगों पर अलाउट नहीं करते तो लोग भाग फिर भी घर खरीदते और बेचते हैं बाई power of attorney के तो मालिक आप नहीं हो वहाँ पर रियल ओनर नहीं हो सिर्फ आपके पास क्या है राइट्स है ओनर होना और राइट्स होना दोनों अलग-अलग बात है ठीक है तो सर 27 गवर्मेंट आपको समझा देगा के भाईया डीम डॉनर आपको मान लिया जाएगा और इसके अकॉर्डिंग आपको ही टेक्स देना होगा किसका रियल ओनर है उससे कोई लिना देना नहीं है तो सर पावर ओफ अटरनी के छोटी से पॉइंट्स गीवन है देखिए क्या कहता है पारपर्टि मतलब इस पोजिशन में कि पॉपटी पे उसका कब जाओ जएगा जैसे आप परसंण के और और इसके परफॉर्फेरमेंश कर सकता है of contract कोई contract उसने कर लिया है the nature of section 53A of the transfer of property act property act के अंदर ये प्रावधान गीवन है कि आप किसी को भी property transfer कर सकते हो property power of attorney के थुरू to be deemed owner of the house property this would cover case possession of the property handed over to the buyer जिसको भी दे दिया sale consideration has been paid promise to be paid चाहे पेड करा हो चाहे promise to be paid किया हो buyer ने sale deemed not to be executed चाहे sale आपका नहीं हो पाया है buyer के थुरू although the certain order document power of attorney agreements shall be have been executed power of attorney कर दिया है आपने उसके नाम पे the buyer shall be deemed owner जो buyer है उसे deemed owner मान लिया जाएगा और उसी के हिसाब से tax लिया जाएगा यहां तक बात समझ में आया आए आपको पहला point क्या था सर घर wife के नाम पे tax कौन देगा husband दूसरा घर बच्चे के नाम पे tax कौन देगा father देगा तीसरा घर बट नहीं पाया tax कौन देगा care taker चौथा हमारा corporate society अगर आपके member हो तो tax कौन देगा जो उसका member है ना कि आप honor नहीं डूणने जाओ गए यह क्या है हमारा अगर आपके नाम पे power of attorney है तब भी आपको tax देना पड़ेगा एक होता है lease lease सुना है अपने word lease word सुना है आपने sir क्या होता है lease agreement जैसे मैं बात करूँ तो जितने भी dda flat होते हैं यह सारे lease पे होते हैं जैसे मैंने बोला 99 साल का lease या rent agreement आपने सुना होगा kind of this इनका हर साल बहुत nominal amount सरकार लेती है सरकार lease पे दे देती है या कोई भी lease पे दे सकता है अभी भी मैं बता हूँ तो डेली के अंदर जो महगा area माना जाता है जहां business ज़्यादा होता है वो चान्नी चौक माना जाता है जो बहुत पुराना है चान्नी चौक या फिर CP माना जाता है जो कि बहुत पुराना है पुराने दिल्ली में जितने भी places है business के purpose के लिए wholesale market के लिए वो hub है बहुत पुराना है तो जो बहुत पुराने time पे कोई रहा होगा जिसने lease पे दे दिया तो आज भी वहाँ पे कुछ ऐसे मकान होंगे जिसका किराया 10 पैसे या 20 पैसे रह रहा होगा महीने का आज भी ऐसे कुछ मकान होगा बहुत बड़ी दुकान होगी और 10 पैसे 20 पैसे उसका किराया रहा होगा क्योंकि at the time of given उसने agreement कर लिया होगा क्योंकि अगर उसने 50 साल पहले एग्रिमेंट किया या 100 साल पहले एग्रिमेंट किया तो उस टाइम पे तो 10 पैसे बहुत बड़ी वेल्यू थी उसने बोल दिया चल भाई तिर को लीज दे जितने 50 साल तक तू रह ले हर मैंने मुझे किराया दे दिया तो आज भी उसका किरा लिया है तो उसका लीगल उनर आप ही माने जाओगे आपके नाम पर कोई बात नहीं है आप ही उनर माने जाओगे और उसके उपर जो भी रेंटल इंकम तो यहां बलतने साल कि उसको फी प् यह lease पे है उसी अगर वो rent receive कर रहा है तो context देगा जो की यहाँ पर दो word होता है एक होता है lessie एक होता है lesser जो lease पे दे रहा है वो होता है lesser और जो lease पे ले रहा है उसे बोलते हैं lessie तो इस situation के अंदर अगर 12 साल से उपर पे किसी को भी आप lease पे property दोगे तो जिसने lease पे property लिया है यानि lessie वो honor मान लिया जाएगा rental income के लिए अगर वो further rent पे देता है तो उसको उसके उपर text देना पड़ेगा ठीक है सर देखे क्या कहता है छोटा सा section है person having the right of property for the period not less than 12 year 12 साल से कम का नहीं है 12 साल से जादा या 12 साल का है तो उस situation में कौन देगा आपका जैसे मान लेते हैं for example भी ले लेता हूँ मैं Mr. X इसने अपना property Mr. Y को दे दिया Mr. Y को दे दिया और सर ये दे दिया उसने 70 साल के lease पे 70 year के lease पे दे दिया किसको दे दिया सर? X ने दे दिया Y को 70 year के lease पे दे दिया अब Y इसका मालिक माना जाएगा य ने further क्या करा, Z को दे दिया ये, अब जो rental income आएगा Y के पास, इसके उपर tax house property के अंडर कौन भरेगा, Y को भरना पड़ेगा, क्योंकि उसने lease पे ले लिया, lease का एक lump sum amount होता है, वो ले लेते हैं जाए तर, तो हमारे कितने point है सर, ये, पहला wife के नाम पे दूसरा, बच्चे के नाम पे तीसरा, आपका imperative state चौथा, corporate society, cooperative society, पांच वा क्या था हमारा, power of attorney, और छटा क्या है हमारा lease, ये 6 point आते हैं हमारे section 27 में, जो कि कई बार पूछ लिय जाता है कि explain deemed ownership as per section 27, तो आपको ये 6 के 6 point with example के साथ explain करना पड़ेगा, तो इस chapter के अंदर 22 से 27 section है, जिसमें से 2 section खतम हो चुके हैं, जो कि theoretical section थे, अब हम करेंगे पहले section number 23, जो कि अब practical इस subject का जो भी practical portion है, वो सारा start हो जाएगा, यहाँ तक किसी को दिक्कत है तो करते हैं अभी भी देखो जैसे कि आप जहां पे रह रहे हो, शकुरपुर 99 येर के lease पे है, यह भी आपके नाम पे ये मकान नहीं है, जिसका भी है, वो property नहीं है, वो lease पे ही है, वो 99 येर के बाद उसे renew करता है नहीं करता है, वो उनकी मर्जी है खाली करो, हाँ वो amount उसके हिसाफ से होगा, अभी current के हिसाफ से हम उससे खाली नहीं करवा सकते वो बहुत, हाँ जो भी चीट, वो depend buyer और seller, lessy और lesser के उपर जो agreement वही तो फाइदा होता है ना, जो जितना भी रहे, तो उसके हिसाफ से जो amount decide हो जाता है, उसके according, वो buyer seller पे, आप कई बार जाओगे ना, जो बड़े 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 जो होते है ना, वहाँ पे लिखा होता है, या तो लिखा होता है, property for rent या लिखा होता है, property for lease लिखा होत है, जातर लोग लंबे समय के लिए नहीं बनाते हैं, पहले बना लिया करते थे 25-30-30 साल के लिए, अब 11 महिने के लिए बनाते हैं, 11 महिने का, 11 महिने का lease होता है rental, 11 महिने के बाद फिर उसे renew करते जाते हैं, ताकि उसका कबजा उसके उपर ना आ जाए, सर, अगर, अगर caretaker, हाँ, अगर कहना है कि सर, जो caretaker वारा example लिया, अगर वो लेना नहीं चाहता है, ए बोलता है, बहिया मैं जिम्मेदारी नहीं लूँगा, तो वो B को देगा, C को देगा, जो भी जिम्मेदारी ले, उनके बच्चे ना ले, कोई बाहर वाला ले, कोई ना कोई तो लेगा, वो text देगा उसके उपर, उसका caretaker, simple, बताईए यहां तक theory में किसी को doubt, और टरनी क्या होता है, और टरनी होता है, rights, अधिकार देना, किसी को कोई दिक्कत, आगे बढ़ा जाए, ध्यान से देखिएगा, annual value, यानि सर, आपको घर के उपर न, rent पे, text देना है, जब सरकार ने बोला, कि भाई आप text लाओ, और text किस पे देना है, आपको, rent पे देना है, तो यहाँ पे क्या हुआ, बोला, भईया, सरकार ने तो लगा दिया, section 27, और 27 के अंदर बोल दिया, डीम डॉनर, अब सभी मकान मालिक, जितने भी लेंड लोड है, मान लेते हैं, Mr. X, ध्यान दीजिएगा, और rented Mr. Y, पता है, मकान का किराय कितने हैं, यह Mr. X को किराया देता है, ध्यान दीजिए, यह Mr. X को किराया देता है, पचास हजार, X ने अपना घर, चाहे commercial activity हो, चाहे residential, यह matter नहीं करता, अपना घर किराया पे दे दिया किसको, पचास हजार रुपे का Mr., अब इसकी income, tax कौन देगा, बताओ, house property का, X देगा, X की income बताओ, X की income, महिने का पचास हजार है, तो सर साल का, तो भहिया, इंडिया के अंदर, सरकार कानून बनाती है, उससे पहले लोगबाग अपना दिमाग लगा लेते हैं, इससे बचा कैसे जाए, इसको तोड़ा कैसे जाए, उसना कुछ तो करें, यह सोच रहा है, यार, छे लाक रुपे का tax, फिर से देना पड़ेगा, क्या फाइदा है, कैसे बचाया जाए, एकस ने सचा, एक काम करते हैं, बेनेफिट लिया जा सकता है, इसने कहा, के चलो भाई, वाई के पास, वाई को बोला, भाई, सुन इधर, तुमुझे कितना किराय देता है, उसने बोला, सर मैं 50जार रुपे किराय देता हूँ, टाइम पर किराय देता हूँ, ऐसा कोई late भ पचास जार मत बोलियो और आज के बाद बैंक बैंक में नहीं मुझे नगत चाहिए पैसा कोई भी आए पूछने के लिए मैं किसी को भी आउन लेके कि तू कितना किराय देता है बता बता इनको बोल दियो 5000 यानि मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई ने आपस में मिलके एक तरी चाहिन कर लिया अब मिस्टर एक्स कि साथ हजार रुपे बोलता है गवर्मेंट को जी मेरी इंकम साथ हजार है मैं टेक्स कहां से तू कि गवर्मेंट ने बोला वह घर बहुत बढ़ा है ताइल बथर लगा रख रखा है बोला भी साथ ही है चलो पूछलो किराय दार से चल तो फिर इस के अंदर फिर टेक्स की चोरी हो सकती थी गवर्मेंट ने बोला भीया तुम कितना भी दिमाग लगाओ हम सेक्शन लेके आएंगे हम सेक्शन लेके आएंगे तेईस सताइस में तो तुम ओनर से बच रहे थे अब तेईस में तुम्हें इंकम से नहीं बचने देंगे यानि आपका एन्वल इंकम क्या होगा वेल्यू वो हम बताएंगे सेक्शन तेईस में अब बोला गया भया जो प्रॉपटी से रिलेटिड काम करता है सब को बुला लिया गॉर्मेंट ने प्रॉपटी से रिलेटिड काम करने वाला होता है एक MCD MCD ने टेक्स लेता है हम इसे प्रोपर्टी का जिसे हाउस टेक्स के नाम से जानते हैं सुना हो तो जिनका घर फ्री होल्ड होता है ना उसको हाउस टेक्स देना होता है बोला MCD वाले आजा तो इधर साथ के साथ पडोस वालों को भी नहीं छोड़ा बोला नेबर इधर आजाओ कुछ करनी रहे लेकिन आजाओ कुछ बाते सवाल पूछनी है सुप्रीम कोट का एक्ट उठा लिया और उसके जज़ को फोन लगा दिया भाया सर आपसे भी कुछ सवाल पूछने है हमें हमें जवाब दे दीजे मुझे इंकम टेक्स वसूलना है तीन लोगों को बुला लिया MCD वाले को बोला तू बता तेरे हिसाब से इसका किराया कितना होना चाहिए ये तो क्या बोल रहा है छोड़ तू बता दे इसका किराया गया है MCD वाले ने उसको नापा देखा भाई टाइल लग रहा है पत्थर लग रहा है एकदम बहुत फस्ट क्लास है ACVC सब फिटिंग फर्निस है सब चीज है MCD वाले ने बोला है सर एक लाख रुपे किराया होना चीए महिने का MCD वाले ने बोला सर इसका तो एक लाख किराया होना चीए मेरे हिसाब से तो एक लाख है और उसको बुलाए भाई तेरा भी मकान ऐसा ही है सेम साइज का है तू कितने पे किराया पे देता है तू बता उसने बुला मैंने तो सर असी हजार रुपे में दे रखा है और मैं टेक्स भी भरता हूँ देख लो सुप्रीम कोट के या जज से पूछा फोन करके कि जज साब आप बताईए इतना एरिया है इतना सरका लेट है एक बार कम्प्यूटर में फटा फट चेक करवाईए कि इस एरिये का एक रेंट का है क्ट्रोलिंग एक्ट आप बताईए इस इस option कराया आए एरिया नाप दिया और सारे सब एसे बातों नहीं के विश्वास नहीं तो 5000 रुपए उससे ट्रेक्स ले रहा है तो कम ले रहा है तेरी गलती हमारे अपना नुकसान क्यों करे तूफी में दे दे उसको मकान हम तो भाईया सारे नियम को लगाएंगे और जो सबसे ज्यादा बन रहा होगा उससे ट्रेक्स वसूल लेंगे तेरे से उसके अकॉर्डि करेंए अल्सेंस बना दिये कि भी ऐंगे हर लोर का कॉंसेब्ट लगाएंगे और उसके हिसाब से एक हम अमाउंट निकाले है और तू बोलता है मेरामं अगर मान ले आ रहा है साथ हजार तो बोलता है मेरा हजारे और मेरा आइंट और 70 कर टेंग तेरे रूल को तेरे अकॉर्डिंग जो किराया उसको बोलेंगे मुनसिपल वैल्यू उसको बोला कौन सा वैल्यू जिसको M.V. बोलते हैं स्टेंडर्ड वर्ड है M.V. यूज भी किया जाता है अब पडोसी जो तूने बताया वो है फेयर रेंट इसको F.R. से भी denote किया जाएगा जगसाब जो आपने बताया वो है स्टेंडर्ड रेंट जिसको S.R. से denote किये आनर जो तूने बताया वो एक्चॉल रेंट है मिला या नहीं मिला यह नहीं पता पर तूने जो बताया उसका नाम रख रहे हैं हम actual rent यानि municipal value, fair rent, actual rent, standard rent इन सब में comparison करेंगे और हम बताएंगे कि तुझे कितने rent पे text देना है, तू मत बता कि किरायदार से कितने पैसे ले रहा है, तू free में दे हमें मतलब उससे नहीं है, यानि गर किरायपे दिया जाए, तो उसके लिए 23 आने का main वजह यही था, आपने समझा ये, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है hair fair लेकिन सरकार कितना भी रोक ले तो कहीं ना कहीं तो कम ज़्यादा हो ही जाता है वहाँ ठीक है ना, कितना भी रोक ले और बहुत सारे जगे पे तो government को पता भी नहीं चल पाता कि SSC कौन है नहीं है, banking में जब transaction जादा होता है, तभी government आपके पास आ सकता है, cash में कभी भी नहीं आएगा, पचास लाक रुपे rent ले लो, cash घर में पढ़ा है, government को पता कैसे चलेगा, कि पचास लाक रुपे rent आप ले रहे हो, तो सेम बात है कि अगर banking transaction होता है, तो पता चलता है, तो annual value Sir, यानि section 23, format देखिएगा Sir, annual value यह define है Sir, section 23 के अंदर Annual value कैसे निकाला जाए, कुछ में एक format, जो सरकार compare करती है वो मैं करके दिखा रहा हूँ अभी आपको यह एक दो बार format compare करना पड़ेगा, उसके बाद तो आपको याद हो जाएगा, फिर तो आपको यह करने की जुरत नहीं है, internally आप कर सकते हो सर अभी मैं सरिफ annual value कर रहा हूँ, proper format अभी बाद में हम देखेंगे सर सबसे पहले लिखेंगे mcd वाले का value यानि municipal value जिसको बोला गया mv ये रख लेंगे सबसे पहले municipal value, जो भी लिखा है मैं example, उसके बाद लिखेंगे fair rent इसको मैं आज के बाद mv बोलूँगा और इसको आज के बाद मैं f r बोलूँगा government ने कहा भया municipal value और fair rent इन दोनों में से जो higher होगा वो हम consider करेंगे पहले और उसको मैं अपनी तरफ से नाम दे रहा हूँ, उसको नाम दे देता हूँ मैं f r number one f r number one नाम दे रहा हूँ मैं अपनी तरफ से यानि sir अगर आपकी income यहाँ पे एक लाक रुपे इसने बताया और इसने बताया डेड़ लाक रुपे तो f r number one कितना होगा sir डेड़ लाक रुपे हो जाएगा जो की आएगा 1.5 पहले यहाँ तक बात समझ में आई आई आपको इसके बाद बोला गया खे भाई या f r को one को compare करेंगे हम supreme court के यानी standard rent जिसको मैं sr लिख देता हूँ अभी तो लिख देता हूँ standard rent that is sr अब हमेशा सोचना क्या हम कानून से उपर जा सकते हैं judge बोले इसका किराय साथ हजार होना चीए और income tax वाले बोल रहें के जी इसका किराय डेड़ लाक रुपे तो हम किसकी बात मानेंगे judge की बात मानेंगे finally तो अब fr number one और इसके बीच में जब compare किया गया तो बोला गया भाईया यहाँ पे इसे ले लो lower यहाँ पे क्या ले लो आप lower इसलिए बोला कि judge की बात मान ली जाएगी यहाँ पे देखो एक लाक है judge ने बोला कितना होना चाहिए 90,000 कितना होना चाहिए तो कितना मान लोगे 90,000 judge ने बोला भाईया 2,000,000 होना चाहिए लेकिन income tax वाले बोल रहे हैं कि भाईया 1,70 पे tax दो तो judge बोलेगा भाईया तुम्हे लग रहा है 170 पे ले लो हम क्या कह रहे है मतलब हमारे rule को मत तोड़ो हमारी बातों से के आगे मत जाओ लेकिन उससे कम में तो अपने प्टारा कर सकते तो यानि इसमें क्या लिया गया है lower यानि municipal value और fair rent वे higher और जो भी result निकल के आया standard rent से compare करेंगे उसमें कौन से लिया जाएगा lower लिया जाएगा जो भी इनके बाद result आएगा उसका एक नाम दे दिया जाएगा जिसको that is expected rent यानि income tax वालों ने अपना expected rent निकाल लिया जिसको मैं ER बोल देता हूँ short form में सर क्या आया इसमें से expected rent 90,000 expected rent इसको compare करेंगे अब हम actual rent से received and receivable ARR received and receivable अब जो भी इनकल के आएगा actual rent इसमें से compare करोगे तो लेना higher इंकम टेक्स बोलता है 90,000 उना चाहिए आप बोलते हो सर 60,000 रुपे है तो इंकम टेक्स बोलेगा तेरी बात में मानेंगे हम कितना लेंगे आप बोलते हो सर हमारा 80,000 बन रहा है इंकम टेक्स बोलेगा कि अब आपकी बात हम मानेंगे 80,000 रुपए यानि इन दोनों में से क्या लिया जाएगा हायर, whatever, मान लेते हैं कि हमारा actual rent कितना आ रहा है सर 80,000 रुपए तो क्या माना जाएगा यहाँ पर हायर बाल, हाँ स्वरी 90 माना जाएगा क्या माना जाएगा अगर वो बोलता कि मैं 1,00,000 रुपए ले रहा हूं तो क्या मानते एक लाक यानि इन दोनों पॉइंट्स में से हायर अब हायर के हिसाफ से देखा जाए तो जो निकल के आएगा उसको बोला जाएगा 23 section में जो define है उसको बोला जाता है gross annual value that is आपका 90,000 अभी मैं बस roughly बता रहा हूँ काफे सारे सवाल करने हैं इसके उपर और ऐसे ही सवाल करने हैं जितने भी करने होंगे सर ये क्या गया gross annual value यानि ये वाला जो portion है नहीं मैं circle कर रहा हूँ ये आप rough में कहीं कर सकते हो अभी फिलाल के लिए ये वाला जो portion है नहीं ये ये portion आप rough में कर सकते हो फिलाल के लिए या fair में भी कर सकते हो जैसे मैं कर रहा हूँ यानि हमारा main कहानी start होने वाला है यहां से इसके बाद से ये value निकालने के लिए हमें government के सारे rule उपर नीचे करके दिखने पड़ेंगे यानि सर municipal value और fair rent में से higher उसके बाद जो answer आया और standard rent में से lower अब जो answer आया और actual rent में से और वो आएगा हमारा gross annual value जिसको कि मैं आज के बा paid किया है तो सर उसको माइनस करना allowed है less कर देंगे यहां से मुंसिपल टेक्स सर जिसको मैं बोलूंगा empty जो भी है कैसे दिया जाता है नहीं दिया जाता है इसके हम उपर पूरा question करेंगे अगली class के अंदर मान लेते हैं कि 10,000 रुपए मैंने मुंसिपल टेक्स पेड किया है तो अब मेरा जो आएगा उसे बोलेंगे net annual value यानी सर NAV जैसे आगया हमारा इसके बाद सर अभी कहानी खत्म नहीं जुए अब मकान मालिक जब यह प्रोविजन बना ऐसा बहुत गुस्सा हो गया कि जितने भी मकान मालिक थे वह सभी बहुत गुस्सा ओ गया बोले प्या lucro mama हमें बता ही िसे चातर प्रेंट the there of and जिंहें पॉबल्यॉप नहीं होता मनमाश्Talk upa भूचाने बताओ किया हम ऐसा कर रहे है भाए तुमने तो रेंट गोई अब किरायदार तो ऐसा है भी तो माइनस करने दो गुवर्मेंट ने बोला जाओ कर लो यानि जो भी वैल्यू है इसमें से लेस कर लो क्या लेस कर लो अपना एक्सपेंस जैसे ये बोला किरायदार के हाथ मकान मालिके हाथ खुल गए उसने बोला जी खर्चा 1,00,00 न है बोला बिल कहीं कहीं से बनवा के लिए आते हैं खर्चा कितना गवर्मनीनट है था हमने यहां कानून बनाया बनाते बनाते तुम्हें लास्ट में भी इसका तोड निकाल लिया यानि हमने income income सब निकाल के दिया आप तुम खर्चा माइनस करने के नाम पे जो मर्जी खर्चा माइनस करोगे बोला भाई इतना खर्चा हुआ है तो क्या करें गुवर्मेंट ने बोला भाई रुख जो ऐसे नहीं चलेगा जो भी खर्चा हुआ नहीं हुआ expert को बुलाए गया expert को बिठाए गया भाई इसका क्या इलाज करें तो बोला गया कि भाई ये खर्चा और चाव तो हमेसा जूट बोलेंगे और इससे कभी निपट नहीं सकते हो आप आप कितनी भी कोसिस कर लो इसको नहीं बचा सकते हो इससे अच्छा एक fix amount देदो तू ज़्यादा करें तब भी इतना मिलेगा कम करें तब भी इतना मिलेगा तो फिर बोला चलो एक एक ऐसा खर्चा इसको दे देते हैं जिसको हम डाल देते हैं section 24A जिसको बोला गया standard deduction उल्ट सिल्ट खर्चे बता के अपने पैसे वह सूद रही हो तो वहाँ पर लिया आते हैं वह standard deduction भाई तेरा खर्चा नहीं हुआ एक ने बोला भाईया मेरा कोई खर्चा नहीं हुआ तू माइनस कर ले 30% टेंशन मत दे मुझे एक ने मुझे मुझे मेरा 1,000,000 खर्चा हवा 30% ही माइनस करने दुआ त्यरा 1 खर्चा कर 5 खर्चा कर मेरे को मतलब यानि 30% माइनस करने दिया गया और सर्ट 30% कितना किसका 30% तो जो NAV आया 80 80 का 30% मतलब 24,000 और बोला गया कि एक और चीज माइनस करने देंगे हम आपको 24 that is B, यह तो genuine था, यह interest सबसे important point है इस पर star भी बना देते हैं interest को माइनस करने दिया गया अब जो माइनस करके आएगा that is taxable salary taxable, sorry house property आएगा, taxable house property जो कि आगे 80 में से अगर आप 24 माइनस कर देते हो तो 56,000 आगे, यहाँ तक पहले आपको सारी कहानी समझ में आई कि बताईए हाँ हाँ हुई बताईए यह interest है, यह loan बगेरा पर लाइग लगेगा तो इसको तभी में बता भी नहीं सकता और discussion भी नहीं कर सकता क्यूंकि यह सबसे main section है और थोड़ा लंबा है यह और जैसे यह वाला point हमारा हो जाएगा तो मान के चलो फिर तो house property ही खतम, last में होता ही है, last का एक दो class में हो जाएगा तो 24B interest का deduction है और यह सिर्फ interest का नहीं है, ATEEB है हमारा interest का और भी कई जगह पर दिया जाता है तो मुझे सब को coordinate करके बताना पड़ेगा अभी तो फिलाल समझो के हमें सार, annual value निकालने के लिए पहले हमें MCD की value, MB देखना है, fair rent देखना है, standard rent देखना है, actual rent देखना है, compare करके GAV निकालेंगे, GAV में से minus करेंगे, municipal tax, municipal tax minus करने के बाद जो बचेगा, सरकार के लिए 30% उसमें से क्या कर लेंगे, minus जो बाकी बचेगा, उसके उपर हमें tax देना जो कि हम अगली class में cover करेंगे, क्या situation सर, जैसे कि हमारे पास दो घर है, तो क्या होगा, हम खुद रह रहें, तो क्या होगा, छे मैने किराये पर देते हैं, छे मैने खुद रह लेते हैं, तो क्या होगा, आधा घर दिवार बना दिया, आधा घर मैं रह रहा हूं, आधा किर करने वाले हैं बताइए यहां तक किसी को डाउट जी एवी के बाद डिड़क्ट हुआ है वो बता दे जी एवी के बाद डिड़क्ट हुआ है 24 ए स्टेंडर डिड़क्शन क्या होता है आपका कि आपके जो टूट-फूट मरमत के लिए जो पूरे साल में अपने पॉकेट से खर्चा करते हो सरकार ने उसके लिए फिक्स कर दिया कितने परसेंट 30% स्टेंडर जब मैं सेक्शन 24 कराऊंगा अलग से तो इसके सारे पॉइंट्स में बता दूँगा और समझ में भी आ जाएगा 24 A क्यों है B क्यों है मुंसिपल टेक्स क्यों दिया गया ये सारी चीज़े मैंने अभी बोला तो भईया 24 भी ना पूछा बार बार इसी के पीछे पड़ गयो बिलकुल इंटरस्ट का मिलेगा ये तो 30% एनिवी के आ जाएगा हमेसा सब बताएंगे अभी अभी सिर्फ फॉर्मेंट नहीं कुश्चन बताएगा और ये कैसे निकालेंगे इस पर भी पूरा एक प्रोविजन लगेगा इसमें टाइंग बट सर एक आदमी का इंकम रेंट से आ रहा है वो 5 लाक रुपए तो कुछ टेक्स नहीं लगेगा न हाँ 5 लाक रुपए तक रेंटल इंकम है और कोई अधर इंकम नहीं है सिर्फ टोटल इंकम पांच बन रहा है कोई टेक्स देने के बशकता नहीं 87 एक के साथ रिवेट ले लेगा हूँ कोई दिक्कत सर बताईए कोई परेशानी no problem यहां तक clear है अब देखिए मैं तो चीजों को बताऊंगा कैसे करना अभी देखा जाए ना तो अभी वाले class में देखा जाए तो चलिए सर इसके ओपर कुछ questions भी देखेंगे काफी student को tension हो रही है के सर कैसे खतम होगा बहुत सारा syllabus लग रहा है हमें definitely खतम होगा और समय पे ही खतम होगा syllabus जादा तो है लेकिन उसके लिए provision है ना 12 तारिक से regular classes होंगी आपकी 12 या 13 तारिक से regular classes हो जाएगी तो ये provision है जिससे की खतम होगा बाकी सबसे बड़ा chapter salary था जो कि हम कर चुके हैं अब बाकी house property दो से तीन दिन ऐसे छोटे छोटे chapters हैं चलिए सर हम बात करते हैं अब proper format बना लेते हैं सबसे उपर लिखना है computation computation of house property income hp income लिख देता हूँ और four जैसे मान लो mister x और नीचे आपको लिखना है assessment year previous year whatever name आप लिखना चाहते हो नीचे हम वो लिख देंगे मैं बता ही देता हूँ नीचे four assessment year जिसको ay लिख सकते हो जैसे मैंने मान लिया 2022 और 30 सर कुछ पार्ट जो मैं लिखने वाला हूँ यह working note में भी जा सकता है normal भी हो सकता है सर पार्ट क्या है सबसे पहले हम लिखते हैं mb mb को compare करते हैं fr से इन दोनों में इसे जो higher निकल के आता है यानि हमने पहले mb लिख लिया और यह roughly भी कर सकते हो इन दोनों में से जो higher निकल के आया इसका मैंने अपनी मर्जी से एक नाम दे दिया compare करने के लिए fr number one अब आप compare करोगे fr number one और sr से इन दोनों में से देखा जाएगा lower जो इनके comparison में lower निकल के आएगा उसको बोलेंगे expected rent expected rent जो इन में से निकल के आएगा expected rent के बाद आपका इसको जिसको मैंने बोला था सर हम बोलेंगे er अब compare स्टार्ट करेंगे हम actual rent से actual rent receive and receivable यानि a receive and receivable actual rent receive a triple r सर सवाल आता है कि इन दोनों में से क्या लोगे सर इन दोनों में से अभी फिल्हाल के लिए सिखाय के आपको मैं जैसे जैसे सवाल बढ़ेगा तो यहां पे एक point active हो जाता है हमारा point activate active हो जाता है हमारा अगर reality में वह किराया कम ले रहा हो या reality में vacant रहा हो, कुछ ऐसा situation आ जाए rule number 4 तो यहाँ पर rule number 4 income tax का एक activate होता है, तो वो हम बाद में देखेंगे, अभी फिलाल के लिए hire, जो hire होगा उसको बोलेंगे हम GAV, अब आपके पास option available है, sir यह वाले सारे portion जो मैंने यहाँ किये है, आप या तो यहाँ कर लीजिए या फिर इसको कहीं भी आप working note में बाहर कर सकते हैं, और GAV से question को start करिए, समझ रहे हैं बात, या तो आप यहाँ पे कर लीजिए, या कहीं working note में करिए, और question start करो, GAV से आपकी इच्छा है तो मैं जादा से जादा question क्या करूँगा, GAV से भी start कर दूँगा कई बार, और कई बार इस तरीके से भी कर दूँगा, ठीक है चलिए सर, GAV के बाद हमारा original main काम start हो जाता है यह आ गया, GAV और GAV में से minus कर देते हैं MT, MT क्या होता है, municipal Texas, सारे provision हम देखेंगे इसके बाद हमारा क्या आता है, NAV last class में भी हाला की बताया था इसमें से minus हो जाता है 24A जो की है 30% फिर minus होता है हमारा 24B जो की है हमारा interest का इसमें कोई percentage नहीं है यह calculation सीखेंगे हम यह हमारा जो NAV आया, इसमें से यह दोनों चीजे minus करने के बाद जो income निकल के आएगा, यह निकल के आएगा, यह होगा income from house property यह होगा income from house property income from house property, पहले बताईए कोई दिक्कत यहां तक हर बच्चों को clear है, यह last class वाला ही example है, last class वाला ही है how many chapter have covered till now, सिर्फ हमने एक basic, एक हमने residential status salary cover कर लिया, यह four chapter चल रहा है, कह सकती हो हम deduction साथ के साथ चल रहा है इसके अंदर deduction पूरा नहीं हुआ वो chapter की requirement के इसाब से करेंगे हम यहां तक clear है, last class जिन बच्चों ने देख लिया होगा, उनको एकदम से clear होगा सर, यह तो वही बाते हैं, अब इस पर एक छोटा सा सवाल ले लेते हैं, ठीक है सवाल में हम सिर्फ GAB तक सीखेंगे, फिर हम municipal text के concept को detail में discussion करेंगे, फिर municipal text के बाद फिर दीरे-दीरे हर एक section को पढ़ते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे, पहले हम start कर लेते हैं क्या GAB तक, चलिए आपके सामने एक सवाल है, इस सवाल को करते हैं यह आपके किताब का ही सवाल है 5.1 आपकी किताब का सर कौन सी किताब है, ग्रीस आहूजा इसमें 6 सवाल है और 6 के 6 सवाल करूँगा, hopefully आपको desert दिख रहा होगा, क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ desert clear है, सब कुछ अच्छे से नजार आ रहा है ठीक है ना, तो 6 सवाल है 6 सवाल के 6 सवाल में पूछा गया है आपका आप बताईए, 6 house daily detail are as under आपको compute करना है gross annual value, यानि हर किसी के लिए GA भी बताना है तो सर ऐसे सवाल को मैं एक बार में ही निप्टाना पसंद करूँगा 6 सवाल पूछा है, 6 line खीच ड्रॉ कर लेंगे और एक बार में answer कैसे आएगा मैं बता देता हूँ वैसे अलग-अलग भी कर सकते हैं लेकिन मैं जल्दी से जल्दी इस basic concept को सरफ बताना चाहता हूँ कितने होंगे आप सभी के पास हाला की किताब है तो जिनके पास किताब है जिनके पास photocopy है whatever name call करो वो वहाँ से देख सकते हैं छे सवाल तो छे line एक दो तीन चार पाँच छे सर आपके पास house number one h number two h three h four h five h six छे घर हैं छे गर छे ये last में ऐसा ही कर हो गया extra मैं एक का निकालूँगा तीन का मैं निकालूँगा तीन आपके responsibility कहता है सर municipal value दे रहे हैं fair rent दे रहे हैं standard rent दे रहे हैं actual rent दे रहे हैं जी ये भी बताईए तो सबसे पहले क्या लिखेंगे municipal value सर municipal value कितना है 2,00,00 इसको compare करते हैं किस से fair rent से तो सर fair rent कितने दे रखें 2,40 इसके बाद मैंने बताया हम एक लिख लेते हैं एक लिख लेते हैं एक लिख लेते हैं comparison के लिए और बाद मैं ये हटा दूँआ क्या हैगा higher वाला part that is through 2,40 higher है ना अब सर इसको compare करेंगे standard rent से तो पहले case में standard rent कहता है कि सरकार के पास कोई case नहीं गया तो standard rent क्या हो गया not applicable standard rent के बाद हमारा इन दोनों में से क्या लिया जाएगा higher तो sir not applicable कभी zero मत कर देना zero गलत सब्द है zero का मतलब court ने बोल दिया rent ना लिया जाए not applicable का मतलब सरकार court के पास का कोई फैसला आया नहीं है उसके पास गया नहीं तो not applicable लिखना है sir इन दोनों में से higher जो आएगा उसको नाम दिया मैंने ER ना मिला हो तो उससे भी compare कर लेंगे sir sir जो की हमें पहले वाले सवाल के अंदर देखिए क्या given है पहले वाले सवाल में आप चेक कर ये क्या given है तो sir पहले वाले सवाल में given है 180 तो sir इसके अंदर क्या लेंगे हम higher मैंने बताया था सर इसमें लेना है हमें higher जो ज़्यादा होगा और जो ज़्यादा होगा उसको देंगे अच्छा हाँ sorry इसमें lower है lower lower यहां lower है zero नहीं है ना मैंने कहा ना lower तो सर यहां not applicable है तो यही amount आजाएगा यहां जाएगा जी एबी जी एबी देखा जाए तो हर किसी का कुछ ऐसे ही रहेगा हर किसी का यहीं से निकाल देंगा जी एबी चलिए सर तो answer 240 एक का और कर लिया जाए दूसरे का सर क्या है 240 और क्या है हमारा थ्री लैक इन दोनों में से हायर थ्री लैक एक जीरो कम लगा कोई बात ने लगा देते हैं इसके बाद फिर क्या लेंगे स्टेंडर रेंट सर इन दोनों में से lower 240 अब किस से comparison चलेगा तो बताईए क्या आएगा 360 यह सरफ practice के लिए कि आपको overall आपको पता चल जाए इसमें 2 में कोई doubt सर MB और FR में higher और जो MB FR में ठीक है चलिए सर fourth का answer भी बता दिया बच्चों ने third का भी बता दिया ER वाला है सर ठीक है चलिए third का भी देख लेते हैं 360 और 4 lakh higher क्या है इसके बाद 5 lakh क्या लेंगे lower 4 lakh और आपने खुद बोल दिया मैं कमाता हूँ 4 80 तो आपका जवाब होगा 4 80 चलिए सर अगले पर यह था तीसरा चौत्थे पर आजाते हैं 4 20 और यह 4 20 तो इसमें क्या करें सेम ही आ जाएगा higher lower में कोई दिक्कत नहीं है 4 20 आ गया यहाँ देखिए इसके सारे चीज़े मैंने लिखा हुआ है अगर आपको समझ में ना रहो तो इसके सामने है मैं line भी खीच दू क्या यह समझ में आ रहा है आ रहा है चलिए अब इसके बाद चौते पॉइंट के बाद आएगा हमारा 3 लाग सर आएगा lower that is 3 लेग सर इसके अंदर actual rent 360 तो आपको देखो सवाल में apparently इतने question हमने देखे ना यहाँ पर यह 4 पांस तो आपको देखके यह अंदाज है लग जाएगा सर इसके अंदर तो यह हम column के अंदर जो मैं बोल रहा था ने के यहाँ करोगे तो थोड़ा सा complicated बन सकता है that's why यह कहीं working note में कर दो आप GAV से start करो तो साफ सुतर सवाल रहेगा थोड़ा सा मैं इसलिए कह रहा था बस बाकि आप जहाँ भी करिये सवाल ठीक माना जाएगा तो सर यह पांच लाक ही रहेगा और आप बोल रहें सर हम तो पांच चालिस लेते हैं तो मैंने बोला ठीक है सर आप अपना पांच चालिस दे दो अब एक चीज़ notice करिए कई बार यहाँ पे लिया गया दो चालिस यहाँ पे लिया गया तो हाइर वाला कॉंसप्ट रह रहा है 450 पांच लाक हाइर क्या आगया अब इसमें लेंगे 480 अब क्या लेना चाहिए 480 लोवर और एक्चॉल रेंट कितना बोल रहा है तो आंसर क्या आएगा 1480 पहला सवाल आपकी किताब के अंदर भी है और जिसके पास किताब नहीं चिंता ही नहीं सामने डिस्पले तो आपके पास हो रहा है ठेक है किसी को दिक्कत परेशानी समस्या है किसी को All done किसी को कोई प्राबलम इस कोश्चन में बताईए नहीं अगले कॉंसर्ट पे चले यानि मैंने कहा कि मैं पहले आपको GAB तक थोड़ा सा पक्का कर दू इसके अंदर मैं स्टार भी बना देता हूँ Although कुछ बच्चे बोलेंगे जो मैंने बोला Rule No.4 जैसे जैसे situation आएगा वैसे वैसे करेंगे पहले कराके मैं chapter का interest खतम नहीं करना चाहता बाद में आजाएगा कोई धिक्कत नहीं है चलिए सर इसके बाद हम सवाल सीखेंगे सर ये municipal tax कैसे ठेक है तो municipal tax एक होता है municipal value एक होता है municipal tax ध्यान दीजेगा सर municipal tax आप से लिया जाता है हमेशा municipal tax इसलिए लिया जाता है क्यूंकि municipal टीपार्टमेंट जिसे MCD बोलते है आपको facility प्रुवाइड करता है आपने तो घर बना लिया अब घर बनाने के बाद आपके लिए जो वहां के नाली की facility है वहां पे पानी की facility है वहां के लाइटिंग की facility है जो वहां पे कूडे वाला daily आता है ये सारा आपसे पैसे थोड़ी लेता है अगर कूडे वाला आ रहा हो या नाली आ रहा हो तो आपसे पैसे नहीं लिया जाता है इनका आपके लिए क्या है सर ये free of cost है तो इसके बदले में सरकार आपसे लेता है municipal tax अब कुछ बच्चे कह सकते हैं कुछ लोग कह सकते हमसे तो नहीं लेता जो freehold property है उनसे house tax के नाम पे वसूला जाता है जहां freehold property नहीं है तो पानी के water bill डेली की में बात कर रहा हूँ डेली में तो water bill जिस महिने आपका या जिस time पे आपके साफ सफाई हो रही होगी नाली वगेरा अगले महिने का bill उठा के देखना उसके अंदर sewer charge या house tax के नाम से अलग से वो जोड के दे देंगे आपको ठीक है तो सर यह municipal tax आपसे लिया जाता है तो आप बोलोगे सर municipal tax अगर हमसे लिया गया हम rent भी paid करें rent आया ठीक है पांच लाक रुपे rent आया आप बोलो tax दो ठीक है agree tax देंगे लेकिन हमने एक tax दे तो दिया कौन से वाला municipal tax तो सर यह मुझे minus करने देना चाहिए क्योंकि हम दो-दो tax थोड़ी दे सकते हैं हमने जो आपको municipal tax दिया इस किराय में से ही तो दिया है था तो हमें minus करने दो तो government ने बोला allowed आपको municipal tax आप payment करो आपको allowed होगा लेकिन कुछ शर्तों के साथ वो शर्ते क्या है वो शर्ते देखते हैं बोला गया सर municipal tax आपको allowed किया जाएगा सबसे पहली बात municipal tax जो allowed होगा वो होगा हमेशा paid basis पे paid basis paid basis का मतलब आप payment करोगे तभी आपको मिलेगा अभी समझ लेंगे paid basis क्या है उससे पहले government ने बोला भाईया municipal tax हम मान गया आपकी बात लेकिन आप ये बता दीजिए municipal tax जो है वो payment कौन कर रहा है आप ये बता दीजिए municipal tax payment कौन करेगा चलिए सवाल आता है municipal tax payment कौन करेगा यानि उसका पैसा कौन देगा दो ही वेक्ति दे सकते हैं या तो दे सकता है honor या तो honor दे सकता है या फिर किरायादार जिसे tenant बोलेंगे या तो honor देगा या tenant देगा या मैं simple शब्दों में लिख देता हूँ rented person renter बोल देता है वैसे हला कि tenant word यूज होता है मैं थोड़ा simple लिखना चाहता हूँ renter slash tenant भी करता हूँ तो sir यहाँ पे paid की बात हुई payment कौन कर रहा है sir honor करेगा या फिर tenant अब सबसे पहले बताओ मुझे house property tax या house property के ओपर tax जो rental income है rental income किसकी मानी जाएगी मालिक की मानी जाएगी या किरायदार की मानी जाएगी मालिक की मानी जाएगी तो अब payment में government ने बोला बहिया कुछ मकान मालिक बड़े चलाक होता है बहिया बिजली बिल तुम भरो पानी का बिल तुम भरो हाउस टेक्स तुम भरो हमें बस किरायदो ऐसा होता है तो अगर मालिक भरता है तब तो हम allowed करेंगे अगर tenant या आपके renter ने payment किया हो अगर renter ने paid किया क्या paid किया सर municipal tax तो law कहता है सर आपको municipal tax का deduction नहीं मिलेगा not allowed law कहता है not allowed क्योंकि भईया आप तो लड़ रहे थे मुझसे इस बात को लेके कि हम तो municipal tax भी paid करते हैं इसी किराय से paid करें तो भईया आप तो तुम paid ही नहीं कर रहे तो लड़ाई जगड़ा खतम आपको पैसा इसमें minus करने नहीं दिया जाएगा लेकिन अगर honor paid करता है तो यहाँ पे condition हो सकता है सर सर क्या condition होगा honor paid करेगा simple सी बात है नहीं paid कर देगा यहाँ पे condition हो सकता है payment जब करेगा या तो honor की बात करें या तो due हो गया है but not paid not paid वो बोलता सर दे देंगे ना क्या दिक्कत है अभी बाद में देंगे तो बोलना दे देंगे हम कोई दिक्कत नहीं और आप मुझे आप बताईए income tax कप देना होता है income tax कप देना होता है sir income tax देना होता है date 31 July 31 साल 31 साथ का हर बार due date होता है income tax लेकिन financial जो income calculate करते हो 31 साथ का नहीं करते है 31 साथ का करते हो तो law ने का भईया अगर आपने due किया है और आप माने लो 31 साथ को आप income tax भरने जा रहे हो और आपने 30 तारिक को क्या करा empty paid कर दिया हम तुमें लेने नहीं देंगे deduction sir ऐसा क्यों paid तो कर दिया बोला कि आपको जो payment करना है वो payment करना है due but not paid then not allowed तो आपको allowed नहीं होगा एक हो गया आपका paid तो अगर आपने paid कर दिया तो ये भी ध्यान रखना है अगर आपने paid कर दिया तो ये भी ध्यान रखना है sir क्या ध्यान रखना है आपको paid करना है paid before due date या on मैं थोड़ा शब्द को change कर दू before इधर ध्यान देजे before और on 31st 3 and जो भी year होगा जिस साल के लिए computation तयार करिएगा उस साल का समझे क्या कहना चाहता है law law कहना चाहता है कि भाईया municipal tax minus SNE आख बंद करके करने देंगे municipal tax अगर renter tenant ने payment किया हो तो not allowed honor ने paid किया है तो देखेंगे या तो due हो चुका है but not paid तब allowed नहीं है लेकिन paid करा है तो paid में भी आपको check करना है कि कभ payment किया है वो भी payment करना 31 मार्च जिस साल का computation जिस साल का income tax 2023 का बना रहे हैं दो जार बाइस को तो उस साल के 31 मार्च तक payment अगर 31 मार्च के बाद payment करता है तो अगले साल में count होगा अब payment अब एक और सवाल आ जाता है पेमिंट कितना करना है अब वो payment लौने का के बाइया payment कितना करना है हमें तो यह मतलब है आपने paid जितना किया होगा deduction दे दे देंगे तो सर पेमिंट अगर हम करते हैं कितना पेमिंट सर अगर आप payment current year का करोगे तो मिलेगा current year का अगर आप payment कर रहे हो तो मिलेगा सर मिलेगा सर अगर आप previous year का payment करोगे तो आपका due हो गया था पिछले साल आपके pocket में पैसे नहीं थे लेकिन आपने इस साल payment कर दिया क्या मिलेगा यह भी मिलेगा सर आप बार बार परेशान होते हो सरकार को next year का paid कर दिया तो next year का advance में paid कर दिया तो ये भी deduction मिलेगा यानि कहने का मतलब है सर जितना amount paid करोगे तो total amount total amount paid का deduction मिल जाएगा सर कितना भी paid करो आप एक बार में कर दो 10 साल का advance सारा deduction ले सकते हो यानि इसमें ऐसा नहीं है कि भी इस साल का था तो भी देंगे आपको deduction आप जितना payment करोगे लेकिन तारिक याद होनी चाहिए 31 मार्च से पहले जितना मर्जी payment करो आप 31 मार्च से पहले आपको सब का deduction मिल जाएगा कहाँ पे मिलेगा सर municipal tax के अंदर जाके कि मुंसीपल टेक्स 20% बच्चा बोलेगा सर 20% किसका तो हमेशा याद रखिएगा ये 20% calculate होगा MV के उपर जब आपको बोल दिया जाए municipal tax 20% है 30% 50% है तो always calculate होगा किसके उपर MV के उपर तो फटा फट से quickly एक बार मैं बता दू municipal tax क्या है यहां तक समझ में आगया आपको कोई दिक्कत है क्या एक बार फटा फट municipal tax एक बार देखिए फटा फट कोई दिक्कत नहीं है तो एक सवाल ले लेते हैं फटा फट से कोई दिक्कत नहीं है तो बताईए एक सवाल इसके उपर ले लेते हैं जिसमें सारे cases आ जाए, सारे concept clear हो जाए clear तो क्या कहा गया मैं एक बार फिर से repeat कर देता हूँ चलिए सर एक municipal text के उपर question ये भी आपके किताब का सवाल कितने cases है तीन हम भी तीन cases बना लेते है एक सवाल करते हैं municipal text पर यानि सर तीन line की अवशक्ता है हमें एक ओहो दो तीन चलिए सर तीन cases है और तीनो cases को हम municipal text में कह देंगें जी हाँ सवाल हर किसी को सामने visual होना चाहिए नहीं visual है मैं नीचे कर देता हूँ इतना ही सवाल है सर केस नंबर वन यानि वन हाउस सेकिंड हाउस एंड थर्ड हाउस यहां एक particular यह सर्फ प्रैक्टिस के लिए question है ऐसा सवाल पेपर में नहीं है कहां theory आ सकता है इस पे से सर सबसे पहले कहता है हाउस नंबर वन में यहां पर यह याद रखिए क्या कहता है number of identical unit सर यहां यानि दो घर है एक घर के दो टुकडे है identical unit का मतलब partition कर देते हैं जैसे first floor, ground floor तो यहां पर दो है यहां पर number of identical unit एक है, यहां पर number of identical unit तीन है, सर इसका क्या मतलब होता है अभी हम 23 के situations देखेंग अभी clear हो जाएगा, पहले तो हम starting कर लेते है municipal value सर municipal value कितने दे रखें एक बीस अगला और तीसरे का साथ हजार fair rent सर, fair rent क्या है तेड़ लाग उससे अगला 75 उससे अगला तो सर अब देखते हैं higher की बात करेंगे इसमें से जो की आएगा हमारा fr, डेड़ लाग 1 fr, 1 अब इसके अंदर चेक करते हैं standard rent standard rent क्या है 31 80 72 सर, इन दोनों में से लेंगे lower जिसे बोलेंगे ER यानि expected rent तो क्या आएगा एक छोटा सा सवाल रह गया के municipal tax अगर house property की बात कर रहा है मैं note में उसको mention कर देता हूँ मैं उझे एक करते गरते याद हो गया मैं बीच में interrupt कर रहा हूँ note में अगर घर आपका घर की बात कर रहा हूँ अगर self occupied हुआ यानि आप घर में खुदी रह रहे हैं और municipal tax आप paid करते हैं तो आपको not allowed है आगे situation में मैं समझाऊँगा ठीक है? बस एक छोटा सा note देना था आगे situation में समझाँगा चलिए सर इस्टेंडर रेंट भी ले लिया हमने रेंट पर यूनिट देखें क्या कहता है ध्यान दीजिएगा रेंट पर यूनिट पर रहनम तो सर एक्चुल रेंट क्या होगा? एक चालेस है ना? पर यूनिट है क्योंकि सतर यहां पर दो यूनिट है, दो से multiply यहां पर कितने से multiply एक से, यानि और सर यहां कितने से multiply तीन से, यानि त्रे सठागा सर, अब इसके बाद इन दोनों में से higher, जो निकल के आ जाएगा सर GAB GAB निकल के आएगा GAB ये भी क्या है इन दोनों में से higher एक चालिस इन दोनों में से higher इन दोनों में से higher अब माइनस करने की बारी आ गई municipal tax जो हमने सीखा है अभी तक उसको हमें apply करने का time आ गया है पहले में कहता है sir 12,000 रुपे municipal tax अच्छा दिखने रहा पहले में कहता है 12,000 municipal tax due but not paid due तो हुआ लेकिन payment नहीं किया जी मैंने अभी तो क्या municipal tax minus कर सकते हैं नहीं कर सकते जवाब है दूसरे में पहले वाला समझ में आए क्यों नहीं minus किया क्योंकि due paid ही नहीं किया उसने ठीक है दूसरे में कहता है sir 8,000 रुपे for last year पिछले साल का 8,000 paid this year ठीक है sir and 9,000 रुपे current year due but not paid तो कहने का मतलब है sir इस बार हमने 8,000 पिछले साल वाला payment तो किया है इस साल वाला 9,000 payment ही नहीं किया तो बताइए कितना minus करें तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे minus किया जाएगा बच्चों ने सभी ने सही जवाब दे दिया 8,000 रुपे minus किया जाएगा ठीक है अगला third case देखते हैं third case का answer कौन बताता है 60,000 it include 54,000 paid advance in next 9 year कितना minus करें 9 साल का advance है एक साल का नहीं 9 साल का advance क्या हम minus कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं सर कर सकते हैं paid कर दिया ना अपने कितना भी advance payment करो कर सकते हैं तो जवाब है सर 60,000 तो मेरे इसाब से आपको यह जो if what आता इस point में वो clear हो गया होगा तो इस सवाल में हमने NAV निकालना सीख लिया that is 140 आपके किताब में वैसे solution भी है आप चेक कर सकते हो तो यह कितना आ जाएगा 72 76 और यह 12 सर यह आ गया हमारा सवाल नंबर 2 किसी को कोई परिशानी कोई दिक्कत तो बता दीजिए फिर हम अगले concept पे चलेंगे municipal text खतम तो आज हम करेंगे interest कहानी समझना थोड़ा story समझना क्यों बनाए गया interest और क्या deduction दिया गया कैसे deduction दिया जाता है सारी बातों का discussion करेंगे इसके अंदर सर यह interest की क्या बात करें हम हम 24 की ही बात कर लेते हैं हम 24 section की ही बात कर लेते हैं सर section 24 basically section 24 जो जाना जाता है न वो जाना जाता है हमारा deduction के point of view से section 24 जो जाना जाता है वो deduction के point of view से माना जाता है और बोला गया के house property की आप सारी income निकालते हो sir आप निकालते हो GAV और GAV में से whatever amount empty आपने paid किया है तो empty minus कर देते हो इसके बाद बसता है NAV सरकार ने बोला के इस NAV value पर आपको text देना है लेकिन जितने भी SSC थे उन्होंने अपोस्ट किया sir अपोस्ट क्या-क्या कहा के sir NAV जब आपने निकाल लिया है मान लेते हैं आपने 55 लाग या 7 लाग 10 लाग रुपय अगर NAV निकाल लिया तो उन्होंने कहा कि sir इसमें से मुझे अब कुछ चीज़े माइनस करने देना चाहिए गौर्वर्मेंट ने बोला क्या माइनस करने बोला कि हमारे कुछ खर्चे हैं वो खर्चे माइनस करने दीजिए जैसे हम white wash कराते हैं हम tab change करवाते हम electricity का का काम करते हैं किरायधार के ना हमकान का रिपेयर करवाना वह मारीं खर्चे हैं गौर्वर्मेंट ने उसमारा तक हम आपको खर्चर माइनस करने देंगे तो government इसके लिए लेके आई section 24 sub section A point number 1 बोला चलिए अब आपको हम minus करने देंगे उसको standard deduction का नाम दिया गया standard deduction sir standard deduction जो दिया गया ना वो बोला गया sir आप 30% minus कर सकते हैं of and A यानि बोला कि आपको हम minus करने देंगे ऐसा कि नहीं कि minus करने नहीं देंगे खटा क्योंकि मैं हमारे लिए यह बड़ा सरदर्दी हमारे लिए बड़ी मुसीबत है कि कौन कितना खर्चा कर रहा है ज्यादा कर रहा है कम कर रहा है तो उसको determine करना उसको check करना बड़ी सरदर्दी है हमारे देश की अवादी कितनी है इतने सारे अवादी है, इतने सारे SSC है हर किसी का अगर हम बिल देखने बैठ गया तो हमारे income tax तो कभी कोई भराई नहीं जाएगा तो एक तो दे दिया आपको 24A में किसलिए दे दिया गया सर ये आपके जितने भी खर्चे होते हैं एक्स्ट्रा expense के लिए, ये क्यों दिया गया सर ये दिया गया एक्स्ट्रा expense के लिए जैसे point number 1 repair के लिए जो आप करा रहे हो repair point number 2, आपका repair में सब कुछ आ गया, आपको एक दे दिया गया अब मुद्दे की बात आती है कि questions के अंदर आपको confuse करने के लिए repair देगा कि honor ने repair करा है तो उन सभी को क्या करके चलना है ignore क्योंकि उसके बदले हमें क्या मिल चुका है 30 person समझे बात आप, यानि अगर सवाल के अंदर, question के अंदर बोलता है कि mv दे रहे है, f r दे रहे है, s r दे रहे है और repair करवाए, electricity bill पे किया है, water bill पे किया है, बहुत सारी चीजे बता है इसके साथ, तो electricity bill, water bill, repair, tab change electricity, switch change, अगर ये सारी खर्चे दे रखे हैं, तो सर इनको क्या करेंगे आप ignore, क्योंकि उसके बदले क्या मिलगे आपको 30%, फिर लोगों के पास घर जो था वो हर किसी के पास घर नहीं था गौर्वर्मेंट ने कहा कि भीया, आपको income को कम करने का, हमने आपने एक option ढूंडा, दूसरा हम दे रहे हैं, आप अपनी income को कम कर लीजिए बोला कम कर लेंगे, कैसे कम कर लेंगे, बोला कि अगर आप अपना घर को बनाएंगे न तो हम आपको माइनस करने दे देंगे लेकिन घर को बनाईएगा तो आप लोन लेके बनाईएगा तो यानि आप लोन लेके अगर घर को बनाते हैं या लोन लेकर के घर खरीदते हैं या लोन लेकर रिपेर करते हैं तो सरकार का इसमें बड़ा फाइदा हुआ अगर हम लोन लेंगे तो हमारा बैंकिंग का बेनिफिट होगा या नहीं होगा कि होगा सर एक-टो कि अंदर क्या होगा सङी से काम नेका dubbing की आप ढोने लिया इक तो आप क्या करोगे घर को कंस्रक्शन करो घर आब भी खृत थब बना ऑगर tबպ और आप बनाते हो तब भी जैसा ही आप घर बनाना चालू चालू यहां पे labor की जुरत होगी यहां पे cement की जुरत है यहां पे bricks बहुत सारे material की जुरत है यानि बहुत सारा अब जो cement factory है उसके अंदर labor की जुरत पड़ेगी जहां पे bricks बगएरा बन रहे हैं वहां पे जुरत पड़ेगा तो government को economic को revival करने के लिए कुछ न कुछ ऐसा point करना पड़ता है जिससे की लोगबाग यह काम करें तो बोला भिया आप अगर loan लोगे ना तो loan की जब repayment करो गया जब आप repayment करिएगा ना तो वहां पे उस जगह पे आपके दो चीजे payment होती है जिसे हम EMI बोलते हैं इक्वल इंस्टॉल्मेंट तो उसके अंदर एक आपका principal amount होता एक आपका interest amount होता है बोला गया principal amount को तो हम ATC में deduction दे देंगे वहां भी माइनस करो और interest को हम एक नया section introduce कर रहे हैं वहां पे दे देंगे 24 24 बी के अंदर यह बी ऐसे bracket में रहेगा ठीक है न बी ब्रैकेट में रहेगा यानि 24 सबसेक्शन बी में आपको किसका deduction दे देंगा interest का लेकिन बसरते आपको घर जो बनाना है वह कैसे बनाना है लोन ले करके तो यहां पे गवर्मेंट ने ज्यादा से ज्यादा जो काम किया वह infrastructure पे सोचा लोग जितना ज्यादा पैसा लेके investment करेंगे तो सारा circulate हो जाएगा तो एक गवर्मेंट का planning था तो जब starting में गवर्मेंट आई थी तो गवर्मेंट की जो गवर्मेंट सबसे ज्यादा जो गवर्मेंट था वो था हमारा Congress की सरकार तो उन्होंने क्या कर रखा था 30,000 रुपए का deduction दे रखा था इंट्रस्ट का सरिफ और सरिफ 30,000 रुपए का तो जब बीजेपी की गवर्मेंट आई तो उसने इस limit को क्या कर दिया revise कर दिया क्योंकि 1999 में जब अटल विहरी वाजपाई गवर्मेंट में आए तो बीजेपी कॉंग्रेस की सरकार थी तो बीजेपी की सरकार ने जब बोला तो बोला कि क्योंकि जब कभी भी कोई गवर्मेंट आता है तो वो अपना manifesto देता है यानि बताता है कि हमें बना दो सरकार हम यह कर देंगे जैसे फॉर एक्जामपल केजरीवाल अगर उन्हें पूछो के आपको सरकार बनाएंगे तो क्या करोगे हम बिजली फिरी पाने फिरी दूसरा कोई उसके पास option नहीं है उस टाम पे तो केजरीवाल खेर नहीं थे अब आगए भाई बीजेपी बीजेपी को सरकार बनाते तो आप क्या करोगे उन्होंने बोला हम सरकार जब हम आएंगे तो सबसे पहले हम इंडिया के अंदर इंफ्रस्ट्रक्चर को स्ट्रॉंग करेंगे हर जगह पर रोड बनाएंगे मकान बनाएंगे बिल्डिंग बनाएंगे यह हम काम करना स्टार्ट करेंगे ह हमारी एकनोमिक अपने आप ही चल पड़ेगी रफ्तार में तो 1999 से पहले हमारा यूपीए की कॉंग्रेस सरकार थी 1999 के बाद बीजेपी की गवर्मेंट आई जो अटल भिहरी वाजपाई प्रधान जंतरी बने उसी टाइम की देन है कि जो नोईडा पूरा देख रहे हो ना नोईडा उसी टाइम से या फिर गुडगाओं देख रहे हो उसी टाइम का सारा बसा हुआ डील फ वगएर उसी टाइम के आए हुए है क्योंकि इस टेम गवर्मेंट ने क्या करा के भाई या अब तुम्हारे डिडेक्शन कितनी कर देते हैं लोन लो और सस्ते से सस्ते रेट पर हम लोन दिलवाएंगे और फ्लैट खरीदों क्योंकि एक तरफ बिल्डर को पैसे दे के बिल्डिंगे तो बनवा दी अब उसको बेचना भी था बेचने के लिए पब्लिक को ओफर दिय टेड्लाग टेड्लाग चलता रहा फिर इस देड्लाग को जब दुबारा फिर से बीजेपी आई तो उन्होंने इस देड्लाग के लिमिट को बढ़ा के कर दिया दो लाग डेटक्शन के लिए कितना कर दिया डो लाग तो हम आज के पॉइंट में क्या समझने वाले है सर 24 A में कुछ समझने और समझाने लाइक है नहीं 24B कि कब कब लोन लिया गया तो कितना लोन डिड़क्षन में मिलेगा समझ में आरे बात मुद्दे की बात क्या है क्योंकि आपका में जो सेक्षन होगा 24B 24B की लास्ट में ऐसा पॉइंट डालेगा जिस पर पूरा कुश्चन डिपेंडर करेगा क्योंकि हायर लोवर यह सब तो आप देखी रहे हैं इतने सारे कुश्चन के इसमें कुछ है ही नहीं अगर आपको पांस सवाल देदो तो पांस सवाल में फटा-फट देख की बता दोग कोई दिमाग तो लगाना नहीं है बस amount देखा जी यह भी दिमाग लगाना पड़ेगा कहां सर 24B के अंदर interest के अंदर कितना interest minus करने दिया जाए तो simple सी बात है 24B के अंदर दो पार्ट दिखा गया दो पार्ट क्या था सर अब उस पूरे points को मैं एक बार आपको समझा देता ह 24B क्या कहता है और कुछ एक point था जिसको हमें ध्यान में भी रखना है सर यह पूरा हमारा है 24B सर क्या कहता है 24B interest on loan taken for construction या repair of house 24B कहता है कि आपको loan जो लेना है वो या तो आप construction के लिए लिजिए या खरीदने के लिए लिजिए या repair के लिए अब loan दो तरीके के इंसान हो सकते हैं एक तो मैं अपना घर personal बनवा रहा हूं और मैंने loan लेके बनवाया या हो सकता है कि एक मैंने loan लेके घर बनवाया और घर किराये पे हैं दोनों possibility हैं तो अब यहां पर मुद्दे की बात है दो point हो सकता है when house is self occupied तब और when house is let out तब जब house हमारा let out होगा न तो उसका मतलब क्या NAB वहाँ पर zero हो सकता है क्या बताईए नहीं कुछ नकुछ तो होगा तो जब आपका house let out है तो no limit वहाँ पर कोई limit नहीं रखा गया सर यानि किसका limit नहीं रखा गया यह नहीं कि आपने करजा ले लिया और उस पैसे को आप कहीं और use कर रहे हो तो आपका ऐसे allowed नहीं होगा यानि जो लोन लिया है वो घर बनाने के लिए या घर खरीदने के लिए होना चाहिए तो बोला गया कि अगर आपने मकान मान लेते हैं कि एक फ्लोर किराये पर दे रखा है मैंने डिसाइड किया कि मैं चार फ्लोर और बना लेता हूँ पैसे तो आई रहे है एनेवी तो है ही है तो उस हिसाब से वहाँ पे एनेवी 0 नहीं है तो ऐसे situation में अगर घर let out है और उस माइनस करने की बात कर रहे तो एक बार मैं छोटा सा format बना दूँ जिससे कि आपको clear हो जाए सबसे पहले होता है बी मिकर्ण के बात क्या होता है अवा फार में से डोनों जो इसके बाद क्या होता है सार और इसर इन सब में से अगर देखा जाये तो जो भी आता है और इन दोनों में से higher lower जो भी निकलता है वो आता है GAV सर GAV में से minus करते हैं सर MT MT में से minus करने के बाद आ जाता है सर NAV और NAV जो होता है उसके अंदर से दो चीजे minus करना allowed है number 1 24 A जो कि 30% है और number 2 दूसरा जो हमें मिलता है deduction के लिए कि वह मिलता है 24 B जो कि होता है interest on borrowing capital सर इंट्रस का deduction है या principle का नहीं है अगर मैंने एक लाक रुपए का किस दिया है जिसमें से 20,000 ब्याज है और 80,000 principle है तो 24 B में क्या deduction मिलेगा 20,000 रुपए का deduction मिलेगा 24 B में क्या मिलेगा हमें 20,000 रुपए का deduction मिलने वाला है तो सर अगर आपने घर को किराये पर दे रखा है तो कितना interest minus कर सकते हो no limit लेकिन अगर घर आपका self occupied है तो ऐसे situation में हम देखेंगे कि आपने loan कब लिया है अगर आपका घर जो है है वो self occupied है तो हम चेक करेंगे सर क्या चेक करेंगे सर कि आपने loan लिया कब है अगर self occupied है तो इस situation में deduction will be allowed या तो deduction आपको मिलने वाला है सर दो लाग का या मिलने वाला है कितने का 30,000 कब दो कब 30 या तो आपने loan लिया होगा 142 1999 से पहले या फिर loan लिया होगा 1499 के बाद अगर 1499 से पहले आपने loan लिया तो loan लिया होगा दो परपस होगा या तो आपने लिया होगा construction के लिए या फिर repair के लिए construction या purchase तब तो सर यूपीए की government थी और यूपीए की बीजेपी की सारी Congress की government थी उस टाइम पे कितने maximum limit थी सर किसी काम के लिए लो आपको 30,000 रुपे का maximum deduction दे दिया जाएगा यानि आपने अगर loan ले रखा है सर किस लिए loan लिया है loan घर बनवाने के लिए लिया हो चाहे घर repair के लिए हो और loan लिया हो 1999 से पहले तो आप कितना माइनस कर सकते हो 30,000 लेकिन वही आपका घर किराये पे हो और loan भले ही आपने 1999 से पहले का ले रखा हो तो कितना interest माइनस कर सकते हैं कोई limit नहीं है ये limit जो है बच्चे भूल जाते हैं इतनी बार ये limit को याद करना पड़ता है वह भूली जाते हैं कहीं maximum limit भी है तो यहां पर कितना maximum limit 30,000 और जो rented घर है वहां के लिए loan ले रखा है तो कितना maximum limit है कोई limit नहीं है सर इसके बाद वेन आपने लोन लिया है लेकिन अगर आप घर खरीदोगे या घर बनवाओगे तो deduction कितना कर दिया गया अगेन देखिए फटा-फट से आपने लोन दो परपस के लिये लिया होगा या तो लिया होगा आपने self-occupied घर के लिये लिये लिया तो इंटर्स का कोई जंजटे ने इंटर्स टोटल मिल जाएगा जितना भी आपके है कोई limit नहीं है लेकिन self-occupied लिया होगा तो आपको देखना पड़ेगा कि लोन किस परपस के लिये लिया है 1999 के बाद अगर repair के लिए रखा है तो 30,000 अगर 1999 से पहले का लोन है तो किसी भी वर्क के लिये लिया हो तो वह कितना होगा आपका 30 आपका 30,000 रुपय अब यह 2,000,000 के limit maximum है आपके दो घर के लिए लोन लो तीन घर के लिए लोन लो सबका मिला के दो लाग है एग्रिकेट पहले क्या था कि मैंने एक घर लिया वो भी self-occupied दूसरा घर लिया वो भी self-occupied इसके लिए भी लोन लिया इसके लिए लिए लिया यहां भी 2,000,000 का deduction ले रहा हूं यहां भी 2,000,000 का deduction ले रहा हूं तो government ने last year इसको revise कर दिया और बोला के भी आप total देंगे हम आपको 2,000,000 तो एक concept था situation में 23 में when more than two house more than two house तो वहां पे interest का point वहां पे है इसलिए हम उसे बाद में करेंगे पहले यह कर रहे है ठीक है अगर 1999 से पहले तो 30,000 1999 के बाद तो 30,000 और दो लाक रुपे कुछ बातों का यहां पर ध्यान रखना है जो कि मैंने note में mention कर दिया सर loan taken for house किसके लिए लेना है सिर्फ घर के लिए if fresh loan taken for both interest allowed मान लेते हैं एक loan चल रहा है इस loan का rate महंगा है इस loan को चुकाने के लिए मैंने एक और loan ले लिया तो दो दो interest जा रहा है पुराने वाले loan का एक नए वाले loan का तो दोनों का interest हमें allowed हो जाएगा as a deduction समझ में आ रही आपको बात मैंने एक loan लिया 20,000,000 का लोन लिया उस तेम पर rate बड़ा महंगा था वो 10% पर था अब 5 साल बाद किसी bank ने offer दिया कि आपका loan मेरे प तीसरा note any commission brokerage कुछ भी दलाली वगरा payment करते हो बैंक में गये manager से बोले मेरा loan पास करवा तो आपको 20,000 दे दूँआ 10% दे दूँआ तो यह जो भी commission brokerage आप banker को दे रहे हो यह deduction allowed नहीं होगा आपका खर्चा जरूर है लेकिन यह allowed नहीं होगा अगर आपने late payment किया मैंने point नह penalty भी पेव किया तो उस penalty का deduction नहीं मिलेगा सिर्फ ब्याज का deduction मिलने वाला है interest allowed on paid as well as due एक बात यहां ध्यान देने वाला है जो हमारा municipal टेक्स था पेमेंट करोगे तभी deduction मिलेगा लेकिन interest में यह applicable नहीं होता interest के अंदर आपने payment किया हो चाहे ना किया हो तब भी आपको deduction claim कर सकते हो 24B में अगेन बताइए अगर आप जवाब दीजे कमेंट में भी आप सब भी बताइए कि अगर मैंने loan लिया है मेरा घर rented है ठीक है मैं example ही ले ले लेता हूँ ताकि आप मुझे जवाब देना चलिए सर मैंने loan लिया है और house क्या है रेंटिड है सर बताइए का जवाब और मेरा 50 लाक रुपे का लोन है EMI मेरा 10 लाक रुपे का गया जिसमें से 4 लाक रुपे का इंटरस ऐसा example ले रहे है और 6 लाक रुपे का principle है अब बताइए इंटरस कितना deduction मिलेगा 4 लाक या maximum limit 2 लाक पटाफट बताईए 4 लाक रुपे कुछ बच्चे अभी 2 लाक कह रहे हैं कुछ बच्चे 4 लाक कह रहे हैं तो यहाँ पे कितना मिलेगा आपने पेमिंट किया बट डिडेक्शन विल बी अलावड ऑनली 2 लाक रुपे सब्जक मैक्सिमम ठीक है क्लियर है यह वाला पॉइंट आपको इसके अंदर मुद्दे की बात और सबसे बड़ी असान सा सवाल क्या घर रातो रात बन सकता है टाइम लगेगा इट विल बी टेकिंग टाइम कि सर कितना टाइम लगेगा बताते हैं अभी सर रातो रात घर नहीं बनाया जा सकता बड़ी सीधी सी बात है घर बनाने में साल भर भी लग सकता है छे मैने भी लग सकता है दो मैने भी लग सकता है पांस साल भी लग सकता है दस साल भी लग सकता है मैंने देखा हुआ है अब के बिलडिन ben रहा है जहां नीर बाइमैनटजिस में अब आपने साइद अबगेश दूट्स और अभी तक नहीं में बना जो पी-पी जुयलेस के साथ मैं नहीं बना अभी तक में तो मान टू आ हो 12 साल से अभी तक तो नहीं बनाओ तो बहुत टाइम भी लग सकता है गौर्वर्मेंट ने बोला कि आप लोन लेके काम करिए मैंने लोन लेके एकदम अच्छे से काम करना स्टार्ट किया मान लोन मैंने ले लिया सर एक चार 2015 में लोन ले लिया गौर्वर्मेंट ने का लोन लो और हम आपको देंगे डिडेक्शन मैंने को रहा बड़ी अच्छी बात है लोन लेने के बाद हम डिडेक्शन के लिए अलिजिबल है तो अब तो डिडेक्शन मिलेगा हमें और इंकम टेक्स रिटन फाइल करने गए देखिएगा हुआ क्या 2015 का जो डेट कंप्लीट होगा वो होगा 31 मैं 31,3,2016 में गया और 16 में मैंने बोला सर हम आप फाइल करना जा रहे हैं अपना रिटन और 15 में लिया थोड़ा लंबा सा प्रोजेक्ट था मैंने कमर्शियल पर्पस के लिए अभी ना तो किराये पर कुछ भी नहीं है अभी थोड़ा लंबा प्रोजेक्ट है और जो मैंने घर जो लिया था ना प्लॉट अभी प्लॉट पे स्रिफ और स्रिफ बस नीवी डाली है और थोड़ा सा वाल बाउंडरी टाइप का मैंने डाल दिया है थोड़ा सा बाउंडरी टाइप का डाला है हुआ नहीं एक साल इतना ही काम चला कोई भी रीजन हो सकता है मैं गया सर मुझे मैंने कहा अभी घर किराए पे तो है नहीं तो सर इसका मेरा सेलरी से इंकम था पांच लाक और मैंने बोला सर एचपी से इंकम मैं बता देता हूं मेरा घर किराए पे नहीं है तो जीए वी क्या एने वी क्या जाएगा 0 क्योंकि किराये पे तो है नहीं अभी तो under construction है 0 और मैंने कहा 24 A माइनस करूँगा मैं बोला करो 0 मैंने बोला 24 B भी माइनस करूँगा मैं क्योंकि loan लेने का मतलब क्या banker बोलेगा अभी घर नहीं बना तो ब्याज मत दो banker क्या कहे का loan लिया तो भाईया ब्याज चालो हो गया इस साल इस साल में मैंने ब्याज का payment किया सर वार ब्याज का payment किया 50,000 ठीक है और मैंने 50,000 यहां से माइनस कर लिया तो मेरा माइनस का 50 आ गया that is मेरी income बन गई 4,00,000 और मैंने सरकार को अपना computation दिया कि ब्याज चार लाग पचास अजार रुपे की मेरी income है कैसे बोला उसने मैंने बोला देखो salary कमाया पांच लाग या फिर मैं थोड़ा और interesting कर दूँ मैं इसको पांच लाग पचास अजार कर देता हूँ और यहां पर मेरी income कितनी आ जाएगी सर पांच लाग और मैं बोलूँगा सर मैं आपको क्यूं टेक्स दू मेरी income कितनी है पांच लाग रुपे क्यूंकि पचास जार तो देखो मेरा आपने बोला deduction लावड है तो माइनस में इंकम आ गया और साड़े पांच लाग का मेरा positive income और पांच लाग पचास अजार रुप सक्षन अभी चल रहा इसके लिए लोन लिया सारे certificate दिखाए उसने बोला घर दिखाओ मैंने बोला यह घर तो है बोला सर आप एक बार section 23 section जो chargeability का 22 पढ़िए वहां पर बोला गया घर होगा और उसका तभी आपका house property के income के अंडर count होगा अगर घर होगा तभी income house property के अंदर count होगा यह तो आपका घर ही है डिखान भी होना चाहिए पूरा construct होना चुक्त होना चाहिए मनें बोला सर घर नहीं तो क्या पौला घर नहीं है तो house property के कौन सी हाउस परपटी है नहीं जब हाउस परपटी है नहीं तो 24 बी कहां से आएगा 24 बी तभी जिंदा होगा जब आपके पास घर होगा नहीं तो 24 बी नाम की कोई चैनाों दिलवा दिये और डिडेक्शन के टाइम पर अपने दिखारें सेट्शें 22 लों दिलवा दिया लेकिन डिडेक्शन के टाइम पर एक सेक्षें 22 घर नहीं है अब 5 साल मेरे मकान को बनने में लग जाए गा तो उसके हिसाब से क्या पांच साल तक मैं अपना असलब कि लोन ले रखा है टेक्स जा रहा है या फिर इंटरस्ट लोन ले रखा है आपको सबसे बड़ी चिंता किसकी थी आपकी सेलरी इंकम थी 5.5 लाक। उसके लिए आपने गौवर्मेंट से कोई लड़ाई जगड़ा नहीं किया सर्फ 5.5 आपकी टेंशन है कि आपको 24B मिला या नहीं मिला क्योंकि हाउस प्रोपर्टी नहीं है आपके पास आपको 24B कब मिलेगा जब आपके पास हाउस प्रोपर्टी होगा इसके चक्कर में प्रोपर्मिस करतें कि आप जितना भी आप अब याज पैमिन्ट करो गे उस व्याज को रहें आपको बाद में बेनिफिट देंगे अभी तो बेनिफिट नहीं देंगे जैनि सर मैंने यहाँ पर लेते हैं ब्याज पेमिंट किया पचास हजार और मेरा घर बना ही नहीं चल रहा है यहां गया हम देट आ गया एक चार दो हजार सत्रा कि खतम हुआ मेरा यह एक अधिस्तीन कि दो हजार अभी तक घर नहीं बना तिरिफ घर का नीव है और थोड़ा बहुत चत वाज़ारा बनाना चालू चल रहा है एक साल नहीं मिला सर इंट्रस्ट कि इसके बाद हम फिर आगे गए हमारा अगला डेट सकte जार क以 अगला साल आ जय क्या गया गया एक चार डो हजार 18 और खतम कब होगा एक चार हाट पी तोका सर जो यह वाला साथ था यह वाला साल जो है किसमें आपने व्याज्जुमान के कि वाला साल जो आपका कटीज केट अजार का या नई घर भनाने फाइनली मेरा घर जो है वह बनके तैयार हुआ पंदरा अगस्त 2018 में यानि आजादी वाले दिन घर बनके फाइनली मेरा तैयार हो गया और ये रहा मेरा घर घर बनके तैयार हो गया अब समझिएगा बात को बात को समझिएगा पंदरा अगस्त को घर बनके तैयार हो गया यानि एक चार 2019 से लेके 31-3-2020 में हमारा घर बनके तैयार है बहुत बच्चों को ये थोड़ा सा डाउटेबल रहता है लेकिन समझ जाओगे तो कोई डाउट नहीं रहेगा यहां सेलरी इंकम कितनी थी मेरी 5,50,000 और मेरा 24B जो कि मैं इंटरस्ट का as a minus benefit लेना चाहता था 50,000 नहीं दिया क्या बोलके नहीं दिया क्योंकि आपका घर नहीं बना ठीक है सर अगले साल जैसे आए फिर से मेरी इंकम सेलरी इंकम मान लेते हैं मेरा 6,00,000 माइनस में करने के लिए गया 24B का deduction लेके negative लाना चाहता था फिर से government ने क्या मुझे deduction दिया होगा नहीं दिया होगा सर फिर नहीं दिया मुझे अब अगले साल आ जाते हैं अगला साल कहां से कहां तक है सर यह रहा यह छोटा सा बना रखा है मैंने यह है फिर से मैं salary payment करने गया होगा और salary के बाद अभी भी फिलाल कहां से कहां था एक चार से यह 30,000 अभी भी घर नहीं बना थोड़ा सा हम pending छोड़ देते हैं नहीं 17, 18 और 18 और 19 अच्छा 19 में बना होगा बिल्कुल बिल्कुल राइट राइट 19 और 20 ठीक है तो सर यहां पे इस वाले साल में भी हमारा घर नहीं बना पहले पिछला क्लियर करेंगे यानि सर इस सेशन के अंदर इस डूरेशन में हमारा घर नहीं बना तो इंटरस नहीं मिला इस डूरेशन में भी हमारा घर नहीं मिला तो इंटरस का डिड़ेशन नहीं मिला और इस डूरेशन में भी हमारा घर नहीं बना तो इंटरस का डिड़ेशन अब रही बात इस डूरे तो ब्याज है ना इस साल का ब्याज हमान लेतने के 50,000 और मैंने बोला less HP income HP से मेरा loss है सर और 24B के अंदर और 50,000 सरकार ने कहा कि भाई हमने आपको हर बार समझा दिया है कि घर बने तब आना आपका घर बन गया है तो मैंने इस साल में का सर घर बन चुका है गवर्मेंट आए कि देखने के लिए वेरिफाई करने के लिए घर है या नहीं है घर है या नहीं है है घर तो घर है तो इस साल तो डिडेक्शन ले लिया अब ध्यान से सुनिएगा 15 से 16 मैंने कुछ डेट गलत लिख दिया बच्चे बोल रहे हैं 16 से चलो डेट फटा फट से चेंज कर देते हैं यह होगा 142016 इसलिए वहाँ डेट थोड़ा सा लग हो गया था है ना डेट चेंज कर देते हैं कुछ बच्चे कह रहे हैं तो यह रहा यह 31 सत्रा ठीक है और मैं साफ साफ डेट कर देता हूं तो कि सो डैट आपको क्लियर विजवल हो फिर आप से एक सव एक चार 17 और इसके बाद यह वाली जो डेट है यह आएगा 33 यह थोड़ा चोटा बन गया ना कोई बात ने हैं समझ में आना चाहिए 18 यह थोड़ा गैप कम रहे गया 18 अब यह क्या आएगा एक चार यह लो अठारा और यह आएगा हमारा अब जो पहले लिखा था 18 देख लो भई डेट एक बार सही लिखा है नहीं लिखा यह आएगा 19 डेट देख लो एक बार कुछ बच्चे डेट को कैच कर रहे हैं वैसे तो समझने का कॉंसेप्ट था 15 से 16, 16 से 17, 17 से 18, 18 से 19 यानि सर एक डेट को मैं ए मैं बात कर रहा हूं सर यहां से यहां तक घर बनके तयार नहीं हुआ इंटरस का डिड़क्शन नहीं मिला यहां से यहां तक घर बनके तयार नहीं हुआ, इंटरस का डिड़क्शन नहीं मिला यहां से लेके यहां तक घर बनके तयार हुआ, इंटरस का डिड़क्शन नहीं मिला घर किस दिन बनके तयार हुआ, सर? घर तयार हुआ इस दिन बनके यानि साल में स्टार्टिंग में नहीं मिड में तीन मेने चार मेने कभी भी और इस साल में जब घर बनके हमारा तयार हो गया है तो ऐसे सिचुएशन में इस साल का डिड़क्शन मिला या नहीं मिला सर मिल गया इस साल का deduction मिल गया इस साल का हमें interest का deduction मिल गया और कोई दिक्कत नहीं हुई अब यहाँ पे मुद्दे लड़ाई की बात क्या होगी आपको अफसोस कौन से interest का होगा आपके interest मैं बता दू कितने कितने आप मुझे सिर्फ जवाब दीजिएगा कि आप किस interest के लिए परेशान हो ये पचास अजार सर ये भी पचास अजार सर ये तीस अजार और यहाँ पे पचास अजार तो आपका number one point डाल देते हैं नहीं तो दो बार है ना पचास अजार two point, three point और four point आपके पास चार जगह interest है आपको किस interest का दुख है और किस interest के लिए सरकार से बोलोगे कि इसका benefit मुझे मिलना चाहिए कितने point के बोलोगे आप बताए कितने point के बोलोगे पहले first point के लिए सरकार से बोलोगे कि मुझे interest का benefit मिलना चाहिए बोलेंगे, second point के लिए बोलेंगे क्या, बोलेंगे third point के लिए बोलेंगे क्या, बोलेंगे fourth point के लिए बोलेंगे क्या, नहीं बोलेंगे ये थोड़ा सा complication है, थोड़ा सा एक बार और मैं फिर एक example लेता हूँ फिर मुझे बताईएगा, जिसका जब तक ये example एक साप्ल क्लियर नहीं होता तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा चलिए सर एक और एक ले लेतें थोड़ा ये मैं सब हो गया कोई बात निए एक और एकसामपल लेतें आपके लिए लिए कि नहीं हुआ हुआ कि आप ध्यान दिजिएगा एक साल अब थोड़ा गैप देके लिख लेते हैं न एक चार दो हजार अठारा और यहां कहीं एक अत्यस तीन चले पूरा डेटी लिख लेते हैं एक चार दो हजार उन्निस एक चार दो हजार बीस एक चार दो हजार एकिस और सर यह 31 देखते हैं आपको कितना समझ में आया जिसको नहीं समझ में आया और ध्यान से देखना है सर जिसको समझ में नहीं आया उसे और कॉंसेंट्रेट करके देखना है ठीक है सर अब यहां से यहां तक घर मेरा बनके complete मैंने बोला नहीं हुआ सर यहां से जब start हुआ साल यहां से यहां तक यहां भी घर complete नहीं है सर यहां से यहां तक भी मेरा घर completed नहीं है यहां पे मेरा घर complete कब हुआ सर यहां पे घर मेरा बन गया है इसको ध्यान दीजिएगा मैं दो बार इस एक्जाम्पल को करवा रहा हूं ताकि आप भूलो न यहां से यहां पे हमारा घर कंप्लीट हुआ है और तारिक क्या है सर एक जनवरी एक जनवरी 2022 एक जनवरी 2022 में मेरा मकान बनके तयार और हम रहने के लिए रेडी है ठीक है अब हम बात करें सर क्या बात करना है सर यहां पे मेरा जो इंटरस्ट था वो बीस अजार था यहां पे जो मेरा इंटरस्ट था वो तीस अजार था यहां पे जो मेरा इंटरस्ट था वो पाँच अजार था यहां मान लेते हैं पचास अजार था कोई भी एक example लेना है ऐसा मत बोला सर भी आज कैसे बढ़ रहा है ऐसा तो होई नहीं सकता तो example है example में कुछ भी हो सकता है और यहां पर जो interest है वो मान लेते हैं 40,000 था ठीक है अलग-अलग interest है 20,000, 30,000, 40,000 मेरा हां या ना में जवाब दीजिएगा मेरा हां या ना में जवाब दीजिएगा फटा फट कमेंट में भी बताईएगा इस साल जिस पर cross लगाया इसका मतलब घर बना नहीं है मैं यहां पर गया house property की मतलब कि अपना income निकालने तो क्या मैंने 24B का deduction claim कर लिया होगा या नहीं किया होगा सर नहीं किया यानि सर ये मुझे 24B का deduction मिल जाना चाहिए था जो कि था 20,000 का जो कि मुझे नहीं मिल पाया तो सरकार ने मेरे 20,000 रुपे के deduction नहीं दिया भी सर यहां पर भी मैं tax भरने के लिए गया और जब मैं यहां पर tax भरने के लिए गया तो बताईए salary income तो लिखा मैंने मान लेते हैं 5,50 माइनस मैं करने के लिए गया अब ध्यान दिजे कुछ बच्चे सोचेंगे सर 24B कैसे माइनस करने गया HP के अंदर 24B का loss करके 30,000 रुपे क्या सरकार ने ये मुझे allowed कर दिया होगा नहीं किया होगा कोई बच्चा बता सकता है कि सर ये 30,000 रुपे का interest allowed क्यों नहीं किया होगा क्योंकि घर नहीं बना क्योंकि section 22 कहता है कि आपका घर, property, house, property होना तो 22 के हिसाब से घर नहीं और 22 नहीं क्योंकि 22 तो बोलता है house property इसे बोलेंगे 20 जब 2 fulfill नहीं करोगे तो house property की income भी नहीं होने वाला ठीक है चलिए सर मैंने दो चीज़े sacrifice कर दिया सर ये 20,000 रुपे का भी benefit नहीं ले पाए सर इस 30,000 रुपे का भी benefit नहीं ले पाए बड़ा दुख है कि दो बार हमारे benefit नहीं ले पाए अब आ जाते हैं सरकार हमें अलाउड कर देगी सर सरकार फिर से अलाउड नहीं करेगी सर हमें इसका भी अलाउड नहीं करेगी यानि सर हमारे 30, 20 और 50 एक लाख रुपे तक का मेरा जो पैसा था ब्याज का जो सरकार ने मुझे promise किया था 24 बी में देंगे deduction लेकिन एक लाख रुपे तक कतो सरकार ने दिया ही नहीं लोन लेके हम बैठे हैं चलिए सर अगले साल आ जाते हैं अगले साल आ जाते हैं मैंने salary पांच लाख पचास अजार और HP का loss मानते हुए मैंने 24 बी का deduction ले लिया सर 40 अजार रुपे अब भी सरकार क्या कहने वाली है क्या 24D का deduction जो B का 24B का deduction जो है देगी या नहीं देगी चूँ देगी सर योकि घर है यानि ये वाली देदेगी यानि आपको tension है सर यानि यहां से लेके यहां तक का जो ब्याज बनता है उस ब्याज का deduction आपको नहीं मिला इसके लिए आप सरकार से लड़ाई कर सकते हैं कि यह मिलना चाहिए जो आप नहीं दे रहे हो government ने बोला ठीक है भाई हम आपको deduction देंगे और आप claim कर सकते हो बड़े easily लेकिन इतना सारा इखटा करके एक बार में तुम हमारे उपर बड़न डालोगे हमारी income तो मर जाएगी तो यह जितने भी interest है सब जोड लो तो मैंने बोला कि जोड के सर कितना interest बन गया total एक लाग total तो वैसे एक 40 है लेकिन हम लड़ाई जिसके लिए कर रहे हैं उसकी बात करेंगे एक लाग तो बोला इसको हम आपको benefit देंगे 5 सालों में 1 by 5 में यानि आने वाले succeeding 5 यर में और succeeding क्या यहीं से यहीं से जिस साल से आपका घर बना है उसी साल से आपको गिल लिजे एक साल यह हो गया हाँ 2021-22 में फिर 22, 23, 23, 24, 24, 25 जब तक 5 साल पूरे नहीं हो जाते यानि हर साल आप extra 20-20 अजार रुपे माइनस करते रहिए किसके नाम से यह वो interest है जब आपका घर बना नहीं था तब के interest का benefit दिया जा रहा है और जब घर नहीं बना होता तो बोलते हैं pre construction period उसे क्या बोलते हैं प्री construction period यानि सर प्री construction period का मतलब वो ब्याज है जिसका benefit आपको नहीं मिला था लेकिन प्री construction period में बच्चे क्या समझते हैं और कहां पे सबसे ज़्यादा error कर देते हैं वो देखे वो बोलते है प्री construction period मतलब घर सर जनवरी में बना है तो यहां से यहां तक का हो गया ना प्री construction period प्री construction जब घर बना उससे पहले का प्री construction लौ कहता है भाई मैं तुम्हें यह नहीं बोल रहा है घर बनने से हमारा कोई लेना देना नहीं है जिस साल का आपने interest का benefit नहीं लिया उससे बोल रहा हैं प्री construction period ना कि आप बोलो के सर घर अब बना है इससे पहले का PCP यानि pre construction period मानेंगे तो यहाँ पर pre construction period कहां से कहां तक होगा 14 2018 से लेखे 14 2021 ने 21 तो नया साल हो गया यानि इससे just before यानि सर जिस साल हमारा घर complete हो जाता है whatever किसी भी time complete हो रहा हो उससे पहले वाला ये वाला जो area हमें नजर आता है नहीं के सर ये भी तो घर नहीं बना लेकिन ये pre construction period का part नहीं माना जाएगा क्योंकि ये वाला interest का benefit आप ले चुके तो pre construction period कौन सा period होता है वो period जिसके अंदर हम इंट्रस का benefit ना कि जिसमें घर नहीं बना ऐसा नहीं होता क्योंकि language में और आप देखोगे pre construction period तो समझ में आता है घर बनने से पहले जितना समय है वो pre construction period लेकिन ऐसा नहीं है जिस समय का आपको interest का benefit नहीं मिला उसे बोलेंगे pre construction period और उसका interest कितने सालों में आपको दिया जाएगा 5 सालों में बराबर बराबर आपको आगे आने वाले upcoming year के अंदर दे दिया जाएगा तो यह सारी बाते कहा है 24B चल रहा है तो सर यहां पे हमें इस साल में deduction में 40,000 लेने जाओंगा लेक 40,000 तो current year का interest और बाकी का पुराने वाला जो चलता आ रहा है उस interest को भी हम क्या करेंगे minus करेंगे हाँ 2,000,000 से उपर जाएगा या 2,000,000 से कम होगा वो depend करेगा कि घर किराये पे है या घर क्या है आपका self occupied उसके उपर depend करेगा totally तो पहले यहां तक देखिए आपको क्या सम मैं को हम pre construction period कहेंगे में यह मुद्दा सबसे important इसके उपर अलग से बच्चों का सवाल रुखता है ना तो सिर्फ इसी section की वज़े से रुखते हैं बाकी house property में कोई भी ऐसा section नहीं है जो आपको रोक पाए अकेला जो law है वो यहीं पर है जो सबसे ज़्यादा tension देता है दो लाक है ऐसा ना समझे current year का दो लाक और PCP का अलग से नहीं टोटल मिलाके यह दो लाक रहने वाला है अगर self-occupied है तो सर यह 40,000 के बाद अलग से करेंगे बिल्कुल 40,000 के बाद हम अलग से करेंगे इसका deduction यानि टोटल मिलाके मैं कहें दो भाई यह 60,000 एक साथ माइनस कर दो कभी भी examiner नहीं बोलेगा यह 60,000 कैसे लिखे या मुझे बताओ एक छोटा सा एक सवाल ले लेते हैं इस पर ताकि आपको और clear हो जाएगा सवाल कैसा पूछा जाएगा और हमें जवाब कैसा देना है ठीक है न तो हमने सर heading डाला था pre construction period सबसे पहले दिमाग में डालना है pre construction period क्या होता है चलो इस वाले सवाल में बता दो pre construction period किस date से लेके किस date तक होगा एक अप्रेल 2015 से लेके दो हजार अठार इसमें घर बना नहीं है क्या इसको PCP में लेंगे हम नहीं क्योंकि यहां तो ब्याज का benefit मिल चुका है चलिए सर आगे चलते हैं एक सवाल देखते हैं आपकी किताब का सवाल है और याद रखिएगा 24B new resume में नहीं मि मिलेगा old में मिलेगा new में नहीं मिलेगा तो सवाल कुछ ऐसा ही आपके latest book के अंदर यह given है मैंने in fact इस लिए illustration number भी change नहीं करता मैं so that आपको थोड़ा सा clear हो और दिक्कत ना हो ठीक है सवाल हर किसी को साफ साफ दिख रहा है जिसके पास किताब है उसको भी कोई दिक्कत नहीं है सवाल सामने हर किसी को पता चल जाएगा ठीक है चलिए सर पढ़ लेते हैं question कहता है यह SSC has one house property वसंत कुझ में Delhi में ही है he stay with his family in his house अपने घर परिवार के साथ रह रहा है यह जो भी SSC है the rent of similar property is neighborhood आज पढ़ोस वालों का 56,000 रुपे महीने का है सर the per annum साल का है कहता है the municipal value 28,000 mb आता है बोलता है municipal municipal tax paid in respect of that property आर 5,000 including 1,000 earlier year सर 5,000 का payment किया एक हजार पुराना payment किया तो कितने का deduction मिलेगा चार का या पूरे पांच का बताई कितना इंसिपल tax में मिलेगा जवाब देजिए फटा-फट लाइन पढ़िए सामने कितना मिलने वाला है पूरे पांच हजार रुपे का मिलेगा क्योंकि बोला गया तो जितना payment करोगे सारा मिल जाएगा ठीक है सर आगे question में कहता है the house was construct 1998 में और लोन टेकन था 1998 में था construction के लिए और लोन टेकन था HDFC bank से during the previous year 2021 वाइस the SSC refund यह हाँ 0 है refund करता है 2,80,000 विच इंक्लूड 2,18,000 एज करेंट येर का interest आपका 2,18,000 करेंट येर का interest है compute the income from house property income from house property करना है if SSC आपका does not opt new regime new regime 115 BAC जो है यह new realism है तो इसने opt नहीं किया और एक बार बोलता है opt करें तो क्या होगा what would be your deduction amount if interest on loan taken after 142,009 के बाद हो तो क्या होगा property completed December 2010 property complete हो गया 2010 यानि लोन लिया लोन लेने के बाद property कब complete हो चुका है हमारा 2010 में पहले वाले case में property कब complete हुआ बस यह बताए कि इसने loan लिया इस date पे HDFC से complete कब हुआ नहीं हुआ तो सबसे पहले common sense लगा इप चलिए फटा-फट से format बना लेते हैं MB और यह ले लेते हैं दोनों चीजे बड़ा simple सा सवाल है यहां पे PCP का कोई जवाब ही नहीं मतलब PCP का कोई काम ही नहीं है सर PCP का क्यों कोई काम है अभी देख लेते हैं यह हम कर लेते हैं old वाले से यह new वाले से सबसे पहले लीजिए सर MB अब ध्यान से देखिएगा न तो यह घर किसके लिए था सर सेल्फ ओक्यूपाइड यह किराये पर सर सेल्फ ओक्यूपाइड है तो इसका मतलब सर मैं सीधा NAV ना कर दूँ बहिया neighborhood क्या बोल रहा है municipal value क्या बोल रहा है यह सब खतम क्योंकि self occupied NAV 0 minus क्या करेंगे नहीं NAV 0 आ गया यानि MT भी था क्या MT माइनस करना था इसमें self occupied में MT माइनस करने नहीं दिया जाता अब आ जाते हैं सर 24 A के उपर जो कि नहीं मिलेगा अब आ जाते हैं 24 P जो कि हमारा old रिजिम में मिलेगा और new में सर इसने लोन कब लिया था पहला पॉइंट पहले दूसरा पॉइंट बिल्कुल अलग separate question है लोन कब लिया था 1999 से पहले और interest कितना paid किया उसने current year में दो लाक तो सर माइनस कितना करें 30,000 तो यहां पे हमारा HP income आ जाएगा माइनस का 30,000 और यहां कुछ भी नहीं रहेगा जीरो रहेगा सर माइनस 30,000 करके फाइदा बिल्कुल फाइदा रहेगा क्योंकि हमारे पास इसका benefit दूसरे income से set of करने में आएगा जो कि एक chapter है set of and carry forward जिसमें सीखेंगे हम कि एक के loss को दूसरे income से कैसे हम compensate कर पाएंगे यह तो हो गया सर सवाल नंबर 1 का point का और यह सवाल नंबर 2 तीसरा point कहता है कि आप मान लो मान लो आपका interest जो है आपका घर complete हुआ 2010 में और loan लिया एक चार 2009 के बाद तो सर तीसरे सवाल का जवाब आपका यहां पे अगेन एन एवी क्या रहेगा जीरो रहेगा एन एवी माइनस 24 ए और माइनस 24 सर 24 ए तो फिर जीरो और 24 भी अब यहां पे क्या pre construction period निकाला जाएगा तो जवाब है सर pre construction period तो अगर construction से पहले लिया तो definitely question क्या कहता है कि घर complete आपका होता है 2010 में और loan कब लिया आपने इस rate पे अब यहां पे interest rate बगएरा नहीं है सीधा flat आपको यह rate दे रहा है कि 2,18,000 तो आप माइनस कितना कर पाऊगे examiner ने ब्याज calculate करके दे दिया अभी जो हमने यह चीज़े सीखा था ना पीछे कैसे करेंगे यह होगा आगे जाएगा पीछे जाएगा जब आपको ब्याज निकालके ना दे हमें ब्याज निकालना पड़े तब यह काम करना है अगर examiner हमें ब्याज निकालके दे दे तो कोई टेंशन ही नहीं है तो यहाँ पर सरजवाब आ जाएगा हमारा दो लाख that's it हमारा answer done HP हमारा और यह भी क्या है सर नेगेटिब में लॉस में ठीक है चलिए एक और सवाल देखिए पहले इस सवाल में बताईए किसी का doubt यह हर किसी को clear है कैसे किया बड़ा basic सवाल था बताईए किसका क्या doubt है पहले 30,000 माइनस करने दिया गया क्योंकि लोन टेकन इफ बिफोर बिफोर लोन टेकन हो 1999 तो 30,000 maximum limit है चाहे किसलिए भी हो चलिए एक सवाल और इस सवाल में सारा calculation हो जाना चाहिए rate दे रखा है क्या नहीं दिया चलो एक और सवाल ले लेंगे चलिए सार चलिए क्या क्या कहता है इले सेशन और ऑन हाउस प्रॉपर्टी डेली 60 पर्सेंट प्रॉपर्टी आपका लेट आउट 15,000 पर मंद 40 पर्सेंट सेल्फ उक्यूपाइट तो जब सर यह आपका जो है वो किस बेसिस पे है सर एरिया तो एरिया के केस में सब कुछ बट हमारा यानि सर क्या क्या बटेगा यहां पर देखा जाए तो हमारा बटने वाला है साथ पर्तीशत और 40 पर्सेंट साथ 60 पर्सेंट क्या है लेट आउट और यह क्या है एस सो यानि सेल्फ उक्यूपाइट क्याता है कंप्यूट हिस इंकम फ्रॉम हाउस पॉपर्पर्टी फॉलिविंग इंफॉर्मिशन संबिट पर्टिकुलर में आपको गीवन है एमभी दे रखा है हाउस का एमभी एमभी कितना है दो लाग तो हमें इसे बाटना पड़ेगा क्योंकि आपको याद है मैंने बताया था कि जब कभी भी इस तरीके का सिचुवेशन आता है तो सबको हम परसंटेज रेशो में बाट देते तो बटेगा यह एक बीस अस्ती अजार इसके बाद एफार दो लाग और स्वारी बाईस अजार रुपे महीने की बोल रहा है यहाँ पर कुछ नहीं बोला तो इसका मतलब सर यह होगा बाईस अजार गुणा में पारा जो की क्या निकल के आएगा बताईए फटा फट दो लाग सर दो चौण सट को दो रेशो में बांट दीजिए 40 और 60 क्या आगया 150 और 158 और अगला हाँ जी ठ्यान दीजिए क्या हो गया आगे देखिए फियर रेंट के बाद इस्टेंडर रेंट पर आ जाते हैं 20 अजार महीने का सर ऐसार है तो 20 अजार महीने के इसाप से देखा जाते हैं तो 240 240 को बांट दीजिए रेशो में 144 और कितने 96 सर आगे आ जाते हैं मुंसिपल टेक्स पेट 30,000 सब कुछ बटेगा सब कुछ तो यहां पर सबसे पहले तो हम क्या निकाल ले सर सबसे पहले निकाल लेजिए आप एक्सपेक्टेड रेंट में देखा जाए तो इन दोनों में से हाइर हाइर यह वाला पार्ट है इन दोनों में से लौर यानि 144 यहां पर एक्सपेक्टेड रेंट कुछ आएगा नहीं यहाँ पे 8RR actual rent receive and receivable 8RR यहाँ पे question कहता है जी मैंने किराय पे चड़ा है 15,000 रुपे महीने के हिसाब से that is 180 और यहाँ पे कुछ होगा ने इन दोनों में से जो भी higher बनेगा उसको नाम दे देंगे gross annual value यानि GAV that is क्या आएगा यहाँ पे 180 यहाँ पे 0 less करेंगे क्या municipal sir municipal tax अगर minus करना है तो हमें ध्यान देना चाहिए municipal tax कितना था 30,000 30,000 को भी दो पार्ट में बाट दिया जाएगा 18 और यहाँ पे तो allowed ही नहीं है तो sir यहाँ पे municipal tax paid करने के बाद आ गया N A B 162 अब sir minus करेंगे हम यहाँ पे 24 A जो कि एक standard deduction और minus करेंगे 24 B sir 24 A 162 162 का क्या आता है मारा बताईए कितने percent sir 48 600 आ गया है यहाँ और इसके में तो मिलेगा नहीं क्योंकि 0 पहले से ही है अब आगे बात करते हैं कहता है interest on money borrowed purchase house property which acquired in 2010 में 2010 में लिया था उसके उपर हमने interest payment किया calculate करके दे रहा है that is 180 तो 180 minus करेंगे लेकिन दो section में बटेगा यह 180 तो 180 का आपका 60% क्या आएगा एक लाग और दूसरे का 70 अगर यह घर हुआ अगर यह घर हुआ repair के लिए loan तो सर यहां कितना मिलेगा अगर repair के लिए हुथा तो यहां पे तो 108 ठीक है क्योंकि let out है let out में कोई limit decided नहीं है लेकिन अगर repair के लिए होता है तो यहां 72 जा रहा है तो यहां कितना मिल जाता maximum limit लग जाता कितना 30,000 रुपे का लग जाता क्या यहां पे घर किसलिए लिए लिया है कहता है interest on borrowed for purchase of house तो repair के लिए तो है नहीं अब taxable आ जाएगा income हमारा income from IHP कर रहा हूँ income from house property बताईए माइनस करके यह तो 72 और यह सरिफ 2400 5400 देखिए यह दो digit आया है 5400 positive 72,000 negative पूछा गया कि आप बताईए total house property income क्या होगा तो हम लिखेंगे computation of IHP income income from house property house जो कि आपका है self occupied वहाँ से 72,000 negative house जो कि यह let out वहाँ से 5400 positive total income बताजीजिए taxable income बताईए माइनस कर दीजिए 72 में से 54 तो 62,000 66 66 यही आएगा यह था हमारा इसका सवाल एक और सवाल देखेंगे पहले इसमें देख लिजिए कोई दिक्कत हाँ negative इस पर text देना नहीं है हम income set up करेंगे एक और सवाल लेंगे पहले यहाँ देख लिजिए हाँ देखो self occupied में 0 ही लिया है यह नो बड़ी जल्दी बच जाते हैं में टेक्स देना पड़ेगा कहता है सर आर सेल्स ऑफिसर है जैपूर में ही और टू रेजिदेंशल हाउस फस्ट आ हाउस डेली में और कहता है कि इसके पास दो घर है हम फॉर्मेट भी बना लेते हैं और साथ के साथ करते जाएंगे ताकि आपको समझ में आता जाए आप मैं पढ़ पढ़ के बताता जाओंगा दो हाउस है तो सीरी सी जवाब है सर सीरी सी बात है कि आपको कॉलम बना लेना चाहिए कितने कॉलम बनाना चाहिए दो आप कॉश्चन भी पढ़ते रहिएगा फिर मैं भी तो पढ़ के बताऊंगा कहता है सर कहता है ही ऑंस टू रेजिडेंशल हाउस एच नमबर वन एच नमबर टू वाई किसी का हैंड रेस का भी मैं आंसर लूँगा नहीं मैं बंद कर देता हूँ इसका ठीक है कहता है हाउस नमबर वन और हाउस नमबर टू दो घर है दा फास्ट हाउस डेली में है कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्टिड ओन एकत्स बारा उननीस सो इक्यानवे में बन चुका था ये यारी बहुत पुराना घर है उनननीस सो इक्यानवे में बन गया था सर ये और इसको किराये पे भी दे रखा है इस घर को रेंट पे दे रखा है सर और रेंट है तीस अजार रुपे पर मन कंपनी फोर इट्स ओफिस और ये रेंट है तीस अजार रुपे और अपने ओफिस के लिए खुद के बिजनस के लिए तो आपको याद होगा हाउस पोपर्टी के अंदर मैंने बताया था रेंट रेंट रेजिडेंशल हो चाहे कमर्शियल हो लेकिन खुद का वेपार करोगे तो वो हाउस पोपर्टी का पार्ट माना नहीं जाएगा याद है आपको तो सर ये कहता है अपने ओफिस के लिए ये अपने घर के लिए लेके चल रहा है ये अपने ओफिस के लिए इसने ले रखा है और मैं मान के चल रहा हूँ कि यहाँ पर यही मालिक है इस ओफिस का तो कहता है कमपनी 4 it's office के लिए इसने किराय पर दिया तो वो हाउस पोपटी के अंदर टेक्सेबार आता ही नहीं है तो इसलिए मैं निक्त्ट कर दिया सर हाउस नंबर टू कहता है सेकंड हाउस के लिए इसने लून लिया सर कब लोन लिया, एक चार, दो हजार, उन्निस में, सर कितने रुपे का लोन लिया, नो लाग का, अच्छा, एक आठ को लिया, एक आठ, रेट क्या था सर इसके उपर, एट दा रेट, आठ परसंट का ब्यास देना है, दा इंटरस फोर दा परपस अफ कंस्ट्रक्शन अफ इस हाउस, एंटायर लोन आउट्सेंडिंग, बोलता है के भहिया, इंटरस इंटरस सारे अभी कोई भी नहीं दे, सारा का सारा आउट्सेंडिंग है, तो यहाँ पर देखते हैं, अब सबसे पहली बास सेकिंड हाउस को पढ़िये एक बार, कहते हैं, यानि जो घर कंपलीट हुआ, कंपलीट कब हो चुका है, एक तीन, दो हजार, तो पहला मेरा कोश्चन आप से यह है, एक तीन, दो हजार एक किस में बना है, मुझे प्री कंस्ट्रक्शन पीरिड सबसे पहले, निकालना होगा मैं अभी starting है new questions है इसके लिए मैं आपके सामने timeline बनाऊँगा लेकिन बाद में फिर आपको खुद करना पड़ेगा यह तो सर कहने का मतलब घर जो complete हुआ वो सर complete हुआ एक तीन दो हजार एक्किस सर जो साल घर complete हुआ वो साल हमारा start कब हुआ होगा सर स्टार्ट हुआ होगा एक चार दो हजार बीस और खतम कब हुआ होगा एक अतिस तीन दो हजार एकिस पहले इस बात को समझे यानि सर बीस में स्टार्ट हुआ होगा और एकिस में बनके तयार होगा यह समझ में नहीं आए तो मैं दुबारा बता देता हूँ मैं दुबारा बता देता हूँ एक बार एक बार बिल्कुल फेयर तरीके से करके white ले लेता है sir घर complete हुआ 1-3 2-2-1. construction done इस date पे यानि sir इस date पे घर बनके तयार यानि सर जिस साल घर बनके तयार हुआ है उस पूरे साल का अगर मैं first date और end date को लूँ तो क्या बनेगा first date और end date उस पूरे साल को अगर मैं account करूँ तो क्या बनता है एक चार बीस और एकत्यस तीन ये बन रहा है जो साल हमारा घर बनके तैयार हुआ है लोन हमने लिया था एक आठ दो हजार उन्निस अब बताईए प्री कंस्रक्शन पीरिड जो होगा वो कहां से कहां तक का होगा प्री कंस्रक्शन पीरिड होगा वो कहां से कहां तक होगा कौन बताईगा प्री कंस्रक्शन पीरिड कहां से कहां तक का होगा इससे लेके यानि एकट्ट्यस तीन दो हजार बीस तक क्योंकि बले ही घर कंप्लीट 12 में हुआ लेकिन उस साल का हमने इंटर्स का डिडक्शन यहां से तो हम count कर लेते हैं कितने महीने होंगे तो simple से सीधी साधी बात है सर October के महीने में ये August के महीने में बना है हमारा तो जून जुलाई August तो आपका 2019 में कितने महीने बताईए 2019 में कितने महीने क्यों 6 आप August, September, October, November December कितने हो गए पांच महीने और 20 में कितने महीने 12, 20 तो पूरा ही चला 20 तो नहीं मैं मार्च से नहीं चल रहा है चलो मार्च से ले लेते हैं कोई बात 19 और 20 देखें 19 और 20 19 और 20 हमारा 21 साल चल रहा है 31, 32, 2020 तक जाना है कितने महीने हो गए टोटल यानि यहाँ पे 8 महीने हमारे वो साल है जो की pre-construction period होंगे clear और अब pre-construction period का interest निकाल लेते हैं sir pre-construction period का interest कैसे निकालोगे sir pre-construction period का 9 लाक into में कितने 8 बटे में 100 और क्योंकि 8 महीने का है तो 8 बटे में 12 और क्योंकि 5 बार में बटेगा तो एक बटे में 5 sir यह हर साल 5 साले तक upcoming 5 येर तक हमें deduction मिलेगा तो इसमें बताईए क्या amount बन रहाए total जल्दी जल्दी फटा-फट calculate करके बताईए क्या 9600 ज्यादा होना चीए देख लो एक बार इतना ही बन रहा है नौ लाग का अपका अगर मैं दसमन नब्य हजार नब्य हजार को पांस से डिवाइड करते तो अब यह वाला साल ध्यान दीजिएगा यह वाला जो साल है इस वाले साल का ब्याज पेमिट नहीं हुआ यह तो current year के अंदर count हो जाएगा तो current year पूरे 12 महीने के लग जाएगे जो की 9 लाग होगा इंटू में 8 बाए 100 तो यह आ जाएगा हमारा कितना 72,000 रुपए तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे NAV की तो sir NAV क्या रहने वाला है 0 अगर माइनस बात करूँ 24A की तो sir 24A क्या होगा 0 लेकिन बात करूँ 24B का तो sir 24B का current year का interest बनता है हमारा कितना 72,000 और 7 के साथ हमें मिलेगा pre construction period का भी जो की है तो sir total interest का minus करना कितना मिलेगा कितने और यह हमारा आ जाएगा minus में loss आगे 81,600 loss from house property फटा फट से चेक करिए फटा फट चेक करिए समझ में आया दिया ने बता भी दिया 81,600 पूछ रहे हैं बाई जो बच्चे पूछ रहे हैं 1 by 5 क्यों आया पहले तो पुरानी class भी pending होगी अभी बताया था प्री कंस्रक्शन को एक बटा पांस से बाटेंगे चलिए एक और question देखिए फटा फट इस सवाल में हम सिर्फ interest निकालेंगे बागी देखते हैं अपने लिए फिर से उसने यूस कर लिया municipal valuation आपका गीवन है दो लाग he incurred following expenditure कहता है municipal tax due है आप बताएए इसका deduction मिलेगा क्या नहीं मिलेगा repair इसका deduction मिलेगा क्या नहीं मिलेगा fire insurance premium paid किया मिलेगा सार इन सब के बदले क्या मिलता है 30% land revenue इसका कुछ होगा क्या नहीं होगा ground rent इसका कुछ होगा क्या तो देखो बहुत सारी बाते बोल रहा है were paid during the year कोई मतलब नहीं है एक कहता है loan लिया इसने 10 लाग का which was taken 14 2017 at 9% तो 14 2017 में एक loan लिया 10 लाग का और at the rate 9% मेरा सरिफ इसमें मुद्दा इंटरस्ट बताना वैसे सवाल में कुछ बचता नहीं है समझ में आ गया हो तो for the construction of the house which was completed on 28-3-2018 और ये घर 28-3-2018 में बन के तयार हो गया सर ये घर nothing was repaid loan account सर अभी तक loan का repayment नहीं किया मैं जानना चाहता हूं कि आप बताईए pre construction period का interest क्या होगा ये आप से पूछा जा रहा है और current year का interest क्या होगा current year का तो बहुत simple है अब pre construction period का बताईए देखते हैं कितने बच्चे बता पाते हैं pre construction period का सरिफ interest बताना है देखिए बताईए कितने बच्चे बता पाते हैं सवाल आपके सामने है हाथ पे हाथ रखके कोई फाइदा नहीं है pen register निकालिए चेक कर ये अब clear होगा अब चेक कर ये clear होगा आपको सवाल है मैंने नीचे लिख दिया है कि लोन इतने का था PCP interest ये है current year का ये answer देना है answer आएगा इसका क्या 82,000 PCP का झाल क्या चौन 2,000 झाल 2,000 1 2 देखते हैं अभी निकालिए फेले फटाफट PCP 16500 देखे एक चार दो हजार सत्रा घर कंप्लीट अठाइस तीन 2018 में हो गया अठाइस तीन 2018 का मतलब कौन सा साल ही है 17-18 तो यहाँ पे PCP क्या होगा एक बच्चे ने जवाब दिया सर PCP निल होगा बागे सब पता नहीं क्या निकाल रहे थे बैठके PCP क्या होगा क्योंकि जिस सार आपने लोन लिया उसी साल घर बना लिया तो आपको इंटरस्ट का क्या रोना घर बन गया होगा रिटन फाइल किया होगा बेनिफिट ले लिया होगा तो क्या गवर्मेंट से बोलोगे कि मेरा इंटरस्ट नहीं मिला तो यहाँ PCP होने वाला है जीरो करेंट इयर का इंटरस्ट हो जाएगा सर कितना होगा एक मिंट कब पूरे साल का जाएगा आपका लोन का रिपेमेंट हुआ नहीं है तो देटेज 90,000 रुपीज पूरे साल का यहाँ पे प्याज हो जाएगा क्लियर रहे है हाँ जी लास्ट क्लास में हमने प्री कंस्ट्रक्शन पीरड से रिलेटिड कुश्चन और आज भी वही करेंगे हम एक 23 का एक सिचुएशन था मोर देन 2 हाउस वो पेंडिंग था हम उसको करने जा रहे हैं अब तो सर जब मोर देन 2 हाउस होगा तो क्या लाउ कहता है एक बार हम देख लेते हैं वो क्योंकि नॉर्माली हमें लाउ के हिसाब से चलना होता है हाँ जी बोट पे देख लेजिए सारी बाते बंद हो गई होगा तो इसके अंदर क्या कहता है लाउ आप ध्यान दीजिएगा लाउ का कहना है सर आप अपने लिए एक से ज़्यादा घर नहीं रख सकते मतलब कि आपको घर किराये पे रखना है मेरे इस वाले एक्जामपल में न ये भी सेल्फ ओक्यूपाइड ये भी सेल्फ ओक्यूपाइड ये भी सेल्फ ओक्यूपाइड तीनो घर सेल्फ ओक्यूपाइड है इस वाले एक्जामपल अगर तीनो घर सेल्फ ओक्यूपाइड है तो normally हमें पता है self occupied में सीधा तीनों घर क्या आ जाता यानि in case हमारा घर self occupied हुआ तो यह पढ़ा है लेकिन लौका थोड़ा सा लग रूल है लौका कहना है कि आप दो घर ही self occupied कर सकते हो अगर आपके पास मान लेते हैं पांच घर है तो दो घर कोई भी चुन लेजिए self occupied उसमें रह रहे या नहीं रहे रहे मैटर नहीं करता बाकी हम तीन घर को let out मान के आपसे text ले लेंगे यानि सर हमारे पास तीन घर है गौर्मेंट के रूल के हिसाब से गौर्मेंट क्या कहती है सर आप कोई भी घर दो आपको जो लगता है दो घर को आप मान लीजिए self occupied और उसका एने भी आप zero कर दीजिए और जो घर आपका self occupied नहीं है मतलब के h1, h2 और h3 h1, h2, h3 यानि कोई भी दो घर आपको self occupied मानना है तो एक subject होता है आपका personal text planning अगर house property में question पूछा जाएगा ना तो वो यहां से पूछा जाता है इसके अंदर examiner को बताना हमें ये है कि कौन से दो घर को self occupied मानना चाहिए तो text planning के हिसाब से क्या कहता है कि आप जहां सबसे कम text आएगा उसको हम क्या करेंगे वो combination मानेंगे यानि हमें यहां हर level पे check करना होगा सर पहले हम इस दो घर को self occupied इसको let out मान लेंगे यानि मैं अगर check करूँ तो एक situation number one बनेगा सर situation number one क्या बनेगा सर कि मैं h1 plus h2 दोनों को so मान लूँ और plus h3 को मैं मान लूँ let out situation number two क्या बनेगा h1 और h3 दोनों को so मान लूँ और plus h2 को क्या मान लूँ h1 को क्या मान लूँ मैं let out मान लूँ यानि एक तरीके से हमें trial error करके देखना होगा तीसरा situation क्या बनेगा सर h1 और h3 को self occupied मान लूँ और plus h2 को क्या मान लू जहां पे सबसे minimum income आ रहा होगा न जहां पे सबसे minimum income उसको बोलेंगे ये situation follow करेंगे उसके according रहेगा सारा अब हमें इस case के अंदर सर सब को करके देखना होगा इसी तरीके से h1 को h2 को self occupied यानि अने भी 00 और h3 को करेंगे तो इस हिसाब से सारे combination करके देखने होगा तो इसका करने का तरीका क्या है यानि सर यहां पे क्या कहता है जिबेन more than two house होगा तो कोई भी two house any two house आप क्या कर सकते हो self occupied मान सकते हो self occupied आप मान सकते हो यानि बचे वे घर को आपको let out मानना होगा लेकिन मान लेते हैं तीन घर है मैं इसके अंदर रह रहा हूँ यहां नहीं रह रहा है यहां तो government बोलती है रहने वहने से हमें मतलब नहीं है आप अपने tax planning करवा लिज़े जैसे लगता है वैसे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो हम अपने इस आप से calculate करके बता देगे तो ऐसे situation में हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए सबसे पहले हमें एक बार तीनो घर को let out मान लेंगे फिर ये वाले rule को एक एक करके कर लेंगे हम तीनो घर को क्या मान ले हम let out ऐसे situation में तीनो घर को let out अगर मैं तीनो घर को let out मान लूगा तो self occupied में तो कोई जंजट नहीं है एक बार तीनो घर को let out मानो और एक बार तीनो घर को self occupied या तो फिर मैं केस ही अलग-अलग कर देता हूं कोई बात नहीं थोड़ा लेंदी हो जाएगा लेकिन कोई बात नहीं मैंने सिचुएशन बनाया सर ह1 ह2 और ह3 इन दोनों को मैंने माना है सेल्फ उक्यूपाइट इसको लिट आउट मान दिया ठीक है और यह हमारा सिचुएशन नमबर वन यानि केस नमबर वन सर यहाँ पे क्या होने वाला है सबसे पहले अब तीनों घर इसमें से ये वाला सर एमबी सर एमबी एक लाख और दो लाख और तीन लाख एफ़ार सर दो लाख तीन लाख चार लाख एसार सर यहाँ है ही नहीं यहाँ दो लाख और यहाँ 3.5 लाख मैं अपने अले एक्जामपल से लेके चल रहा हूँ अब यहाँ पर एक्सपेक्टेड रेंट होगा सर एक्सपेक्टेड ह1 सेलफ ओक्वाइड है तो 0, H2 भी सेलफ ओक्वाइड है तो 0 यहाँ पर क्या होगा इन दोनों में से higher than lower तो क्या आजाएगा यानि आपका GAV जो है ये 0, ये 0, ये 3 पॉइंट इसमें से minus क्या करेंगे MT तो MT यहाँ पर क्या minus हो नहीं सकता 0 है यहाँ पर भी नहीं हो सकता दूसरे वाले में minus किया जा सकता है that is 35 नहीं 15,000 जो की है हमारा 15,000 रुपे यहाँ 15,000 चलिए सब अगर हम देखें तो NAV आ गया 00315 minus करेंगे, अच्छा 335, 335, छुटे आज की, 335, minus करेंगे हम 24A, बताइए 24A किसका था, याद है कुछ? वो 30% standard, तो यहाँ तो मिलेगा नहीं, यहाँ मिलेगा नहीं, यहाँ मिलेगा, बताइए क्या आ रहा है 30%? एक लाख, सर मेरे पास, बिल्कुल, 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 जो बुक में लिखा है, वही बुक में गलत बाते थोड़ी पढ़ाई जा रही हैं आपको, कितने आ रहे हैं? एक लाख, पांच हजाद, एक लाख पांच सो, अब माइनस कर देंगे 24, पहले घर का कितना है? अब देखो, सेल्फ उक्विपाइड में आपको पता है कि कितना मैक्समूम डिड़क्शन है? दो लाख, पहले घर का कितना है सर? दूसरे घर में, मैक्समूम डिड़क्शन कितना अलाउड है? तो दूसरे घर में मिलेगा, और तीसरे घर में कोई लिमिट है क्या? यानि सर, इस कुश्चन में मुझे यही समझाना है जो अमिंड्मिंट है, इसलिए इसको मैंने इंटरस्ट के बाद कंसीडर किया, यानि तो पहले समझ ही नहीं आता सर आपको ये यानि जो दो लाग की लिमिट है वो टोटल है, एक घर का दो लाग नहीं है, जितने भी आपके मिला के सेल्फ उक्यूपाइड होंगे सब का टोटल, यानि देखो एक पचास यहां ले लिया, और मैंने पचास, ऐसा भी मेरे को मैं कर सकता था, यहां पे पूरे दो लाग ल और यहां बताईए क्या है, 199,500, सर अब IHP निकालना हो नो, IHP, तो क्या निकालेंगे, तीनो घर की इंकम को जोड दिया जाएगा, वही IHP होगा, तीनो घर के इंकम को अगर जोडेंगे तो पंदरा हजार माइनस का, प्लस माइनस का, सरी, डेड़ लाख माइनस का, प्लस 50,000 माइनस का, और प्लस 1,99,500, बताईए क्या आया इसका जवा, नेगेटिब 500 रुपे आया, अब जिसका इंकम कम आएगा, जिस कॉंबिनेशन में टोटल इंकम कम आएगा, वह बेस आप्शन है, वही हमारा आंसर मान जाएगा, एक्जाम के अंदर भी, अब सिचुएशन टू करके देखते हैं, सर सिचुएशन टू करके देख लेते हैं, थोड़ा सा, सिचुएशन टू में जो कह रहा था, फिर सिचुएशन ट्री देख लेंगे, करके देख लेते हैं, सिचुएशन टू की वे गड सार की वेड़ारी ग जो के PT लेके जो कह वेड़ारे हैं, नहाँ के 시작 guest देखिए सर एच वन और मैंने कहा एच सॉरी एच टू और एच थ्री को क्या मान लेंगे हम और एच वन को मान लेंगे लेटाओ शॉटकट भी है कुछ बच्चे सोच रहेंगे सर इसका कोई शॉटकट नहीं है शॉटकट भी है बताएंगे भी पहले लॉंग प्रोसेस समझ लेते हैं एक लाग दो लाग एक लाग दो लाग अच्छा मैंने चेंज कर दिया ना दो लाग तीन लाग और एफार को अगर लें तो तीन लाग चार लाग और दो लाग सर सर में क्या आएगा दो लाग 3.5 लाग और जीरो एक्स्पेक्टेट रेंट आगया सर सर एक्स्पेक्टेट रेंट क्या आया क्योंकि यह सेल्फ ओक्युपाइड है तो यह जीरो यहाँ पे आ गया हमारा तो यही जी एवी कंसिडर किया जाएगा और माइनस MT करें तो जिसको let out वहाँ तो allowed है सर तो MT में यहाँ पे 0 और यहाँ भी 0 और यहाँ पे पहले वाले घर का MT कितना था हमारा तो यहाँ 5000 रुपय allowed हो जाएगा सर यह निकल के आ गया NAV that is क्या है हमारा NAV यहाँ पे 0 यहाँ पे 0 और यहाँ पे 2 लाग में से 1 लाग 95,000 सर माइनस कर दो 24 A तो 24 A में हाउस नूमबर 2 पे इंटरस कितना है तो चलिए सर 2 लाग पूरा ही ले लेते हैं अब यहाँ मिलेगा क्या हाउस नूमबर 2 का 2 लाग कंसीडर कर लिया मुझे जवाब दीजे कमेंट में क्या तीसरे घर में जो हमने जो तीसरे घर के अंदर हमने 35,000 रुपे का इंटरस पेड कर रखा है उस इंटरस को क्या यहाँ लेंगे या नहीं लेंगे जवाब दीजे नहीं मिलेगा क्योंकि ओवर ओल आपका लिमिट है दो लाग रुपे ओवर ओल लिमिट है आपकी दो लाग रुपे इसके अंदर आ जाएगा सर इसमें कितना लिमिट मिलेगा लेट आउट में तो अनलिमिटेड तो पूरे डेड लाग अच्छा ए में लिख दिया कोई बात नहीं यहाँ 0 195 का निकाल लीजिए देखे जिसके डाउट है हेंड रेस का सभी का डाउट लिया जाएगा लेकिन क्लास के हेंड बे क्योंकि अभी डाउट के लाइक कुछ होई नहीं रहा इंटरस फिर से बता दो लास क्लास देखनी होगी जो बच्चे लास क्लास नहीं देख के आए उसे इंटरस का कुछ भी समझ में नहीं आएगा और 0 और यह क्या आगया और यहाँ पर आएगा सर हाउस नंबर 1 का डेड़ला यह आगया आई एच्पी पहले का आगया दो लाख नेगिटिव दूसरे का तो 0 रह गया सर तीसरे का नेगिटिव तेरा 500 यह लोग दोनों नेगिटिव आई एच्पी अगर यहाँ पर निकाला जाए दो लाख नेगिटिव का प्लस तेरा 500 भी नेगिटिव तो बताइए दो लाख तेरा हजार पांसो माइनस का कह रहें के सर एच्पी वन में दो लाख तो आपको पहले इंटरस का पॉइंट ध्यान रखना है इंटरस में बार बार पिछली क्लास से भी इंटरस ही चल रहा है यानि आपको मैक्सिमम सेल्फ उक्यूपाइड में दो लाख के लिमिट और लेकिन इससे पुराणी जिसने पढ़ा हो वहाँ पे हर घर का दो लाख लिखा वा था हर घर लेकिन 2019 में अमिंडमिंट आया कि भी आप हर घर का दो लाख नहीं देंगे अब हम सब मिला के घर का कितना देंगे दो लाग अगर self occupied हुआ let out के लिए तो कोई चीज हाई नहीं let out में तो कोई rule नहीं लगता भी या let out में तो जितना interest पे किया सबका deduction ले लो चाए 10 लाग हो चाए 50 लाग हो किस में co owners के भी बात ही नहीं कर रहे section 26 तो पढ़ी नहीं रहे अभी हो जब पढ़ेंगे तब अभी सरिफ इसकी बात अभी जो चल रहा है सरिफ इसका ER कैसे आया ER expected rent वही higher lower करते करते self occupied में तो मैं directly बस यह मैं formality कर रहा था हाला कि मुझे क्या करना चाहिए था पता है self occupied में direct zero कर देना चाहिए था वो तो just formality है यह let out वाले का तो higher lower के हिसाब से होता है actual ERRR होगा नहीं क्यों नहीं होगा सर क्योंकि मकान किराये पे मकान अगर किराये पे होता तब होता हमारा ERRR क्योंकि question में कह दिया कि तीनों घर self occupied है Mr. X कह रहा है तीनों घर क्या है हमारा self occupied तो सर यहां पे income आई minus 500 यहां पे 2,13,500 तो अभी तक तो मुझे यह वाला situation ठीक लग रहा है लेकिन अभी तीसरा combination बाकी है क्या पता तीसरे में इससे ज़्यादा minus में आ जाए तो हम बोलेंगे यह situation चूज करेंगे तो यह working note का part नहीं है यह fair work का part है तीनो situation करके conclusion डालना पड़ेगा कि यहां पे higher हमारा benefit है इसलिए हम यह वाला portion आप्ट करेंगे तो चलिए सर इसके बाद हम ले लेते हैं दूसरे वाले का यानि H1 और H3 self occupied ले लेते हैं section 22 से 27 तक पढ़ना था जिसमें से 22, 23, 24, 27 हो चुका है 25 और 26 एक ही दिन में नहीं पढ़ जाएगा सर यह क्या combination है H number कौन सा है सर H1 और 3 H1 और H यह हमारा SO और H number 2 LO, let out सर MB H1 का 1,00,000,000 इसका इसका 2,00,000 FR क्या था याद है FR हमारा 3 नहीं, FR 4 3 में था आपका साड़े 3 और 2 अब यहाँ ER आ जाएगा expected rent तो यह तो self occupied 0 होगा यह भी 0 होगा यहाँ से क्या होगा 2,00,000 अब यहाँ पर इसी को GAB consider कर लिया जाएगा 0,0 और 2,00 माइनस MT कर देंगे सर, MT में यहाँ मिलेगा नहीं, यहाँ मिल जाएगा H2 का देख लेते MT क्या है सर, H2 का 10,000 है तो 10,000 यहाँ से माइनस करने दे दिया जाएगा इसको माइनस करने के बाद आ जाएगा NAB 00190 अब इसमें से माइनस करेंगे पहले 24A फिर माइनस करेंगे 24B सर, B सम एपता ही क्या है 30% और B पता ही क्या है Interest, ठीक है न तो A में तो यहाँ पे कुछ है नहीं यहाँ पे आ जाएगा 57 और B की बात कर लेते हैं सर, B की H1 का H1 का 1.5,00,00 माइनस H3 का H3 का 35 है तो क्या 35 पूरे ले ले Yes, पूरे 35 ले सकते हैं क्योंकि 1.5,00,00,00 रुपे और 1.35, 1.85 होता है जबकि law 2.5,00,00,00 करता है तो सर, हमने इसको दोनों को ले लिया इसमें और लिया जा सकता था लेकिन है ही नहीं हमारे पास H2 का क्या था हमारा 2,00,00,00, तो यहाँ पे तो सर, कोई limit ही नहीं है चलिए सर, अब देखते हैं तीनों में क्या बनता है Income from House Property ये तो माइनस का 1.5,00,00 ये माइनस का 35,000 और ये 67,00 माइनस का माइनस 67,00 सही से देख लिया न, ठीक है सब माइनस में यानि IHP क्या बन गया आपका 2,00,000 सब को जोड़ने 2,00,000 बावन हजार माइनस का तो सर, जो सबसे कम इंकम है देखे एक है यह माइनस का 2,25 एक है माइनस का 2,13 और एक है माइनस का 500 सबसे कम इंकम कौन सी है यानि हमारा यह वाला सिच्वेशन क्या रहेगा नहीं कौन सा आला जो लास्ट वाला लिखा हमने तीसरे वाला अब सर तीसरे वाला जादा क्यूं आया इसको पता करने का देखो क्या तरीका होगा सबसे महंगे घर जो है वो self occupied माल लो अब देखो इसमें से सबसे महंगा घर ये है एक इसके बाद कौन सा महंगा घर है H2 है तो H2 और H3 लेकिन यहाँ पर इसे इंटरस्ट का भी फेक्टर आ जाता है वैसे हला कि अगर इंटरस्ट नहीं होता तो मैं H2 और H3 को SO मानता और ये वाला कॉंबिनेशन बढ़िया बन जाता लेकिन क्यूंकि इंटरस्ट है तो इंटरस्ट के केस में क्या होगे हमारा सेनेरियो चेंज होगे हमें तीनों करके देखना होगा मैं अगेन कह रहा हूँ हमारे सवाल 2021 में भी आया था 2020 में भी आया था सेम सवाल बस इसमें कुछ और पार्ट जोड दिए गया था इंट्रस वगरा का कैल्कुलेशन करके आंसर ऐसे ही देना था आप पेपर में देख सकते हो इसी तरीके से आया हुआ है प्रस्नल टेक्स प्लानिंग में भी अगर हाउस पॉपर्टी में से कुछ पूछा जाता है तो यहीं पूछा जाता है combination बना के बताईए text planning के purpose से क्या किया जाए तो sir text planning के purpose से हमें h1 और h3 को self occupied मान लेना चाहिए और h2 को let out मान लेना चाहिए क्योंकि यहां हमारा income है वो सबसे lower है income क्या है इस situation में सबसे तो मुझे इसको समझाने का क्या purpose था आप भी समझो के थोड़ा कि मैं पहले ये वाली बाते interest वाली बाते अगर मैं उस दिन करवाता ना जिस दिन मैं situation करा रहा था तो साइध समझाना मुझकिल था क्योंकि उस तम आप बोलते सर ये interest है क्या 24B क्या है लेकिन आज आपको पता है कि interest का क्या meaning है pre construction बहुत सारी चीज़े कर लिए लेकिन हाँ यही अगर new regime से new regime opt करते अगर हम तो वहाँ 24B तो हमारा allowed तो वहाँ पे कुछ और scenario होता सवाल ऐसा आ सकता है new और old regime में से बहतर कौन सा है ये बताए कहां पे तो सर अगर मैं अब new regime opt करता हूं इसके अंदर तो सारा 24B cancel सारा 24B cancel तो फिर देखेंगे सबसे कम income कौन सा है वहाँ पे हम देखेंगे यह हमारे बेटर है और यह हमारे लिए बेकार है समझ मैं आई बात आपको तो यह सवाल आप new regime से खुद करके दिखाएंगे यह homework माल लीजे आप new tax rate से खुद करेंगे अब बताइए यहां तक कोई सवाल में doubt नहीं है तो हम कुछ exam के question उठागे करते हैं सुमित का कहना है 2,00,00 को कहां से minus करेंगे h1, h2 वह यह जिस घर से related है आप situation नंबर बताना होगा कौन सा यह situation करना होगा बिल्कुल सारे situation एक्जाम में करके दिखाने है एक्जाम ना को 15 नंबर का सवाल है यह 15 नंबर ऐसे नहीं मिलेंगे अगर interest नहीं होगा तो आप फिर से situation बनाईए आप interest वाला point minus नहीं करेंगे और सारे situation पर आप करके एक एक बार check करेंगे तो आपको पता चल जाएगा shortcut पूछ रहे हैं shortcut में क्या है एक बार मैं सबको मान लेता let out तो let out वाली tension खतम और self occupied में हमें कुछ करना ही नहीं था हमें सरफ minus में मतलब हमने जो इतनी tension लिये एक ही table में हो जाता अब इसका self occupied में income minus 1,5 लाक इसका self occupied में income minus 2 लाक इसका self occupied में income minus 15,000 तो self occupied में हमें table बना के calculation नहीं करना था यानि एक table बनाते सबका let out निकल जाता situation 1 और 2 का हमें पता ही था क्या लेना है तरीका तो वहाँ थोड़ा आसान बंजेगा अभी आगी questions आएंगे जब आएगा question तो करके बताएंगे और ये rule अगर आपके पास दो ही घर होता तो दो दोनों का zero zero मानो भाईया साफ खतम कहाने ज्यादा tension मत लो जब दो से ज्यादा घर है तब ये tension आईगे आपके पास समझ में आई बात आपको एक सवाल करते हैं इसके उपर एक सवाल करते हैं आपके exam में आया हुआ question है चलिए पहले सवाल पढ़ लेते हैं फिर कर लेते हैं कहता है Mr. X has occupied three house तीन घर है for his residence यानि question में ये बोलता है तीन घर रखूँगा अपने residence के लिए कहता है for the purpose of two house given below दो घर तो दिया जा रहा है financial detailed third house not available सर्थ तीसरे घर का हमें available नहीं है यानि तीसरे घर का क्या है नहीं है पता हमें कुछ भी नहीं पता यानि इसके पास तीन घर है और तीनों घर को ये self occupied ले रहा है यानि हम house number जो इसका पता नहीं है उसको हम zero माल लेगे सब कुछ ही zero माल लेगे जब कुछ नहीं पता तो zero माल लिया जाएगा आगे कहता है सर इसका standard rent दे रहे हैं municipal valuation दे रहे हैं fair rent दे रहे हैं municipal paid दे रहे हैं insurance premium paid दे रहे हैं यानि जो जानकारी चाहिए वो given है और हम साथ के साथ बता रहे है borrowing 60,000 रुपे का उधार पैसा लिया है per annum construction of house number और date of borrowing 17 का था date of repayment loan 30 जून का था house first is constructed by Mr. X with the own fund इसने अपना पहला घर तो खोदी बनाया है दूसरा घर के loan पे लेके construction both house completed September 2017 और 2018 में घर भी बन चुका है सर तीन घर फिर से हो गए कैसे करेंगे इसका solution बाकि एक्जामिर ने सिर्फ आपको confuse किया इसके अंदर क्या confuse किया सर तीसरे घर का detail दे देते तो आसानी हो जाती जादा हम एक बार तीनो घर को let out मान ले तीनो घर को let out मान लिया जाए अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यही है सर एक घर का तो जिसका detail है वो तो मान लेंगे तीसरे का पता नहीं तो let out में भी 0 मान के खतम करेंगे जब detail ही नहीं दिया examiner ने तो examiner की गलती है भाई H1 H2 जो given है और H3 तीसरा सबसे पहले हमें दे रखा है सीधा MV दे रखा है Sir MV कितना है 38,000 और Sir 60,000 यह 0 है Fair rent है क्या question में बिल्कुल है Fair rent कितने का है कितने का Sir 45,000 65,000 0 नहीं पता Sir SR ले ले लेते हैं SR दे रखा है बिल्कुल 34,000 50,000 0 हमने का सबसे पहले 0 तो नहीं होगा इसे dash डाल देते हैं हमने का expected rent तीनों को let out मान रहे हैं इसको भी let out इसको भी let out इसको भी let out थोड़ा जल्दी हो जाएगा तो इन दोनों में से higher 45 तो ये आ गया इन दोनों में से higher और lower Sir ये तो 0 ही रहा ये ही क्या बन जाएगा GAB 34 और 50,000 माइनस में क्या करें MT Sir MT दे रखा है municipal tax paid 4,000 और तो हमने 4,000 और 7,000 ये तो 0 है ये माइनस करने के बाद हमें result आएगा NA V 34,000 और Sir ये 10 नंबर में सवाल आया हुआ है ऐसा मस समझना Sir ऐसा ही practice कर रहा है हम exam वाले सवाल करेंगे अब सारे इसके बाद Sir माइनस 24 अब कुछ बच्चों का सवाल हो सकता है Sir इसका क्या करना इसको तो यूज कर लिया यूज कर लिया यूज कर लिया इसका क्या करें कुछ नहीं करना इनस्वरेंस प्रीमियम पेट वगेरा हो unnecessary के कुछ भी खर्चे गीवन हो उन सभी के बदले 24 A मिलता तो है मैं तो Sir ये 12,000 43,000 का 30% निकालिये 43 का 30% फटा फट निकालिये कैलकुलेटर पे 12,000 क्या इसका 30% ठीक है इसका अच्छा इसका 9,000 होगा इसका Sir 9,000 होगा और ये 0 है ऐसा ही माइनस क्या करेंगे 24 B अब 24 B के लिए interest का calculation सिर्फ घर 2 बनाया इसने तो चलिए Sir सबसे main काम जो हमने last class में सीखा था उसका काम करने का time आ गया है ये हमारा line है और जो loan लिया है वो loan लिया है हमने 1 June 17 को 1 June यानि Sir 16 2017 कहता है repayment loan 30 June 2020 को किया है 36 2020 को इस तारिक पे मेरे पास कोई करजा ही नहीं था करजा खतम इस तारिक पे इस तारिक पे करजा लिया और इस तारिक पे loan का repayment हो गया अब घर कहता है दोनों घर बनके तयार हुआ September 18 में यानि September 18 की बात करें तो ये वाला साल खतम हो जाएगा हमारा 31 तीन 18 में ये वाला साल खतम हो गया यहां पे 31 तीन 18 में उसके बाद सर हमारा नया साल स्टार्ट होगा एक चार 18 और ये साल खतम होगा हमारा 31 तीन यानि इस साल के अंदर हमारा घर बनके सर तयार हो गया इस साल में हमारा घर बनके तयार हो गया ये वाला साल है तो इस साल में तो मैंने जब income tax return फाइल किया होगा उसका benefit तो ले चुका होगा मैं क्योंकि उस साल मैंने ऐसे थोड़ी बोला होगा कि मेरा घर भले ही बोला गया question में कि 30 September यानि कहीं बीच में बना है सर कहीं भी बना हो return जब आपने file किया होगा तो इस साल का benefit ले लिया होगा तो PCP तो इससे पहले वाला है तो pre-construction अगर period मैं पूछूँ pre-construction period तो यहां से लेके यहां तक जो कि कितने महिने बनते हैं सर 10 महिने कितने महिने count कर ये June, July, August, September, October, November, December, January, February, March कितने महिने हो गए 10 महिने इस 10 महिने का benefit मुझे 18 से कहां तक benefit मिल सकता है ये भी मैं आपको बता दू सर इसका benefit मिल सकता है हमें आगे तक मैं यहां लिख रहा हूँ कहां तक मिल सकता है 18-19 19-20 20-21 21-22 और 22 इवन दो मेरे पास interest जो है repayment loan का 20 में हो गया लेकिन फिर भी हम 20-21 और 21-22 के अंदर जो 5 साल है वहाँ पर 5% लेंगे date बगर देख लेना वो गलत लिख दिया मैंने 20-19-20 के 20-21 और 21-22 और 22 ठीक है तो सर PCP का ब्याज अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे सर 60,000 गुना में 8 बटे में 100 और कितने महिने के लिए 10 बटे में 12 और कितने महिने जाएगा 5 सर क्या आता इसका result कितने सर या 800 आगया Pre-Construction Period हमें सवाल सॉल्व करके दिखाना है Assessment Year 21 देखो Assessment Year 21 का मतलब होता है कि आपको 1-3 या 1-4 2-0-21 21 है तो 20 से लेके 31-3 2-0-21 तक यानि 20 और 21 का बनाना है और हमने Loan का Repayment 20 में ही कर दिया है इसका मतलब अगर मैं Current Year का जिस साल का मैं Loan बना रहा हूँ इंट्रस्ट वो ये वाला साल है मान लो और Loan इस डेट पे क्या मुझे बताईए 1-4 पे मेरे पास 2-0-19 में मेरे पास Loan 1-4-2-0-20 में मेरे पास Loan है या नहीं है बता देजिए है Loan लेकिन Question ने साफ साफ कहा है कि हमने इसका Repaid कब कर दिया कब कर दिया 36 2,000 क्या इस डेट के बाद मेरे पास Loan है तो Current Year में मैं सिर्फ यहां से यहां तक का ब्याज ही निकालूँगा और यहां से यहां तक का ब्याज कितने मैंने हो जाता है April, May और June पूरा तीन महिने तो तीन महिने का ब्याज निकलेगा सर किस पर 60,000 पर इंटू में 3 by 12 इंटू 8 by पताइए क्या आता है कितने सर यहां गया 1200 तो यहां पर 24B जो मिलेगा डिडेक्शन के लिए 24B जो डिडेक्शन के लिए मिलेगा सर इस वाले पहले वाले लाइन में तो है ही नहीं दूसरे घर के लिए लिया गया था तो क्या होगा 800 और प्लस 1200 कितने होंगे और तीसरे घर का पता नहीं यह हो गया हमारा सभी को यहां माइनस कर दे सर यह कितना यजगा यह कितना आ जाएगा बताओ क्या आठारा से आठारा से उनेस का अब बच्चों का कहना है क्या सर इन्डारा से उन्निस का रिटेन फाईल होगा तब ले लिया होगा हमें तो 20 और 21 का बताना है नई These देखो यहां पर year क्या आता है सर मैंने बताया ना 18 से 19 रिटन फाइल हो गया ले लिया होगा 19 से 20 रिटन फाइल करके ले लिया होगा 20 21 का हम कर रहे है तो 20 21 का रिटन अब फाइल कर रहे है तो ले लेंगे जब 21 22 आएगा तो सिर्फ और सिर्फ 800 का ही benefit मिलेगा क्योंकि current year वा 28 100 पॉजिटिव पॉजिटिव दोनों आ गया अब सवाल है कि एक बार हम तीनों को अगर self occupied माने चलिए मैं थोड़ा यहीं करके दिखाता हूँ अगर मैं तीनों में self occupied मान लूँ इनकेस तीनों घर self occupied हो तो sir h1 की income पता ही कितनी आएगी 0 sir h2 की income कितनी आएगी sir 2000 माइनस का और h3 का income क्या आएगा 0 पहले तो यह आप agree करते हैं नहीं करते self occupied direct निकाल लिया मैंने तीनों घर को self occupied यहीं कहा रहा था था थोड़ा सा easy process हो जाता है कि हम पहले पूरा लिख ले भईया पूरा let out मान लिया फिर self occupied उसके बाद क्या करना है सबके income जोड-जोड के combination में बताने हमें ज्यादा लाइने खीचने नहीं पड़ेगा अब हमें क्या करना है सर एक बार इन दोनों को self occupied इसको let out एक बार इन दोनों को self occupied इसको let out एक बार इन दोनों को self occupied इसको let out जो combination पहले बनाया था वो बनाएंगे तो चलिए सर यहीं बनाने की कोशिस करते हैं और थोड़ा सा small करते हैं इसको ध्यान दीजिए यह तो हो गया यह अब देखिए हम क्या करें h1 ले ले और h2 को ले ले क्या so और h3 को ले ले क्या let out सर ऐसे situation में क्या आएगा h1 h2 तो यह दोनों जोड क्या आएगा minus और h3 क्या आएगा zero that is answer पहले का देखिए दूसरा situation क्या बन सकता है sir h2 प्लस h3 so मान लो और प्लस h1 को मान लो sir h2 और h3 so मानोगे तो h2 और h3 तो कितना आएगा 2000 और प्लस आपने क्या करा h1 को let out मान लिया तो h1 को अगर आप let out मानते हैं तो कितना आ जाएगा है h1 देखो 21,000 let out होगा तो 21 आएगा न ऐसे situation में answer क्या आता है positive का 19,000 same situation number 3 मान लेते हैं कुछ बच्चों को अगर नहीं देख रहा तो उपर कर देते हैं same situation number 3 क्या होगा h1 को और प्लस h3 को h100 मान लेते हैं और प्लस h2 को क्या मान ले एलो h1 और 3 self occupied 1 और 3 self occupied मतलब 0 और h2 को आपने माना तो 28,100 that is आपका answer आगे 28,000 तो sir कौन से वाला option best है 1, 2 और 3 तो जवाब है sir हमारा first option best माना जाएगा sir क्यों first option क्यों best माना जाएगा इसलिए क्योंकि सबसे कम है तो हमारा answer ये वाला ठीक माना जाएगा कौन सा sir ये answer हमारा ठीक है समझ में आया आपको बात यहां पर assumption देंगे note के house number 3 का detail अवेलेबल नहीं है इसलिए all things zero मानके हमने कर लिया देखिए कोई दिक्कत इसी को मैं कह रहा था कि पिछले वाले सवाल को भी ऐसे करता न तो देखो self occupied वाला तो हम पटापट से निकाल लेते इंटरस इंटरस नेगेटिव करके let out वाला एक बार मेनत हो तब फिर यह लाइन खिशते तो जल्दी आजाता अगर मैं इसको फिर से तीन कॉलम में करूँ तो यह फिर से एक और पेज़ पे जाएगा एक और table बनना है फिर उसके बाद एक और table बनेगा तो solve का तो वह आपके उपर depend करता है कैसे करना चाहते है sir h2 2000 कैसे आया h2 2000 कैसे आया बच्चों को doubt है h2 2000 जो आया मैं bracket में लिखना हूँ sir 800 रुपे pre construction periods का ब्याज और 1200 रुपे current year का ब्याज जो minus करना allowed है वो हमारा यह जो की हमारा इस वाले घर के लिए मिलेगा सरफ क्योंकि one के लिए है नहीं two के लिए है नहीं clear कोई बच्चा मुझसे पूछता है sir इस chapter में और कितना रहता है तो भाईया जो दो section है वो बड़े चोटे से section है वो exam में बहुत rare ही पूछे जाते हैं जितना हमारा पेपर के point of view से सब कुछ हो चुका है कोई भी question आप उठाके करोगे हो जाएगा चलिए sir कहता है Mr. Anish sorry Aasha Mrs. Aasha on a house in Delhi में construction completed September 2019 में घर बनके तयार और during the previous year 2021 में the house let out residential purpose 1st April 2020 से लेके 31 January 2021 तक और उसका किराया इसने वसूला 12,000 रुपे महिने का per month and self occupied residential purpose remaining part बाकी का part self occupied यानि partly let out partly self occupied on the basis of time ऐसे situation में कुछ भी नहीं बदलने वाला normal calculation जाने वाला है previous year other particular in respect of house given है कहते सर municipal value हम आपको बता रहे हैं fair rent भी बता रहे हैं और municipal tax paid भी बता जा रहे हैं उसने दो लाक रुपे का करजा लिया HDFC bank से एक अप्रेल 17 में बारा परसेंट का ब्याज रेट था construction of the house no part house has been repay बोला loan नहीं payment किया घर बन गया लेकिन loan अभी भी चल रहा है तो बड़ा सीधा सा सवाल ले देखिए 10 नंबर का सवाल आया था एक्जाम में और अगर आपको सारे provision याद है तो तो 10 नंबर का सवाल में 10 मिनट भी नहीं लगना आपके सामने एक्जाम वाले question है ये simple सी बात है particular amount और उपर जैसे मैंने table में बताया नहीं बताया उपर लिखेंगे income from house property income from IHP लिख रहा हूं में of किसका आशा का for assessment year 22-23 है ना हमें निकालना है 20-21 21 होगा 20-21 है तो 21 होगा 21 किस कोई दिक्त sir MB से start करते MB क्या इसको बांट दे हम कहता है कि घर कुछ दिनों तक हमने रखा कुछ दिनों किराया पर क्या इसको बांट दे या नहीं बांटेंगे क्योंकि कहता है कि सब्सक्राइट सब्सक्राइट अब में इस रेशो में बांटने की जरूरत है क्या जवाब नहीं लौ जो पढ़ा था सब्सक्राइट और कितने महीने तक चेक करते हैं हमने कब तक किराय पर दिया था सब्सक्राइट पर दिया 31 जनवरी 31 जनवरी है 9 मैने नी 10 मैने कितने मैने 10 मैने 1,200,000 मालिक खुदी बोल रहा है हमारा जजादा है तो कोई बात नहीं जी ये भी आगे हमारा 1,20,000 माइनस में मुंसिपल टेक्स क्या पेमिंट किया है जी हाँ पेमिंट किया है कितने रुपे 6,000 तो ये आगे हमारा एने भी देख रहे हैं कितने जल्दी जल्दी कोशन हो रहा है 1,14,000 माइनस में 24A आपका 30% और माइनस में 24B कहानी यहीं आके रुपती है बच्चों की कितने आ रहे हैं 34 200 सर अब कहानी रुपती कहाँ पे इंटरस्ट पे चलिए लोन लेने की तारीक है कहता है 15 सेप्टेंबर 19 में construction complete हो गया 19 में during the previous year इसने जो लोन लिया है वो लोन लिया है कब लिया है कब लिया एक अप्रेल 17 14 2017 सर लोन तो ले लिया अब बात करते हैं हमारा year जो complete होगा accounting year वो होगा 31 2020 20 21 का है या 20 21 खतम होगा सर 21 में accounting year यानि इस साल को तो मैं separate ले ले लो इस साल को पहले कट मार लेते हैं ये होगा हमारा start 14 2020 में यानि ये current year है अब सर अब चेक करो घर कब बना घर बना हमारा 15 सेप्टेंबर 19 में सेप्टेंबर है यानि सर 14 18 से ये खतम हुआ होगा सेप्टेंबर है ना 14 18 नहीं 14 19 14 19 और खतम होगा ये 31 कुछ इस साल के अंदर हमारा घर बन के तयार हो गया इस साल के अंदर हमारा घर बन के तयार हो गया यानि pre construction period जो माना जाएगा इससे पहले वाला time माना जाएगा समझ ये बात आपको इसके बीच में क्या हुआ नहीं हुआ उसकी बात नहीं कर रहे हैं इससे पहले वाला time यानि ये वाला साल यहाँ पर तो उसने घर बनाया deduction ले लिया होगा इससे पहले वाला माना जाएगा तो 14,17 से 31,18 अभी भी PCP है उसके बाद 14,18 से 31,19 यानि सर कितने महिने दो साल देट इस 24 महिने अब इसका इंटरस कैसे निकालेंगे सर दो लाक इंटू में 12 बटे में 100 इंटू 24 डिवाइड़ बारा इंटू एक बटा 5 सब एक ही बार कर लो कैलकुलेटर तो है ना अलावड एकैलकुलेटर एक्जाम में ध्यान रखिएगा कितने आगे 9600 अब मुद्दे की बात आती है सर इस साल का कोई ब्याज करना ही कि घर तो कंप्लीट हो गया आप चेक करना होगा घर कंप्लीट हुआ लोन का पेमेंट हुआ या नहीं हुआ अगर कुश्चन कुछ नहीं बोलता तो अजंशन लोके लोन का पेमेंट अगर कुश्चन बोलता है नहीं हुआ तब तो नहीं है और कुश्चन बोलता है पेड हो गया तो हो गया जैसे पिछले वाले सवाल में तीन महने बाद पेमेंट हो गया था यहाँ पे सवाल ने बो तो 24,000 प्लस 9,600 कितने हो गए? कितने? 34 35 24 और अच्छा सर ये भी सवाल खतम आंसर डन income from house property 45 900 200 है ना? positive चलिए ये सवाल भी कर लिया किसी के दिक्कत परिशानी बताईए सर इंटरस्ट से पहले वाला बता दो इंटरस्ट से पहले वाला क्या बताना है? ये सारा तो simple आप बताईए कौन सा doubt है? अगर नहीं बताया है कि लोन रिपेमिंट नहीं हुए या नहीं तो हम मानेंगे लोन नहीं दिया और current year का उसका ब्याज लेंगे यानि सर 24 बी में दो इंटरस्ट माइनस हो जाते हैं एक प्री कंस्रक्शन पीरेड वाला और एक current year वाला clear? एक और सवाल देखें sir मैं lower देखता हूँ 8.7 PM बच्चे कह रहे हैं sir 46 200 आएगा गलत निकाल के बता है किसने निकाला है फिर से माइनस करो माइनस करके बताओ जाएगा 46 200 नहीं पीछे आले तो कुछ बोली नहीं रहे कुछ आता ही नहीं उनको चलिए एक और सवाल देखें sir आपने higher क्यूं क्यूं देखा higher ओविस सी बात है हम expected rent 8RR में हमेशा higher ही लेते हैं तो higher ले लिया PCP 24 महिने क्यूं लिया देखो सवाल के अंदर मैंने date भी लिखा है भाई यहां से यहां तक घर नहीं बना यानि सिंपल सी बात है na PCP का निकालते कैसे हैं जिस साल घर बना है न उस साल को छोड़ दीजिए उससे पहले 31 मार्च जो आ रहा है वो और जहां पे लोन लिया है वहां तक का PCP होता है सर क्या कह रहा है सवाल में कुश्चन क्या कहता है पढ़ते हैं कुश्चन में कहता है Mr. R on House Property Delhi from the following information submitted to you compute income from house property assessment year 2021, 2021 का मतलब आपको 20 और 21 के लिए सारा जवाब देना है MB दे रखा है आपको FR दे रखा है SR दे रखा है The house property was let out with effect from 14-2020-8000 per month which was vacated by the tenant 30 September 2020 क्रायदार ने 30 September को खाली दे कर दिया It remained vacant for 2 months दो महिने के लिए खाली पे रहा फिर with effect from December से फिर उसने again let out कर दिया 11,000 रुपे महिने के Other particular information Municipal tax insurance premium interest on money borrowed purchasing of house आपको house property की income यहाँ पे निकाल के दिखाना है देखो बड़ा simple सा सवाल है सिर्फ एक यहाँ पे vacant का point बताना है और कैसे करेंगे इसलिए इस सवाल को यहाँ लिया गया है यह सवाल भी कितने का आया होगा सर दस का HP 10 नंबर का आता है आपके paper में और salary 15 नंबर का आता है चलिए सर MV MV हमारा है नब्बे हजार FR आसपड़ोस के rent और हमारा आजाता है आगे SR सर कितने का 1 लेक SR के बाद आगे चलते है ER निकालेंगे ER इन दोनों में से higher lower अब निकालेंगे 8RR सर 8RR निकालेंगे तो question खुद कह रहा है चिल्ला चिल्ला के के 14 2020 को किराये पे दिया और September 30 को किरायदार भाग गया September 30 में किरायदार चला गया यानि 6 महीने रहा फिर से 2 महीने खाली था यानि October खाली था और November December यानि 1 December से यानि 112 2020 से लेके 31,3,2,021 तक फिर किरायदार पे दिया कितने होंगे कितने होते हैं साथ होते हैं एक पर दुबार गिने हैं सर यहाँ पे किरायदा आठ हजार परमन और यहाँ पे किराया बनता है चार महीने का आठ हजार इंटू में छे अड़तालिस ग्यारा हजार इंटू में चार चववालिस बताईए अब यहाँ पे घर रहा खाली वेकेटिड रहा दो मेने के लिए घर था खाली अगर दो मेने के लिए घर खाली नहीं होता तो साइद मेरा रेंट जो था यह नाइन्टी टू यह ज़्यादा होता यह कम होता यह चेक करना होगा अब आपका दो मेहने खाली नहीं रहता तो आपका किराया क्या रहता आठ हजार के साफ से ही रहता दो मेहने का और ठीक है यहाँ पे दो condition चेक करना है नॉर्मली क्या देखते हैं ER और ARRR में से जो भी higher है उसको हम मान लेते हैं क्या जो दोनों में से higher है उसे मान लेते हैं GAV लेकिन यहाँ पे चेक कर यह सर पहले यहाँ तक देखिए आपको clear है या नहीं फिर मैं आगे चलता हूँ IHP 21,800 यह कहां से आ गया अच्छा इसका अंसर भी आ गया अभी दफ़ाए हैं एक मिनट जल्दी बताईए आप देखके झाल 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 देख लिया अब मैंने आपको बताया था सर अगर बारा महिने का एक मन में कैलकुलीशन लो क्योंकि वह कहते हैं के सर हायर हम तभी कंसे मान लेते हैं यह पूरे साल बारा महिने चड़ा होता किराये पे तो क्या एक लाक से जादा होता या कम दो मैने जोड़ते 16,000 रुपे और तो आप बानवे में 16,000 और जोड़ते दो मैने खाली पे था ना अगर आपका पूरे साल किराये पे रहता तो डेफिनिटली एक लाक से उपर का किराये जाने वाला था यानि हम जो गवर्मेंट का स्टेंडर रूल है गवर्मेंट कहता है आपका एक साल में एक लाक होना चीए मैंने कहाँ सर मैं मना कहां कर रहा हूं मैं तो कह रहा हूं एक साल में आपका पूरे एक लाक से उपर भी हो सकता है जो कि मेरा 16,000 आ रहा है लेकिन कुछ महीने खाल रहा इसलिए किराये था तो गौर्मेंट क्या कहेगा आप प्रूफ करो के खाली था या नहीं था आपने प्रूफ करना है जो कि हमें सवाल में कहीं मैंशन नहीं होता हम यह जम्शन ले लेते हैं कि उसमें प्रूफ कर दिया होगा मान लो यह होता कि भाईया पांच हजार रुपे किराये थे और वो छे महिने के लिए दो महिने के लिए खाली था फिर हमने दे दिया चार हजार रुपे महिने बाकी के चार महिने तो यह हो जाते हैं सर तीस हजार रुपे और यह हो जाते हैं सोला हजार तो दो महिने जो खाल लेकिन यहां पे ऐसे सी जूट नहीं बोल रहा क्योंकि उसका जो है रेंट वो कहीं न कहीं एक लाग से ज्यादा बन जाता अगर पूरे साल किराये पे रहता तो तो अब जो यहां पे जी यह भी निकलेगा ना सर वो लोर निकलेगा देट इस 90 यह सेक्शन तेई सबसेक्शन चार कहता है हमारा कहता है ऐसा सिच्वेशन हो तो यह लेना है ठीक है अब हम माइनस क्या कर दें सर एमटी इस सवाल में एक यही में पॉइंट था बाकी एक्जाबनर ने कुछ छोड़ा ही नहीं देने के लिए आप मुंसिपल टेक्स करता है बीस परसेंट ऑफ मुंसिपल वैल्यू एमबी का बीस परसेंट यानी अठारा आजार यह आजाएगा नेवी सर क्या आएगा नेवी सर चोहतर है एमटे में कर देंगे ट्विंटी 4 ए और माइनस में कर देंगे 2 नहीं पूंटीफर एक इतना अ रहा हैं? 22, 200, और 24B खुदी बोल दिया कुश्चन ने, तो सर इसको माइनस करिये, यह आ गया IHP, कितने? 21, 800, जो कि पहले ही जवाब आ गया था. अब चेक कर यह ठीक होगा, फिर से देख लीजिए आपको GAV क्लियर है या इसके सिचुएशन फिर से बना के बता दूँ, देखो वेकेंसी के केस में दिक्कत है, बाकी अगर किसी केस और होता तो नहीं, हमें सबसे पहला काम, जब खाली घर है, तो हमें क्या करना है, टोटल एक बार calculate करके देखना है, जो टोटल किराया बनता है पूरे साल का, वो expected rent से जादा बन रहा है नहीं, खाली उसे भूल जाईए, खाली उस बात को भूल जाईए, आप पूरे साल को एक किराया पे लेजिए, अगर expected rent से जादा बन रहा है हमारा ए triple r, 12 महीने का, तो अब त लेकिन अगर इन सभी को टोटल बारा महिने का मान लेते हैं और तब भी एक लाग के बराबर नहीं हो पाता है तब क्या आता मान लो नहीं समझे देखिए मैं बता देता हूँ केस नंबर वन सर मेरा जो एक्सपेक्टिड रेंट है न वो है एक लाग मैंने कहा मेरा रेंट जो रिसीव हुआ है वो पांच हजार रुपे छे महिने तक और 6,000 रुपे बाकी के मेरे 4 महिने तक यानि मैं बताना चाहता हूँ 8RRR that is कितने हो जाएंगे 30,000 और 24,000 मैंने बता दिया 50 अब सबसे पहले वेकेंसी है या नहीं है बिल्कुल है सर 10 महिने का डिटेल है तो 2 महिने का क्या रहा होगा अब सबसे पहले आप मन में कैलकुलेट करो एक अजम्शन लो कि ये 12 महिने तक किराये पे रहता तो क्या होता पूरे 12 महिने तक रेंट पे रहता तो क्या होता एक अजम्शन लो सर 12 महिने तक होता तो जादा से जादा 2 महिने तक 6,000 और जोड़ देते है या जादा से जादा 5,000 दो महिने और जोड़ जाता यानि 10 से 12,000 और जोड़ना था 10 से 12,000 जोडने के बाद भी तो 1,00,000 से उपर नहीं जा रहा अगर आपका पूरे साल भी किराये पे रहता तब भी तो government यहीं consider करने वाला था करने वाला था यही न तो ऐसे situation में SST को बोल दिया जाता है तुम जूट बोल रहे हो तुमारे किराये से में मतलब नहीं है तुम 2 रुपे किराये पे दो हमें क्या लेना देना हमने रूड निकाला इसके हिसाब से टेक्स देना होगा तो यहाँ पे ऐसे situation में GAV जो होगा वो होगा एक लाक situation नमबर टू देखिए expected rent हमारा है एक लाक और मेरा जो rent है मैं पिछला ही सवाल ले लेता हूँ 8,000 रुपे महिने का था ये था 6 महिने 11,000 रुपे महिने का था 4 तो 8,000 के हिसाब से कितना बनता है 48, 11,000 के हिसाब से कितना बनता है 14,000 टोटल कर दिया तो 92 यानि सर 2 महिने की विकिंसी है या दो मेने पे किराए पे रहता या तो 8000 के हिसाब से चढ़ाता या तो 11000 के मान लो 8000 के हिसाब से दो मेने पे चढ़ाते आप तो 16000 और एड़ान कर देते तो कितना बन जाता यानि गवर्मेंट अगर मैं पूरे साल किराए पे रखता तब भी गवर्मेंट का जो रूल है उससे कहीं जादा बन रहा था तो गवर्मेंट कहता जी आप जो बताएंगे वही किराए वैलिड माना जाएगा तो मैंने बोला सर मेरा अभी फिलाल 8RRR जो बन रहा है वो बन रहा है 92 बोला आपका रूल ठीक है आप कम किराए नहीं दे रहें तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे GAV क्या माना जाएगा तीसरा केस देख लीजिए मान लेते हैं expected rent है मेरा एक लाक और मेरा rent जो है rent मैंने दिया सर बीस अजार रुपे महिने के किराए पे दिया मैंने बीस अजार रुपे महिने के किराए पे दिया आठ महिने तक चार महिने खाली रहा मेरा 20,000 महिने का किराय दिया 4 महिने क्या रहा तो मेरा 8RR क्या होगा 1,000,000 तो गौवर्मेंट कहता है भाईया तुम जो निकाल रहे हो तुमारे रूल को ही मानेंगे क्योंकि पूरे साल मेरे से तो बहतर निकाल रहे हो तुम तो यहाँ पर क्या बन जाएगा यानि लोवर वाला कॉंसेप्ट कब लगता है जब आपका गौवर्मेंट वाले रूल से कम आ रहा हो और आपका टोटल मिलाए तो गौवर्मेंट से जादा जा रहा हो हाईर वाला कब लगेगा जब आपका गौवर्मेंट के हिसाब से कम आ रहा हो और टोटल भी करो तब भी आपका कमी पढ़ रहा है तो गवर्मेंट बोलते तब तो हम तुम्हारा मानेंगे नहीं अब सिंपल सी बात है ना आप देखो सिंपल सी बात है मैंने कहा सर एक्सपेक्टिड रेंट है यहां पे एक लाक आपने कहा मेरा पूरे साल किरायपे था द और और के हिसाब से लेकर चलें तो यह तीन केसिस बन सकता था जो कि हमारा यहां पे भी मैंने कंसिडर किया क्लियर है कि बच्चे पूछे 5000-6000 कहां से मेरा मानना है वह जम्शन है कुछन में नहीं है कि और जाने ज़ुँआ कि ही का एक और सवाल देखें यह सवाल मैं रखूँगा आपके होमवक में लेकिन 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 पहले समझना होगा पहले एक बड़ आप चलिए कुश्चन में क्या कहता है वाई ओन अ हाउस इन डेली डेली में घर है वूज मुंसिपल वेल्यू यानि एमवी दे रखा है फेर रेंट यानि आजपडोस का दूरिंग दा प्रीवियस यर बीस एककेस हाउस रिमेन वेकेंट कुछ दिनों तक सरखाली रहा एक चार दो हजार बीस से लेकिन तीस छे दो हजार बीस तक इट वाज लेट आउट एक साथ से कर दिया मिस्टर ए को वो रेजिडेंशल परपस मंथली रेंट इतने का होगा और कहता है वाई ये थोड़ा सा मिस्प्रिंट हो गया ये इधर सिफ्ट हो गया ये एक्जाम में आया हुआ कुशन है 2009 में वाई एक घर का तो हम फटा फट से फॉर्मेट बना ही लेते हैं एक घर में कोई दिक्कत थोड़ी ना है बस आप कैलकुलेटर हर बच्चों के पास होना चाहिए इतना ध्यान रखिएगा हर एक बच्चों के पास कैलकुलेटर हो so that मैं आपको और कुछ बच्चे नए जो जो जोइन हुए है क्योंकि डेली बच्चे एन्रोल होते है तो वो कन्फ्यूज होते हैं सर के हमें कुछ समझ में क्यों नहीं आ रहा उन बच्चों को एक ही बात कहुँगा कि आप इस चेप्टर में तभी आगे continue कर सकते हैं जबके आप basic concept कर ले उपर क्या लिखेंगे हम income from IHP for Mr. Y तो जो बच्चे नए जोइन हुए हैं उनको पहले basic concept करना होगा और basic concept के साथ साथ फिर ये house property स्टार्टिंग से करेंगे तब समझ में आएगा house property का chapter ending में चल रहा है ठीक है चलिए sir सवाल में कहता है sir हम आपको MV दे रहे है MV दिया जा रहा है sir MV कितने का दिया जा रहा है साथ हजार सवार में कहता है हम आपको FR दे रहे है FR कितने का दिया जा रहा है सत्तर हजार सवाल में SR का discussion कहीं नहीं है तो not applicable निल ने लिखना FR मतलब fair rent तो sir यहाँ पे expected rent बन जाएगा हमारा देखो कितना आसान सवाल है आप फटा फट से बता दूगे sir expected rent बनेगा सत्तर हजार अब बात करते हैं ट्रिपल र देखो 10-10 मिनिट के सवाल होते है 10 मिनिट से कम भी टाइम लगता है इंफेक्ट और 10 नंबर का सवाल आता है तो एक्जाम में जब question आता है तो हमें कौन सा करना चीए तो मैं बच्चों को हर बार बोलता है या house property का सवाल हमेशा से आसान आता है फटा-फट निप्टा लो करके mark score कर लोगे जल्दी से salary के सवाल में लेंदी पड़ता है आपने देखा भी पिछली बार कितने सारे questions की है उसमें time ticking है so that पहले आप इसको निप्टा लो कहता है municipal tax paid किया है ठीक है sir through due वर 25,000 कहता है municipal tax 18,000 रुपे और due अभी 25 है तो भीया जो paid किया repair किसी काम का नहीं sir fire insurance premium किसी काम का नहीं इन सब के बदले कुछ मिलता है हमें 30% यह किसी काम का देख रहो examiner किस तरीके से इसमें फालतू-फालतू के point डाल रहा है यह भी किसी काम का नहीं नीचे कहता है loan वगरा लिया है उस loan का repayment की बात कर रहा है कहता है sir घर हमारा na April से लेके 36 तक खाली था उसके बाद 75-100 रुपे किराये पे चड़ा तो सीधी सीधी सी बात है सर 75-100 रुपे किराये पे चड़ा तो कितने मैंने किराये पे रहा आपका पूरे पूरे 9 मंथ तो 9 से अगर हम इसे multiply कर दे तो कितना आता है बता है पस एक सब्सक्राइब पस एक सब्सक्राइब हाँ जी थोड़ा voice cut हो गया था थोड़ा सा अब आज हर किसी को आ रही है बता दीजिए voice हर किसी के पास proper है के नहीं है ये भी मुझे बता दे फटा फट से क्योंकि मैंने बीच में voice cut कर दिया था थोड़ा सा येस आ रही है बस दो मिनट दीजिए समाल के बीच में येस सर ठीक है डन मैं बात कर रहा था सर इसको multiply करने की multiply करके बच्चों ने जवाब दिया सर 67,500 अब यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या higher ले या lower तो मैंने बताया था कि imaginary मानो 12 महिने किराये पे हो तो अगर 75,000 रुपे के हिसाब से 12 महिने किराये पे हो तो कितना बनता है क्या 70,000 से ज़्यादा बन रहा है यानि हम जूट नहीं बोल रहे हैं तो इसका मतलब अब lower लिया जाएगा यानि simple से बहुत simple बात है सर जो GAV ले लो आप वो GAV ले लो आप समझ में आई बात आपको सर माइनस M.T कर दो मुंसिपल टेक्स 18,000 माइनस करेंगे सर क्यों मुंसिपल टेक्स 18 क्यों दूसरा भी तो वो डियू है माइनस करेंगे GAV आजाएगा कितना आसान सवाल है कितने है माइनस कर देंगे 24 और माइनस कर देंगे 24 और इन केस अगर है हमारे पास तो तो सर यहां पर क्या आता है बताओ ट्विंटीफोर है 14,850 तो देखो कैलकुलेटर आपके पास है तो कोई डरने की जुरत नहीं है कि एक्जाम में बड़ा कैलकुलेशन आजाए छोटा आजाए आपके लिए फटा-फट से क्या करें आपक से बड़ी टंशन लगती है बच्चो को लेकिन है ने कहता है ही त्फक आलोन कुश्चन में क्या कहता है ही तुक आलोन उसने लोन लिया कितने हो पाँच लाक रुपए का दस पर्तिशत 14 2015 यानि सर एक चार दो हजार पंदरा को उसने लोन ले लिया है सर एक चार दो हजार पंदरा को लोन कितने का लिया है सर सर इसने जो लोन लिया है न वो लिया है कितने का पांच लाग का और वो भी at the rate of 10% कोई बात ने and house was completed 31-3-2017 घर 31-7-2017 तो बट ओविस सी बात है जैसे ही मेरा घर complete हुआ होगा 31-7-2017 में तो 2017 में यानि हमारा ये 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 बनता है 2017 और 2018 तो 2017-18 जो हमारा साल रहा होगा उसके अंदर तो मैंने claim कर लिया होगा 24B का deduction का तो हमें इस से पहले वाले year को क्या मानना है pre construction period चली आगे क्या कहता है he took further loan 1,001,11% to make further addition house 1-1-2018 sir इसने तो एक और loan ले लिया एक loan से तो निपट नहीं रहे थे loan number 2 कब लिया इसने loan sir loan लिया इसने 1-1 1-1-2000 for the construction of किसके लिया लिया another house के लिया sir इसने loan लिया another house के लिया और कितने रुपे का बोला गया sir 1,00,00 रुपे का इसने loan लिया और वो भी at the rate अब इस वार महंगा लिया to make further addition house none of the loan repaid अभी तक कोई घर हमारा रीपे नहीं हुआ है compute income under the head of house property तो मैंने कहा था loan कितना भी ले लो आप सब interest आपको allowed चाहे दो loan लो चाहे चार loan लो उसका ब्याज allowed है penalty वगएरा allowed नहीं है तो हम पहले पहले वाले से निपट लेते हैं कौन बच्चा बताएगा कि यहां से यहां तक यानि सर यहां से यहां तक एक date लिख देते हैं आपके लिए अब बात करते हैं loan repayment नहीं किया हमें काम काज कप के लिए करना है 21-22 के लिए करना है सर 21-22 assessment year है यानि PY हमारा क्या होगा 20 और 21 मैंने नए 10 years जल्दी में बनाया तो capital gain के अंदर सारे date चेंज कर दिए बस इसमें नहीं किया मैंने सोचा भी तो कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि इसमें calculation का कोई फरक नहीं पड़ता है इसलिए आपको सारे सवालों में 21-22 देखने को मिलेगा अब 20-21 के लिए बनाना है तो सर 20-21 हमारा कौन सा year माना जाएगा हमें एक बात ये भी चेक करना है कि 17-18 को हमने claim लिया 17-18 से हमें PCP का deduction आगे कितने सालों तक मिलना है तो 17-18 के बाद 18-19 एक 17-18 में मिलेगा एक 18-19 में और एक 20-21 मतलब है हमारे पास यहां पर PCP जो हमारा है pre construction period वाला भी मिलने वाला है ब्याज और current year वाला भी ब्याज deduction के लिए available होगा तो सर PCP का interest निकाल दे यह लीजिए आपके लिए मैं निकाल देता हूँ PCP का इसको थोड़ा सा नीचे करके आपके लिए PCP का interest निकाले तो यह आएगा सर पचास हजार पाच लाक गुणा में 10% इन्टू में 24 divided by 12 इन्टू में 1 by 5 तो क्या आगया जल्दी जल्दी बता देजे 20,000 pre-construction period और current year का सर निकालोगे तो 5 लाग का सर current year का 10% निकालते हो तो current year का कितना आएगा पहले ये बास समझे सर ये एक loan का हिसाब किताब खतम किया एक loan से हमारा interest कितना बन रहा है 24B में सर 20,000 और 50,000 70,000 सवाल समझ में आया 70,000 कैसे 20,000 pre-construction period वाला और 50,000 रुपे आपका current year का क्योंकि question में line दे देता है none of the loan repaid और मैंने वैसे ही बोला ये line नहीं देता तो क्या मानोगे कोई loan repayment नहीं हुआ है सर अब दूसरे loan का हिसाब किताब 18 में घर complete वगएरा हुआ नहीं कुछ यहां पे तो PCP का कोई concept लग नहीं रहा क्योंकि 2018 में कहता है he took a further loan एक लाक रुपे 11% to make further addition in the house house बन चुका है house के अंदर कुछ addition के लिए तो इस वाले concept में क्या pre-construction period का कोई सवाल खड़ा होगा मैं जाओंगा return रिटन फाइल करने के लिए सरकार के पास सरकार बोलेगा भाई या रिटन फाइल कर रहा है घर है क्या मैंने घर है बस एक दो दिवार डलवा रहें चैक कर सकते हैं तो कुझे तो हर साल deduction मिलेगा यानि सर यहां पर PCP वाला concept नहीं आएगा यहां पर सिर्फ कौन सा आएगा current और current year का अगर देखा जाए एक लाक रुपे पर कितने परसेंट 11 परसेंट का ब्याज है तो कितने आदेंगे तो सर 11,000 और जोड़ दें तो कितना ब्याज आ गया से जवाब दे दीजिए सवाल हो जाता है खतम कितने 35 यह सर लॉस है लॉस फ्रॉम आउस पॉपर्टी बच्चों ने जवाब भी दे दिया लॉस फ्रॉम हाउस पॉपर्टी किसी को दिक्कत किसी को को कोई परेशानी मेरा देखो main purpose यह जीए भी lower higher यह तो आप सीख चुके जो मेजर क्या है फोकस्ट आपका इंट्रस्ट पर करना अगर जहां इंट्रस्ट आये तो चप्टर में कुछ बच्चता ही नहीं फिर तो कि लिए किसी बच्चे को डाउट जितने बच्चे लाइव में किसी को डाउट अधिति का बिल्कुत सही जवाब हर्शित का भी सही जवाब, राम नरायन का भी सही जवाब, निधी का भी सही जवाब नो, खुशी का कहना है कोई डाउट नहीं, अगले सवाल पे चले शलिये सर्थ अन्रिलाइज रेंट का क्या रोल होगा बच्चे का पूछना है, रमन का तो अभी अन्रिलाइज रेंट, आज अभी अभी एक घंटे का इंतिजार करिए, आपको सारा पता चल जाएगा धीरे-धीरे, अन्रिलाइज रेंट इसके बाद हम करने वाले हैं, ठीक है न, एक और सवाल आपके सामने कर लिया जाए, क्य क्या दू बच्चो को करने के लिए, क्या दू बच्चो को करने के लिए जिससे की सवाल रुक जाएं, तो बस एकी चीज नजर आता है उनको इंट्रस्ट, इसलिए हर सवाल में वो घुमा फिरा के इंट्रस्ट देगा, चलिए सर, आज आते हैं, कहता है Mr. X है, on a house municipal value, 75 rent, Fair rent, 90 का, during the year, previous year, use on residence, June के लिए ये खुद रहता है, let out for residential purpose, जुलाई से, यानि सर, ये concept कुछ-कुछ याद आ रहा होगा आपको, बोलता है, June तक हम खुद रह लेते हैं, बाकी हम क्या दे देते हैं, rent पे, तो कौन सा वाला केस याद आ है, हमने करा था, partly self-occupied, और partly let out, on the basis of time, time में कुछ चीज़े divide नहीं होता, जब area होता है, तो सब चीज़ों को divide करते हैं, सर, आगे कहता है, question में, he incurred the following expense in respect of house, बोलता है, municipal taxes ठीक है सर, fire insurance बस किसी काम का नहीं, repair किसी काम का नहीं, मुद्दे की बात आ गई, loan, कहता है, loan taken 1st April 2017 को लिया गया, construction house completed हो गया, 19 में जाके सर, उसके बाद कहता है, no part loan has been repaid, अभी तक नहीं paid किया, find out the income from house property, तो देखो कितना आसान सवाल, ये भी paper में आया हुआ है, तो MB, sir, question में MB कितना दे रखा है, 75,000, sir, question में FR भी दे रखा है, 90,000 रुपे, मैंने format लगता है, ज्यादा बड़ा बना लिया, standard rent not applicable, आपको पता है, sir, expected rent आ जाएगा, कितने का, 90,000 रुपे का, sir, 8RR चेक कर लेंग sir, 8RR कितने का किराय पे दिया, इसने, 8,000 या 9,000, 8,000, 8,000, 8,000 के हिसाब से कहता है, sir, मैं खुद रह रहा हूँ, इसमें, और कब से कब तक रहता हूँ, मैं जून तक, यानि April, मई और जून, बाकी 9 महिने तक, यहाँ पे था, तो कितने आ जाएंगे, 75,000 रुपे, ठीक है sir, अब इसके बाद हमारा municipal tax, अब GAB, GAB क्या आएगा इसमें, बताइए, क्या यहाँ वेकेंसी का case है क्या, नहीं है वो, वेकेंसी में higher lower वाला concept बदल जाता था, कई बार क्या ले लेते थे sir, हम, वेकेंसी में हम ले लेते थे, कई बार lower वाला case, लेकिन आप ध्यान से लेकेंसी का पार्ट ये नहीं है, तो normally हमारा दे रखा है यहाँ पर, नो महीने होंगे, आठ महीने होंगे, एक बार ये चेक करो, आठ हजार इंटू में नो, नो बनेंगे दस, कहता है on residence up to June, आठ ही बनेंगे, नहीं आठ कैसे बनेंगे भाई, आप तो कम कर रहे हो, एक मेंट चेक कर लेते हैं, मैंने question में कुछ गलत तो नहीं टाइप लिया, नहीं ठीक है, ठीक है, नाइन बनेंगे, तो सर यहाँ पर देखा जाए, तो ऐसे situation में हमेशा higher लेना, अगर vacancy का case होता है, तब lower लेते हैं, और जो भी depend करता है, अगर vacancy का case नहीं है, तो भाईया higher ही चलेगा, तो GAV higher आ जाएगा, 90,000, इन बातों को आपको ध्यान रखना है, क्योंकि थोड़ा confusion करता है बच्चो को, तो मेरी पिछली वीडियो को और इस वाले वीडियो को बड़े ध्यान से देखो को तो आपको clear हो जाएगा, फिर, माइनस में MT, सर, MT कितने का है, MT, 9,000 का, कहाँ की, चाफी मेरे पास नहीं है, तो सर, यह आ जाएगा, माइनस करें, 81, यह क्या आ गया सर, NAV आ गया, माइनस करो, 24A, फिर, सर, माइनस करो, 24B, अब 24A कितना आएगा, सर, 30 पर 30 जो, 24,300, अब सबसे मेन पार्ट, जो एक्जामनर जानना चाहता है, और मैं भी चाहता हूँ, हर सवाल में यह पूछा जाए, ताकि बच्चा कम से कम तो, थोड़ा कॉंसेंट्रेट होके पढ़े इस चेप्टर को, कहता है, सर, मैंने एक लोन लिया, एप्रेल 17 में, कब लिया, 14,2000, 17 में मैंने एक लोन ले लिया, कोई बात नहीं, कितने रुपे का लोन लिया, ये मुद्धा है, सर, इसने लोन ले लिया, 2,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 यानि सर 19-20 में तो हमने claim कर लिया होगा 19-20 में हमने claim कर लिया होगा तो PCP की अगर बात करें तो हमारा PCP countable जो होगा वो होगा 31-3-2-0-18 या 19 19 यानि सर इसका मतलब यहां से लेके यहां तक का PCP का part माना जाएगा सर हमारा current year क्या है सर current year 19-20 है जो की चली रहा है यही यह 19-20 की बात कर रहे है current year में घर बना तो यह PCP है कितने मैंने 17 current year 20 होगा यह हमारा current year की अगर मैं बात करूँ तो that is current year हमारा 20 और 21 ठीक है सर यानि यहां के बाद तो हमने deduction लेना चालू किया होगा इस से just before रहेगा पहले यह बात आपको समझ में आया कि यहां से यहां count करना है तो 17 से 18 और 18 से 19 यानि कितने महीने again 24 महीने examiner आपको आसान आसान सवाल दे रहा है 24 महीने दे के अब सर लोन कितने का है फटा फट निकाल लो दो लाक और दो लाक पे कितने परसेंट 10 बटे में 100 कितने 24 बटे में 12 कितने महीने 1 बटे में 5 कितने आगे सर 8,000 PCP जिसका deduction मिलेगा 8,000 जमा प्लस और सर current year का भी तो लेंगे current year का कितना लेंगे सर 2,000,000 पे सीधा सीधा 10% that is हमारा आजाएगा 20,000 तो सर 20,000 ये आ गया 28,000 रुपे टोटल आ गया 700 क्यों अच्छा minus minus करके 28,700 नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव तो सर ये आ गया IHP किसी को दिक्कत देखो दो सवाल कर लिए हमने फटा फट से किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई परेशानी पढ़ लेते हैं सर सवाल को सारा सवाल करने में फिर आपको क्या करोगे कहता है Shri are on two house हाँ यहाँ अलग हो गया दो घर है यह सब किसी काम का नहीं है annual value जो है annual value भी अच्छा थोड़ा नीचे कर दें अरे चलिए सवाल को इसको नीचे ठीक है अब तो कहता है कि annual value जो है हमारा annual age sorry annual charges annual charges दे रखा है सर किसी काम का नहीं this house remain vacant for दो मेने दो मेने के लिए सर यह खाली रहा 9,000 could not be recovered और 9,000 recover नहीं किया जा सका defaulting tenant tenant defaulted से this tenant was vacated house और इस tenant ने घर को खाली भी कर दिया दा कंडीशन नंबर रूल नंबर फोर सेटिस्फाइड ओके सर सेकिंड हाउस इस मुनसीपल वैल्यू बहुत सारी बाते बोली यह इसमें नहीं नहीं अंजान जो हमने पहले नहीं देखा था उन सारी बातों का डिसकुस किया गया है तो सर वो वक्त आ गया है कि आपको section 25 स समझा दिया जाए अभी फटा-फट से जो पूछ रहे थे अन्रिलाइज रेंट या अरियर रेंट का वेट कर रहे थे इसी सवाल में हम उसको खतम करेंगे अलग से बस मुझे फॉर्मेट बनाने दो पहले मैं समझाओंगा वो तैन हम आगे चलेंगे चलिए सर section 25a आपका एरियर of रेंट या अन्रिलाइज एंड एंड नहीं लिखके दूसरा है अन्रिलाइज सर इसका मतलब क्या है थोड़ा नीचे कर दें ठीक है एक मिनट थोड़ा थाज दूसरा हाथ भाभा एंड वो तोड़ा धर भू झावट कुछ ऐधिस्प्लेय पे यह प्रॉपर दिखाई दे रहा है बच्चे कह रहे हैं सर यह दिखाई नहीं दे रहा है आभी देख लेते हैं के ड़ीक बिश्वल क्लियर बता दीजे मुझे यह मुझे तो प्रॉपर दिख रहा है कि आपको दिखना चाहिए कुछ बुच्चे कह रहे हैं थोड़ा सा नीचे कर दें पता नहीं क्यों चलिए एनिवेज हम concept को समझते हैं फिर हम उस सवाल पर back आ जाएंगे जिस सवाल को हमने जहां पर छोड़ा सर क्या है concept question में सबसे पहले हम समझते है area of rent area of rent मतलब होता है बाकी बस आपने meaning समझ रहा है और ऐसा कोई information नहीं होगा हमारे question में या फिर इतना ज़्यादा impact नहीं आता इसका आपने एक rent पे आपने rent पे कोई घर लिया और सर ये जो घर लिया ना आपने ये लिया 2010 में और जब आपने लिया था इस मकान का किराया था 1000 2010 में मकान सस्ते पे किराया पे मिल जाया करता था और जो 1000 रुपे का आपका rent था उस ट्रेम ना तो आपको दिक्कत ना ही मकान मालिक को दिक्कत 2011 आया अब जिस मकान में आप रह रहे हो हर दो महिने में आपका किराया बढ़ा दिया ये भी पॉसिबल नहीं है एक साल में बढ़ाय जाओ और एक साल में डबल कर दिया जाओ ये भी पॉसिबल नहीं है एक नियम के तहत हम 10 परसंट या 5 परसंट का एवरी ये रिंक्रिमेंट लगाएंगे या 2-3 साल बात सर मकान मालिक के साथ जो ये किरायदार है इस किरायदार का मकान मालिक के साथ बहुत अच्छी दोस्ती है तो मकान मालिक ने बोला चलो अच्छा है एक ऐसा person हमारी मकान में रह रहा है जिसको कि हम जानते हैं दीरे दीरे time बीता गया बीता गया आगया 2015 अब किरायदार ने अभी भी कितना payment कर रहा है अब मकान मालिक की और किरायदार की दोस्ती थोड़ी जितनी अच्छी थी उतनी नहीं रहेगी मकान मालिक सोचे गया यार पास साल होगे मैंने बोला नहीं तो उसको भी इंसानियत कनाते बढ़ा के देना चाहिए था किरायदार किरायदार सोच रहा है यार बहुत अच्छा मकान मालिक है यह हमसे किराय नहीं बढ़वारा आप तो मकान मालिक ने एक बार बोल दिया यार देखो थोड़ा बहुत किराय उराय का देखो तो किरायदार ने बोला ठीक असर बढ़ा देते हैं कोई बात नहीं मैं सोची रहा था आपको मैं बोल दूँ तो मैं आपका किराया बारा सो रुपया कर देता हूँ और यही किराय चलता रहा चलता रहा आ गया 2020 अब 2020 के अंदर लॉक्डाउन भी लग गया और 1200 रुपे महीने का किराया जो कि आप देखोगे बहुत कम है शायद इस मकान को खाली करवा दे ये तो कहीं 5000 रुपे इसको किराय मिल जाएगा ऐसा हो सकता है न जब ज़्यादा दिन कोई भी किराय पे रह जाता है तो मकान मालिक को दो डर एक डर तो ये भी होता है कहीं कभजा न कर ले क्यूंकि सारे टॉक्यूमेट इसपे बंज चुकए है न कि अधार कार्ड बन गया राकंड बन गया और भी बहुत सारे जो कि अब मकान मालिक ने 2020 के बाद जैसे ही हमारा आया COVID खतम होने का year 2022 2022 में मकान मालिक ने बोला यार हम सोच रहे हैं मकान को बनवा ले बोला मकान को बनवाना अभी तो ठीक ठाक चल रहा है बोला नहीं तुड़वा के बनवाएंगे हम तो सर क्यूं बनवाएंगे मकान को के सर इसलिए हम बनवाना चाहते हैं मकान को तुड़वा के सो देट के थोड़ा सा ठीक हो जाए तो आप तूटेगा तो आपको जाना पड़ेगा तो उसने बोला के अभी देख लो एकाद कितना कब कब बोला बस अभी एक दो मेहने में हम सोचने तो उड़वा लेते हैं अब खाली कर दो फटा फट से डारेक्ट बोल नहीं सकते तो इंडारेक्ट तो बोल सकते हैं अब खाली करने को बोला गया किसी ने किरायदार को बता दिया भाई यह मकान तूटने वाले नहीं हैं आप गए थे जॉप पे अपने डियुटी पर गए थे पीछे से किरायदार को दिखाने की लिए लाए था यह बोल रहा था जाथ 7000 रुपे महिने किराय ses Nos आप निकलो और दूसरा किरायदारिस में आ जाएगा अब ये बात हमारे जो टेनिंट है टेनिंट को पता चल गए ये बात और ये ओनर है पाई टेनिंट ने बोला मालिक से देखिए भाई साब मैं जानता हूं कि किराया बहुत कम है 1200 रुपे मैं खुद इसको बढ़ा देता हूं और ऐसी बात नहीं है चलिए मैं आपका ये किराया बढ़ा देता हूं और मैं खाली अभी तो नहीं कर सकता सारे है डॉक्यूमेंट है ये सारी चीचे हैं आप पहले मुझे बता देते हैं मैं मुझे पता लगा कि किसी किराधार को आपने दिखाया था किसी टेनिंट को लाई और दिखाया मकान मालिक ने बोला हाँ वो था सोचें बनाई ना बनाई कन्फ्यूजन है थोड़ी से तो चलो ठीक है किराय बढ़ा देते हैं मकान मालिक ने बोला ठीक है सर किराय बढ़ा देते हैं इसने बोला ठीक है अब बारा सो रुपे दे रहे हैं हम तीन हजार रुपे किराय कर देते हैं आप भी मेरी मजबूरी को थोड़ा समझी है तीन हजार ठीक है अब मकान मालिक क है ना आप एक काम करो 2017 से मेरे को 3000 रुपे गिन के दे दो किराया कि यानि 2017 से 33 काउंट करो अब 17 में पता है कितना दे रहे थे 17 में दे रहे थे 1200 तो 18-18 रुपे वो भी दो मुझे यानि 17 में 1800 इंटू में 12, 17-18 में फिर से 1800 इंटू में 12 क्यूंकि मैं 1200 तो दे ही रहा हूं इसने बोला बैक डेट से किराय बढ़ाएंगे हम आपका यानि अभी से नहीं बढ़ाने वाले आपका बैक डेट से बढ़ाएंगे अगर ऐसा आप कर सकते हमें पैसे की भी जरुरत है नहीं तो दूसरा किरायदार साथ हजार दे रहा है तो वो घम कर लेते हैं अब भाई किरायदार ने मजबूरन आके इस मकान मालिक ने अपना हाउस पॉपर्टी इंकम जो फाइल किया होगा दो हजार सत्रा में तो वहाँ पे उसने क्या दिखाया होगा ए ट्रिपल आर बारा सो रुपे इंटू में बारा चौदा हजार लेकिन बाइस के अंदर आत हैंगे हम बैक डेट से बढ़ा हुआ तो मान के चलो करेंट इयर का तो इसको कितना मिलेगा सर तीन हजार इंटू में बारा मिलने वाला है करेंट इयर का 36,000 और यहां पे कुछ लास्ट इयर के इंक्रीमेंटल मिलेगा कितना मिलेगा सर आप गिन सकते हो 17 18 19 20 21 22 22 में तो इसको क्या मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूं बता रहा हूं तो जब यह मिलेगा इसको तो सर यह भी हाउस प्रपर्टी का पार्ट माना जाएगा गौवर्मेंट कहता है मान लो आप पहले ही रेंट बढ़ा हुआ लेते तो 30% का डिडेक्शन लेते तो अभी भी आपका यो भी बनता है फटा फट से कलकूलेट करे बता दो तो मैं एक एकग्जाम्पल में इसे को इक रहर तो मुझे एक बार टोटल करके बता दो तो मैं इसको जी येवी वगयरा निकाल देता हूं यह को सर इसका आ जाएगा ए ए इनन वी आगिया सर एने भी मान लेते हैं इसका 36,000 है अब 24A भी लग गया 24B भी लग गया सर है नहीं कुछ 24A 30% माइनस करिए तो कितना हैगा सर 30% माइनस करके दिखाइए 36,000 का 10,000 ये माइनस हो गया सर इंकम फ्रॉम हाउस पोपर्टी आगे अब भटा भट बताईए इंकम फ्रॉम हाउस पोपर्टी कितने 25,200 सर अब इसमें एड कर देंगे अरियर रेंट अब एड कर देंगे एरियर रेंट ऐसाच कोई नहीं है कि एरियर रेंट सबसे लास्ट में कहीं भी मिड में एड हो सकता है लेकिन सबसे last में add करना ठीक रहेगा multiply करके बताइए कितना आ रहे है 2,16,000 देख रहे हो 24 के जगा 12 अच्छा ये 12 होगा एक लाख चलिए सर एक लाख 8,000 आपने बता दिया हमने लिख दिया एक लाख 8,000 तो सर एक लाख 8,000 डैरेक्ट नहीं जोड़ना एक लाख 8,000 का या तो आप ले लीजिए 70% या पहले इसमें से 30% घटा दीजिए क्योंकि इस 30% के benefit के आप हगदार है और फिर आप add कर दीजिए तो कितना आएगा 70% बोलूँगा तो कुछ बच्चे पूछने लगेंगे 70 कहां से आया मैं पहले इसको ऐसे करना चाहता हूँ इस सब हटा देते हैं यहां से हटाओ मैं इसको करना चाहता हूँ कितना आगया एक लाख 8,000 less standard deduction फिर से मिल जाएगा 30% बताईए कि हाँ बताईए और सर अब इसको जो add करेंगे वो आ जाएगा IHP तो कहने का मतलब है section 25A में कहा गया कि अगर कोई किराय मकान मालिक अपना पिछला रेंट area of rent को recover करता है current year में तो वो भी house property income का पाठ है यानि इससे एक बात proof हो जाता है आपके पास घर हो चाहे आपके पास घर ना हो तब भी house property का income generate किया जा सकता है घर ना होने का मतलब मान लेते हैं कि किरायदार जो था ये मेरा एक अब मैं अगले point पे आऊँगा unrealized rent वाले पे आऊँगा तब मैं बात करूँगा उसकी अभी जो मैंने बोला ने अभी clear हो जाएगा पहले यहां तक आप देखो यह clear हुआ क्या आपको क्लियर हुआ यहां तक कोई दिक्कत कोई परिशानी समझ में आ गया कुछ concept नहीं हमारे पूरे question पर कोई फरक नहीं पड़ेगा कोई भी area rent है फटा फटा फटी अब अगले point पे चलते हैं सर अगला point हमारा यह यह थोड़ा सा important point बनता है मतलब area of rent से थोड़ा भारी point बनता है यह हमारा दोनों को पहले दोनों के अलग-अलग section हुआ करते थे लेकिन फिर बाद में merge करके एक section बना दिया गया वही 24 A में ही डाल दो दोनों को 25 A में तो सर अन्रिलाइज रेंट की बात कर रहे हैं अन्रिलाइज रेंट क्या होता है एक बार समझ लेजिए अब अन्रिलाइज रेंट देखिए यह मकान है और इस मकान के अंदर किरायदार है ठीक है इस मकान के अंदर को उन्हें किरायदार और यह है मकान मालिक यह है मकान मालिक अब यह जो किरायदार है यह रेंट पे ही रहेगा यह पांच हजार रुपे महिने के रेंट पे रह रहे है अब हुआ ये कि मकान मालिक जब भी जाता है किरायदार से पैसे मांगने के लिए कि भाईया मेरा रेंट दे दो किरायदार मना कर देता है बोलता अभी नहीं अगले मैंने दे देंगे अभी है नहीं फिर से ये मांगने आया बोला अभी नहीं है अगले मैंने दे देंगे मतलब अभी इसके पास पैसे है नहीं और ये दे नहीं बाता अब फिर से ये मांगने आता इससे किराया दे दो ये अगेन कहता है मैं अभी नहीं दे पाऊंगा मेरे पास रेंट का पैसा नहीं है नौकरी लगने दो मैं आपको दे दूँगा यानि इसके उपर माल लेते हैं छे महिने का पिछला किराया बांकी था जो की था हमारा 30,000 अब जब ये किराया मांगने के लिए गया तो पता चला घर खाली है क्या पता चला घर रातो रात किरायादार ने घर खाली करके चले गए अब इसका ये 30,000 अब इंकम टेक्स वाले बोलते हैं के भाईया तुम्हें हम तो टेक्स लेंगे आपसे इंकम टेक्स की जब ये रिटन फाइल करने जाएगा तो रिटन फाइल करने में लिखेगा सर एन एवी है मेरा पांच हजार इंटू में टूएट टेट इस कि साथ हजार रुपे कितने लेखिन लेखिन ये बोलेगा सर मकार किरायदार ने पैसे नहीं दिये मुझे छे महीने के अगर इंकम टेक्स इसको बड़ी आसानी से मान ले ठीक है भाई नहीं दिये तो को एक काम कर तू बारत से मत मल्टिप्लाई कर तू मल्टिप्लाई कर दे किस से अगर इतनी साधारन सी बात हटा यार इसे हम तेरी बात मान लेते हैं अगर इतनी आसानी बात होती तो सभी मक कानमाली को पहुंच जाते किरायदार पैसे नहीं दे रहे किरायदार चला गया बहुत सारे excuses थे और income को क्या कर देते वो जीरो कर देते कर देते न अपने income को जीरो गॉर्मेंट यहां पर लेके आई ट्विंटी फॉर ए स्वरी ट्विंटी फाइव ए और इसके साथ बोला भाईया ट्विंटी फाइव ए अन्रिलाइज रेंट का बेनिफिट लेना चाहते हो तो रूल नंबर फॉर जो उसको फुलफिल करना पड़ेगा रूल क्या होता है साथ रूल का मतलब होता है कुछ सेक्शन में कुछ बाटे अगर छूट गई है कि लिडिटी नहीं है तो रूल के अंदर उसे clarity कर दिया जाता है rule number 4 लिखिया है बोला भाईया तुम यहाँ पे 6 से multiply करने देंगे लेकिन यहाँ पे कुछ बाते हैं वो बातों को fulfill करना पड़ेगा और अपने income tax officer को इस बात से सहमती देनी पड़ेगी पूरा पहला number 1 आपने recover करने का पूरा courses किया हो proof चाहिए sir proof क्या देंगे recover करने का FIR की copy लाओ आपका किरायर लेके गया न वो rent agreement बनाया होगा rent नहीं मिला FIR की copy करो number 2 किरायदार उस मकान में तो नहीं रह रहा आप sir यह बात दूसरी समझ में नहीं आया किरायदार उस मकान में अगर रह रहा होगा तो हम तो recovery कर लेंगे अब यहां condition बदल भी सकता है यह मैंने का 30,000 आगे अब मकान मालिक गया बहिया किरायदे किरायदे जल्दी दे उसने gun रखा सामने पुरा क्या बोल रहे थे उसने बोला नहीं नहीं बस किराय था पिछला यह मांगने आये था कोई बात नहीं दे रहे कोई बात नहीं हम जा रहे हैं यानि किरायदार इसी मकान में रह रहा है और ऐसा भी पॉसिबल रह भी रहा है लेकिन किराया नहीं दे रहा है यूपी में बहुत हुआ है ऐसा ही है बताओ तो यह दिक्कत हो सकता है रूल नंबर टू जो टेनेंट है टेनेंट सर इस मकान में नहीं रहना चाहिए नहीं अगर रह रहा है मकान के अंदर तो एफायर करो पुलिस को बुलाओ आपने सारी कोसिस कर ली हो सारी कोसिस का मतलब आपने यहां पे सारा का सारा क्या किया हो उसको मतलब के गुंडों से पिटवाने की कोसिस कर लिया हो आपने उससे पैसे रिकवर करने का मतलब हर एफट लगा दिया हो और स देगा नहीं तो बोलेगा भाईया तुमने रूल नमबर फॉर नहीं सैटिस्फाई किया हम नहीं मानते के आपका घर का किराया नहीं मिला होगा तो सर अन्रेलाइज रेंट का मतलब क्या होता है कि आपके मकान के अंदर किरायदार ने आपके पैसे वो कोन से पिछले आके मिल गए अब अन्रेलाइज रेंट के अंदर आपने अभी तो सबकुछ रूल नमबर फॉर सैटिस्फाई कर दिया तो अब आपका एने क्या होगा काईदे से देखा जाए तो एने भी होगा सर 5000 इंटू में 6 मैंने रूल नमबर सैटिस्फाई किया है यहीं पे लगेगा 24A और यहीं पे लगेगा 24B, यह बात थी 2020 की lockdown की, 2022 आया, 2022 आया, और 22 के अंदर इसका फिर से यही मकान पूरा दूसरे किरायदार को दे रखा है, उसने 12 के हिसाब से पूरे 60,000 रुपे दिये, जो कि क्या बना सर हमारा NAB, जैसे ही 2022 आया, नए किरायदार ह यह पुराना वाला भी लॉट के आ गया, बोलता है भाई साब किरायदार मिल जाएगा क्या, उसने बोला रहे किरायदार मिलेगा वो तो बाद में, पहले वो जो पुराने पैसे दे, हाँ वो तो मैं दूंगा, वो तो मिर पास मजबूरी थी, आप बार बार बोल रहे थे, मिर पास पैसे नहीं थे, तो अब मैं कैसे मना करता है, यह लो अपने 30,000, यानि 30,000 मिल गया सर, 2022 में, 2022 के अंदर तो हम IHP ये फाइल करने वाले थे, 24A का छोड़ो डिदक्शन अभी भी हम 60,000 फाइल करने वाले थे, लेकिन हमारा क्या हुआ पैसा, that is unrealized rent recover हो गया, unrealized rent क् तो government कहता है, भाईया, recover हुआ, पहले तो तुमने सारे rule number 4 दिखा दिये, लेकिन अब तो मिल गए, अब तो 2 इस पे पैसा, tax, तो बोलता है, अगर पहले तुम नहीं दिखाते, तो हम तो आपसे पूरे 60 पे लेते, तो 30% का benefit देते, अभी again इस पे से हम क्या करेंगे, सर, 30% सरिफ माइनस कर देंगे, जो कि आ जाएगा हमारा 9000 और 21000 रुपे और add-on कर से, आपसे tax ले लिया जाएगा, यानि जब कभी भी आपको unrealized rent मिलेगा, तो same आपका area of rent के जैसा ही होगा, देखो आप, इसलिए एक section में merge किया गया, कि जब पैसा मिला, आप क्या करिए उसके अंदर, add कर लीजिए, add करने के बाद, आप to be continue, 30% माइनस करके tax दीजिए, बड़ी simple सी बात है, मेरा question number two है, अगर मान लो, income tax officer यहाँ पे नहीं उससे सहमत होता है, agree नहीं करता, बलता नहीं भईया, तेरा सारा F.R, F.R, पता नहीं कहां से लिखवा के लिए, नहीं मानते, तिरको तो tax देना ही पड़ेगा, उसने बोला ऐसा थोड़ी होता, बोला ऐसा ही होता है, तिरको 2022 में उसे मिल गया 30,000, तो मेरा सवाल यह है कि 2022 के अंदर क्या वो इस 30,000 पे दुबारा tax देगा, नहीं देगा, क्योंकि वो पहले दे चुगा है, तो unrealized rent पे आपको tax तभी देना है, जब आपको पहले benefit ना मिला हो, अगर आपने पहले पूरा-पूरा tax दिया है, तब मिले सब भी हो सकता है, बोला जाता है कि घर का मालिक होना चाहिए, section 22 याद दिलाता है, मान लेते हैं, ये मकान मालिक ने 2020 के अंदर किरायदार के साथ इतना ज़्यादा harassment किया, इसको इतनी बद्वा लगी, इसके मकान ही बिग गई भाई, ये रोड पे आ गया, 2022 में घूम रहा है ये रोड पे, कुछ नहीं है इसके बास मकान, पुराना किरायदार लोट के आता है, बोलता है, भाई साब आप यहाँ पे हैं, मैं तो आपको किराय देने के लिए आया है, तो बोलता है, क्या किराया, क्या कुछ बचाने ही, सब बरबाद हो गया, उसने म टेक्स ऑफिसर ने बोला, इधारा तिरको 30,000 किराय मिला है, हाउस पोपर्टी का टेक्स बर, बोला, सेक्शन 22 में कहता है, कि घर नहीं तो किराया, टेक्से बल नहीं होगा किराया, सेक्शन 22 के हिसाफ से नहीं, तो बोलता है, सेक्शन 25 ए भी यही कहता है, कि अगर unrealized rent हु हुआ है, तो क्या वो under the head of house property जाएगा, yes, under the head of, क्योंकि सुनने में कही बार ऐसे लगता है, घरी नहीं है, rent मिला है, पहली बात तो question हो नहीं सकता, दूसरा rent मिला है, घर नहीं है, तो इसके हिसाफ से नहीं जाएगा, true false में question पूछा जा सकता है, तो sir ये था हमारा area of rent या area of rent मिलेगा, add कर दीजिए, 30% minus करके, और कुछ इसमें इतना बड़ा लंबा चोड़ा कहानी नहीं है, बस simple सी बाते इसके उपर theory आता है, कि unrealize और area of rent को explain करी, तो जितनी बाते मैंने आपसे करी है, वही बाते आपको लिखना होगा, और वही आपके sample paper 10 year जहां भी होई है, यहां तक clear आपको सारा, तो अब सवाल पर आ जाते है, back, सर इस सवाल में ऐसी कुछ बातें बोली गई थी, तो सवाल पर आ जाते है, इस सवाल को फिर से पढ़ लेते हैं, एक बार हम, सर सवाल में क्या कहता है, दुबारा पढ़ते हैं, पूरा, पहले तो हमने सवाल में, इसके पास दो घर है, और पर्टिकुलर फाइनेंशल येर, 2021-2011 रेगुलर में आया हुआ है, फर्स्ट हाउस का बताता है, यानि हम हम ह1 कर लेते हैं, और ह2 कर लेते हैं, एमबी, फर्स्ट हाउस का एमबी बोलता है, सर चौबिस हजार है, एन इस टेंडर रेंट 30,000 है, सर एफ र बताया है नहीं, तो अभी देख लेंगे, और सर कहता है कितने हैं, 30,000 है It has let out 3,000 पर मंथ He made the following payment इसने 3,000 रुपे के महिने पे किराय पे दिया हुआ है 3,000 रुपे महिने के किराय पे घर को दे दिया है Municipal Tax 6,000 रुपे तो Sir, Municipal Tax हमारा Allowed होगा इस पे मैं Repair किसी काम का नहीं Land Revenue किसी काम का नहीं Legal Expense किसी काम का नहीं House vacated के लिए किसी काम का नहीं आपका Annual Charge किसी काम का नहीं This house remain vacant for 2 months और ये घर 2 महिने vacant रहा और 9,000 could not be recovered from the default tenant Sir, 2 महिने तो खाली भी रहा और 9,000 मिले भी नहीं Sir, 2,000 नहीं मिले हम तभी मानेंगे जब आप Rule No.4 को Complete कर दो तो आगे Question में खुद कहता है The Tenant has a vacated house The Condition of Rule No.4 Satisfied यानि Tenant ने उस घर को खाली भी करवाया Rule No.4 Satisfied कर रहा है इसका मतलब ये सच बोल रहा है 9,000 रुपे इसको नहीं मिले होंगे इसका मतलब Sir Standard Rent FR तो है नहीं तो इन दोनों में से क्या लेते है Higher जो यहीं आता फिर क्या लेते है Lower तो आपको पता चल गया है Sir E.R. क्या होगा 24 E.R. क्या होगा 24 हम इसके आगे की कहानी लेके चलते है Second House Municipal Value 40,000 Sir used by the R On Residence He paid 200 रुपे Sir कोई मतलब नहीं है Fire Insurance Premium 4000 रुपे Municipal Tax क्या मिलेगा इसको Municipal Tax Benefit के लिए ध्यान दीजिए यह घर Second किसके लिए है अपने लिए Municipal Tax Paid करोगे तो Sir नहीं मिलने वाला He also paid interest on loan Sir इसका benefit मिलेगा The loan was taken Repay another loan construction of house क्या benefit मिलेगा इसने ब्याज पे किया 20,000 लेकिन जो loan लिया था न वो लोन घर बनाने के लिए भी नहीं लिया इसने loan घर खरीदने के लिए नहीं लिया पहले कभी लोन ले रखा था घर बनाने के लिए उसको repayment करने के लिए नया loan इसने ले लिया क्या इस interest का benefit मिलेगा येस मिलेगा मैंने कहा था न कि अगर आप कोई भी loan लो या तो पुराने loan को आप repay करने के लिए ले लो तब भी आपको benefit मिल जाएगा समझे बात मैं क्या कहना चारा हूँ समझो आप लोन वाले point में मैंने ये point लिखाया था note में भी लिखाया था in case any addition loan taken करोगे repayment के लिए तो उसका benefit आपको 24B में मिलने वाला है चेक कर लीजिए अब तो sir benefit मिल जाएगा sir किराया 3,000 है बात करते हैं 3,000 किराया है तो 3,000 के हिसाब से 12 महीने का कितना होना सही है sir 36,000 जिसमें minus कर दो sir कितना 2 मैंने vacant तो 3,000 into में 2 यानि 6,000 vacant जिसमें minus कर दो sir unrealized rent that is 9,000 तो कितने बचे sir 21,000 तो हमारा जो actual 8 triple R होगा that is 21,000 रुपे कल यहां देखे बच्चों ने निकाल भी दिया IHP 95,000 रुपे बाद में देखते हैं अभी कर लेंगे इसको भी verify यहां तक देखे किसी को कोई doubt clear है यहां तक अब मुझे बताईए इन दोनों में से higher या lower vacancy का केस है, unrealized का केस है तो sir एक बार मन में पूरे साल का calculate कर लीजे अगर पूरे साल किराया पर होता तो sir 36 बनता और यानि किरायदा जूट तो फईया उसके इसाब से दे देते हैं lower वाला यहां concept लग जाएगा तो जी ये भी आ जाएगा sir हमारा 21,000 और sir इसमें से minus कर देंगे empty जो कि सवाल में given है और सवाल में given है 6000 और sir अब na b direct लिखने जा रहा हूं में na b क्या आएगा इसका 0 और इसका आजाएगा हमारा 15,000 now इसके अंदर से less कर देंगे हम 24 that is कितने percent और now minus कर देंगे 24 B interest जो कि इसके लिए था 20,000 इसके लिए नहीं था house number 2 के लिए था वैसे specified नहीं है तो हमारे house number 2 से detail है तो इसी के लिए है 15% इसका आजाएगा 500 अब taxable आगे हमारा इसका minus का 20,000 और इस वाले के आजाएगा 15 में से minus करोगे तो 10,500 अगर मेरे से सवाल पूछ लेके IHP बताईए तो IHP आजाएगा 20,000 में से ये minus कर दोगे तो 95,000 रूप है negative का IHP आजाएगा मैंने notes के अंदर 10 year के अंदर solution में with format दे रखा है तो आपको exam में वही format follow करना है यहाँ पर देखो सवाल करा रहा हूँ concept बता रहा हूँ तो आपको easily फटा-फट होता जाए ज़्यादा से ज़्यादा कम समय में सवाल कर ले तो better है समझ मैं है? आगे हम कर देंगे income from house property house number 1 से हमारा 10,500 का income minus कर देंगे house number 2 से loss समझ में आई बात आपको यहां तक कोई दिक्कत कोई परिशानी चले आगे चलिए सर next question पर चलेंगे यानि आज का जो 25 था कुछ बच्चे कह रहे थे उनका doubt भी हो गया तो देखे आप रह गया एक section 26, 22 कर लिया 23 कर लिया 24 कर लिया, 25 अभी देख लिया 27 कर चुके हैं, एक रह गया 26, 26 भी देख लेंगे हैं यानि ये chapter एंडिंग पर चल रहा है सर एक और सवाल इसमें भी इंटरस्ट वाली बात कही गई है तो इसलिए कर लेना चाहिए कितने घर हैं, इसके पास house, municipal, एक ही घर है तो फटा-फट format बना लेते हैं पिछले class के अंदर हमने पिछले class कर रहा हूँ, अभी हमने last में unrealized rent कर लिया है वैसे इतने बड़ी तो जूरत भी नहीं पढ़ती मैं ऐसे ही आ गया है तो यह क्या हो रहा है हां जी सवाल पढ़ लेते हैं कहता है, X के पास जिसको visual नहीं है थोड़ नीचे कर देते हैं सवाल को कहता है, Sir, X के पास एक घर है डेली में municipal value आपका एक लाख रुपए है MV है हमारा एक लाख रुपए Sir, fair rent है एक लाख चालिस हजार वेर देस तेंडर रेंट एक बीज एसार एक बीज डूरिंग दे प्रिविएस येर बीस एकिस हाउस वेकेटेड आपका घर खाली था एक चार से तीस छे तक बीइंग दा सेल्फ उक्यूपाइड इस रेजिदेंचल परपस सर सेल्फ उक्यूपाइड हो गया आप खाली नहीं मानेंगे अब इसका घर है तो एकस्पेक्टेड रेंट आ जाता है हमारा यहां पर कितना हायर लोवर यानि एक बीज एट रिपल जो आर लेंगे हम कहता है कॉस्चन में इट वाज दा लेट आउट लेट आउट था एक साथ 2020 में 15,000 रुपे से महिने से क्योंकि 36 थक था एक साथ तो 15,000 रुपे महिने के हिसाब से था अगर आपको बोले ना कि condition number 4 इसने फुल्फिल किया यह नहीं किया तो नीचे अजंशन में नोट में दे देना जी इसने फुल्फिल कर दिया होगा और इसको आप माइनस कर देना बड़ी सीधी सी बात है ना बोले तो क्योंकि अभी तक तो सवाल में बोल रहा है तो आपको पता है कई बार ना बोले आप बोलो के है या नहीं है तो आप मान लेना के होगा और नीचे rule number नोट में वी अजीम्य आट जो हमारा यह सवाले हूंन kॉझार प्रेट है lle cafe किए है उसके यह सांब से अंसर मोई हैं आप कर दि friendship the following expenditure respect of house property 2011 में ये भी सवाल आया है municipal tax ठीक है सर repair किसी काम का नहीं fire insurance किसी काम का नहीं land revenue किसी काम का नहीं ground rent किसी काम का नहीं where paid during the year इसने loan ले लिया taken 14-17 में 12% के हिसाब से construction of house which was completed तो सर लोन का point है तो इसको अलग से कर ले तो बहतर है अब हम 8RRR मान लेते हैं तो कितने महीने तक रहे गया सर एक साथ से 9 महीने तक सर 9 से multiply करेंगे तो क्या आएगा 1,35,000 अब तो tension ही नहीं सर अब ये खुद ही बोल रहा है 1,35 मिला तो येसी को मान लो 1,35,000 इसमें से minus कर दें MT है ना question में MT सर MT है question में अब आगया NAB 1,00,000 सर माइनस कर दो 24 A 36,000 और माइनस कर दो सर 24 अब 24 B समझ लेते हैं ये रहा हमारे पास पूरा साल सवाल में कहता है जी लोन लिया 14,17 को सवाल में कहता है लोन लिया 14, 2017 को कितने का लोन लिया सर 2,00,000 12% के हिसाब से है और ये घर हमारा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया 21,00, यानि सर 21,00, यानि 19,20 के अंदर ये डिड़क्शन ले चुका है प्री कंस्ट्रक्शन पीरिट की बात होगी तो 31,00, तीन, दो हजार 19 से हम कंसीडर करेंगे पहले ये देखिए कब से कंसीडर करेंगे 31,00, यानिस से समझ में आ रहा है यह तक बाद आगे कहता है ये 50% लोन रीपेट 30 जून, 30 सेप्टेंबर 2020 हमारा करेंट येर जो बनता है वो बनता है सर 14,00, दो हजार बीस से लेके 31,00, 31,00, 31,00, सर सवाल में क्या कहता है सर सवाल में ये कह रहारा है examiner कि आपने 30 September यानि यहां बीच में आपने 50% का loan pay कर दिया था current year में क्यूंकि current year ही है 30 September 2020 कब जाएगा current year के अंदर ही पॉल करेगा तो current year में आपने 50% loan pay कर दिया means यहां से यहां तक तो आपके पास दो लाग का कर जा रहा लेकिन यहां आपने payment कर दिया और यहां से यहां तक आपके उपर कर जा रहा स्रिफ और स्रिफ तो current year का ब्याज निकाला जाएगा दो लाग छे महिने पर एक लाग का छे महिने ठीक है PCP की बात कर लेते हैं सर यहां से यहां तक सारा time हमारा PCP का है और PCP अगर हम find करें तो क्या बनता है कितने महिने हो गए 24 तो सर दो लाग इंटू बारा बटे में 100 इंटू 24 बटे में इंटू एक बटा में 5 कितने आगे 1 बाइ 5 प्रिंटी फिर से 9600 यह था PCP प्री कंस्ट्रक्शन पीरेड प्री कंस्ट्रक्शन पीरेड का 9600 आगे चलते हैं सर करेंट इयर का कैसे निकाले ध्यान दीजिएगा करेंट इयर का सर 2 लाग पे थोड़ा मैं उपर 2 लाग पे 12 परसेंट और वो भी सर 6 महिने का और सर 1 लाग पे साइड में कर देता है कितने आगे सर 2 लाग पे 12 परसेंट कितने आगे 12 हजार और सर 1 लाग पे 12 परसेंट और वो भी 6 महिने का सर यह आजएगा 6000 इसका मतलब सर सर Unrecorded Amount 15 के माइनस क्यों अभी देखते हैं क्या आ गया 6000 टोटल आ गया 18000 तो सर 18000 करेंट इयर का और यह इंटरस्ट हो गया 18000 प्लस 27000 अभी चेक कर लेते हैं कुछ बच्चे कुछ सवाल पूछ रहे हैं अभी देखते हैं आपका स्टूडेंट का कहना है सर 8RRR 8 महिने का होगा 1 महिने का Unrecover है अच्छा कहता है एक महिने का बिल्कुल सही जवाब सर एक महिने का Unrealized तो यहां पे कितना लेना चाहिए देखो थोड़ा सा Error हो गया वो तो सही है जितने बच्चे लाइव रहते हैं वो बता देते हैं मुझे नहीं तो मैं तो ऐसे ही कर दूँ इंटू में 8 एक बीस चलो फटा फट ठीक कर लेते हैं अब यह आ गया अब ठीक है अब माइनस करके यह भी गलत आ जाएगा कितने आएंगे इसका 30% अब माइनस करके बता जीजे आई एच पी बताईए हाँ कितने 45 सर यह सवाल भी खतम हो गया इसके अंदर भी हमने दोनों बाते देख लिए कह रहा है कि कुछ नेटवर्क प्रावलम यह कोस्चन रिपीड कर दीजिए कोस्चन रिपीड करने का तो आपको दुबारा मिल जाएगा यह रिकॉर्डेट उसमें आप देख सकते हैं हां जी तो एमवी दे रखा है आपको एमवी दे रखा है आपको सर कितने का एंड आपको क्या दे रखा है हां पर फेर रेंट फेर रेंट कितने का आपको दूरिंग दा प्रीविएस येर हाउस वास वेकेंट एक चार यानि एक चार दो हजार बीस से तीज चे दो हजार बीस तक खाली रहा सर यहां से यहां तक खाली था तीन महिने के लिए और वास लेट आउट रेजिडेंशल परपस एक साथ एक साथ से इसने 75 सो रुपए का दे दिया तो सर इस्टेंडर रेंट अभी बताया नहीं है तो डेज डाल दिया इसमें से आ जाएगा हमारा एक्सपेक्टेड रेंट आपको पता है 72 अब ए ट्रिपल आर जो आएगा में कंपेर तो किया जाएगा ना और कंपेर करने का तरीका क्या है एक बार देख लेते हैं कि 12 महिने के बनावर है या नि तो 75 इंटू मेंट ट्र तो बारा महिने होता तो 90 होता तिया नि गर्वर्मेंट के रूल से जादा है तो यहाँ पे जो जीए भी निकल के आएगा सर 67 500 आएगा माइनस एमटी कर देंगे आगे कहता है यह मेक दा फॉलोविंग एक्सपेंडीचर मुनसीपल टेक्स 18 ठीक है सर माइनस करना लावड है निकल के आगया एन ए बी देट इस 49 500 आगे कहता है रिपेर किसी काम का नहीं है फाइर इंसौरेंस किसी काम का नहीं है ग्र इर पीर अलोण थीक है यह काम का है कहता है wa er paid sorry were paid during the year old एक लाग पैंसा घ्लजार टेकन एक चारदुजार 14.0014 में लोण लिया गया है and per annum 10% के हिसाब से तो sir 35, 1, 35 का loan है और 10% के हिसाब से ठीक है sir और the construction of the house completed 19 में हो गया इसका मतलब sir कब घर complete हुआ 31, 32,000 19 में complete हो चुका है घर nothing तो अब ध्यान रखिये मैं अगर PCP की बात करूँ तो 14, 2,014 और complete घर बनके हो गया कब 31, 3, 2,019 तो जो 18, 19 का tax गया होगा उसमें तो हमने deduction claim कर लिया होगा क्योंकि 18, 19 के अंदर हमारे पास तो घर है तो 18, 19 में तो मैंने deduction claim कर लिया होगा तो 18, 19 का मतलब 18 का जब होई गया तो हमें count करना है 31, 3, 2,018 तो आपका 14, 15 15, 16 16, 17 और 17 इतने time pre-consection period के होगे तो कितने साल हो गए 24, 48 महिने तो कैसे निकालेंगे सर 35, 1, 35 into में 10 by 100 into में 48 by 12 into में 1 by 5 तो सर 1, 35,000 पे सिंपल सी बात है मैं 40% ही न निकाल दू यहागे 54,000 और सब करक करा के आ गया 10,800 रुपए तो सर आप यहाँ से सबसे पहले माइनस कर दो 24 A that is 30% और माइनस कर दो 24 B that is आपका एक तो PCP का बन गया हमारा 10,800 और हमारा करंट येर का तो फुली है तो 13,500 that is interest क्या होगा 10,800 प्लस 13,500 24,300 तो आप चेक कर लिजी answer 30% कितना है 14,850 चलिए माइनस वाइनस करके चेक कर ये आप क्या आता है 14,850 क्या आ रहा है 10,310 ठीक है ये हो गया IHP देखिए आपके सामने ये सवाल है किसको ये लेकर आया है 10 येर प्रोग्राम का चेक करो ये answer question number 90 होगा किसने है PCP 5 साल है बच्चे कह रहे हैं 5 साल आपने 4 करवा दिया नहीं complete घर हो गया 19 में तो जो 18,19 है इसमें हमने consider कर लिया होगा तो अब हमारा बसता है 14 दुबारा देख लेते हैं या तो 10 येर में error हो सकता है 14,15 15,16 16,17 17 और तो सर ये 4 होगा इस answer को ठीक कर लिजे 10 येर में correct कर लिजे मुझे दिखाई ये 10 येर के अंदर थोड़े क्या interest question number 9 है ना नई इसने PCP 5 साल का निकाल लिया है यहां error होगे ना 5 साल का 13,56 लेके फिर reduce तो होई जाएगा correct कर लिजेगा चलिए मैं अगली बार मैं भी ध्यान दूँँगा इस question को एक मुझे page चाहिए जहां मैं सब कुछ लिख पाऊं इनके नहीं date देखो होता क्या है generally जब हम date change करते है ना सारा paper के इसाफ से तो एकार date ना रह जाता है आगे बढ़ना तो वही रहा होगा इसके अंदर date मैंने या तो नई वाले में बढ़ा दिया होगा और क्या date है चेक कर लेते हैं date 10-350 है क्या yes 10-350 राइट अंसर है और आप कैसे करूँ इसको इसको लगा दीजिये आप अभी मुझे आप लिखवा दे ना इसका अंसर ना ठीक है ना ये इसका error अगले बार जो बच्च आएंगे उनके लिए तो ठीक हो जाएगा वैसे तो दुबारा लिखना ही पड़ता है सारो फिर भी मुझे याद रहेगा ना ये स्पेशली ठीक करना है मुझे सर 18-19 का भी तो निकालेंगे नहीं 18 देखो concept क्या है जिस साल आपका घर बन गया जिस साल आपका घर बन चुका है उस साल में तो आप रिटन जब फाइल करोगे तो उस टाइम पे income from house property की income का तो claim ले ही लोगे तो 18-19 में घर बना है तो 19 वाले में जब return फाइल कर रहे होगे तो आपने house property के income का claim करी लिया होगा interest का भी benefit ले लिया होगा तो government कहता है जिसका benefit आप नहीं ले पाए हो उसी को ही pre construction period बोलेंगे तो 18-19 का तो आप benefit ले चुके होगे तो आपने कम नहीं लिया होगा 17-18 तो in year का नहीं लिया होगा तो इसलिए ये PCP का part माना जाएगा समझ में आया इन अंदर नहीं आपको clear next सवाल पर चले आया ये अलग से है ये program के अंदर है इस सवाल तो मैंने कुछ हलके सवाल program अब देखो थोड़े से tough question भी उठाते हैं और इस के भी लेते हैं भी तो सारा concept तो खतम हो चुका है अल्मोस्ट अब हम practical question की बात करते है practical question को पहले तो हम account रो कर लेते हैं अगर income tax में कोई आसान chapter है ना तो house property क्यों ज्यादा कुछ है ही नहीं एक बस कहा दिमाग लगवाते हैं आपसे ये interest में बस लेकिन honors के अंदर थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग भी लगवा दे सकते हैं देखते हैं सवाल क्या कहता है कहता है Mr. X on a house in Delhi during the previous year basic case 3 4th area portion house self occupied तो यानि सर ये घर दो हिस्से में बाट दिये इसने area basis पे तो 3 4th area ये SO है तो 3 4th area self occupied है तो बाकी का 1 4th क्या हो जाएगा let out and full and 1 4th portion was let out for residential purpose 1 4 2020 से 31 3 2020 तक जिसका किराया आता रहा 14 सुरुपे महिने का ठीक है सर 1 1 2021 में portion was used on residence जो ये अपने लिए कर रहा था residence को इसने कहता है कि 1 1 2 हजार from 1 1 2 हजार इकिस this portion was also used for यानि कहने का मतलब है सर जो let out किया ने इस ने घर 1 4 2 हजार 20 से किराय पे गया और ये चला गया 12 31 यानि 31 12 और 2020 तक किराय पे रहा कौन से वाला जो 1 4 एरिया है 1 4th portion है वो रहा लेकिन इसके बाद इसने ये वाला एरिया भी क्या कर लिया self occupied कर लिया कहता है फ्रॉम एक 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 दो हजार बीस से एक से लेके आगे to be continue इसने क्या कर लिया इसको portion was used for residence अपने कहता ही के from इस date से portion used for on residence यानि self occupied ठीक है municipal valuation of the house 20,000 रूपीज अब municipal value हमारे house का 20,000 है he incurred the following expenditure in respect of the house property municipal tax due है तो इसा due का तो कोई मतलब कुछ करना ही नहीं होता repair है आपका अब देखो यहाँ पर कहता है municipal value of the house MV बोला इसने है न मैं tax समझ रहा था municipal value कितना है? 20,000 20,000 में अगर हम इसको calculate करें तो कितने कितने जाएंगे? 20,000 divided by 4 तो 15,000 और 5,000 correct? municipal tax due है repair का कोई काम नहीं है fire insurance का काम नहीं है land revenue का कोई काम नहीं है ground rent का कोई काम नहीं है where the paid during the year A was loan इसने loan ले लिया taken 14, 2016 में तो sir loan की कहानी कुछ ऐसे है कि इसने loan ले लिया 14, 2016 में इसने sir loan ले लिया जब इसने 14, 2016 में loan लिया कितने का लिया sir इसने? 2,000,000 का किस rate से लिया sir इसने? 9% के हिसाब से the construction of the house was completed 28, 3, 2017 तो जब 28, 3, 2017 में complete हो गया तो ये वाला साल जिस साल complete हुआ इस साल को छोड़ दो क्योंकि इसमें तो deduction ले रहे होगे तो इसका मतलब ये वाला साल अगर आप छोड़ते हो तो आपका बनेगा 31, 3, 16 क्योंकि ये वाला जो साल है ये start हुआ होगा 14, 2016 से और ये चलेगा 31, 3, 2017 तक तो ये वाला तो current year हो गया जिस साल घर complete हुआ है तो यानि PCP की बात करें तो PCP आपका यहां से लेके यहां तक कमाना जाएगा that is PCP अगर हम count करें कितने साल का होता है तो आपका 14 को लोन लिया तो मैं यहां कर लूँ 16, 17 हाँ अच्छा बिल्कुल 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 देखो मैं भी कहां उलज गया ऐसा examiner उलजा देते हैं तो इसमें आएगा ही नहीं PCP क्यों क्यों क्योंकि जिस साल बना उस साल ही complete हो गया तो सर यहां PCP की कोई जग है नहीं है पहले तो यह सवाल देख लिया क्यों नहीं आएगा सर एक बर फिर से मैं दुबारा erase करके कर देता हूँ क्योंकि मैं बना रहा था हमारा किस तारिक पे 28 तीन 2017 में घर complete हो चुका है तो इसका मतलब साल तो यही है 16 में लोन लिया 17 में खतम हो गया तो PCP का सवाल नहीं है इस साल मैंने पूरा घर स्टार्ट किया और इसी साल बना लिया तो इस साल मैंने इंटरस का क्लेम ले लिया तो कोई PCP है नहीं आगे कहता है नथिंग हैस बिन पेड लोन और अभी तक इसने लोन का पेमेंट नहीं किया फाइंड आउट था हाउस पोपटे इंकम 11-12 के लिए तो सार यहां पे बस यह दे रखा था FR दे रखा है क्या नहीं दे रखा SR दे रखा है क्या नहीं दे रखा तो आपका expected rent की अगर मैं बात करूँ तो यह तो वैसे 0 ही आना है self occupied let out वाले का क्या आ जाएगा 5000 रुपे और इसने कितने रुपे महिने के किराये पे दे रखा है 1400 रुपे महिने के किराये पे दे रखा है 1400 इंटू में 9 कितने हो गए इंटू 9 12600 sir GAV की बात कर लेते है तो GAV जो निकल के आएगा यह 0 यह 12600 माइनस में MT की बात कर लें क्या municipal tax माइनस होगा नहीं होगा क्यों नहीं होगा municipal tax क्योंकि payment नहीं किया municipal tax कुछ बच्चों का सवाल हो सकता है municipal tax तो है लेकिन यहां देखे word क्या है due due का मतलब payment नहीं हुआ यह आगया sir NAV अब माइनस करेंगे हम इसमें से 24 A और फिर माइनस करेंगे इसमें से 24 B अब यहां पर माइनस करेंगे 24 A 0 और यह तो 24 B अब B का interest जो है न वो entire house का है यह ध्यान रखना है अब इसने बोला नहीं कि घर का कौन सा area तो entire house का है तो interest अगर हम current year का निकाले ना जो कि payment नहीं हुआ है तो sir loan जो था हमारा वो 2 लाग का और 2 लाग का 9% आजाएगा that is 18,000 तो 18,000 को हम बाट देंगे divided by 4 into में 3 इसका आजाएगा 13,500 और इस side दूसरी side आजाएगा 4,500 तो यह आपको ऐसे ही करके दिखाना है ऐसा नहीं कि एक जिगा माइनस करतीजी आप तो इसके बाद आजाएगा हमारा 13 500 negative और यह आजाएगा हाँ इसका 30% तो लिया ही नहीं 12,600 30% 3780 4320 तर यह आजाएगा आपको सिर्फ सवाल यहां नहीं पूछना इसने बोला find out the income from house property तो जब ऐसा सवाल आ जाता है तो आपको एक और column बनाना पड़ता है और वहां पर income from house property बनाना पड़ता है या फिर आप यहीं पर कह सकते हो income from income from house property is equal to क्या कह लेंगे हम 13,500 negative plus 43,000 4320 तो यह तो loss आगिया ना 13,500 जब आप दोगे 91,000 80 का that is loss यह था हमारा सवाल number one बताइए किसी को doubt क्या हो गया चलो चलो doubt है तो बताइए इसमें अपड़। क्या है यह बताइए किसी को doubt तो झालो क्या हुआँ झालो यह रख है झालो यह भाब है झाल बाराच ये को 30% कितना होता है इसमें एक पॉइंट और भी है मैं बताना चाहूँँगा एक पॉइंट मैं समझा देता हूँ हाँ तेरा डाउट है वो तो अब लेंगे अब यहाँ पे बहुत में पॉइंट है जो बच्चे मिस कर रहे होगे क्लास को उनको दिक्कत होगी जो एसार है ना एफार है कई बार एफार आपको देता नहीं एफार क्या होता है और फेर रेंट क्या होता है आसपडोस का जब आपके पास fair rent missing होता है तो जो आपके घर का किराया है उसी को आप आस पड़ो उसके घर का किराया मान के कर लेते हो समझ में आई बात इस question में fair rent क्या है missing है तो अगर fair rent नहीं है तो हमारे घर का किराया पता है तो हमारा घर अगर पूरा किराये पे रहेगा तो कितना रहने वाला है sir parent आप यहाँ पे निकाल सकते हो जैसे 1400 तो sir 1400 into में 14 into में क्या आएगा 12 that is 1600 तो हम ना एक यहाँ पे point को add कर रहे हैं अब पहले समझ लिजेगा यानि क्या कह रहे हो sir अब ही मैं बता देता हूँ आपको जब कभी भी देखो municipal value तो यह government decide करता है और fair rent decide करता है हमारा आसपडोस से लेकिन sometime fair rent जब missing होता है तो हमारे पास right होता है कि हम कर ले assume जो actual rent है that is वही हमारा क्या माना जाएगा fair rent यह तभी assumption लेना है आपने जब आपका vacancy का case हो otherwise no need क्योंकि दिक्कत आता है vacancy वाले में और vacancy हो sorry मैंने vacancy word इस्तमाल कर लिया जब हो आपका self occupied जब क्या हो यहाँ पर self occupied partly and partly let out on the basis of time तो आप ध्यान से देखिए मेरे इस सवाल के अंदर जो यह वाला area है न यह वाला partly self occupied partly let out on the basis of time में आ गया यह क्योंकि इतने time तो let out है और इसके बाद सारा क्या है तो ऐसे situation में आपने यहाँ पर लेना है 16,800 और थोड़ा सा changes करेंगे इसको और यह भी आ जाएगा हमारा 16,800 और यह निकल जाएगा सर 16,800 और यह भी निकल के आएगा 16,000 इस बात को ध्यान रखना important point है यह है यह आ जाएगा 30% पांच हजार 40 और माइनस 4500 तो यह 7260 लेकला इसको बस यह थोड़ा changes है यह concept पहले हुआ नहीं था और पांच है पांच है छीक है अरे मैंने नीचे ले लिया एफ और फर में जाएगा ये थोड़ा सा नीचे सिफ्ट हो गया ये अरे ये थोड़ा सा नीचे सिफ्ट हो गया इसको करते हैं यहां सिफ्ट ठीक है लेकिन अगर यहां पर वेकेंसी नहीं होता मतलब कि सेलफ ओकीपाइड वाला पार्ट नहीं होता तब तो हम ले लेते हैं लोर जब सेलफ ओकीपाइड पार्टली जब हो जाता है तो रूल क्या कहता है ओर नॉर्मल केलकूलिशन करोगे है अब जिसके अई कि 16 800 को कहना एक डिवाइड नहीं करें गे क्या सर 60 800 को नहीं Bes инструмент कमि किस तासे डिवाइड करने की बात कररें मैं समझानी बताईए अच्छा 16 800 नहीं जो 16 800 जो फेयर रेंट है ना वो इसी एरिये का है सिर्फ इसी area का fr बन मान है न हमने तो यह divide नहीं होगा सर ऐसे case में फिर fr को मान लेते हैं बिल्कुल सही इसमें fr आपको अजम्शन लेना पड़ता है self पारस self और इसमें distributed नहीं होगा वो अलग-अलग है क्योंकि इसका सिर्फ rent given था लेट आउट का तो हम लेट आउट वाले portion को ही मान के चलेंगे येस 1242 का लॉस है यह यह लॉस है अरे लॉस है यह चलिए इस वार जो नई बनाऊगा income tax की बुक इसके अंदर थोड़े से question के standard नहीं डाले मैंने अभी मतलब कि पहले यह होना चाहिए फिर यह होना चाहिए फिर semester पांच में तो कर दिया financial management में अगली बार जो बुक बनाऊगा पहले हलके सवाल फिर उससे भारी फिर उससे भारी उससे भारी अभी जो आपके सवाल है यहां पर वो है आपका year के हिसाब से साथ आठ नो दस ऐसे लेके चले लेकिन नेक्स टाइम से जो बनेगा हमारा उसके अंदर और बेटर हो जाएगा और इसके अंदर फिर आपको मतलब के concept किया और उससी से related सवाल मिल गया सीधा चलिए सवाल पढ़ते हैं सेकेंड सवाल है आपके किताब का ही है यह भी टैनियर का यह ओनर्स के अंदर सवाल है XYZ three friends on equal house property एक बच्चे ने पूछा भी था के सर को ओनर होगा तो क्या होगा सब कुछ divide हो जाएगा कहता है छे residential unit है इट वास कंस्ट्रक्ट ऑन 1st जुलाई 2014 जो की बन चुका है one unit is self occupied by each one of them their residence the remaining three unit let out monthly rent 6000 रुपे पर unit the municipal valuation of the property is चार लाख रुपे पूरे घर का चार लाख है municipal tax paid असी हजार रुपे during the previous year the other expenses आपका collection charge किसी काम का insurance नहीं है interest on loan taken construction सर सीधा निकाल के दे दिया on the let out unit remain vacant for three month आपका one of the let out unit कोई भी एक let out unit था जो की कितने महने के लिए खाली रह गया तीन में कहता है one of the let out unit three month के लिए vacant रहा Mr. Y could not occupy Mr. Y ने occupy नहीं किया his unit eight और Mr. Y जो था could not occupy his unit eight month and he transfer to the some other city क्योंकि उसे कहीं और भीज दिया गया तो वो रह नहीं पाया उसमें he does not on any other house properties के पास था नहीं the other taxable income दूसरी income जो इसकी है वो अलग अलग दी हुई है सवाल में हमें क्या निकालना है सवाल में निकालना है हमें इनकी total income computation करके कि इनकी total income क्या बनेगी तो सर एक बार समझी है पहले एक थोड़ा सा diagram से समझाना चाहूंगा ये मेरा एक पूरा घर है और इस घर को इन्होंने क्या करा है कितने unit में तोड़ दिया है छे unit में तोड़ दिया है इन्होंने ये इसके होगे छे unit ठीक है और तीन partner है तो एक एक तो ये खुदी रह लेते हैं यानि माल लेते हैं एक है x एक है y और एक है z तो एक एक तो self occupied होगी है इनका और एक एक क्या हो गया let out हो गया सवाल में कहता है कि जो let out वाला भी portion है the municipal value के बाद आगे कहता है सवाल में कि one of the let out unit मतलब अभी बताया नहीं बोला इसमें से कोई एक भी let out unit जो रहा है न वो क्या रहा one of the let out unit remain vacant for three मेंने तीन महिने के लिए ये रहा खाली पे यानि इसका हमारा ए ट्रिपल र जब निकालेंगे तो तीन मेने का खाली आ जाएगा why could not occupy unit ठीक है सर वाई ने अपना घर नहीं लिया तो कोई बात दी फिर भी तो एने भी इसका 0 ही आना है और इस तरीके से ये पूरा question है तो हमें क्या करना चाहिए सर हम इस सवाल को हाला कि दो टुकड़ों में भी बांट सकते हैं लेकिन तीन टुकड़े में बांट ले तो ठीक रहेगा और इसमें तीनों की income बतानी है हमें इसे बोलते हैं हम co-owner मतलब एक मकान के ही क्या है तीन ओनर है तो उसके हिसाब से आपको बताना पड़ेगा तीन घर को मैं माल लेता हूँ SO 81 जब last में income आईगी न तो इन तीनों में हम बराबर बराबर बाढ़ देंगे तीनों में बराबर बराबर बाढ़ देंगे तो तीन घर SO हो गया एक let out हो गया और यहाँ पर let out के दो घर और ले लेते हैं sir let out भी एक ही कॉलम में हो सकता था लेकिन फिर वहाँ पर आपको एक घर जो तीन मेने के लिए vacant रहा वहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी तो यह वाला घर मैं मान लेता हूँ वेकेंसी पर रहा होगा और यह नहीं रहा होगा सवाल में देता है municipal value of property कितने है हमारे sir 4,00,00 तो 4,00,00 रुपे जो municipal value दे रखा है न यह पूरे का है तो आप मुझे बताईए अगर पूरे का 4,00,00 है तो एक unit का कितना होगा तो sir 4,00,00,00 अगर पूरे का है तो divided by 6 और अगर बात करें तो यह 3 unit है तो इसका बनेगा हमारा 2,00,00, ठीक है न? और इसका बनेगा हमारा 66,666 और इसका बनेगा 1,033,333 MB अब अगेन यहाँ पे क्या FR है? क्या यहाँ FR है? sir नहीं है लेकिन let out वाले portion का हम FR मान सकते हैं जो actual rent रहा होगा और actual rent क्या है sir? actual rent है हमारा 6,000 तो अगर मेरे से FR पूछते हो तो sir इसका FR आ जाएगा 6,000 into में 12 72,000 और दूसरे का क्या आएगा? यह दो घर का है तो डबल हो जाएगा? है ना? 6,000 किराया दे रखा था उसी को किराया को मान लेते हैं हम into में 12 into में 2 1,44 पहले आप देखें यहां तक समझ में आए आपको यहां तक समझ में आए आपको इसमें हर बार 2 से multiply कर रहा हूँ हाला कि मैं एक column में कर सकता था लेकिन आपको पहले समझ में आना चाहिए आपको एक column में करना हो तो एक column में कर लेजीगा सर इसके बाद standard rent मैं लिख देता हूँ हाला कि लेकिन आपको लिखने के वशकता नहीं है एक्जाम में फिर expected rent सर expected rent इसका तो क्या होगा कुछ नहीं होगा इसका क्या होगा सर whichever is higher हो जाएगा ने इसका तो बहत्तर अजा और इसका आजाएगा एक जोवाल आफ दा क्या होगा सर 8RRR इसका जो होगा कितने महने के लिए विकेंसी था यह वाला घर तीन मेंने तो इसका आएगा हमारा 5000 नहीं 6000 एक का तो आजाएगा 6000 इंटू में 9 चोवण हजार और एक का आजाएगा 6000 इंटू में 12 इंटू में 2 तेटेस आजाएगा एगेन एक लाक जोवाले सेजार अगर हम जी एवी के बाद करें आसर मुझे किसका डाउट है यह बच्चे कहने सर यह समझ में नहीं आ रहा अभी पूरा करने तो समझा देंगे अभी ठीक है न तो जी यह भी इसका 0 आ गया इसका जी यह भी क्या आएगा लोवर लेंगे यहाँ पे क्यों क्योंकि सर यह वेकेंसी का केस है और रूल नंबर 4 कम्पलीट किया है और यह एक जोवाले साएगा माइनस मुंसी पल टेक्स 80,000 जो इसने पेमेंट किया है वो कव का किसका पेमेंट किया है पूरे घर का तो इसके भी 6 यूनिट कर दीजिए 80,000 इन्टू डिवाइड़ बाई 6 और इन्टू 3 यहाँ तो आजएगा 20,000 और 80,000 डिवाइड़ बाई 6 यह आजएगा 13,339 और यह 26,666 क्या 40 तो तो टोट 80 अच्छा है इसका 40 होगा इसमें तो हो गई नहीं हाँ ठीक है न अब बच्चे कह रहे हैं एन्यबी निकालने के बाद आते हैं आपको लोग के पासिप कुछ बच्चे कहारे हैं सर समझी नहीं आ रहा कैसे हो रहा है यह कितना हैगा मैंने इसको अलग इसलिए किया समझना अभी बात को चलिए बच्चे कह रहे हैं सर हमें बिल्कुल समझ पर नहीं आ रहा है क्या करवा रहे हो नहीं करवा रहा है हम दुबारा आ जाते हैं इस question को अच्छे से जो मैंने solution किया इसको दो तरीके से हाला की किया जा सकता है लेकिन जैसे मैंने किया उसके इसाब से मैं बात करूँगा suppose करो मेरा एक ये area है ये पूरा एक area है इसके अंदर बात करें तो unit identical कर देते हैं सर छे unit है ध्यान दीजिएगा छे unit है तो ये हो गया इसके छे unit एक मकान के अब छे unit में ये वाला हो गया self occupied ये वाला हो गया self occupied ये वाला हो गया self occupied तो सर इसका भी nav जिरो इसका भी nav जिरो और इसका भी nav तो मैंने क्या किया self occupied में तीनो घर को 188 ले लिया तो हम same identical unit है किसी को मान लो तो ये वाला घर मैं मान लेता हूँ ये किराये पे रहा सिर्फ 9 महिने ये वाला किराये पे रहा 12 महिने और ये वाला रहा किराये पे 12 महिने तो जो similar वाला है जिसमें calculation में दिक्कत नहीं आएगी इन दोनों की calculation तो एक साथ ही कर लेते हैं दो कोई और इसकी हम अकेले कर लेते हैं individual की तो ये वाला जो column है वो individual का calculation है और ये वाला जो column है वो दो घर का calculation है इसका समझें ये बात अब mv जो है अगर मैं बात करूँ mv की तो mv 6 unit है और 4,00,00 रुपे 66,666 और सर ये 66,666 रुपे की कहानी सब में चलेगी mv सब में चलेगी mv 66,666 आपको यहां से सारी picture clear हो जाएगी अब बताएए self occupied वाले का मैंने जब तीनों घर इक खटा लिया है तो ये तीनों mv को मैं जोड लूँ तभी तो लिखूं यहां तीनों mv को जोड लिजे एकाद रुपे का फरक है उससे माइने नहीं रखता ही आ गया इसका mv ये आ गया और बाकी दो को इक खटा ले रहे हैं तो दोनों mv को क्या करेंगे तो इसका मैंने यहां पर ऐसे दिखा दिया fr क्या होता है जब missing हो तो जो actual rent होता है उसी को हम fr मान लेते हैं तो actual जो rent था ना question मैं बोला के 6000 महीने के किराये पर है तो एक घर का अगर मैं निकालू यहां पर तो क्या आएगा सर actual rent को 6000 into में 12 दूसरे घर का निकालू तो सर ये भी आएगा 6000 1000 into में 12 लेकिन यहां पर दो घर है that's why multiply 2 कर दिया तो 44 आ गया इन दोनों में से यहां पर तो कुछ रहेगा नहीं इन दोनों में से जो higher था वो expected rent आ गया 8RRR में 9 महीने का ये निकाला गया ये तो पूरा 12 महीने के किराये पर था तो अब इन दोनों में से क्या लिया जाएगा सर इन दोनों में से हम ले लेंगे lower क्योंकि हमारा total जो है वो government से तो कम नहीं बन रहा बराबर है और vacancy भी है मान लेते हैं कि ये vacancy का मतलब वहां कोई नहीं रह रहा है सर lower लेने के बाद ये GA भी आ गया MT हमने माइनस किया MT थो सर MT की बात करें तो MT 80,000 है तो अगर मैं 80,000 को 6 से डिवाइड करूं तो हर किसी का आएगा 13,333 रूप है तो हर किसी का आएगा तो self occupied वाले का तो MT मिलेगा ही नहीं जो कि 20 था let out वाले का 13,333 और 2 के 81 मैंने MT ले लिया और यह माइनस कर दिया अब बताईए सवाल आपको समझ में आया या नहीं आया सवाल आपको समझ में आया नहीं सर FR केस समझ नहीं आ रहा कब निकालना है कोश्चन में और कैसे पता चलेगा आप हर कोश्चन में निकाल लिजा या फर नहीं पताना तो जो एक्चुल रेंट है उसी को फर मान लीजिए बात खतम हर सवाल में निकाल लीजिए लेकिन हम लोवर और हायर का कॉंसप्ट तभी देखते हैं जब वेकेंसी होगा तब तो या लोवर लग जाता है और हायर भी लग सकता है लेकिन अगर आपका सेल्फ उक्यूपाइड वाला केस हुआ तो आलवेज हायर वाला ही जाएगा पार्टली सेल्फ उक्यूपाइड और पार्टली लेट आउट जैसे कि मैंने पिछले सवाल के अंदर यहां पे था भी और यह मैंने आपको नोट भी बताया तो पिछले सवाल में आप देखेंगे तो सर यहां पे फार हमने कैल्कुलेट करके लिया अब तो इन दोनों में से लोवर है चुकि यह आपका सेल्फ उक्यूपाइड का केस था इसलिए हमने इन दोनों में से क्या चूज करा हायर अगर यही वेकेंसी होता वो उस घर में नहीं रह रहा होता बाकी टाइम पे तो मैं 12,600 से ही करता इसको क्लियर कहना है कि है सर ER में लोवर क्यों लिया क्योंकि आपका ER क्या होता है expected rent में लोवर क्यों लिया क्योंकि आप सबसे पहले 12 मेहने का calculate नहीं करोगे क्या 12 मेहने का calculate करोगे तो आपके हिसाब से बन रहा है 72 गवर्मेंट के हिसाब से भी 72 आप जूट तो नहीं बोलते है गवर्मेंट से तो क्या करते हैं हम लोवर लेके complete करते हैं इसको ठीक है चलिए सर इसको मैं चाहता तो इन दोनों को merge कर देता तो फिर वहाँ पर थोड़ा amount में आपको दिक्कत हो सकते थे इसलिए ठीक है न तो आज आते हैं हम आगे यहाँ पर क्या है एन एवी एन एवी सर एन एवी तो लिखे लिए माइनस में 24 24 ए यहाँ 0 होगा इसका निकाल लेंगे माइनस में 24 भी तो सर 24 ए और 24 भी चलिए निकालते हैं अगर हम यह यह ऐसा कैसे हो रहा है डबल यह न इसका तो यह अच्छा यहाँ पर लोवर लिया हो है हमने न ठीक है कितना रही है अगर तो 35 एक्सों निकाल बे एक्सों इन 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 याँ वे तो 35 दो सो कर लेते हैं ठीक है 24 भी इंट्रस कहता है भी यह एक लाग तीस हजार रुपए है तो एक लाग तीस हजार छे का होगा तो एक तीस को डिवाइड़ बाई छे कर दे तो इस हिससे में आ जाएगा हमारा 65 हजार रुपए इस हिससे में आ जाएगा सर 21 हजार और इस हिससे में आ जाएगा 43 हजार अब निकाल लीजिए यह आ गया 65 हजार माइनस का इसकी बात कर लेते हैं कितना के 6000 माइनस का प्लस का और यह आ जाएगा 38,800 अब यहाँ पर हला कि total income निकालनी पड़ेगी question में यहाँ पर mention नहीं है लेकिन हाँ जब other income दे दे तो इसकी total income भी निकालनी पड़ेगी तो अब total income की computation करके दिखा देते हैं आपको कैसे किया जाएगा ? लेकिन तो अपको, अब यहाँ प applies to the previous पर इसकीय करके देट देते हीएडिपल सांपुन साइव हाँ पर कितना करके पर आपकोड़ेगी आपको कि दएव twentyEMA अब़ेगां पर उताता, लेकिन पर प्लस क tomशाओ, सबसा ने प्लसणे definitive आप तीन पार्ट में बाट दोगे इसको सर तीन पार्ट में क्यों बाट दोगे क्योंकि तीन दोस्त है, तीन भाई है, पता नहीं क्या है तीन दोस्त है सबसे पहले तो house property की income बाटते हैं इसमें house property की income x y z तो sir house property की income अगर मैं निकालू i hp तो sir minus 65,000 और plus का 6801 यानि अड़ शट सो ही मान लो और plus 38,800 तो कितना आता है निकल के यह 19, negative या positive क्यों अड़ शट सो है यह 19, 400, negative 19, 400, negative आगे है तीनों में बाट दो तो यह आ जाएगा 64,66 यह negative आ गया house property से loss अब sir इसकी income कहता है other taxable income और इंकम अब यह किस head से है बतायए नहीं तो 90, 100,100, 1.2,00 आगे बस इसको जोड दीचे है यह आगे total income 83 पांसो चाहतेश्य 73 नहीं 94 तो हो गया 113 यह इसके इंकम आगे यहां तक करके दिखाना है कोई सवाज हाँ वो 2 रुपे राउंड फिगर कर दिया एकाद रुपे का फरक हो सकता है वो माईने नहीं रखता आपका वो राउंड फिगर में उपर नीचे हो जाता है ठीक है न? किलियर है इस सवाल आपको? कहता है Mr. R जिसकी उमर कहता है Mr. R जिसकी उमर 50 साल है on a two house दो घर है the detail of two houses as follow municipal value, fair rent, standard rent, actual rent ये self occupied है तो इसका tension खतम ये किराये पे है vacancy ये दो मेने तक खाली रहा भाया municipal tax paid किया है ठीक है कहता है raise a loan 15 लाक रुपे का from State Bank of India at 15% और 1 June 2016 को लिया गया for construction of house number 1 इसके लिए lawn लिया गया construction of house completed 20 में completed हो गया date of repayment of loan October महिने में हमने repayment भी कर दिया half of the municipal tax in respect of let out और जो municipal tax है आधा इसके लिए है let out के लिए तो आधा इसके लिए होगा second have a paid by the tenant कहता है half of municipal tax in respect of let out house और second point कहता है इसके अंदर have been paid by the tenant और उस भी municipal tax को किसने paid किया है तो municipal tax तो tenant जब कभी भी paid करता है तो क्या उसको minus करते हैं हम नहीं allowed ही नहीं होता वो during the previous year Mrs. R Mrs. R का employee X limited में काम करती है जहां पर उसकी monthly salary है कितनी 45,000 रुपए और company B 2000 रुपए professional tax हर बिहाफ पर तो यहां पर salary का portion आ गया तो यहां पर standard deduction दे के फिर बाकी हम काम कर देंगे यहां पर क्योंकि बाकी detail है नहीं compute the ध्यान दीजिए total income क्या पूछा गया total income and tax liability Mrs. R का for the assessment year 2022 assume she does not have any other income मान लीजे कोई other income नहीं है तो चलिए सरसवाल को कर लेते हैं यानि दो घर तो दो column खीच लेंगे हम एक दो पहले घर को हम क्या मान ले सर इसको self occupied इसको let out municipal value दे रखा है आपको 3,00,00,00 और 2,00,00 fair rent is 3.2,00,00 और 2.2,00,00 sir standard rent is 2.2,00,00 और 2.3,00,00 standard rent के बाद vacancy तो बाद में देखेंगे हम पहले निकालने er sir er की बात करें तो higher lower 2.8 sir नहीं यहाँ पर er चलो निकाल दिया वैसे वैसे होगा नहीं कुछ भी expected rent self occupied है बाकि निकाल दो कोई फरक नहीं पड़ता इसमें से क्या आएगा हमार 8 triple r sir 8 triple जो r आएगा यहां के लिए तो कुछ नहीं है दो लाग 7000 इसने पूरा करके दिखा रखा है दो मेहने वेकेंसी भी रहा है टोटल मिला दो लाग 7 अब जीए भी निकालने का टाइम आ गया जीए भी जो होगा इसके लिए तो 0 ही रहेगा दूसरे वाले का चेक करेंगे के वेकेंसी के साथ साथ यह हमारे government rule से ज़्यादा है नहीं है तो आपको 2,76,000 का जो किराया मिला वो मिला होगा पूरे 10 महिने का इसका मतलब एक महिने का किराया बनता है 2,76 और अगर 12 महिने किराया पर चड़ाते तो आपका बनता है साथ 2,40,000 से ज़्यादा ही बनता है ना अगर बारा महिने किराया पर देते तो कितना बनता धाई लाक रुपए पूरा धाई लाक तो दो लाक 49,120 बनता गौर्मेंट के रूल के हिसाब से इसका किराया दो बीस होना चाहिए तो आप तो सही बोल रहे हूँ वेकेंसी का केस है आपने सारे रूल को फुल्फिल किया है यह हम अजम्शन लेके चलेंगे तो यहाँ पर लोवर ले लेंगे यानि 276,600 सर आगे माइनस कर देंगे MT सर MT की बात करें तो कहीं से भी माइनस नहीं होगा क्योंकि किरायदार ने पेड किया हुआ है यहाँ पर आजाएगा हमारा GA NAV NAV सर NAV के आएगा 0 और यहाँ पर 20,600 अब माइनस करेंगे 24A सर देटेस आपका 0 आजाएगा और माइनस कर देंगे 24B कितना आएगा 6280 अब 24B का PCP बगर निकाल लेते हैं यह हमारा लाइन है टोटल सवाल में कहता है कि इसने एक लोन लिया 15% और लोन जो लिया 1 जून 2016 में 1 जून 162,000 सर कितने का लोन लिया इसने 15 लाइन और कितने परसेंट के हिसाब से लिया कहता है 15% अब देख लेते हैं आगे और जो घर हमारा complete हुआ है कब complete हो गया कहता है दा construction house was completed 20 में कब एक एक तो इसका मतलब बड़ी सीधी सी बात है ये वाला जो साल रहा होगा वो साल होगा 19 और 20 जिसके अंदर हमारा PCP आएगा नहीं तो PCP calculate हमारा होगा कहां से कहां तक सर 31, 3, 19 यानि इस डेट से लेके इस डेट तक तो हमारा year wise ही चल लेते हैं अगर तो 16 और 17 में कितने महिने बन जाते हैं 10 महिने 16 और 17 में PCP निकाल लेते हैं 16 और 17 में 10 महिने 17 और 18 में 12 महिने 18 और 19 जाएगा कितने महिने तो total month कितने हो जाते हैं 22, 24 और 10 34 महिने तो 34 divided by 12 into में 1 by 5 तो सर PCP का ये interest निकल के आ जाता है जो की बनता है हमारा सर MT गलत कर दिया MT half minus होगा बच्चे कहता है सर MT गलत कर दिया MT half minus होगा कहता है half of municipal tax paid of let out portion आगे कहता है example इस सेकेंड है या फिर कहता है कि have been paid by the tenant तो देखे टोटल municipal tax paid है हमारा ओके ओके ठीक है ठीक है थोड़ा सा mistake हो गया इन दोनों का अलग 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 दे रखा है ना इसका तो 20,000 आएगा नहीं इसका भी paid कितना है municipal tax 20 तो half tenant ने किया तो हम तो 10 तो minus करी सकते हैं ना मेरे को लगा के पूरा एक ही दे रखा है 10 sir ये भी हो गया गडबड कितने आ जाएंगे 90 7600 कितना हो जाएगा चले अभी कर देते है उनसट देख लिए ना एक बर कुन scan calculation ठीक है पी सीपी आ जाएगा पी सीपी कितने आ गए थे 42,500 रुपे अब क्या कहता है ध्यान से देखिएगा कहता है construction completed हो गया date of repayment loan हमने 20 में loan का repayment कर दिया हमें किस साल के लिए काम करना है 21-22 assessment year 21-22 यानि sir हमें 20 और 21 के लिए ही काम करना था और हमने 20 और 21 में ही loan का repayment भी करा है हमने payment कब किया है 1 October 20 21 October 20 इसी में आएगा तो इसका मतलब sir इस date पे तो मेरे पास 13 लाग का loan था लेकिन साल के end में देखा तो मेरे पास 13 लाग का loan था लेकिन साल के end में देखा तो मेरे पास 15 लाग का loan होगा या नहीं होगा साल के end में 15 लाग का loan क्योंकि इस loan का payment मैंने कब कर दिया एक 10 को तो sir इसका मतलब 6 महिने तक ही इस्तमाल किया तो current year का जो interest निकालोगे ना वो निकालोगे सरिफ और सरिफ 15% divided by 2 1,12,500 ये तो PCP है और एक हो जागा current year का 1,12,500 ये किसने बताएगा आगा फिर 15% डिए बारा इंटो 34 जवारा फांस एक सताइस पांस बारा भाई चलिए 24B मैं दोनों को जोड के ले लेता हूँ सरिए 24 और किसके लिए लिया था इसने घर पहले के लिए लोन था दूसरे के लिए था पहले के लिए था तो टोटल बन रहे कितना 2,40 लेकिन allowed कितना होगा ये बन रहे हमारा 2,40 ये हमारा बन रहे कितना 2,40 तो याद आया है rule self occupied की case में हमारा एक maximum limit set कर दिया था government ने तो ये 2,40 बन रहे है लेकिन हम 2,40 ले पाएंगे नहीं ले पाएंगे सिर्फ कितना ले पाएंगे 2,00 लाग तो ये आगया minus का 2,00 लाग और ये कितना आजाता है हमारा 197,500 sorry 197,600 कर कितने परसेंट 30% और ये आगया 38 320 कहता है कि सर इसका अलग से कोई income और है नी सरिफ एक salary income है पहले यहाँ तक देखे कोई दिक्कत फिर मैं आगे चलूँ यहाँ तक कोई दिक्कत है फिर हम इसकी text liability भी निकालेंगे इस सवाल में तो थाइ से,जिए टेग। कर यहाँ लगाँ देखे कोई करtar को भी निकाल दो झाल झाल यहां तक कोई दिक्कत है बताईए नहीं यहां तक clear है हर किसी को अब देखे इसके अंदर आपको एक चीज है point है catch वाला point जो मैंने पहले नहीं बता है पहले पूरा question हो गया अब क्या करना है salary income इसमें जोड़ना है वो छोटा सा part है इसमें कहता है सर यह जो rent है अब सवाल में यह नहीं बता रहा कि यह rent 10 महीने का है कि यह rent 12 महीने का है समझ रहे बात question में तो नहीं बता रहा न तो मैंने क्या assumption किया है यह rent कितने महीने का है 10 महीने का इसके लिए आपको note देना अगर बोलते है एनुवल रेंट अच्छा अच्छा बोल रखा है ध्यान नहीं दिया क्या बोला है इसने एनुवल रेंट बोल रखा है सर तो इसका मतलब यहाँ पर जो एट रिपल आए आएगा बीष चीहतर सो देखे थोड़ा ध्यान से हो इगा न तो डिवाड़ करो, डिवाइड बारा कर देते हैं पहले रहाएं ये कट कर रहते हैं जत्ञा थैसर तो सर सत्राश तीन सो नट बंग नो कर देंगे न दस सतरा तीनसो एंटो में एक लागती है तरह जा सही सेख बर कर रहे हैं सतरा तीनसो यार है न अब देखिए क्या केस है है विकेंसी विकेंसी में आप चेक करेंगे किया गवर्मेंट के रूल से ठीक बोल रहे हैं या फिर गलत बोल रहे हैं यह चेक करना होगा तो ध्यान देखा जाए तो भई गवर्मेंट का तो बन रहे है दो बीस ठीक है न और हमारा लेकिन आप यहाँ पर यह भी चेक करेंगे कि जो गवर्मेंट का बन रहे है दो बीस दो बीस कितने टाइम का है एक बार आप करिए दो बीस डिवाइडिड बाई बारा इंटू में तीन दो चलिए छोड़िए हम अपने हिसाब से कर लेते हैं तो यहाँ पर जो आ जाएगा वो हाइर का कॉंसेप्ट ले रहते हैं देट इस टू लाग टूइन्टी थाउसन यह आएगा हमारा दो दस और यह हैं कितने यह ठीक है सब अब निकालते हैं इसका टूटल इंकम सर टूटल इंकम निकालते हैं टूटल इंकम में सबसे पहले इसकी इंकम कहां की है सर सबसे पहले है सेलरी और सेलरी की बात करें कितने दे रखे हैं सवाल में 45,000 रुपे दे रखे हैं आपको और सर 45,000 में भी हमारा माइनस हो जाएगा कहां है सेलरी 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 यह रहाए 45 तो सेलरी 45,000 अब यहाँ पे सर एक नोट देना पड़ेगा क्या यह नेट सेलरी है या फिर यह ग्रॉस सेलरी है अगर यह ग्रॉस सेलरी है तो माइनस करेंगे हम स्टेंडर्ड डिडेक्शन और यहाँ पे इंप्लोयर ने पेड़ किया है प्रोफेशनल टेक्स या इंप्लोई ने कंपनी ने पेड़ किया है हर बिहाँ पे तो एक पर तो यह जुड़ जाएगा इसका सेलरी में यह होता है न अगर कंपनी पेड़ करता है तो पहले जूड लेते हैं एड प्रोफेशनल टेक्स कितने इसका बन गया पूरे अब यह जीटी हो गया लेस कर देंगे स्टेंडर डिडेक्शन सर स्टेंडर डिडेक्शन कितना है पचास या कम जो भी हो तो सर सेलरी से इंकम कितनी आ गई जीरो अब निकाल लेते हैं हाउस प्रोपर्टी से इंकम हाउस प्रोपर्टी से इंकम कैसे आएगा ह1 से और प्लस H2 से, Sir, H1 से income है हमारी minus का 2,00,000 minus 2,00,000 और H1 से income कितनी है, plus का plus का क्या है 1,47 यह है 1,47 कितने हो गए 53, negative कहता है कि आप निकाली है, तो मैं बोलूँगा कि हमारा taxable liability तो नहीं लेगेगा total income आ जाएगा कितने है अब यहाँ पर deduction भी आ जाता activate हो जाता, अगर positive income होता जो principle repay कर रहा है तो वो भी activate, लेकिन है नहीं तो क्या करें, tax liability पूछा है तो tax liability क्या निकलेगा यहाँ पर, tax liability क्या आएगा नहीं आएगा, क्योंकि loss है income तो है नहीं, तो जब tax liability निकालोगो जीरो, लेकिन examiner को करके दिखाना है, कि up to 5,5,0,000 है, income है नहीं इसको 0 करके खतम करके दिखाना होगा बच्चे कह रहे हैं, सर, दिया कह रही है, सर, 45,000 into 12 होगा, अब यह monthly salary था क्या आ, monthly है, तो गड़बड करवा दिया न यह 12 है, कहाँ वह 12 है बताओ 12 into करके कितने पांच चालेश अब ही आ जाएगा पांच लाग पांच लाग बैलेश अजार क्यों? अभी तो add कर रहे हैं अब इसके बाद standard deduction और minus कर देंगे professional tax 2000, कितने बचे? चार लाग 90,000, 53,000 यह minus कर दो इसमें से less करेंगे deduction 80,000, आप देखेंगे तो loan का पूरा payment किया है यहनी पूरा principle दे दिया है इसने उसी साल ना, तो कितने का deduction मिल सकता है? maximum ATC में डेट लाग का, तो बताइए taxable income 287, now यह भी exempt हो जाएगा up to 250 यह तो 287 ही बन रहा है 287 that is nil और बाकी का आगे फर्दर आफ कर दोगे nil, चीक है? पूर। हां जी 37 कहां बच रहा है? अच्छा 287 है मैं 37 रिवेट मिलेगा ना इसका होगा up to 250 nil next जो next बच्चे है कितने 37 कितने पर्सेंट? 5% कितना होगा हमारा? 19,500 18,50 18,50 तो यह बन गया इसर 18,50 less हो जाएगा रिवेट 87 18,50 taxable 0 हो जाएगा अपना एक सवाल मैं यहाँ पर पूछना चाहूँगा मेरा मन तो था लेकिन मैंने पूछा नहीं सपोस करो यह new regime होता सपोस करो examiner बोलता है यह new regime से निकाली है तो उस situation में 24B यह तो मिलता लेकिन 24B तो यह वाला income जो हो जाता 147 हो जाता same इस side पे हम आते तो हमें यह standard deduction ना ही professional tax तो यह भी income बढ़ जाता और house property की भी income बढ़ जाता और plus हमें यह deduction यानि income मेरी 5 लाक रुपे से exceed हो जाती तब हमारा tax liability बन जाएगा हमारा ठीक है ना तो new regime के case में खुशी 87 भी बता दो 87 मैंने पहली classes में करवाया हुआ है और मैंने compile video करके भी डाल दिया है कहां डाला है आपके course में मैं बता देता हूँ new regime old regime का डाल दिया मैंने एक second मैं चेक करके बता देता हूँ आपको income tax झाल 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 वेरी गुड आफ्टरनून। बिल्कुल आस थोड़ी लेट होगी क्लास। तो बिना डिले किये हुए सवाल को स्टार्ट करते हैं चलिए करते हैं मिलता ही नहीं ATC में ATC में मुंसिपल टेक्स का कोई लेना दे नहीं है मुंसिपल टेक्स तो आपका GAV से माइनस होता है अगर लास्ट येर का पेड करो कभी कभी पेड करो उसके करते हैं सवाल देखिए कुछ से नंबर पांच पहले एक बार आप पढ़ लीजिए सवाल नंबर पांच आपके सामने बोर्ड पे हो जाएगा चलो करी लेते हैं पांच इमनट लगने दूट चलिए एक फार्मिट बना लिया जाएं कि अज़ काफी काम था सोचा था क्लास लू ना लू ले लेते हैं दो कुछन भी हो तो कर तो लेंगे ही ना चलिए सवाल पढ़ लेते हैं कुछन में क्या कहता है कहता है ए और हाउस पॉपर्टी डेली पर्टिकुलर गीवन विलो इनकम फ्रॉम हाउस पॉपर्टी निकालना है अब यहां पर इस कोश्चन में बड़ा बढ़िया करा है इन्होंने पूरा महने आनुवल दे दिया करके वेकेंसी भी दे रखा है अन्रिलाइज रेंट भी दे रखा है वन मन्त का मुंसीफल टेक्स पेड भी दे रखा है आपको और एक्स्पेर ग्राउंड रेंट ही हैड बोरोड आज सम ऑफ रुपीस 20 लैक 10 पर संट पर रेंट फ्रॉम एलाइसी भी या किसी से लिये हो आपने चलेगा एक आठ रेकोगनाईज जो हो दो हजार सोला में लिया आपने बीस लाक रुपे का उधार जिसके उपर रेट है सर दस परसेंट कहता है एंड दा कंस्ट्रक्शन ऑफ दा हाउस कंप्लिट दो हजार बीस में तो दो हजार बीस में हुआ तो हम कब के लिए निकाल रहे हैं असेस्मेंट येर क्या है 21-22 या पिछले साल जिस साल का टेक्स निकालने है उस साल नहीं पिछले साल तो ठीक है सर हम फटा फटा से लिख लेते हैं MB सर थाइला, FR सर 280, SR सर 260, या एक्सपेक्टेड रेंट दो साथ एक्च्वल रेंट रिसीव एंड रिसीवेबल सवाल कहता है सर हमारा तीन मेने का खाली रह गया तो पच्चिस हजार गुणा में नो हम पच्चिस हजार गुणा मैं नकितने होते हैं कि एक मेहना खाली अच्छा एक मेहना खाली और एक मेहने अं रेलाइज्ज Bij टो एक मेहने खाली और एक मेहने अंड्रिल रेंटो दश्जाए गाई तो सर धाई लाग अब रूल के इस आप से देखा जाए आप calculate करके देखोगे कि पूरे साल का क्या उससे ज्यादा बन रहा है तीन लाग बन रहा है तो इसका मतलब अब कौन सा concept आ जाएगा जीए भी में सर लूर याट इस 250 माइनस क्या कर दें एम्टी में कहता है के मुंसीपल टेक्स हाफ बॉन बाइ टेने तो पच्चिस का साढ़े बारह ही मिलेगा क्योंकि आधा टेने ने बॉन कर लिया कि टू फिफ्टी माइनस में बारह पांसो कि टू थर्टी सेवन कि इसके बाद लेस कर देंगे ट्विंटी फॉर ए कितना आसान सवाल था ना ही ट्विंटी फॉर बी सर तीस परसेंट आस तो मेरे पास भी कैल्कुलेटर है तो पूछने की जरुरत ही नहीं आप सर ट्विं एक आठ का अगर आप कांट करते तो कितने बनते हैं पूरे साल में यह कुन सा महन है ओगस्थ तो अगस्ट सेप्टेंबर अक्टूवर नूंबर दिसम्बर अब मार्च सा कांट कर रहे हूं दिसमबर जनवरी फरवरी मार्च तो आठ महिने होगे हमारे किसमें 16 सार 17 में हो पूरे बारा महिने, 18 और 19 के अंदर हमारा होता है 12 महिने, 19 और 20 के अंदर घर बन चुका है, तो इसका तो डिडेक्शन लेना ही नहीं है, तो यही रहा सरिफ, तो 24 और 8 32 महिने, तो इंटू में 32 डिवाइड़ बाए, 12 बाइड़ बाए, 12 इंटू में एक बटा में 5, सवाल म में एक बात और नहीं बताया, क्या नहीं बताया, क्या नहीं बताया, क्या यह आगया हमारा, कितना आगया, 66 और जा रहे हैं, 20 लाग का 10 परसेंट, डिवाइड़ बाए, 5 इंटू में 32, डिवाइड़ बाए, 12 एक लाग श्याषट सो, 1066, यह आगया, इसके बाद सवाल आता है, सर करंट येर का लोन रीपेड हुआ है, कहता है, लोन स्टिल अनपेड, अगर सवाल में नहीं भी बोलता है, तो अजंशन लो, कि अभी पेड नहीं हुआ, तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, करंट येर का भी निकाल लेते हैं, तो करंट येर का तो 20 लाग पे 10 परसेंट, दो लाग आ जाएगा, डिरेक्ली निकाला है, तो दो लाग, यह आगया, 306666, तो सर, 237 पानसो, माइनस, माइनस 30, एक लाग, 616, 416, 14416, यह लॉस है, यह है, लीजिए जी, कितने जल्दी सवाल हो गया, यह तो बड़ा सिंपल था, दस नमर का ऐसा आजाए, तो मजा आजाए, अपके बेपर में, किसी बच्चे को कोई डाउट, सर, अगर कंस्रक्शन 34 को कंप्लीट हुआ होता, तो क्या करते हैं, सर, तो हम 34 को कंप्लीट होता, तो यहाँ पे 19 और 20 को भी कवर कर लेते हैं, प्री कंस्रक्शन पीरिएड में, अगर आप सेल्फ भी करने बैठो, तो एक आज पॉइंट में डाउट आ सकता है, आपको समझ में आ सकता है इसका, अगले सवाल पे चले, थोड़ा बड़ा सवाल है, इसमें मजा आएगा थोड़ा सा, चलिए सर, सर, मैं नियू स्टुडेंट हूँ, तो क्लास कैसे लेना है, विशाल आप नियू स्टुडेंट हो, सबसे पहले आप बेसिक खतम करेंगे, बेसिक खतम करने के बाद, फिर तू भी कंटीनियू, आपको हाउस पापटी का चप्टर कर सकते हैं, बेसिक के बाद, देखो बेस करें, रेजिडेंशल करें, सैलरी करें, जल्दी-जल्दी, क्योंकि आपके पास रिकॉर्डेट वीडियो है, तो वेट नहीं करना, आप दिन पर में दो क्लास, तिन क्लास भी ले सकते हो, और फिर एच्पी पे आजाएंगे, आप धीरे-धीरे, हाँ, कैपिटल गेन वाला के एक 67 साल उमर का वेक्ती है, और नोन रेजिडेंट है, ओन हाउस इन इंडिया, उसका एक घर है, लेट आउट विद एफेक्ट फ्रॉम एक अक्तूबर से, इसने घर को किराये पे दे दिया, एक अक्तूबर, एक दस, दो हजार, बीस में घर को किराये पे दिया है, इसने दा कंस्ट्रक्शन ओफ दा हाउस कंप्लिटेड दो हजार बीस सप्टमबर में, यानि सप्टमबर में भईया हुआ ही था तो अभी देगा ये, ता हाउस लेट आउट मंथली पचास अजार रेंट, देख रहे हो ये पचास अजार रुपए रेंट दे रहा है ये, पर कहता है कि मंथली है, रेंट ओफ वन मंथ, इसमें से विचारे का इतना महंगा रेंट लेगा तो एक मेने का दू भी गया, वन मंथ का रेंट कुड नॉट रेलाइज का मतलब नहीं मिला, अदर डिटेल आपको गीवन है, सर मुंसिपल वेल्यू गीवन है, पर मंथ, मुंसि लिपल टेक्स, देखेंगे, आगे कहता है, एक से से अ सप्पंबर 15 में ले लिया, यानि एक नो ब कर्थार रहा है यहां से थोड़ा सा इंटरस्टिंग पॉइंट बन रहा है दो लाक यानि इसके बाद का जो कर्जा आपका चलेगा वो चलेगा आठ लाक रुपए का ठीक है रिमेनिंग अमाउंट अंपेड सो फार ठीक है सर कंप्यूट दा इंकम फ्रम इंकम नेट इंकम एंड टेक मेडिकल ट्रीटमेंट का एक्स्पेंड कर रहा है यह एक्सपेंस अपरिंग फ्रम डिसीज़ इस स्पेसिफाइर रूल बाइबॉर्ट तो बताइए किसी भाई बहन का इलाज करते है तो ATDD इसाइबलीटी वाला एक ATD था वह तो इंसॉरेंस करवालो अप मेडी ग्लेम और ATDD किसका था आपका डिसाइबलीटी और ATDDB भी डिसाइबलीटी का था वहां पर दोनों में परसंटेज अलग अलग था तो यह सारी बाते देख रहो पूरा कॉस्चन जिस बच्चा ने कर लिया डिडेक्शन नहीं करा वह बच्चा पागल हो जाएगा यहां पर यह क्या प इसका यह है बहुत सिंपल कोशन और ओनर देखे ऑनर के अंदर एग्जामनर ऐसा ही कोशन आएगा जाहे बच्चा पीटीप का हो परस्नल टेक्स प्लैनिंग भी एआ अनर बच्चों के पास तो चाहे बच्चा पीटीप का हो तो घबरान नहीं है ऐसा ही सवाल आ सकता आप का तो समझो एक तरीके से जिस बच्चे के पास प्रस्नल टेक्स प्लैनिंग जिस बच्चे ने ले लिया ना वो तो गिफ्ट है फ्री फंड का एक है आपको ऐसा सब्जेक्ट मिल गया जिसको आप स्कोर कर लोगे क्योंकि अगर कोई बोलता है ना कि सार इन दोने में फरक क्या है नथिंग कुछ भी फरक नहीं है आप इंकम टेक्स पूरा पढ़के जाते हो और पी टीपी प्रस्नल टेक्स प्लैनिंग का सिर्फ टैनियर के कुस्टन देखो के लगेगा बिलकुल सेम ही है वैसे हाला कि मार् पोल रेके लेकिंख लेते हैं कि क्या एसार मुंसी पल्वेलियू सिब्ल्सेइन चारीशन चारीश हजार उपर मन्त तो एंव वी की सरार चाररे चालीश हजार है इतने महीने कि इसार आगे चलते हैं मुंसीपल टेक्स डियू उसको बाद में देखेंगे बाद में आजाता है कुछ और तो दे नहीं रखा SR, FR कुछ भी नहीं दे रखा तो FR लेना है तो लीजिए नहीं तो फरक नहीं पड़ता वैसे भी मैं ले लेता हूँ FR, अजंशन ले लेंगे अगर FR, तो सर, FR क्या बनेगा 50,000 गुणा में 6, यानि FR बनेगा, काईडे से देखा जाए तो 3,00,000 एका जंशन है, जो रेंट होता है उसी के हिसाब से ले लेते हैं हम अला कि नहीं लो तब भी फरक नहीं पड़ता सर, ER आ जाएगा, सर, ER क्या आएगा रूल के हिसाब से 3,00,000 और 8,00,R क्या आएगा सर, हमने 6 महने किराये पे मकान दिया है लेकिन उसमें से एक महना जैनुविनली खाली था, हम ये मान के चल रहे है तो 50,000 गुणा में 5,00, हाला कि कितने हो गए, 2 50,00, और एक्च्वल देखा जाए तो अब लोवर ही कॉनसेप्ट आएगा, जो कि जी ये भी आगया हमारा, 2,50, किसी को कोई दिक्कत, कुछ बच्चों कोई दिक्कत हो सकता है सर, FR कहां से आए, इसे मिटा देते हैं FR का कोई रोल नहीं, आप कंपेर जब भी करेंगे, तो 2,40, 2,50 में से तो 50 ही आएगा, समझगे बात आप, कोई दिक्कत नहीं सर, रेजिदेंशल के अंदर एक इशू भी आ गया है और आपके अप्लिकेशन पे नहीं कुछ थोड़ा से अपडेट चल रहा था तो जहां मैं सारी वीडियो से रखता था वो चेक कर लूँआ जी यह भी, लास्ट में क्या कर देंगे, एक्जामने ने इसमें बहुत दिमाग लगाया अपना के इस बच्चे को परिशान किया जाए, बोलता है के out of which कहता है municipal tax due due कितना है out of which paid during the year, जिसमें से 30 paid कर दिया, out of these 30, 20 is paid by the honor, कहता है इस 30 में से भी 20, देखो 40 था बाके 40 में से भी हम तो दे रहे हैं 30, और इस 30 में से भी कहानी इसने घुमाई, कि इस 30 में से भी 20 paid by honor और 10 paid by the, तो सहीया आप अगर 20 payment कर रहे हो तो आप eligible 20 के लिए हो, और बाकी के लिए नहीं हो, तो कितना deduction मिलने वाला है, पीस पहले basic concept में इसलिए वहाँ पर ज्यादा time लगा देता हूं तक अभी दिक्कत ना हो, पता चल जाए यह ऐसा है अगर a municipal text जिसने नहीं पढ़ा सोचा है, a municipal text में माइनस ही तो करना था छोड़ दे तो फिर वह इस question में क्या आएगा फस जाएगा कि 30 करें 40 करें कितना घुमा दिया तो लेकिन है बड़ी सीधी साधी सी बात तो sir यह आगे हमारा 2,00,000 30,000 आपका आजाता है N A B मैं short abbreviation use कर रहे हैं आप exam में कर सकते हैं और note देना है आपने इन सभी चीज का जिसका भी abbreviation use करेंगे, sir 24 A और sir 24 B 24 A देखा जाए 30% बाद में निकाल लेंगे 24 B major है, आप देख रहे हो सवाल के इंदर examiner के पास कुछ है नहीं, बस एक ही चीज है interest पूछ लो जिसको interest आ गया मैं बोलता हूं उसको HP आ गया simple सी बात है तो अब interest में देखा जाए तो घर इसने current year में complete किया तो current year का PCP तो होगा नहीं current year जो हमारा बनके निकल के आता है इस सवाल के अंदर वो current year lonely यह 15 में इससे पहले आ जाते है 18 और 19 यह भी PCP का part है इससे पहले आ जाते है 17 और 18 यह भी PCP का part है ध्यान देते जाए या फिर मैं line लेके कर दूं ऐसे समझ में आ रहा है इसससे पहले आ जाएगा हमारा 16 और 17 यह भी PCP का part है अच्छ अच्छ सर कहता है के September 15 में करा तो यह September 15 नहीं है यह September 15 नहीं है 31 March 15 ही है September 15 में September 15 की बात करें तो यह कहां से का अच्छा गलत करा दिया वही मैं देख रहा हूं यह क्या होगा 18 19 17 18 अब क्या होगा 16 16 अब होगा 15 16 कुछ बच्चों को हो सकता है समहाओ और दिखे ना मैं ऊपर कर देता हूं तो देखे 15 और 16 में तो लून लिया गया है है ना 15 और 16 और 15 और 16 में कितने महीने के लिए लून पे रहाए सेप्टेंबर में ले लिया था तो सेप्टेंबर, अक्टूबर, नौवंबर, दिसमबर, जनवरी, परवरी, मार्ट साथ मेने हो रहे हैं कितने महीने साथ महीने महीने काउंट इसमें 12 इसमें 12 इसमें 12 यह तो हो गए लून के महीने अब लून अमाउंट की बात कर लेते हैं हम सार कुछ दिनों तक इसने रीपेड कर दिया 31, 3, 18 यानि 31, 3, 18 की बात करें तो यहां तो यहां से जो लून है ना मेरा वो लून चलेगा 8 लाक रुपे का और यहां से लून रहेगा पहले तो इन बातों को समझ लीजिए मैं क्या बताना चाहरा हूं क्योंकि स्टार्टिंग में लून लिया कोई रीपे नहीं किया चलता गया चलता गया 31 मार्च 2018 में हमने पैसे देती है दो लाक रुपे तो एक अप्रेल 2018 और 19 के अंदर देखा जाए तो हमारे उपर कर्जा अब 10 नहीं रहा आठ तो अब 8 यानि PCP जब निकालेंगे तो सर इसके उपर अलग इंट्रस निकाला जाएगा और इसके उपर अलग निकाला जाएगा इसके उपर तो हम उन सभी को दोनों को दोनों सेक्शन को जोड़ देंगे इंट्रस निकालके और फिर 1 by क्या कर देंगे हम 5 कर देंगे और current year वाला तो पूरा का पूरा निकलेगा ही निकलेगा जो की current year का होता है इसके लिए तो हमें कोई भी पांस से डिवाइड तरने की जोरत नहीं है तो sir हम पहले निकाल लेते हैं दस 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 तीन बार है आपका तो दस लाख पे इंटू में समझीएगा दस लाख पे इंटू में कितने परसंट था बारा बारा बटे में सौ और यहां से यहां तक 10 लाख वाले कितने महीने हैं और गिन लें अधिया बारा बारा शॉबिस और साथ के चॉविस और साथ चुबिस औरग था nous इंटीफ फे एख थैकैं की कैंती पैसे इंट दूसरा कंदीशन आया और आठ हएख लाग चलेगा आठ लाग कितने में नहीं चला? सिर्फ दो साल? है ना? दो साल पूरे-पूरे? दस लाग? इसका? पहले का 62,000 दूसरे का? आठ 38,400 सर इस सवाल को इदर ले जाए जाए बच्चे बोल रहे हैं उस देखने रहा है चलिए अब टोटल बन गया एक लाग पहले तो आप PCP को समझ लीजिए तब ही तो मैं आगे बढ़ू हाँ करण टियर का तो कोई बड़ी बात नहीं है PCP समझ ये नवीन कहते हैं सरी नसरीम परवीन कहते हैं के सर MT फिर से बता दो MT नसरीम आपने अगर पहले क्लास ली होगी तो ये सवाल आता ही नहीं फिर भी आपको जो टाउट एक पर बताईए मैं फिर दुबारा ले लेता हूँ अभी यहां तक बताईए कोई दिक्कत है तो यहां तक कोई समस्या बता दो PCP थोड़ा से इसमें घुमाया है आपको सर थ्री मल्टिप्लाए कहां पर थ्री से करा भाई मैंने मल्टिप्लाई आप कहां की बात कर रहे हैं थ्री से मल्टिप्लाई हर्शित कहां से बात कर रहे हैं सर एमटी फिर से बता दो उसके बाद हर्शित का कुशन आया कि थ्री से मल्टिप्लाई किसी को तो करा नहीं है सर 10 लाग को 3 से multiply अच्छा ये कहना चाहते हैं सर 10 लाग तीन सालों तक है तो 3 से multiply करो ऐसा जुरूत नहीं है अगर आप 3 से multiply कर दोगे तो फिर आप वो थोड़ी लोगे 24 बटे में या 31 बटे में वो नहीं लेना है हम वैसे भी कहां करते थे आप देखो एक लाग का लोन रहता था पांस साल तक चला तो हम पांस से थोड़ी multiply करते थे यही रहेगा तभी तो इसको year में convert कर दिया ना मैंने divide by 12 इसलिए तो किया है ठीक है एक बच्चे का डाउट सा सर मुंसीपल टेक्स बता दो तो मुंसीपल टेक्स में कहता है कि भाईया इसने payment किया है टोटल चालिस अजार चालिस अजार में से सिर्फ जो paid किया है ना वो 30 है मैं दुबारा बता दूँ due था 40 मैंने paid गलत वर्ड यूज ले लिया due था 40 जिसमें से कितना दिया है सिर्फ 30 और 30 में से भी 20,000 तो बहिया किरायदार नहीं दिया है tenant तो इसका deduction नहीं मिलता है जो 20,000 तो ओनर ने दिया है और 10,000 दिया है किरायदार ने तो जो tenant देता है उसका deduction नहीं मिलेगा और जो नहीं ओनर देता है उसका deduction मिल जाएगा सो देट यहां 20 आ गया है सर यह PCP यानि सर इंट्रेस्ट और बोरेंग की बात करें तो PCP का आ गया हमारे पास 104400 अब करेंटियर का भी तो होगा ना सर करेंटियर आठ लाग का लोन था ना आठ लाग का निकालो ना बारा परसेंट चैनवे हजार तो टोटल कितने का deduction मिलन वाला है और फटा फट से बस calculate करना है सवाल का answer निकालना फिर टेक्स लाइबिलेटी निकाल लेंगे तो सर पता एक्जाम ने इतना चलाक है ना 69 हाँ 400 होगा एक जिरो और आएगा 69 थाउजंड और यह आगे 196 माइनस यह भी लो लॉस में आ गया लॉस फ्रॉम हाउस प्रोपर्टी लॉस फ्रॉम हाउस प्रोपर्टी ठीक है अब आगे चलते हैं तोटल इंकम निकाल लें सर कंप्यूटेशन आफ टोटल इंकम देखे टैनियर के अंदर ना मैंने फॉर्मिट का बहुत ध्यान रखा है फॉर्मिट कैसे करना है यहाँ पर मैं बहुत जल्दी जल्दी कर रहा हूँ उपर नहीं लिख रहा है लेकिन इंक्जाम में अगर आपने सब कुछ इसी में चला गया कुश्चन तो हुआ नहीं कुश्चन आपने समझ लिया फॉर्मिटिंग तो आपको क्या है एक बार जो फॉर्स्ट क्लास में बताये था वह आप आराम से देखोगे और आपको हो जाएगा इस चीज का ध्यान रखना फॉर्मिट वहीं रहेगा मैंने किस इस किस चीज का नोट देना है नहीं देना है वह चीज आप जो नोट दे रखना है उसका हमें देनाे किसका वर्किंग नोट करना नहीं करना यानि सर मैंने सवाल जो paper में 10 अन्दर जो सौल्व किया है 100% इंग्जाम में जो लिखना है उसी के according बहुत ज़्यादा भी नहीं लिखा और बहुत कम भी नहीं लखा कुछ बच्चे सोचे के 10 यर में तो दे रखा एक्स्ट्रा इसको छोड़ देते हैं calculation तो मनमें कर लेंगे ये तो marks कटेंगे उसके ध्यान रखेगा तो पूरा-पूरा करना है आपने 24,400 प्लस कर देते हैं income from other source उसने बोला था other source से हैं सर कितने का था बड़ा मोटा amount था पांच चौबिस पांच लाग चौबिस हजार तो हमें allowed है के भीया अगर इसको हम solve करेंगे तो यह माइनस में है तो 35 माइनस में पांच चौबिस तो सर 488,600 है अब यह आ गया हमारा gross, total, income अब इसमें से माइनस करेंगे हम deduction Sir deduction किसका? ATC का भी मिल सकता है principal payment किया हो तो क्या sir principal payment किया है सवाल में? जी हाँ sir principal payment किया है लेकिन इस साल नहीं किया पहले है तो जब किया था तब deduction ले लिया हुआ बार बार थोड़ी ले ले लेंगे एकी का ATC का deduction यहां पे नहीं है ATDD का आप note उठागे देखिए ATDD में क्या लिखा था? ATDDB में एक certain आपका handicap अगर इतने percent रहता है तो उसके लिए हम लेंगे 40,000 वाकी के लिए हमने बताया था तो यहां पे सवाल में कहता है payment कितना भी हो irrespective हो याद आए कुछ? देखिए आप register open करिए लिखा तो register में होगा एक बत्चे का अंसर आगया सार नो डिडेक्शन एज एक्स इस नों रिजिदेशन क्या कर दे थोड़ा सा सर थोड़ा नीचे कर दीजिए मा केल्कुलेशन की बहत था रहे है आप सभी टैनियर क्यों नहीं ले रहे हैं आप लोगों ने क्यों नहीं लिया आज सवाल बुक से होंगे शाम को काफी बच्चे सोच रहे हैं सर बुक से तो कुछ कराई नहीं है हमने फालतों में ले लिया आज बुक से सवाल होंगे चिंता मत करोंगे बहुत सारे सवाल बुक से भी कराने हैं नहीं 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 बुक जरूरी है नहीं नहीं सब सही है कमीशन एड होता है सर जवाब आ गया बच्चों का 80DDB में इसमें सिर्फ रेजिडेंट होना चाहिए नोन रेजिडेंट को अलाउड नहीं था 40 और 1 लाग का था इसके इंदर लिमिट तो क्या यहां पर डिडेक्शन मिलेगा मिलेगा या नहीं मिलेगा बुक से सिर्फ एपेंडिक्स करना है हाँ बुक से देखो एपेंडिक्स प्रैक्टिस के लिए करो और कई कोस्टन्स भी है आपके बीच बीच में जो कि मैं बार बार करवाता रहता हूं उसमें से कुछ सवाल देना है स्टार्ट कर दूँगा आज साम को जितने भी कुश्चन होंगे वो बुक से होंगे तो बुक के कुश्चन में बूर्ट पर बताऊंगा आपके ग्रीस आओज़ा बुक में भी होगा वो आप मैच कर लोगे ठीक है ना बुक से अपेंडिक्स कर लिया तो सब कुछ कुछ टैनियर और अपेंडिक्स कर लिया तो आपका कुछ बचता नहीं है फिर ठीक है ना तो सर यहां पर सवाल में नोन रेजिडेंट था तो सवाल में देखो कितना ज़्यादा उसने क्या करा आपको इस पेशली बताए के एटी डबल डी भी है तुम माइनस करो एक्जामनर क्या चाहता है कि बच्चा को हम सेक्शन भी बता दें तो बच्चे ने देखा रहे हाँ यह तो था कुछ पढ़ा था चलो फटा फट तीस अजार लेकिन बच्चों को दिमाग में यह नहीं रहेगा कि नोन रेजिडेंट को नहीं मिलता वो सिर्फ था रेजिड बता कि इसके अंदर मुझे टेक्स लाइबिलिटी निकालने की जरूरत है क्योंकि हम आल्रेड़ी सीख चुके हैं आपको पता चल गया होगा इसका टेक्स लाइबिलिटी बताओ क्या आएगा जीरो आएगा क्योंकि सब कुछ निकालेंगा एल्टीमेटी एटी सेवन यह जाएगा जीरो हाँ आप जो बच्चे प्रसनल टेक्स प्लैनिंग के होंगे ना उनसे जामने पता पता है क्या पूछेगा एससी ने ओल्ड रिजिम और नियू रिजिम कौन सा आप्ट करें आप बताईए कि तो बहिया एससी को वह आप्ट करना चाहिए जिसके अंदर टेक्स ना आए इसके अंदर तो नहीं आ रहा अगर नियू रिजिम अससी ने ओप्ट किया तो वह फस जाएगा यह नहीं मिलेगा अपर यह नहीं मिलेगा तो ऐसे इंकम क्या हो जाएगी बढ़ जाएगे और इंकम बढ़के वह टेक्स के दायरे में आ उसके बाद फिर उसका हमें सारा कैलकुलेशन करके बताना है लास्ट में हमें डिसिजन देना होता है कि नियू रिजिम के अकॉर्डिंगली इतना टेक्स देना पड़ रहा है ओल्ड रिजिम में तो हमें टेक्स देना ही नहीं पड़ रहा था तो इसलिए S.S.C. को शुड भी रह लेता है तो क्या होता है ठीक है ना तो यह पॉइंट दिया जाता है आपको बस तो सर यह सवाल भी आपका खतम हो जाता है पूरा बिलकुल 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 कोई दिक्कत कोई परिशानी तो बताईए चिक है चली आज की क्लास मैं कुछ subject selection के बारे में बात कर दू काफी बच्चे परिशान है कि सर समेश्टर 3 में क्या होना चाहिए और समेश्टर 4 में क्या होना चाहिए है नाAST है सारी के सर समिस्टर 3 में क्या ले और समिस्टर क्यूंकि समिस्टर 4 भी अभी भर आए जाएगा प्रोग्राम का भी आ गया है आज सुभे सुभे ऑनर्स का भी आ गया था तो मैं दोनों का एक डेश्बूर पर आपको दिखा देता हूं कौन-कौन से सब्जेक्ट लेने चाह करके अभी अप्लोड कर दूँगा आप देख लेना कौन सा सब्जेक्ट आपको चूज करना है ठीक है ना सर पाइज नंबर लोन अमाउंट मी डाउट है सर पेज नंबर ग्रीस अहुजा में कौन से 522 निकलना एक बर ग्रीस आहुजा जिसके पास है पानसो बाइस के यह प्रोग्राम में बताओ एक बार ग्रीस आहुजा की बुक आपके पास कि लोन वाला है देखना है कुश्चन नंबर बता दो हर्शित सर कॉलेज में सिंघानिया यूज करवा रहे हैं इशान अगरवाल तो कोई प्रावलम तो नहीं होगी नहीं नहीं कोई प्रावलम नहीं है आप सिंघानिया के वी सभाल कर सकते हो और यह भी कर सकते हो देखो जब मैं पढ़ा रहा हूं तो मेरा एक कंसेप्ट है कि भाईया आपको यह चप्टर सिखाना है और जब आप कोई चीजे सीख जाते हो अगर आप दोड़ना सीख गए रनिंग करना सीख गए तो इससे मैटर नहीं करता ना कि आपको रोड़ पे आप सवाल उसको कर पाएंगे बस सवाल यही है लेकिन हाँ एक चीज़ और में बता दू क्यूंकि हर साल यह रिवाइज होता है तो कई बार मैं वीडियो को अगर यूटूब पर पोस्ट कर देता हूं तो बहुत पुराने बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो वह फिर बोलत अरे ऐसे कैसे हो गया है तो पांसो चालिस है पांसो देखें कौन सा बोला था है तो ट्वेंटीएट कह रहा है पांसो बाईस अठाईस है ना सर अठाईस कोश्चन है अरे यह तो सेलरी का है तो कहता है कि लोन चार का था प्रसनल परपस के लिए 10 परसेंट रिसीव सब्सक्राइब कर चुका है और यहां पर लोन लिया था चार लाक रुपए का प्रसनल परपस के लिए 10 परसेंट का अमाउंट रिसीव कर चुका है और और अनम के इसाब से तो सब्सक्राइब और एस बीएए का रेट 16 ए तो 6 परसेंट टेक्सेबल हो जाएगा और किस्ते बोली यह पांच तो चार लाक डिवाइड़ बाइड़ पांच करोगे अगर तो आपका असी अजार की किस्ते बनेगी तो आप असी असी जार हर बार कम करके मुल्टिप्लाइब कर सकते हों कि आप एक वार इसका सॉलूशन भेजना आपने जिस पर कराने लेकिन हाँ बच्चों से यह रिक्वेस्ट है कि भीया साफ साफ थोड़ा साफ प्रॉपर टेबलर फॉम में भेजना ताकि मैं बता पाऊ कि नहीं है चोईस नहीं वहाँ जाना पड़ेगा एक्टिव कराना पड़ेगा आपको भी डाउट है अभी डाउट सेशन चला रहा हूं अभी पहले ना ऐसा करेंगे ना एच्पी का मैं पूरा डाउट खतम कर लो आप टैनियर के सारे कुश्चन कर लीजिए गा सर अच्छी इंटर्नल असेस्मेंट है मंदे को मंदे सालरी का मंदे इंटर्नल तो आपके जो भी डाउट है मैं आपको अभी टाइम दे देता हूं आपको नंबर तो है 9136 वाला नंबर है ना आपको जो मैंने दे तो मैं अच्छी जो भी डाउट है मैं साट आउट कर घुए तो है कै कि थी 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 नस्री पर विन यस पता ही है आर बाता है को है आर मेरे निर न ही आता इस वा केंव्षार नंए है इसे वांट डिया कोरिपल से न अजरे समय हो सबीन हमhramsा हो आर एक शुजर नहीं है को आपडन वश्यार ला इस हम depends गुट ही आप रुखए थी एक रुख़ खुट है पुट है आप के साथ बाइब दो कि नहीं पर टॉट है मैं आपके सामने अभी सब्सक्राइब देख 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 हूं क्या क्या है और इसलिके इसाफ से चूज कर लेती है अब आपके पास एसो एलाइटी है किसी के पास कि अब इस एक बार आपको रिकॉर्ड़ डाल दूँगा नेसे सरी आपका टाइम भी कंजीम होगा तो में रिकॉर्ड़ डाल दूँगा ठीक है अब ही डाल दूँगा रिकॉर्ड़ बस विदिन आपका आदे घंटे के अंदर मिल जाएगा क्योंकि मुझे प्रोग्राम ओनर्स दोनों करूँगा तो लंबी क्लासिस हो जाएगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी ओनर्स वाले बच्चे फिर अनेसे तो मैं आपको रिकॉर् लूट के अंदर साम वाली क्लास तो है न इवनिंग वाली क्लास में भी हम डिसकस्ट कर लेंगे चलिए हम एक चस्टरर करते हैं, चप्टर कह रहे हैं एक क्वीशन और आपके टैनियर का कर आथ के रहा आपके सामने क्वीशन मैं थोड़ा सा visual करवा देता हूँ क्या कहता है question देखते हैं पहले question पड़ लेते हैं कहता है x on two identical house सर दो घर बोल दिया है न तो बना ले न फायदे में रहेगा house property समझ में आ रहे है न आपको तो salary से तो easy है अभी salary में थोड़े concept बाकी है और भी ATG नहीं और भी concept retirement compensation वगरा मैंने जितना आपके paper में आता है वो तो पूरा करा दिया उसके एक्स्ट्रा एक्स्ट्र टाइम पे करेंगा सारा नहीं तो आपको due ने न कम टाइम दिया है क्योंकि आपके paper भी लेट हुए थे तो वैसे 6 मेहना proper चाहिए बच्चो को इस subject को करने के लिए आपके साथ तो कुछ भी नहीं हो रहा अब जो बच्चे आएंगे इसको अगले साल तीन समिस्ट्र देने होंगे है 21 पेपर है उनके एकले बाहर 2023 में समिस्टर 1 है समिस्टर 2 है समिस्टर 3 है चलिए anyways करते है ठीक है X के दो identical house है Y you are requested to compute his income under the head of house property to assessment year 2021 and detail of two house H1 and H2 ठीक है H1 और H2 Municipal value MV आपका है 240 Municipal value 240 ठीक है सर आगे fair rent 280 अब देखो यहां house 1 कह रहा है न है तो इसका मतलब दूसरे घर का भी होगा नेचे दे रखा है हम बाद में देख लेंगा उसको rent receivable यानि सर यहां पे standard rent नहीं है तो सर standard rent नहीं है तो नहीं है expected rent तो आ सकता है ना 280 और कहता है rent receivable 25,000 8RR 25,000 या 25,000 हजार multiply कहता है दो महिने के vacancy है तो 10 यानि धाई लाग चलिए कहता है interest on borrowing capital आगे की बाद है यह कहानी दूसरी है municipal tax 10% paid on 31 March 2021 क्या eligible होगा यह इसने 10% pay किया है तो सर 10% हमेशा याद रखना इसका होता है यानि 240 paid किया है और इसने paid कर दिया 31 March 2021 हम काम कब के लिए कर रहे है 14 2020 से लेके 31 3 2,021 law क्या कहता है साल में जितना भी payment करोगे 31 March तक या उससे पहले सारा ले सकते है तो मिल जाएका deduction interest on borrowing loan अब देखो कितना आसान कोशन है बोल दिया इसने interest on borrowing capital capital कहता है loan ले रखा है इसने कितने 6 लाग का raise 1413 में और construction of the house construction was start 1412 में 12 में start हुआ था and completed 18 में हो गया था half of loan वो repayment repaid कर चुका है rate of interest 12% है तो सर थोड़ा सा interest वाले point को मैं थोड़ा सा करते था है H2 की detail भर लेते है H2 कहाँ पे है गुरू ग्राम में है जिसका municipal value 180 municipal taxes municipal value के बाद self occupied है ओके ये self occupied है तो fair rent, where rent वाकी standard rent दे रखा है तो ये सारे चीज़े हमारे लिए बेकार हो जाएगा तो direct हम GAV निकालते है Sir यहाँ पे GAV vacancy है मान लेंगे कि ये vacancy genuine है तो ऐसे में हम पूरे पहले 12 महने का calculate करो 3,00,000 और ये कितना कह रहा था government 280 तो government बोलेगा तुम ठीक बोल रहे हो और ये तो 0 रहे गया Sir minus करके आ जाएगा हमारा NAV 12,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000 226,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 minus करके भाई आप सब भी अपना minus करके ज़रूर चेक करिएगा 24A and 24B 24A और 24B ये तो आगया आपका 36,800 कितने % होता है सर ये 30% स्टार्टिंग में हमने बताय हुआ है अब बात करते हैं B का B को थोड़ा पिचिदा बनाया गया है इसलिए हम इसको फिर से समझ लेते हैं क्या क्या कहता है कुश्चन में उसके अकॉटिंग कर लेते है सर B के अंदर कहता है सवाल में कि हमने लोन लिया था 1413 में 14 2013 में हमने लोन लिया था और आगे कहता है यानि सर हमने एक साल पहले ही बनाना शुरू कर दिया था लोन बाद में जुरत पड़ा ले लिया तो इसका इस डेट से start कभ हुआ that is not important in the question खतम कभ हुआ यह important होता है start कभी भी करो तो लोन ले लिया आपने start कभी भी करो matter नहीं करता matter यह करता है कि वो आपका finished कभ हुआ है कहता है कि और construction आपका खतम हो जाता है 10-10-18 में तो मैं यहाँ डेट रख रहेता हूँ, सर्क खतम हो गया 10, 10, 18 में यानि सब जब यह income tax return file कर रहा होगा, तो जो 2018 होगा तो 2018 में income tax return file किया होगा, तो यह बनता है हमारे क्या, 17, 18, 19 है न? यह बनता है हमारा 18 और 19, 18, 19 से तो इसको लड़ाई है यह ने सरकार से सरकार से लड़ाई होगी कब से? 31, 3, 2, 0, 18 तो अब यहाँ से यहाँ तक जो भी time frame होगा वो सारा PCP माना जाएगा, तो आपका 13, 14, 14, 15, 16, 17, 17, 18 बहुत ज़्यादा समय आ गया इसमें, ठीक है न? ठीक है? अब सर यह कितने हो गए? आप 12, 12 महिने, 12 महिने, 12 महिने और 12 महिने, टोटल हो गए हमारे 60 महिने का PCP माना जाएगा, आपको समझ बारा है, देखते जा रहे हो, ठीक है? सर अब यहाँ calculation करते हैं, calculation अगर हम करते हैं, तो आता है हमारे कितना सार? लोन 6 लाग, into में, कितने percent rate था? 12%? into में 60 पटे में 12? repay तो इसके बाद किया है, repay कब किया है उसने? half of loan 31, 17 को pay कर दिया, बिल्कुल, exactly, मैंने यह ध्यान नहीं दिया, 17 को repay किया है, इसने, तो so that, अगर इसने 17 को repay किया है, और 17, 31, 17, यानि इस rate पर repay कर दिया है, तो यहाँ पर हमारे पास कर जा था 6 लाग, फिर से loan 6 लाग, और यहाँ तक हमारे पास loan रहा 6 लाग, half payment कर दिया, इसके बाद हमारा loan हो गया, start 3 लाग, तो हमारा जो हम निखालेंगे, तो क्या रहेगा सर, 6 लाग के उपर तो हमारा बनेगा 12%, लेखिन सिर्फ end duration के लिए, जो की हो जाता है हमारा 48, 48 divided by 12, इसका 1 by 5, और बाकी 3 लाग के लिए, आपका सिर्फ बनेगा एक साल का, तो into में आप कर सकते हो 12 by 12, फरक कोई नहीं पढ़ता 1 by 5, तो पहले वाले का क्या आगया interest, 57, 600 और दूसरे वाले का, calculator नहीं लाए, देखो calculator होना चाहिए हमारे पास, सिर्फ 36, 7200, तो total हो जाता है, 64, 800, 64, 800, अब बात करते हैं, सर हमें जो काम कर रहे हैं, हम कर रहे हैं 20 और 21, तो सर चेक करना होगा, 20-21 में loan was repaid or not, तो ये house number 1 के लिए कहानी थी, house number 2 की कहानी नीचे, अलग से उसने दे दी है, तो सर कहता है, half was repayment, question में कुछ नहीं बोला, entire loan of interest, current, previous year, outstanding सारा, outstanding है हमारा, तो सर यहाँ पर हमारा, एक तो PCP जाएगा, एक current year जाएगा, PCP में आ गया 64, 800, और current year का आ जाएगा हमारा, current year का कैसे निकालेंगा सर, current year का निकलेंगा 3,00, क्योंकि 3,00,000 ही कर जाए, current year में, तो into 12%, तो 36,000, सर की, चुकि यह let out है, तो कोई boundation है नहीं, 36,000, तो यह आ गया, एक लाग, 800 रुपे, ठीक है, अब दूसरे के loan की बात कर लेते हैं, सर दूसरे के loan के लिए जगह बना लेते हैं थोड़ा, चलिए हो जाए, start, चलिए हो गया, सर दूसरे का loan बना लेते हैं, yellow color से, loan 2 की बात कर लेते हैं, ठीक है, ऐसे ही समझ लेते हैं, कहता है, municipal tax paid की है, यह सब तो irrelevant है, there was two construction, 31,18 को हुआ start, loan इसने लिया, 14,14 को, अब देख रहें, construction करा था, 31,18 में, लेकिन loan लेके बैठा हुआ था, वो 14 में, तो हम यहां से loan taken की date यही लेंगे, 14,2014 में, ठीक है, 14,2014, इसके बाद कहता है, interest payable was, interest जो payment किया है, हमने, अच्छा, बच्चे जोईन होगे, मैंने ध्यान भी नहीं दिया, अभी शेक, अभी सारी बाते बता देते हैं, जितने बच्चे new student है, सारी चीजे बता देते हैं, ठीक है, 14,2014, 14,2014 में, interest payable 10% per annum, entire loan of interest, current year, और previous year outstanding, outstanding, सारा outstanding है, सर घर कब complete हुआ बनके, यहाँ पर मुद्दे की बात यह है, तो कहता है, सौरी, यहने constructed है, constructed का मतलब सर घर बनके complete हो गया, तो सर इस दिन loan लिया, इसके बाद हमारा घर बरके complete हो गया, 31 को, तो सर देट इस, 31,2014 की बात करें, तो यानि यह 17,18 बनता है, तो 17,18 की हमें चिंता नहीं है, हमारा PCP होगा, 31,3,2017 से लेके, तो सर यहां से यहां तक देखें, तो 14,15, 15,16, और 16, 17, सर 36 महिने हो जाते हैं, बड़ी सीधी सी बात है, loan ले रख था है, इसने 8,00, तो 8,00, केंटू में, rate इसका अलग था 10%, और इन्टू में आपका, 36 बटे में, 12, इन्टू में, 1 by 5, थोड़ा और side कर दिया जाए इसको, क्योंकि वो तो चाहिए नहीं, यहां visible करवाना ज्यादा important है, कितने आ गई है, 48,000, और प्लस इसमें जोड़ देंगे, current year का, that's its 8,00, इन्टू में 10%, चोकी है, 80,000, तो हम यहां पर अलग अलग दिखा दें, तो 1,00, तो sir, यह आ जाता है हमारा, हम्हम्हम्हम्हम् काफी बच्चे सिव्दास पर भी पढ़ते हैं, 57,000, और यह 128, वो भी negative, तो अगर income from house property निकाले हैं, फ्रॉम आई एच्पी, देट इस 57,400, प्लस माइनस का 128, माइनस 128, आगे हमारा सत्तर छे सो, अब फटा फट आंसर को भी वेरिफाई कर लीजिए, आंसर भी वेरिफाई कर लीजिए, है किसी के पास 10 यह, ओनर्स का बच्चा, यह ओनर्स के टैनियर का सवाल है, यह हमने अभी किया, सवाल नंबर, कौंसे सवाल यह, साथ, साथ, किलियर है तो बताईए, सतर छे सो का लॉस, सर सेक्शन चबबिस नहीं पढ़ाया, हाँ सुभह करवा देंगे, सेक्शन चबबिस हमारा जो है, करा देंगे बिल्कुल, अब कुछ बच्चों से बाते कर ले, कुछ बच्चे कह रहे हैं, कि सर हम न्यू स्टूडेंट है, साथे ग्यारा बजे, टाइम चेंज नहीं हो सकता, खुशी यह ना, आपको रिकॉर्डिट फॉर्मेट में मिल जाएगा, और साथे ग्यारा का देखो, अब ही मेरे पास देखो, दो तिन बर्डन आ गया है, एक तो तीस तारिकों पेपर है, एफम का, समेस्टर पाँच में, जब आप समेस्टर पाँच में जाओगे, तो आपका आज फानेशल मेनेजमेंट होगा, उसका तीस कोई है, तो आज तो 21 तारिक हो गया, 9 दिन बाद पेपर है उसका, तो उनका स्लेबर सुल्डेटी तो कंप्लीट हो गया है, 10 दिन पहली, लेकिन अब उनका सोच रहा हूँ मैं, डेली टेस्स सेरीज या रिवीजन चार्ट, उसमें भी टाइम जा रहा है, तो सुबह टाइम मैं निकाल के इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये अपने लिए मैं एक तरीके से बैक अप बना रहा हूँ, कि जितने बच्चों ने कोर्स लिया हुआ है, उन सभी का स्लेबर स्टाइम पे कंप्लीट हो, आपके पास अगर टाइम अविलिबल है इस बैच में आने के लिए, तो मुस्ट वेलकम आप आ सकते हैं, लाइब सेशन होता ही, आप कोईरी भी पूछ सकते हैं, बट अगर इन केस आप कॉलेज जा रहे हैं, या फिर जॉब पे है कोई बच्चा, तो आपको recorded format पे मिलेगा, और ऐसा नहीं है कि अगर आपको recorded मिलेगा, तो इसके doubt session नहीं होंगे, इसके भी doubt session आपके होंगे, तो उसके tension नहीं लेना है, कुछ बच्चे सिवदास के application पे होते हैं, तो उनको तो मैं सारे questions ये वाले provide कर देता हूँ, तो उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं, वो तो recorded ही होती ही, वहाँ पे live का option है ही नहीं, तो बस एक यही है, sir, slaves मेरा target है 15 तारिक तक खतम कर देना, क्योंकि एक ये दो तारिक से जो है, दो तीन तारिक जो भी बनता है next month का, regular शाम को भी हो जाएगी, सुबह भी लूँआ, तो आप इसली हम खतम कर पाएंगे, slaves को, बस आप ये ध्यान रखना, कि जो classes डाल रहा हूंना है, daily basis पर, जो बच्चे स्टार्टिंग से connected है, वो तो भाई चोड़ना नहीं, कहीं आप सोचो एक हफते वेट कर लेते हैं, आप बेशक बिमार हो, तो आप टूशन तो नहीं आ रहे, आप वीडियो जरूर देखते रहिए, और अपना homework और classwork कम्प्लीट करते रहिए, slaves आपको पता नहीं चलेगा, ज़्यादा hamper नहीं होगा, लेकिन last में करेंगे, तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, मेरे खाल से, salary कितना बड़ा chapter था, फिर capital gain भी अभी चल रहा है, house property भी तो धीरे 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 थोड़ा सा न, ये tough होता जाता है, साड़े 11 का time है, अभी साड़े 11 ही रखेंगे फिलाल के लिए, क्योंकि उसके according, और मैं बता दू, कुछ दिनों तक live session नहीं होंगी, आपकी live session 28 तारिक से लेके, यानि 28 से लेके आपका, आप मान के चलिए 28 के बाद 29, 29, TTS में साइद कितनी classes हो रही है, एक या दो class आपके छुट्टी रहने वाली है बीच में, लेकिन मैं उसके लिए record करूँगा लेक्चर, आपका time खराब नहीं होगा, मैंने बोला 12 तारिक तक कीरती खतम हो जाएगा, आपका syllabus no doubt, और 15 तारिक तक मेरा target है, क्योंकि फिर मेरे उपर बहुत बड़ा burden आ गया है, semester 1 का भी semester 1 के भी काफी बच्चे हैं, तो उनको भी अभी देखना है, तो मैं आप लोग का syllabus भी खतम करूँगा और test भी, test लेने का, अभी हमने एक implement किया है test लेने का, जैसे class होता है न, class के बाद आदे घंटे का test, regular basis पे, regular basis पे अभी मैं semester 5 के साथ ले रहा हूँ, ऐसे आपके साथ भी test लिया जाएगा, आगे चल के, और जो बच्चे सिवधास पे होंगे, उनको YouTube पे test देना पड़ेगा, तो चलिए अगले question पे चलते हैं, हम चलेंगे, तो एक और नई सवाल पे चलते हैं, पहले पढ़ लेते हैं, अगर आपको पढ़ने के बाद समझ में आयता है, तो comment में लिखती जाएगा, यह सर यह हो जाएगा, तो हम अगले question पे चले जाएगे, उसी क्या कोड़ी, ठीक है, चलिए सर, question में कहता है, आर ओन अब बिग हाउस, बहुत बड़ा घर है, कोई बात ने सर, ता हाउस 3 इंडिपेंट अइडिन्टिकल यूनिट, और सर घर के 3 यूनिट है, यानि कहने का मतलब है सर, यह मेरे पास एक बहुत बड़ा घर है, और घर के 3 हिस्से हैं, तो कैसे 3 हिस्से करा जाएं, तो यह लो, यह होगे 3 यूनिट, यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, ठीक है सर, कहता है यूनिट, यूनिट 50% फ्लोर एरिया, is let out for residential purpose, monthly rent आपका 16,000, कहता है यूनिट 1, यूनिट 1 जो यूनिट है ना जैसे, इसका भी कहता है कि 50% हिस्सा, यानि इसको भी तोड़ दिया इसने, इसका 50% एरिया जो है, उसको इसने let out कर दिया, समझे रहे हैं, इस वाले को let out कर दिया, यानि यूनिट 1 का आधा वाला let out है, और उसका किराया इतना है, और सर, this house, however used by him for residence purpose, कहता है कि, this unit is however used by him for the residence purpose from January 2021, तो January से लेके March तक इसी घर को, इसी portion की बात करता है, यह SOB हो जाता है कुछ समय के लिए, ठीक है सर, a sum of 1000 could not be collected from the tenant, और tenant से उसे ये पैसा मिल भी नहीं रहा, कितने रुपे, 1000 रुपे, तो यहीं पे 1000 रुपे हमारा पे unrealized rent भी हो गया, unrealized rent, you are लिखती है मैंने, समझ रहे हो, दुबारा सवाल को पढ़ लेते हैं, घर है, घर का residential unit है, हमारे तीन और उस unit 1 का 50% floor area is let out residential purpose on a monthly 16,000, this unit, यही 50% unit जो था हमने क्या कर लिया, residential purpose के लिए ले लिया, और 1000 मिले भी नहीं, चलो भईया, दोनों चीज़े हैं यहां पे, unit 2 का 25% area could be used by him for the purpose of residence, unit 2 के अंदर just 25% area, यह तो SO हो गया sir, यह 50 मत मान ले न, यह SO है, self occupied, ठीक है न, यह area self occupied क्या देता है, use for the purpose of residence, unit 3 का 25% is used by him for the purpose of business, sir, unit 3 का 25% area, यह business के लिए हो रहा, तो आपको याद होना चाहिए, house property के definition section 22 में कहा गया है, कि अगर आप अपने घर को अपने business के purpose के लिए use करेंगे, तो वो house property के अंदर taxable ही नहीं होगा, वो PGBB का पार्ट बन जाता है, हाँ, आपका घर कोई और किराये पे ले के वहाँ business करें, तो वो तो हमारा house property का taxable माना जाएगा, तो sir, यहाँ तक बात करें, unit 3 तक हो गए है, other particular of the area, जो other particular of the area है, particular of the houses area, municipal value आपका दे रखा है, municipal tax दे रखा है, repair दे रखा है, ground rent दे रखा है, land revenue, insurance, जो किसी काम का है नि, interest on the borrowed capital, municipal tax आपका given है, interest आपका borrowed capital for payment, interest on borrowed, borrowed for payment of municipal tax, हमने municipal tax pay करने के लिए, देखे, question कैसे घुमाया, भई आप municipal tax pay करते हैं, तो आपकी मर्जी यह कहीं से भी करिए, इसने कहा कि हमने municipal tax pay करने के लिए, हमने क्या करा है, एक loan लिया है, law कहता है, आप यह तो घर को बनाने के लिए लिजिए, या घर को repair करने के लिजिए, अब घर के taxis को pay करने के लिए loan लिए, तो उसका allowed law में mention नहीं है, ठीक है न, इसके बारे में law में कहा नहीं गया, income of our business, आर का एक business income भी यहां से आता है, इस सवाल के अंदर आप देखेंगे, तो बड़ी सारी चीज़े बोली गए, यह बच्चे कह रहे हैं, वीडियो लेग हो रही है, अभी ठीक कर देते हैं, रीफ्रेस करके, पहले तो आप सवाल देख लिजिए, इसमें काफी सारे points बोले गए हैं, यह एरिया, 50% एरिया, 25% एरिया, अब इस identical unit को तीन भाग में जो बाटा गया, मैं थोड़ा सा clear कर दूँँगा इसको, so that आपको थोड़ा सा point clear हो जाए, पहले यहां तक देख लिजिए, सर 50% first पूरा unit है, बिल्कुल बिल्कुल, मैं वही चीज़ आपको समझाना चाहरा हूँ, तो अब देखिए, अब सवाल में confusion कहां आती है, मैं दोनों चीज़े लेके चलता हूँ, अब सवाल में confusion आती है सर, इनके बारे में कुछ नहीं बताया, जो आप लेके चल रहे हो, इसके बारे में कुछ नहीं बताया है, तो इसका मतलब सर, सवाल में जो है, कहता है, unit 1 50% of the floor area, अब यहाँ पे एक word मेरे से पढ़ने में, थोड़ा समिश्टेख हो गया, floor area, floor का मतलब हो गया सर, that is a floor area, पूरा, तो इसका unit 1 जो है न वो आधा है, यह है, यह है unit 1, ठीक है न? और जो other है वो 25 पच्च्च्च्च्च्च्च्च्च है, यानि यह कहानी बनी होगी, क्योंकि बाकी एक बारे में नहीं बताया, सर यह वाला let out हो गया, यानि जो कहानी है न मैं simple सी बात करूँ, तो यहाँ पे यह line नहीं है, करेक्ट अब समझ में आया है आपको यानि ये पूरा एरिया ही है और मुंसिपल वेल्यू सब एरिया के बेसिस पर क्या होगा डिवाइड हो जाएगा चलिए सवाल को एक बार थोड़ा सा तो स्टार्ट करें so that हमें पता चले कि करना क्या है एक्चुल में वैसे तो पता ही ये कितने पार्ट में बाटना है तीन पार्ट में दो पार्ट में ही बाटेंगे एक्चुल में तीसरे पार्ट में क्यों नहीं बाटेंगे क्योंकि वो किस परपस के लिए है बिजनस और business purpose के लिए house property का नहीं है business income के लिए अलग page पे हम करेंगे का कुछ बच्चे confused हो रहे होंगे मैं दुबारा question पढ़ देता हूँ एक बार question में जो मैं area को लेके चल रहा था कह रहा था unit 1 50% of the floor area मुझे लगा के 3 unit है उस unit का 50% part कह रहा है लेकिन आगे देखा तो बागी remaining unit की कोई बात नहीं कर रहा तो इसका मतलब सर ये unit 1 ही 50% है ठीक है ना सर simple सी बात है यहाँ पे unit 1 और unit 2 लिख लेते है unit 1 unit 2 सबसे पहले हम mark कर लेते हैं यहाँ पे कहता है municipal value 384 municipal value 384 तो 50% area यह होगा और यह वाला area कितना होगा 25 सर 384 का 50% निखाल लेते हैं बागी का area business में चला जाएगा न 384 192 और सर दूसरा area अब दूसरा area जो था 25% उसने क्या कहा unit 2 self occupied था यह पूरा का पूरा तो इसका वैसे low नहीं तब भी चलेगा और यह वाला area let out है तो सर इसका अगर देखा जाए तो 96 आ जाएगा बस calculation कर रहे हैं municipal value के बाद अब आगे चेक करते हैं सर question में और कुछ है क्या बस municipal value के बाद municipal tax paid कहता है 32,000 repair कहता है और उसके बाद rent कहता है land revenue paid कहता है insurance कहता है और तो कुछ नहीं कह रहा है हाँ पे GAV that is 192 और 96 ठीक है अब यहाँ पे हम नहीं GAV थोड़ी बनेगा अब यह ट्रिपल र भी लेगे न यही बन जाएगा जाके ट्रिपल actual rent receive and receivable sir actual rent receive and receivable कहता है 16,000 रुपे किराय पे दिया और जिसमें से 1000 मिले नहीं चलो भाई साब और हमने जनवरी से लेके मार्च 3 महने किराय पे रखा 16,000 किराय के हिसाब से देखा जाएं तो 16,000 इंटू में 9 होंगे और इसमें से माइनस कर देंगे हम 1000 रुपे तो हमारा 16,000 इंटू में 9 माइनस में 1000 143 सर अब चेक करना पड़ेगा उनके रूल से उपर जायता है नहीं जाता 16,000 होता तो तो 16,000 इंटू में 12 करते तो डेफिनेटली 192 ही बन रहा है यानि हमने गवर्मेंट के साथ कुछ ऐसा नहीं किया जिससे की गवर्मेंट परिशान हो पहले यहां तक देख लिजे सर प्लीज बता दो क्लास की टाइम कितने बज़े है क्लास जो है कैपिटल गेन की क्लास कल साम को TTS में साम को 7.30 बज़े होती है 9.30 वो फिक्स टाइमिंग है और ये वाली जो टाइमिंग है वो एक्स्ट्रा चल रही है आपके सारी टाइमिंग पहले यहां तक देखिए कोई डाउट सर रेंट एक वार फिर से बता दो कैसे है ओके मैं रेंट बता देता हूँ मैं इसे मिटा के फिर से बता देते हैं बच्चे पूछ रहे हैं मुझे लगी रहा था डाउट आ सकता है तो रेंट का देखिए मैं पढ़ देता हूँ कहता है जो unit हमारा 1 है उसने दे दिया किराये पे monthly rent 16,000 था तो that is अगर हम चेक करें तो 12 से multiply करना था लेकिन कहता है this unit however used by the residential purpose उसने अपना ये unit residential purpose के लिए use कर लिया और March से यहां तक इसने March से लेके यहां तक use कर लिया और 1000 रुपे उसका खाली रह गया 1000 किराया मतलब मिला नहीं किरायदार तो थे मिला नहीं अब सबसे पहले बताईए घर वेकिंसी था क्या नहीं था तो हमने वैसे किराये कितने महीने लिया होगा सर 16,000 किराये पे है तो जनवरी के बाद तो मैं खुद रह रहा हूँ तो मुझे किराये मिला ही नहीं होगा तो that is कितने महीने होगे यहां पे 9 महीने कितने महीने होगे यहां पे सर 9 महीने होगे यहां तक सब कुछ समझ में आ रहा है सर अगर ये 9 महिने हो गए है तो इसके साथ ये किराय तो मुझे मिल गया होगा लेकिन इसमें से 1000 रुपे मुझे नहीं मिला होगा that is कितने आगे 143 अब कहता है कि जब आप partly self occupied और partly let out on the basis of time तो normal calculation जाएगा ठेक है यही सीख है तो यहाँ पे जो आजाएगा हमारा GAV निकालेंगे हम और सर GAV क्या आजाएगा यहाँ पे normally 192 दोनों में से जो higher होगा है और यह 0 हो जाना है less कर देंगे सर MT MT paid भला की इसने कितने किये है 32,000 और that 32,000 will be divided into 3 units तो इसका 50% होगा तो इसका आएगा 16,000 और यहाँ पे तो allowed है ही नहीं बिजनस इंकम तो हम last में निकालेंगे बताईए समय क्या एर असेस्मेंट यह 21 बाइस है क्यों होगा 22 कैसे होगा बताओ जनवरी में खुद रह रह रहा है मार्च सेमी यर तो है यह 21 रह गया बस यहाँ पे यह है आर असेस्मेंट यर 21 हाँ तो वो 21 है तो दिक्कत के लाँ ठीक है बिल्कुल एमटी का भीशे कभी फिर से बता देते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एमटी का पहले आप सिर्फ एमटी को छोड़ के उससे पहले का आप देख लिजें एमटी को मैं भी समझा देता हूँ एमटी को छोड़ के बाकी देख लिजें अभी समझा देते हैं फिर चली मैं एक बार फिर से समझाने की कोसिस करता हूँ थोड़ा पेचीदा कोस्टन है तो जब तक क्लियर नहीं हो जाता आप जब तक नहीं बोलते का सर्फ पूरा समझ में आगे तो मैं आगे बढ़ूँगा नहीं ये रहा मेरा एक एरिया इसको भी मिटा देते हैं चली आपके लिए और मैं इस कोस्टन की पहले पूरी समरी बनाऊँगा तब जाके आपको अच्छे से क्लियर होगा ये मेरा पूरा एक एरिया है इस एरिया के तीन टुकडे हैं पहला टुकडा है इस एरिया का 50% जिसको हमने लेट आउट किया है जिसको हमने लेट आउट किया है इसके बाद इस बचे हुए के दो टुकडे कर दिया इन्होंने एक 25% एरिया और एक 25% एरिया ये वाला एरिया सेल्फ उक्यूपाइड है और ये वाला एरिया बिजनस में ले लिया अपने बिजनस में इस एरिया की बात करें हम तो एक चार से लेके 31-12 तक वो लेट आउट रहता है 16,000 के महिने की किराये पे यानि सर 9 महिने तक बागी के 3 महिने जो बच गए 1-1 से लेके 31 मार्च तक वो एसो कर लेता है यह तो सर जो हमें इस वाले एरिये से किराये वसूला होगा हमने ये वाला वसूला होगा इस किराये में से भी 1000 रुपे मेरे पैसे मर गए मर गई का मतलब मेरे पैसे मिले नहीं तो 1000 माइनस कर दिया इसका मतलब मुझे total receive हुआ 43 अब GAV आपका यह आ गया अब municipal tax सभी area में divide होगा equally municipal tax कहता है sir 32000 का payment हुआ है तो यहां का area का बनेगा 16 इस area का बनेगा 8 और इस area का बनेगा that is empty है न यह क्या हमारा empty तो sir अगर यह empty हमारा पूरा बनता है तो इसलिए हमने यहां के लिए empty कितना ले लिया 16000 रुपे पहले अब बताए यह municipal tax तक समझ में आय नहीं है sir GAV 143 अच्छा GAV कह रहे हैं के sir 143 है रहमन का कहना है नई GAV 143 मैंने यहाँ पहले लिख दिया था यहाँ पे GAV जो होने वाला है न वो होने वाला है क्योंकि higher का concept आएगा क्योंकि जब vacancy होता मतलब जैसे 3 मैंने तक अगर वो खुद रह लिया तो higher ही चलेगा भई अब कुछ रूलाज नहीं अगर वो vacancy का case होता तब फिर हम lower वाला case लेते हैं ठीक है न तो इसलिए यहाँ पे यहाँ आ गया ठीक है न वेकेंसी नहीं है यहाँ पे self occupied है इसलिए चलिए सर यहाँ पे निकाल लेते हैं फटा फट से NAV NAV1 76 इसका 0 माइनस में MT MT तो हो गया माइनस 24 24A 30% 52 800 ठीक है सर इंटरस का deduction इसको नहीं मिलेगा सर क्यों नहीं मिलेगा इंटरस इंटरस इंटरेशन सर विकॉज औफ इसने लोन लेके पेमिंट किया है घर नहीं बनाया इसने कुछ और काम किया लोन लेके तो उस इंटरस का deduction नहीं मिलेगा तो कितने बच गया है हमारे यहाँ पे taxable HP कितना आ गया बताईए ये लोग calculator लोग मुझे बताते जाने कितने एक लाख एक तेईस दो सो अब लगता है अगले बार से फीस में ही calculator का जोड लूँगा तो लेके आएंगे ये आगे एक तेईस दो सो HP अब इसने टोटल income पूछा है सर यहाँ पे business income भी है यहाँ पे business income भी है इस बात को ध्यान रखना है यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत एक और point को मैं यहाँ पे explain करना चाहूँगा नहीं वो सारी चीज़े भी करेंगे सर एक और point अब मैं एक बार यहाँ तक अगर समझ आ गया तो मैं थोड़ा सा और इसको detail में ले जाओ पॉइंट को सभी को clear है yes और no बोल दीज़े यह point यहाँ तक सब को clear है interest नहीं होगा बिलकुल interest नहीं होगा क्योंकि interest loan इसने घर बनाने के लिए repair के लिए नहीं लिया है हर किसी को clear है फटा फट बता दीचे चलिए अब सवाल आता है के sir यह जो हमने यहाँ minus किया है ठीक है suppose हम इसको यहाँ minus ना करते यानि हम इसको minus ना करते तो हमारा यह आता 140 और तब भी sequence यही चल रहा होता यानि जो किराया हमें मिला नहीं है या तो government ने मुझे बोल दिया है कि इस बार 1000 रुपे से कम income पे tax देना या तो यह बोल चुका है या government बोले हम नहीं मानते कि तुम्हें किराया नहीं मिला होगा rule number 4 फिल फिल नहीं किया होगा अगर मैं यहाँ पे 1000 रुपे minus करता हूँ तो क्या मुझे इसका benefit मिल रहा था या नहीं मिल रहा था नहीं मिल रहा था टेक्स का तो scenario यही था आपको तभी इस 1000 रुपे का benefit मिल सकता है जब आपका एक 76 के जगह पे क्या आ जाए एक 75 समझना बातों को आप यानि सार जब कभी भी आपका unrealized rent होगा current year का एक तो unrealized rent था पिछले साल का जो कि हम सीधा क्या करते थे add back करते थे जब recover हो जाता था यहाँ recover नहीं हो रहा unrealized rent हो रहा है तो जब कभी भी आपका unrealized rent होगा न तो आप क्या करेंगे उसको आप GAV में से minus कर देंगे उसको किस में से minus कर देंगे GAV में से in case आपका higher यह हुआ तो लेकिन माने लो अगर higher यह हो रहा होता समझ रहे हो अगर suppose करो यह बन रहा होता हमारा 2,5,000 2,5,000 और 1000 माइनस करते तो कितना आता 2,00,000 तो उसके इसाब से तो higher आता 2,4 2,4 के बाद सारस नेरियो क्या benefit मिल चुका है मिल चुका है तो यहां सर आप समझिए गए इन बातों को बात क्या है कि अगर हमारा higher बन जाता है सरकारी value तो ऐसे situation में मैं लिख देता हूँ if higher आपका government value आप government value से समझ जाना मैं किसकी बात कर रहा हूँ तो हम unrealized rent को minus करेंगे आप GAV में से minus कर दीजिए यानि GAV के बाद ही minus होना चाहिए लेकिन अगर आपका if आपका government value मैं अपनी language में बोल रहा हूँ और टूटी फूटी लिख भी रहा हूँ लेकिन आप जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ इस चीज़ों को आप अपने language में लिख जरूर लिजेगा अगर higher lower हुआ तो unrealized rent का कोई treatment नहीं होगा वो वहीं पर minus होके हो जाएगा समझ रहे हो ना बात को समझ में आई किया बात आपको समझ में आई बात आपको तो यहाँ पर देखा जाए तो हमारा अगर अब एक condition और आता है आप मान लो जैसे मैंने इस सवाल paper में कर लिया गरबड हो गया अब तो अब मिटाएंगे काटेंगे मेरे पास तो मिटाने का option है यहाँ पर एक आपको इपास चलाकी होने चाहिए पटाफ़ट note दाला जो SSC है उसने rule number 4 satisfied नहीं किया जैसे ही यह note डाला तो examiner समझ जाएगा इसका मतलब आप इसको इसका deduction तो हमारा ये वाला जो answer है पूरा सही रहेगा change करने की ज़रत कई बार हमसे करते करते कुछ provision की गलती हो जाती है तो पढ़ लो क्या इसके लिए note बन सकता है ऐसे करना है हाला कि 10 year के अंदर मैंने यहाँ minus करके दिखाया है यहाँ पर मैंने क्या करा है 16,000 रुपे तो इसका minus हो गया और यहीं minus कर दिया मैंने unrealized rent जो की 1,000 और इसको बना दिया मैंने है कितने? 175 और यह आगया हमारा सर कितने का बताइए 30% क्या आगया change हो जाएगा 52 और taxable यह हो गया HP की income अब हमारा business की income की बात भी करना है तो business की income की बात के लिए मुझे यहीं जगे बना के फटाफट करके दिखाना होगा आप लोगों को क्योंकि अगर मैं दूसरे page पर गया तो फिर मेरे लिए थोड़ चलिए business income के लिए इधर जगे बना लेते हैं हाला कि tenure में इसी के नीचे करके दिखा रखा है लेकिन वो छोड़िए आपको तो बस concept पता होना चाहिए और format वही follow करना है चलिए सर business income थोड़ा तिकनिस बढ़ा लेते हैं हम business income की बात करें तो business income में सवाल में क्या कहता है सर business income के अंदर सवाल में कहता है सर जो business income है चार लाख एकसट हजार दोसो बिजनस income और 61,200 लेकिन इस business के लिए जो भी खर्चे होंगे सब माइनस होंगे मानलो आपने एक 10 रुपे का आलू 12 रुपे में बेचा तो जो किराया होगा वो भी तो माइनस करोगे उसमें से तभी तो net profit निकाल पाओगे आपने ये वाला unit जो था rent पे ले रखा था इसके लिए आप rent payment कर रहे होगे इसके लिए आपने बहुत सारे चीजों का payment किया होगा तो वो सारे चीजे आपके business के लिए क्या माना जाएगा as a expense और वो सब चीजों को मैं business में से क्या कर दूँगा minus कर दूँगा तो यहां से जो जो खर्चे होंगे वो सब माइनस करूँगा तो क्या क्या खर्चे हैं सबसे पहले देखिए यहां पे आपका है municipal tax तो MTB आपने payment तो किया है तो आठ हजार यहां से माइनस करो सर allowed है ये उसके बाद सर municipal tax के बाद क्या कहता है ये रिपेर रिपेर करवाया आपने खर्चा है तो रिपेर लेकिन सर रिपेर कितना माइनस होगा स्रिफ 25 परसेंट एरिया का जो कि 25 परसेंट एरिया का होगा कितना 10 हजार रिपेर के बाद क्या है सर ग्राउंड रेंट Ground rent भी 16,000 है तो Ground rent Ground rent Sir, Ground rent कितना है हमारा ये भी 25% या निस सब 25% ही खर्चा मिलेगा क्योंकि 75% तो बागी एरिया पे है तो कितना आएगा ये 4,000 4,000 सब माइनस करतेंगे Ground rent के बाद Land revenue Paid हमने कोई paid किया है revenue को expense paid कर दिया कितने का paid किया इसको कर तो 25% कितने आ रहे है 24,50 Sir, इसके बाद और क्या payment किया है insurance premium 16,000 तो ये भी minus होगा Sir, 16,000 का हर किसी का 25% आप मैं करके दिखा देता हूँ confusion न रहे कितना आएगा 4000 अब आगे कहता है ये आ गया कहता है interest on borrowing payment of municipal tax अब इसको देख लेते हैं पहले यहां तक देखे कोई दिक्कत है और कहता है our business income दे दिया without debit the rent other आपका identical expenditure including the admissible depreciation of 16,000 रुपे on the one-fourth portion of the house तो सर्डप्रिशेशन भी minus हो जाएगा कहता है इस area के लिए 16,000 का depreciation है तो सर्डप्रॉफिट कैसे निकालती हो अब हमेशा net profit में से क्या depreciation minus करती हो नहीं करते बताइए इसलिए हमने क्या करा है हाँ यहां पर minus कर दिया है यहां तक बताइए कोई दिक्कत यहां तक कोई दिक्कत है क्या समझ में आ रहा है आगे कहता है सर इसने ना interest भी paid किया है तो सर जब interest paid करेंगे that is a business expense तो business expense है तो यहां से interest भी minus हो जाएगा आपका 24A जो B है न वो कहता है कि आपका interest house property में से तब minus करने दिया जाएगा जब आपने घर बनाने ये repair के लिए है business कहता है कि आपका कोई भी ब्याज हो अगर business को चलाने के लिए हो रहा है किसी भी type का तो आप minus करेंगे अपने खर्चा माने के तो चो खर्चा मानेंगे तो कितना interest दिया था हमने 14,000 का 25% कितना आएगे 300 अब total कर दिजिए इसमें से सब को minus कर दिजिए that is business income चार तो ये हो गया business income question में क्या पूछता है determine the taxable income tax liability note तो taxable income क्या होगा taxable income के लिए एक और format यहाँ बना लेते है so taxable income income from हच पी हच पी एक बाइस और इंकम फ्राउं पी जी बी पी चार सत्ताइस छे सो सट टोटल कर दिजिए पांच पचास पांच पचास business income एक बार बता दीजिए देखे business income में जितने भी आपके business के खर्चे होंगे वो सारे के सारे सिंपल सी बाते देखे अभी हमने वैसे पी जी भी हलाकी किया नहीं है मुझे पता था कुछ बोलते हैं जी पी तीन लाग अब इसमें से सारे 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 खर्चे माइनस करोगे है ना एक एक करके सारे खर्चे तो यहाँ पे खर्चा rent भी होता है यहाँ पे खर्चा interest भी होता है यहाँ पे खर्चा municipal tax भी होता है यहाँ पे rent revenue भी होता है यहाँ पे खर्चा insurance भी होता है सारे खर्चे तो सारे खर्चे मैंने वही करा, बिजनस से माइनस कर दिया, जो कि आ गया हमारा निकल के, समझ रहे हो, तो अब जो income आया है, इसके उपर हमें tax देना पढ़ता है, जो कि हम PGPB में तो पढ़ें गई, तो वही चीज़ें यहां पर मैंने करके दिखा दिया आपको, कि हमने पह नहीं हुआ है, तो हमने इसको माइनस करके पहले correct किया, और उसके बाद हमने इसको निकाल लिया है, बताइए सवाल में कोई दिखकत, clear है आपको खुश्बू, चलिए, अगले सवाल पर, हाँ, ये भी पढ़ लेते हैं, कहता है सर, एक्स के पास, residential house property, it has two equal identical unit, अगें सर, identical unit का आगया, दो identical unit कर लेते हैं, अभी बताएगा area, unit 1, self occupied, पताया है नहीं, तो हम मान लेते हैं, दो identical unit हो गया, unit 1 है ये, और ये unit, ये एस सो हो गया, आगे बताएगा वो, X, and for the residential purpose, unit 2, rent being let out for the, तो ये हो गया, LO, और इस let out को कहता है, rent of 2 month could not be recovered, unrealized rent हो गया, municipal value of the property, 130, standard rent आपका दे रखा है, fair rent भी दे रखा है, municipal value भी दे रखा है, 12% which was paid by X, municipal tax को, X other expense of the various being, the repair किसी काम का नहीं, insurance किसी काम का नहीं, interest on borrowing, एक आठ को construction और आपको कहता है, interest on capital, बोरोड एक 2008 को for the construction property, और ये था हमारा कितने का property, पांच लाग का, अब देखें यहाँ पर बात है, construction the property, रुपीज 5 लेक, अब सबसे बड़ी समस्या ये है इस सवाल में, चलिए हम आगे पढ़ेंगे, तो अभी clear करेंगे इस सवाल को, कि क्या चीज़े point है, find the income assessment area, assume इसका income from other sources भी है, हाला कि सवाल इस type का हमने कर लिया है, फिर भी हम इसको कर लेते हैं, चलिए, सारी unit 1, अगर हम unit 1 की बात करें तो tension खतम, क्यों tension खतम सर, self occupied, और unit 2, अब सबसे पहले exam में क्युछ बातों का ध्यान रखना है, अब आपको कैसे पता चला unit 1 कितने percent है, unit 2 नहीं पता, आप क्या करोगे, ऐसे सवाल के अंदर आप इसको दो हिस्से में बातों गई, बातों गई, और दूसरा कोई चारा नहीं है, इसके लिए आपको note देना होगा, कि हम मान रहें कि दोनों unitical equal है या 50-50 percent area है, अब हर किसी चीज़ को 50 percent area में divide कर देते हैं, कहता है हमारा कि यहाँ पर municipal value है हमारा 31, तो कितने आ जाएंगे, इसके बाद कहता है standard rent और fair rent, तो fr है 41, और standard rent है हमारा 1,25, तो यह आ जाएगा हमारा, तो सार यहाँ पर expected rent निकल के आ जाएगा, unit 1 के लिए तो 0 ही रहेगा, self occupied है unit 2 के लिए, अब यहाँ पर 8RRR ले ले लेते हैं, कहता है सार unit को हमने घर किराये पर 6000 रुपे महीने पर दिया था, और into में, अब कहता है 2 महीने का किराये नहीं मिला, है न, तो कितने हो गए, तो सार अब यहाँ पर हम क्या लेंगे, अगर देखा जाए 2 महीने का किराया हमें मिला नहीं है, तो actual देखा जाए, तो हमें लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर self occupied का case है क्या, नहीं है, पिछले वाले सवाल में self occupied का case था, अब यहाँ पर पूरे साल का calculate करके देखो कित इतना बनता है सर, पूरे साल अगर किराये पर रहता है तो 72,000 बनता, लेकिन हमने दो महीने का minus कर दिया, तो अब जो GAV आएगा हमारा, बताइए क्या आएगा, 60 या 62,500, minus कर देंगे सर, और ये GAV आएगा 0, इसके लिए खतम, कहता है, municipal tax 12% which was paid by 12% है, तो 12% what, 12% आपका इसी का होगा, MB का, तो आप MB का अगर निकालते हो, तो 130 का, आपका हाला कि 12% होता है, तो सर, 130 का 12% वो दोनों के लिए होगा न, तो दोनों के लिए इसका हिस्सा निकाल लेंगे, MT का, कितना बनता है, 130 का 12% निकाली है, 15600, 15600 का 50% ले लेंगे न, हाँ, 12% है, 93, पंदरा हजार पांसो और हाफ एरिया का बांट दो इसको टू में तो टू में जब इसको बांटेंगे तो कितना पंदरा छे सो है कितनी बार गलत हो गया है अब इसको हाफ में बाटो बस सिंबल सी बात है आप कहता है इंट्रस्ट ओन कापिटल इंट्रस्ट ओन कापिटल बोरोड ओन एक एक दोहजाद आठ फोर कंस्ट्रेक्शन दा प्रॉपटी प्रॉपटी को construction करने के लिए इसने 5 लाक रुपए का interest फेड कर दिये है अब यहाँ पे सवाल होता है sir आपका यह total interest है? या सिर्फ उसी साल का interest है? या pre construction का interest है? या फिर pre construction का interest है? पहले यहाँ तक देखिए समुझ में आया है अ यहां पर सवाल क्या आते है हमारा interest, कब का है यह, question में कुछ clarity है क्या, नहीं है, तो आपको यहां पर क्या देना पड़ेगा sir, note देना पड़ेगा, यहां पर assumption और note, note क्या देना पड़ेगा sir, यहां पर simple सी बात है, note देंगे, कि यह हमारा इसी साल का interest है, किस साल का है, current year क अगर interest हुआ तो सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं एने भी पटा फट निकालते जाएए माइनस 24 ए फिर माइनस 24 भी सवाल में पूछता क्या है income from हाँ find out income बताना है अब तो होई गया ए बताईए और यहाँ पर आ जाएगा क्योंकि self occupied तो आधा आधा बाटेंगे तो धाई लाग और दूसरे का बताईए क्या इसका बताऊ ने बावन अब इसका 30 परसेंट 15 अब देखिए 24 भी मिलेगा यह self occupied है यह let out है दोनों के हिस्से में अधा अधा चला जाएगा धाई धाई लाइक लेखिन आपको पता है यहाद है self occupied की case में limit restricted था कितना था तो यहाँ पर हम दो लाग ही लेंगे क्योंकि धाई लेना था लेकिन हम ले नहीं सकते तो कितना लेंगे यहाँ पर कोई limit ही नहीं है तो य यहाँ पर दो लाग माइनस का जाएगा और यहाँ देखिए कितना माइनस आता है तो टोटल इंकम भी डिटर्माइन करने के लिए मैं तैयारी कर रहा था दो लाग चार सो साथ तो सर यह HP की इंकम अगर मैं पूछू ना HP की इंकम तो सर HP 1 से भी लॉस है दो लाग का और HP 2 से भी लॉस है हमारा 2,13 तो टोटल लॉस बता दीजिए लॉस आगे ना लॉस प्रॉम एच्पी लॉस फ्रॉम एच्पी कितने चार लाग चार सो साथ यह लॉस है अब अधर सोर से इंकम है तो साथ टोटल इंकम आ जाएगा क्या होगा यह लॉस यह लॉस है समझ में आई बात बिलकुल समझ में आ गई आपको बात यहां पर हमने अजम्शन वगएरा सब कुछ समझ में आ रहा है क्या जो हमारा यहां पर विकेंसी था अन्रिकावर्ड रेंट था हमने क्या माना गवर्मेंट ने इसको अप्रूब्ड कर दिया है यही माना है अगर हम यह मानने के गवर्मेंट ने अप्रूब्ड नहीं किया है तो क्या होगा आंसर में बदलाओ अगर government approved नहीं करेगा तो हमें यहाँ पे इन दोनों में से क्या लेना पड़ जाएगा hire लेना पड़ेगा तो उसके हिसाब से हो जाएगा तो इसके दो answer यहाँ पे बन सकते हैं एक तो जहाँ पे हमने अजंशन लिया कि हमारा unrealized rent government ने approved कर दिया है तब तो हम lower लेके चलेंगे अगर government deny कर दे बोले भईया हम नहीं मानते हैं unrealized rent तुम्हें किराय मिला होगा हमारा तो हिसाब से 62,500 बनता है तुम्हारे हिसाब से बनता है कितना 60,000 तुम गिन रहे हैं तो हम तो 62,500 भी यह आप से कहलेंगे टेक्स लेंगे तो उस केस में आपके जैसे की सवाल में मैंने कहीं करा हुआ भी है कि 62,500 से भी आपका सारा solution किया जा सकता है तो थोड़ा डिफर आएगा कह रहे हैं कि unrealized rent is minus q नहीं करा unrealized rent minus q नहीं किया देखे मैं बता देता हूँ मैंने करा है minus बस देखनी रहा नॉर्मली हमारा किराय पे मकान था 6000 इंटू में 12 और इसमें से दो महने का किराय नहीं मिला that is हमारा 12,000 तो आप जब आप इसको solve करेंगे तो आपका 60 ही आएगा देखिए ठीक है सर इंट्रेस्ट वाला इंट्रेस्ट वाले के अंदर क्या है कि इंट्रेस्ट टोटल दे रखा था पहले हम निकालते थे pre construction period सभी चीज़ का यहां पर इंट्रेस्ट टोटल दे रखा था तो इंट्रेस्ट कैलकुलेट करके हमने आधा-धा मतलब calculate करके दे रखा तो हमने आधा-धा बाट दिया तो अगर आपकी बीच में जोईनिंग है तो पूरा देखना होगा इंट्रेस्ट वाले केस में मैंने बताया था self-occupied के केस में आपको दो लाक maximum deduction मिल सकता है इसलिए धाई ना देके मैंने दो दिया है बाकी को धाई दे दिया क्योंकि वहाँ पर limit है नहीं चलिए question देखते हैं question पढ़ते हैं क्या कहता है कि x की age है 59 on two house related detail below कहता है दो घर है let out कर रख है house number one house number two house number one इसने यहां से यहां तक let out किया है यानि house number one के बारे में कहता है कि जो लिखते जाते हैं हम यहां house number one जो है वो एपरेल से लेखे जुलाई तक let out रहा और august से march तक august से march तक यहां जो let out था और यहां पर था vacant आपका यहां से यहां तक कहता है sir यह था हमारा sorry august से लेके march तक यह self occupied रहा यह line है ठीक है ना self occupied था exam में आया वो कुशन ने 2016 में आगे कहता है दूसरे वाले घर की कहानी कहता है सर यहां से यहां तक june से लेके यानि june से लेके to march तक रहा let out यानि सर अपरिल मई रह गया हमारा कहता है अपरिल में रहा यह vacant और मई में भी क्या रहा vacant April to May that is vacant आपको पता होना चाहिए दोनों में difference है vacant में और आपका self occupied में vacant में हम lower वाला consider कर लेते हैं और self occupied में हम अलग से ले लेते हैं एक सेट चलिए आगे देखते हैं municipal valuation दे रखा है दोनों का fair rent दे रखा है standard rent दे रखा है rent let out कहता है let out period के लिए जो यहां से यहां let out था तो sir 10,000 रुपे महीने किराये पे था और यह वाला 14,000 रुपे महीने की किराये पे था कहता है completion construction 2018 में complete हुआ यह 19 में हुआ municipal tax but not paid अभी तक paid ही नहीं किया तो हमारे लिए irrelevant information है और यह वाला paid कह रहा है तो यह information है एक्स ने बोरु किये 5,000,000 रुपे 10% construction of house no.1 घर एक बनाने के लिए April 17 में तो PCP निकाल लेंगे आगे कहता है compute the net income tax liability कहता है his net income and tax liability for the assessment year 21 assuming that income from business business से यह पैसे कमा रहे है यह also deposit 1,000,000 रुपे public provident fund तो sir 1,000,000 रुपे public provident fund का मतलब ATC activate हो गया है यहां पे made a donation 10,000 रुपे to prime minister relief fund ATG में तो sir यह ATG में वैसे ही बोल दिया अंडर सेक्शन ATG में तो सवाल करते हैं सवाल बहुत आसान हो जाता है यह दो घर है तो अगर है चलिए एक बीस MB के बाद FR देखें तो 90,000 और एक लाग अच्छा ये नो लाग हो गया अब SR दे रखा है हमें 85 और आपका है 14,31 अब SR निकाल लेते हैं expected rent 90 और lower 85 यहाँ पर 120 और lower 120 सर actual rent receive and receivable यहाँ पर आप ध्यान दो तो घर यहाँ से यहाँ April to July let out था August, September August, September, October, November, December, January अच्छा बच्चे करें कुश्चन नहीं दिख रहा है भी दिखा देते हैं यह लिजिए कुश्चन नहीं दिख रहा है तो अब दिख क्या होगा तो कह रहे हैं कि April से जुलाई चार महीने किराये पे रहा तो साथ चार महीने किसके हिसाब से सर दस हजार तो यहाँ पे आजाएगा हमारा चालिस हजार अगले पॉइंट पे देखते हैं हाँ और बाकी सेल्फ उक्यूपाइट था कोई बात नहीं हाउस नंबर टू जून से लेके मार्च तो जून, जुलाई, आउगस, सेप्टंबर, अक्टूबर, नॉमबर, दिसंबर, जनवरी, फर्वरी, मार्च कितने होगे दस महीने दस महीने 14,000 किराये पे रहा तो देट इस बन फॉर्टी बाकी वेकेंट सर जीएवी जीए भी क्या आएगा हम चेक करेंगे इन दोनों में से क्योंकि self-occupied था तो इन दोनों में से higher that is 85 और इन दोनों में से किरायदार खुदी कह रहा है हमारा जादा है तो that is 140 minus municipal tax सर यहाँ municipal tax नहीं होगा क्योंकि due था but not paid लेकिन दूसरे में paid किया है 6,000 तो यह आगे 85 और एक लाख 34,000 यह आगे हमारा NAV minus 24A और minus फिर 24B सर 24A और 24B यह कितना आया यह आगे 25,000 सभी से निकाला न चलिए अभी बाद में निकाल लेंगे इसको पहले interest की देख लेते हैं ठीक है कहाने कहता है इसने loan लिया जो था वो लिया था थोड़ा उबर कर लेते हैं ठीक है यहाँ जगे बिन गई हमारे के कहता है जो loan लिया था वो 5,000,000 का 10% construction और यह घर जो complete हो आना वो 18 को हो गया तो सर इसने loan लिया था कब 14,17 में और घर complete हो गया हमारा 31 मई 18 में तो इस सर 14,17 से लेके 31 मार्च 2018 तक तो घर बना नी और 18 के अंदर 18,19 में घर बन गया तो यह PCP आ गया तो सर loan कितने का था 5,000,000 5,000,000 पे percentage किया था सर 10% 10% सर कितने महिने का 12 महिने का सर 1 by 5 हो जाएगा 5,000,000 10% डिवाइड 12 इंटू में 5 5,000,000 इंटू में 10% डिवाइड 5 10,000 तो सर PCP का आ गया 10,000 कहता है current year में भी loan रिपेड नहीं है loan इस्टिल आउट सेंडिंग तो 50 यह है न तो कितने आ गयी है 60,000 अब निकाल लेते है 85,000 का 30% 25,000 minus 60,000 तो यह आगया 500 रुपे negative ठीक है और इसमें 134 का 30% 40,200 यह तो आएगा नहीं तो minus करके 93,800 चक कर यह answer ERH2 का 1,000,000 आएगा न ERH2 का 1,000,000 आएगा ERH2 का जो rent है वो 14,000 है नंदनी आप देखें इसका 14,000 है यह 14,000 है 14,000 into में 10 ठीक है ठीक है चलिए कहता है इसका total income निकाली है net income और tax liability तो हम इसका net income निकालने के लिए अगले पीच पे चलते हैं यह याद रखना 93,800 और यह है चलिए उपर लिखना है कम्प्यूटेशन टोटल इंकम अफ जो भी था सर्य है कौन था यह एक्स सर्य हाँ income from house property जिसमें से h1 से 500 का loss और h2 से क्या है 93,800 का profit अब income from business क्या था हमारा दूसरा income आपका कहता है income from business छीख है income from business 6,40,000 यह आजाएगा 93,000 sir gross total income आगिया gross total income आगिया plus 6,40 7,33,800 minus reduction minus 80C का minus deduction 80G का sir 80C के अंदर उसने PPF में अकाउंट खुलवाया है एक लाक और 80G के अंदर 10,000 तो sir यहाँ पे एक लाक माइनस और 10,000 यह आगया हमारा taxable income हाँ अच्छा यह 300 होगा मैंने वो minus नहीं किया direct लिख लिया तो 7,33,300 minus 1,00,000 minus 10,000 कितना गे taxable income 6,2 चेक कर लिजे अब ठीक है अब हम निकालेंगे tax liability tax liability में up to 250 nil next 250 at the rate 5% that is 12,000 अब 5,00,000 का हिसाब होगा बाकी कितने बचे सर बाकी बचे यह 6,23,000 है तो बचे गे 1,23,000 जो next होगा 123 इसके उपर at the rate 1,23,000 यह आगे सर यह total आजाएगा प्लस 12,500 सर 87A मिलेगा यहाँ पे 87A 87A की condition क्या है कि अगर आपकी income 5,000,000 रुपे तक है तो मिलेगा तो यहाँ 87A नहीं होगा सीधा प्लस कर देंगे 4% higher education says charge तो 4% आगे यहाँ पे 148 6 प्लस कर देंगे 38,66 38,646 और इसको round off भी कर सकते हो round off करोगे तो 38 640 का text दे दो या 38 650 का text दे दो यहाँ यह round off 10 के multiple में होता है ठीक है तो यह सवाल था हमारा एक exam में आया है वो question चलिए done चलिए हाँ विशेख यही है पूरा कर लेते हैं इसको कहता है Mr. KK on a house municipal value दे रखा है 60% portion let out monthly rent and remaining 40% portion occupied by him for on residence तो सर दो घर हो जाएंगे चलिए 60% area और 40% area यह है let out यह है self occupied कहता है municipal value 4.50 है तो सब कुछ बढ़ जाएगा तो 4.50 आप calculator लेके क्यों नहीं आते हैं calculator आथ निकाल लो इससे जल्दी नहीं होता exam में आदत पढ़ गई न मोबाइल फोन की तो फिर दिक्कत हो जाएगे 270 फटा फट बताते जाएगे जो बच्चे ओफ्लाइन वाले है और 180 चलिए इसके बाद आगे कहता है ये लिया इसने एक जुलाई में लिया लोन 2017 में यानि नेक्स्ट येर एक हाउसिंग लोन लिया चार लाख रुपे का और अट दा रेट 10 परसंट के इसाब से लिया 40 लाख है एक जिरो और बढ़ा देता है फ्रॉम दा स्टेट बैंक ओफ इंडिया ही वास कंप्लीटिड दिसंबर उन्निस और ये घर दिसंबर उन्निस 31 बारा 2019 में घर कंप्लीट हो गया सर बनके अगर ये घर इसका दिसंबर उन्निस में घर कंप्लीट हो गया बनके तो सर PCP जो काउंट होगा हम लोन से काउंट करेंगे न तो लोन हमारा घर स्टार्ट कब हुआ बनना मेटर नहीं करता मेटर ये करता है कि लोन कब लिया गया तो हमारे लिए लोन लिया गया 17-18 और 12 में बिना 18-19 और 19-20 का जो session था उसमें तो घर complete ही हो गया तो वो उसमें तो interest अविल कर चुकेंगे तो वो हो गाई नहीं तो 17-18 में देखेंगे तो July, August, September, October, November, December, January, February, March, पूरे 9 महिने और इसमें 12 महिने तो 9 और 12 कितने होगे सर, 9 और 12 होगे सर, 21 महिने PCP कैता है, the house was completed December, he incurred, और उसने क्या incurred किया, following expense in respect of during the year 50,000 paid by way of municipal tax including 5,000 in respect of 18, sir, 50 का pay किया, लेकिन 5,000 पुराने भी पे किया repair कोई काम नी, ground rent कोई काम नी, fire insurance कोई काम नी, compute his chargeable house property income during loan amount is outstanding sir, loan amount outstanding है, तो हम PCP का हम पहले interest निकाल ले PCP के interest होगा 4,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 चौदा, एक चालिस आ रहा है, एक चालिस, येस, एक चालिस, और करेंट येर का भी इस्टेल आउटसेंडिंग है, तो चालिस लाग के उपर करेंट येर का दस परसेंट, यानि चार लाग, तो पाँच लाग, चालिस आजार का ब्याज है, और ये पूरे घर के लिए है सर, चलिए सर, और कुछ दे नहीं रखा, तो फेर रेंट भी नहीं पता, कुछ भी नहीं पता, और जो लेट आउट किया है, इसने वो 26,000 रुपे महिने के लिए किया है, तो सर कुछ नहीं पता ह यहाँ पर, फेर रेंट, हटाईए, स्टेंडर रेंट भी नहीं पता, सीधा, एक्सपेक्टेड रेंट, सर, इसके हिसाब से 270 होना चाहिए, और ये तो, क्या ही, लेट स्वेल फोकीफाइड है, 8RR कितना है, वो लिख लेते हैं, सर कहता है, 26,000, 26,000 इंटु में 12, 312, जी य सर, जी ये वी, 312, और एकसी, लेस मुंसिपल टेक्स, बताईए, मुंसिपल टेक्स कितना पेड किया, 50,000, तो, 50,000 दो केटेगरी में चला जाएगा, 50,000 का 60%, 30,000, इसमें तो जाएगा नहीं, खटाईए इसे, 312, माइनस 30,000, 280, 2, ये 0 रहेगा, 0, NAV, माइनस 24A, और माइनस 24B, 24B हमारा टोटल बनता है, 5,40,000, अब 5,40 को, दो भागों में बाटना है, 60%, 3,24, और बाकी आगया, 2,16, लेकिन मैक्सिमम लिमिट कितना है, 2,00, अगर आप इसका 40% निकालेंगे ना, तो that is 2,16,000 आ रहा है, लेकिन मैक्सिमम लिमिट तो 2,00, ही है, तो 282, sorry, 282, minus 3,24, हाँ जे, अच्छा, 24A तो रही गया, 84,000, minus 3,24, sir, 1,26,000, 1,26, 600, loss, और ये 2,00, रुपे का, sir, इधर loss, अगर आप IHP पूछेंगे, तो ये, sir, loss है, और loss आ जागा, 1,26,600, प्लस में 2,00, तो loss जो बन गया, 3,26,000, 600 बन जाता है हमारा loss, इसको, और जो बच्चे 10 एर में कर रहे होंगे न, उसमें थोड़ा सांसर इस तरीके से करेक्ट कर लेना, वहाँ पर थोड़ा सा एरर रह गया, दूसरे तरीके से, कि sir, मैंने 2,00, maximum limit करके कराए, आप इसको valid मान लेना, ठीक है न, इस तरीके से कर लेना,